और अनंत जीवन के लिए फल बटोडता है कि बोने वाला और काटने वाला दोनों मिलकर आनंद करें क्योंकि इस पर ये कहावत ठीक बैठती है कि बोने वाला और है काटने वाला और मैंने तुम्हें वो खेत काटने के लिए भेजा जिसके लिए तुमने परिश्रम नहीं किया औरोंने परिश्रम किया और तुम उनके परिश्रम के फल में भागी हुए उस नगर के बहुत सामरियों ने उस तरीके कहने से जिसने ये गवाही दी थी के उसने सब कुछ जो मैंने किया है मुझे बता दिया विश्वास किया तब जब ये सामरी उसके पास आये तो उससे बिनिती करने लगे के हमारे यहां रहे सो वो वहां दो दिन तक रहा और उसके बचन के कारण और भी बहुतेरों ने विश्वास किया उन्होंने उस तरी से कहा अब हम तेरे कहने ही से विश्वास नहीं करते क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते है कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है फिर उन दो दिनों के बाद वो वहां से कूच करके गलील को गया क्योंकि यिश्व ने आप ही साक्षी दी के भविश्य द्वक्ता अपने देश में आदर नहीं पाता जब वह गलील में आया तो गलीली आनंद के साथ से मिले जितने काम उसने यिरुशलेम में पर्व के समय किये थे उन्होंने उन सब को देखा था क्योंकि वे भी पर्व में गये थे तब वो फिर गलील के काना में आया जहां उसने पानी को दाखस बनाया था वहां राजा का एक कर्मचारी था जिसका पुत्र कफर नहों में बीमार था वह यह सुनकर कि यिशू यहूदिया से गलील में आ गया है उसके पास गया और उससे ब्ृति करने लगा कि चल कर मेरे पुत्र को चंगा कर दे क्योंकि वो मरने पर था येश्यू ने उससे कहा जब तक तुम जिन और अधुभुत काम न देखोगे तब तक कदापी विश्वास न करोगे राजा के कंचारी ने उससे कहा ए प्रभु, मेरे बालक की बृत्यू होने से पहले चल येश्यू ने उससे कहा जहां तेरा पुत्र जीवित है उस मनुष्य ने येश्यू की कही हुई बात की प्रतिती की और चला गया वो मार्ग में जाही रहा था के उसके दास उससे आ मिले और कहने लगे के तेरा लड़का जीवित है उसने उनसे पोछा किस घड़ी वो अच्छा होने लगा उन्होंने उससे कहा कल सात्वे घंटे में उसका जवर उतर गया तब पिता जान गया कि ये उसी घड़ी हुआ जिस घड़ी येश्यू ने उससे कहा तेरा पुत्र जीवित है और उसने और उसके सारे घराने ने विश्वास किया ये दूसरा आश्चरी कर्म था जो येश्यू ने येहुदिया से गलेल में आकर दिखाया अध्याए पांच इन बातों के पीछे येहुदियों का एक पर्ब हुआ और येश्यू येरुशलेम को गया येरुशलेम में भेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इबरानी भाशा में बेत हस्दा कहलाता है और उसके पांच उसारे हैं इन में बहुत से बीमार अंधे लंगडे और सूखे अंग वाले पानी के हिलनी की आशा में पड़े रहते थे क्योंकि नियुक्त समय पर परमेश्वर के स्वर्ग दूद कुंड में उतर कर पानी को हिलाया करते थे पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वो चंगा हो जाता था चाहे उसकी बीमारी कुछ भी क्यों ना हो वहाँ एक मनुष्य था जो 38 वर्ष से बीमारी में पड़ा यिश्यू ने उसे पड़ा हुआ देखकर और जानकरके वो बहुत दिनों से इस दशा में पड़ा है उससे पूछा क्या तू चंगा होना चाहता है उस बीमार ने उसको उतर दिया हे प्रभू मेरे पास कोई मनुष्य नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे कुंड में उतारे परन्तु मेरे पहुँशते पहुँशते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है येशु ने उससे कहा उट अपनी खाट उठा कर चल फेल वो मनुष्य तुरंत चंगा हो गया और अपनी खाट उठा कर चलने फिरने लगा वो सब्द का दिन था इसलिए यहुदी उससे जो चंगा हुआ था कहने लगे के आज तो सब्द का दिन है तुझे खाट उठाना उचित नहीं उसने उन्हें उत्तर दिया के जिसने मुझे चंगा किया उसी ने मुझसे कहा अपनी खाट उठा कर चल फिर उन्होंने उससे पूछा वो कौन मनुश् जिसने तुझसे कहा खाट उठा कर चल फिर परन्तु जो चंगा हो गया था वो नहीं जानता था वो कौन है क्योंकि उस जगे में भीड होने के कारण येश्यू वहां से हट गया था इन बातों के बाद वो येश्यू को मंदिर में मिला तब उसने उससे कहा देख तुछ च आपड़े उस मनुष्य ने जाकर येश्यू से कह दिया कि जिसने मुझे चंगा किया वो येश्यू है इस कारण येश्यू को सताने लगे क्योंकि वह ऐसे ऐसे काम सब्द के दिन करता था इस पर येश्यू ने उनसे कहा मेरा पिता अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ इस कारण येहुदी और भी अधिक उसके मार डालने का प्रयत्न करने लगे कि वो ना केवल सब्द के दिन ही विधी को तोड़ता परंतु परमेश्वर को अपना पिता कहकर अपने आपको परमेश्वर के तुल्ले ठहराता था इस पर येश्यू ने उनसे कहा मैं तुम से सच सच कहता हूँ पुत्र आप से कुछ नहीं कर सकता केवल वो जो पिता को करते देखता है क्योंकि जिन जिन कामों को वो करता है उन्हें पुत्र भी उसी रीति से करता है क्योंकि पिता पुत्र से प्रीति रखता है और जो जो काम वो आप करता है वो सब दिखाता है और वो इनसे भी बड़े काम उसे दिखाएगा कि तुम अचंभा करो, क्योंकि जैसे पिता मरे हुऊं को उठाता और जिलाता है, वैसा ही पुत्र भी जिन्हें चाहता है, उन्हें जिलाता है. और पिता किसी का न्याय भी नहीं करता, परंतु न्याय करने का सब काम पुत्र को सौंप दिया है, इसलिए कि सब लोग जैसे पिता का आदर करते हैं, वैसा ही पुत्र का भी आदर करें, जो पुत्र का आदर नहीं करता, वो पिता का जिसने उसे भीजा है, आदर नहीं करता, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो मेरा वचन सुनकर मेरे भेजने वाले की प्रतीती करता है, अनन्त जीवन उसका है, और उस पर डंड की आज्या नहीं होती, परन्तु वो मृत्यू से पार होकर जीवन में प्रवेश कर चुका है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, वो समय आता है, और अब है, जिसमें मृतक परमेश्वर के पुत्र का शब्द सुनेंगे, और जो सुनेंगे, वे जीएंगे, क्योंकि जिस रीती से पिता अपने आप में जीवन रखता है, उसी रीती से उसने पुत्र को भी ये अधिकार दिया है, कि अपने आप में जीवन रखे, वरन उसे न्याय करने का अधिकार दिया है, इसलिए कि वो मनुष्य का पुत्र है, इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वो समय आता है, कि जितने कब्रों में हैं, उसका शब्द सुनकर निकलेंगे, जिन्होंने भलाई की है, वे जीवन के पुनर्थान के लिए जीवठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड के पुनरथान के लिए जीव ठेए मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता जैसा सुनता हूं वैसा न्याय करता हूं और मेरा न्याय सच्चा है क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं परन्तु अपने भेजने वालों की इच्छा चाहता हूं यदि मैं आप ही अपनी गवाही दूँ तो मेरी गवाही सच्ची नहीं एक और है जो मेरी गवाही देता है और मैं जानता हूं कि वो मेरी जो गवाही देता है वो सच्ची है तुमने युहन्ना से पुछवाया और उसने सच्चाई की गवाही दी है परन्तु मैं अपने विशय में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता तो भी मैं ये बातें इसलिए कहता हूँ कि तुम्हें उद्धार मिले वो तो जलता और चमकता हुआ दीपक था और तुम्हें कुछ देर तक उसकी ज्योती में मगन होना अच्छा लगा परन्तु मेरे पास जो गवाही है वो युहन्ना की गवाही से बड़ी है जो काम पिता ने मुझे पूरा करने को सौपा है अर्थाद यही काम जो मैं करता हूँ वे मेरे गवाह है कि पिता ने मुझे भेजा है और पिता जिसने मुझे भेजा है उसी ने मेरी गवाही दी है तुमने न कभी उसका शब्द सुना और न उसका रूप देखा है तुम उसके वचन को मन में स्थिर नहीं रखते क्योंकि जिसे उसने भेजा उसकी प्रतीती नहीं करते तुम पवित्र शास्त्र में धूनते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है और वही है जो मेरी गवाही देता है फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते मैं मनुष्यों से आदर नहीं चाहता परन्तु मैं तुम्हें जानता हूं कि तुम में परमेश्वर का प्रेम नहीं मैं अपने पिता के नाम से आया हूँ और तुम मुझे ग्रहन नहीं कर ले यदि कोई और अपने ही नाम से आये तो उसे ग्रहन कर लोगे तुम जो एक दूसरे से आदर चाहते हो और वो आदर जो अद्वैद परमेश्वर की ओर से है नहीं चाहते किस प्रकार विश्वास कर सकते हो ये ना समझो कि मैं पिता के सामने तुम पर दोश लगाऊंगा तुम पर दोश लगाने वाला तो मूसा है जिस पर तुमने भरोसा रखा है क्योंकि यदि तुम मूसा की प्रतीती करते तो मेरी भी प्रतीती करते इसलिए कि उसने मेरे विशय में लिखा है परन्तु यदि तुम उसकी लिखी हुई बातों की प्रतीती नहीं करते तो मेरी बातों की क्यों कर प्रतीती करोगे अध्याय चै इन बातों के बाद यिशू गलील की जील अर्थार्थ तिबीरियास की जील के पास गया और एक बड़ी भीड उसके पीछे हुली क्योंकि जो आश्चरिय कर्म वो बिमारों पर दिखाता था वो उनको देखते थे तब यिशू पहाड पर चड़कर अपने चेलों के साथ वहाँ बैठा और यहूदियों के फसह का पर्व निकट था तब यिशू ने अपनी आँखें उठा कर एक बड़ी भीड को अपने पास आते देखा और फिरिपुस से कहा के हम इनके भोजन के लिए कहां से रोटी मोलनाएं परंतु उसने ये बात उसे परकने के लिए कही क्योंकि वो आप जानता था कि वो क्या करेगा फिलिप उसने उसको उत्तर दिया के दो सौ दीनार की रोटी भी उनके लिए पूरी ना होगी कि उनमें से हर एक को थोड़ी थोड़ी मिल जाए उसकी चेलों में से शमौन के भाई अंद्रियास ने उससे कहा यहां एक लड़का है जिसके पास जौ की पांच रोटी और दो मचलिया है परन्तु इतने लोगों के लिए वो क्या है यिशू ने कहा के लोगों को बैठा दो उस जगे बहुत घास थी जब वे लोग जो गिरिती में लगभग पांच हजार थे बैठ गे तब इशू ने रोटिया ली और धन्यवाद करके बैठने वालों को बाट दी और वैसे ही मचलियों में से जितनी वे चाहते थे बाट दिया जब वे खा कर त्रिप्थ हो गए तो उसने अपने चेलों से कहा के बचे हुए टुकडे बटोर लो कि कुछ फैंका न जाए सो उन्होंने बटोरा और जबकि पांच रोटियों के टुकडे जो खाने वालों से बच रहे थे उनकी बारह टोकरिया भरी तब जो आश्चरी कर्म उसने कर दिखाया उसे वे लोग देख कर कहने लगे के वो भविश्द वक्ता जो जगत में आने वाला था निश्य यही है यिशू ये जानकर कि वे मुझे राजा बनाने के लिए आकर पकड़ना चाहते हैं फिर पहाड पर अकेला चला गया फिर जब संध्या हुई तो उसके चेले जील के किनारे गए वे नाव पर चड़कर जील के पास कफर नहूं को जाने लगे उस समय अधेरा हो गया था और यिशू अभी तक उनके पास नहीं आया था और आधी के कारण जील में लहरें उठने लगे सो जब वे खेते खेते तीन जार मील के लगभग निकल गए तो उन्होंने यिशू को जील पर चलते और नाव के निकट आते देखा और डर गए परंतु उसने उनसे कहा मैं हू डरो मान सो वे उसे नाव पर चड़ा लेने के लिए तयार हुए और तुरंत वे नाव उस स्थान पर जा पहुँची जहां वे जा रहे थे दूसरे दिन उस भीड ने जो जील के पार खड़ी थी ये देखा कि यहां एक को छोड़ कर और कोई छोटी नाव ना थी और येशू अपने चेलों के साथ उस नाव पर ना चड़ा था परंतु केवल उसके चेले चले गए थे तो भी और छोटी नामे तिवरियास से उस जगे के निकट आई जहां उन्होंने प्रभु के धन्यवाद करने के बाद रूटी खाई थी सोजब भीड ने देखा कि यहां ना येशू है और ना उसके चेले तो वे भी छोटी छोटी नाव पर चड़कर येशू को ढूंडते हुए कफरनहून को पहुँचे और जील के पार उससे मिल कर कहा हे रभी तु यहां का बाया येशू ने उत्तर दिया मैं तुमसे सच सच कहता हूँ तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंडते हो कि तुमने अचम्भित काम देखे परन्तु इसलिए कि तुम रोटियां खाकर द्रिप्त हुए नाशमान भोजन के लिए परिश्रम न करो परन्तु उस भोजन के लिए जो अनंत जीवन तक ठहरता है जिसे मनुष्य का पुत्र तुम्हें देगा क्योंकि पिता अर्थात परमेश्वर ने उसी पर छाप कर दी है उन्होंने उससे कहा परमेश्वर के कारे करने के लिए हम क्या करें? येश्वर ने उन्हें उत्तर दिया परमेश्वर का कारे ये है कि तुम उस पर जिसे उसने भेजा है विश्वास करो तब उन्होंने उससे कहा फिर तु कौन सा चिन्न दिखाता है कि हम उसे देख कर तेरी प्रतीती करें? तु कौन सा काम दिखाता है? हमारे बाब दादों ने जंगल में मन्ना खाया जैसा लिखा है कि उसने उन्हें खाने के लिए स्वर्ग से रोटी दी यिश्यो ने उनसे कहा मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ कि मूसा ने तुम्हें वो रोटी स्वर्ग से न दी परन्तु मेरा पिता तुम्हें सची रोटी स्वर्ग से देता है क्योंकि परमेश्वर की रोटी वही है जो स्वर्ग से उतर कर जगत को जीवन देती है तब उन्होंने उससे कहा हे प्रभू ये रोटी हमें सर्वधा दिया कर यिश्यो ने उनसे कहा जीवन की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पास आएगा, वह कभी भूखा न होगा, और जो मुझ पर विश्वास करेगा, वह कभी प्यासा न होगा, परन्तु मैं ने तुमसे कहा की तुमने मुझे देख भी लिया है, तो भी विश्वास नहीं करते जो कुछ पीता मुझे देता है वह सब मेरे पास आएगा और जो कोई मेरे पास आएगा उसे मैं कभी न निकालूंगा क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं वरन अपने भेजने वाले की इच्छा पूरी करने के लिए स्वर्ग से उत्रा हूँ और मेरे भेजने वाले की इच्छा यह है कि जो कुछ उसने मुझे दिया है उसमें से मैं कुछ न खोओं प्रन्तु उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाऊं क्योंकि मेरे पिता की इच्छा यह है कि जो कोई पूत्र को देखे और उस पर विश्वास करे वा अनन जिवन पाए औ और मैं उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाऊंगा सो यहूदी उस पर कोड़कोड़ाने लगे इसलिए कि उसने कहा था कि जो रोटी स्वर्ग से उत्री वो मैं और उन्होंने कहा क्या यह यूसुफ का पुत्र यिशू नहीं जिसके माता पिता को हम जानते हैं तो वो कैसे कह कि मैं स्वर्च से उत्रा हूँ यिशू ने उनको उत्तर दिया आपस में मत कुड़कुड़ाओ कोई मेरे पास नहीं आ सकता जब तक पिता जिसने मुझे भेजा है उसे खीच न ले और मैं उसको अंतिम दिन फिर जिला उठाऊंगा भविश्यत वक्ताओं के लेखों में ये लिखा है कि वे सब परमेश्वर की ओर से सिखाए हुए होंगे जिस किसी ने पिता से सुना और सीखा है मेरे पास आता है ये नहीं कि किसी ने पिता को देखा परंतु जो परमेश्वर की ओर से है केवल उसी ने पिता को देखा है मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कोई विश्वास करता है अनंत जीवन उसी का है जीवन की रोटी मैं हूँ तुम्हारे बाप दादों ने जंगल में मन्ना खाए और मर गए ये वो रोटी है जो स्वर्ग से उतरती है ताकि मनुष्य उसमें से खाए और नमरे जीवन की रोटी जो स्वर्ग से उतरी मैं हूँ यदि कोई इस रोटी में से खाए तो सरवदा जीवित रहेगा मैं जगत के जीवन के लिए दूँगा वो मेरा मांस है इस पर यहूदी ये कहकर आपस में जगडने लगे के ये मनुष्य क्यों कर हमें अपना मास खाने को दे सकता है ये शू ने उनसे कहा मैं तुम से सच सच कहता हूँ जब तक मनुष्य के पुत्र का मांस न खाओ और उसका लोहू न प्यो तुम में जीवन नहीं जो मेरा मांस खाता और मेरा लोहू पीता है अनन्त जीवन उसी का है और मैं अन्तिम दिन फिर उसे जिला उठाओंगा क्योंकि मेरा मांस वास्तव में खाने की वस्तु है और मेरा लोहू वास्तव में पीने की वस्तु है जो मेरा मांस खाता और लोहू पीता है वो मुझ में स्थिर बना रहता है और मैं उसमें जैसा जीवते पिता ने मुझे भेजा और मैं पिता के कारण जीवित हूँ वैसा ही वो भी जो मुझे खाएगा मेरे कारण जीवित रहेगा जो रोटी स्वर्ख से उत्री यही है बाप दादों के समान नहीं कि खाया और मर गए जो कोई ये रोटी खाएगा वो सरवदा जीवित रहेगा ये बातें उसने कफर नहूं के एक आराधना अलय में उपदेश देते समय कही इसलिए उसके चेलों में से बौतों ने ये सुनकर कहा के ये बात कठोर है इसे कौन सुन सकता है ये शुने अपने मन में ये जान कर कि मेरे चेले आपस में इस बात पर कुड़कुड़ाते हैं उनसे पूछा क्या इस बात से तुम्हें ठोकर लगती है यदि मनुष्य के पुत्र को जहां वो पहिले था वहां उपर जाते देखोगे तो क्या होगा आत्मा तो जीवन डायक है शरीर से कुछ लाब नहीं जो बातें मैंने तुम से कही है वे आत्मा है और जीवन भी है परन्तु तुम में से कितने ऐसे हैं जो विश्वास नहीं करते येश्यू तो पहले ही से जानता था कि जो विश्वास नहीं करते वे कौन है और कौन उसे पकड़वाएगा और उसने कहा इसलिए मैंने तुमसे कहा था कि जब तक किसी को पिता की ओर से ये वर्दान न दिया जाए तब तक वो मेरे पास नहीं आ सकता इस पर उसके चेलों में से बहुतेरे उल्टे फिर गए और उसके बाद उसके साथ ना चले तब येशु ने उन बारहों से कहा क्या तुम भी चले जाना चाहते हो शमान पत्रस्त ने उसको उत्तर दिया कि हे प्रभू हम किसके पास जाए अनन्त जीवन की बातें तो तेरे ही पास है हमने विश्वास किया है और जान गए है कि परमेश्वर का पवित्र जन तू ही है येशु ने उन्हें उत्तर दिया क्या मैंने तुम बारहों को नहीं चुन लिया तो भी तुम में से एक व्यक्ति शैतान है ये उसने शमावन इस क्रियोती के पुत्र यहुदा के विशै में कहा क्योंकि यही जो उन बारहों में था उसे पगड़वाने को था अध्याए साथ इन बातों के बाद यिशू गलील में फिरता रहा यहुदी उसे मार डालने का यत्र कर रहे थे इसलिए वो यहुदियों में फिरना ना चाहता था और यहुदियों का मंडपों का पर्व निकड़ था इसलिए उसके भाईयों ने उससे कहा यहां से कूच करके यहुदियों में चला जा कि जो काम तू करता है उन्हें तेरे चेले भी देखे क्योंकि ऐसा कोई न होगा जो प्रसिद्ध होना चाहे और छिपकर काम करे यही तू यह काम करता है तो अपने तई जगत पर प्रकट कर क्योंकि उसके भाई भी उस पर विश्वास नहीं करते थे तब यिश्व ने उनसे कहा मेरा समय अभी तक नहीं आया परन्तु तुम्हारे लिए सब समय है जगत तुमसे बैर नहीं कर सकता परन्तु वो मुझसे बैर करता है क्योंकि मैं उसके विरोध में ये गवाही देता हूँ कि उसके काम बुरे है तुम पर्व में जाओ मैं अभी इस पर्व में नहीं जाता क्योंकि अभी तक मेरा समय पूरा नहीं हुआ वो उनसे ये बातें कहकर कलील ही में रहे गया परंतु जब उसके भाई पर्व में चले गए तो वह आप ही प्रकट में नहीं परंतु मानो गुप्त होकर गया सो यहुदी पर्व में उसे ये कहकर ढूनने लगे कि वो कहां है लोगों में उसके विशय में चुपके चुपके बहुत सी बाते हुई कितने कहते थे वह भला मनुश्य है और कितने कहते थे नहीं वो लोगों को भरमाता है तो भी यहुदीयों के भय के मारे कोई व्यक्ति उसके विशय में खुल कर नहीं बोलता था और जब पर्व के आधे दिन बीट गए तो यिशु मंदिर में जाकर उपदेश करने लगा तब यहूदियों ने अचंभा करके कहा के इसे बिना पढ़े विद्या कैसे आ गई यिशु ने उत्तर दिया के मेरा उपदेश मेरा नहीं परंतु मेरे भेजने वाले का है यदि कोई उसकी इच्छा पर चलना चाहे तो वो इस उपदेश के विशय में जान जाएगा कि वो परमेश्वर की ओर से है या मैं अपनी ओर से कहता हूँ जो अपनी ओर से कुछ कहता है वो अपनी ही बढ़ाई चाहता है परंतु जो अपने भेजने वाले की बढ़ाई चाहता है वही सच्चा है और उसमें अधर्म नहीं क्या मूसा ने तुमें व्यवस्था नहीं दी तो भी तुम में से कोई व्यवस्था पर नहीं चलता तुम क्यूं मुझे मार डालना चाहते हो लोगों ने उत्तर दिया के तुझ में तुष्टात्मा है कौन तुझे मार डालना चाहता है येशु ने उनको उत्तर दिया के मैंने एक काम किया और तुम सब अचंभा करते हो इसी कारण मूसा ने तुम्हें खतने की आज्या दी है ये नहीं कि वो मूसा की ओर से है परन्तु बाप दादों से चली आई है और तुम सब्द के दिन को मनुष्य का खतना करते हो जब सब्द के दिन मनुष्य का खतना किया जाता है कि मूसा की व्यवस्था की आज्या दल न जाए तो तुम मुझ पर क्यूं इसलिए क्रोध करते हो कि मैंने सब्द के दिन एक मनुष्य को पूरी रीती से जंगा किया मुह देखकर न्याय न चुकाओ परन्तु ठीक ठीक न्याय चुकाओ तब कितने यरुशले में कहने लगे क्या यह वही नहीं जिसके मार डालने का प्रयपन किया जा रहा है परन्तु देखो वो तो खुलम खुला बाते करता है और उससे कोई कुछ नहीं कहता क्या संबव है कि सर्दारों ने सच-सच जान लिया है कि यही मसी है इसको तो हम जानते हैं कि यह कहा का है परन्तु मसीह जब आएगा तो कोई न जानेगा कि वो कहा का है तब येशु ने मंदिर में उपदेश देते हुए बुकार के कहा तुम मुझे जानते हो और ये भी जानते हो कि मैं कहा का हूँ मैं तो आपसे नहीं आया परन्तु मेरा भेजने वाला सच्चा है उसको तुम नहीं जानते मैं उसे जानता हूँ तोकि मैं उसकी ओर से हूँ और उसी ने मुझे भेजा है इस पर उन्होंने उसे पकड़ना चाए, तो भी किसी ने उस पर हात लड़ा लगा, क्योंकि उसका समय अब तक ना आया था, और भीड में से बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया और कहने लगे मसही जब आएगा, तो क्या इससे अधिक आश्वरे कर्म दिखाएगा, जो इसने दिखाए? फरीसियों ने लोगों को उसके विशय में ये बाती चुपके चुपके करते सुनाओ, और महायाजकों और फरीसियों ने उसके पकड़ने को सिपाही भीजे, इस पर येश्व ने कहा, मैं थोड़ी देर तक और तुम्हारे साथ हूँ, तब अपने भेजने वाले के बास चला जाओगा, तुम मुझे ढूंडोगे, परन तु नहीं पाओगे, और जहां मैं हूँ, वहां तुम नहीं आ सकते। येहुदियों ने आपस में कहा, ये कहा जाएगा कि हम इसे ना पाएंगे, क्या वो उनके पास जाएगा, जो युनानियों में तितर पितर होकर रहते हैं, और युनानियों को भी उप्तेश देगा, ये क्या बात है जो उसने कही, तुम मुझे ढूंडोगे परन तु ना पर्व के अंतिन दिन, जो मुख्य दिन है, येशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, यदि कोई पियासा हो, तो मेरे पास आकर पिये, जो मुझ पर विश्वास करेगा, जैसा मवित्र शास्त्र में आया है, उसके हिर्दे में से, जीवन के जलकी, नदियां पह निकलेंग उसने ये वचन उस आत्मा की विशय में कहा, जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे, क्योंकि आत्मा अब तक ना उतरा था, क्योंकि येशु अब तक अपनी महिमा को ना पहुँचा था, तब भीड में से, किसी किसी ने ये बातें सुनकर कहा, सच मुच, यही वो भविशय द्वकता है, और उने कहा, ये मसी है, परन्तु किसी ने कहा, क्यों, क्या मसी गलील से आएगा, क्या पवित्र शास्तर में ये नहीं आया, कि मसी दाउद के वंच से, और बैदलहम गाउं से आएगा, जहां दाउद रहता था, सो उसके कारण, लोगों में फूट पड़ी, उनमें से कितने उसे पकड़ना चाहते थे, परन्तु किसी ने उस पर हाथ न डाला, तब सिपाही महायाजकों और फरीसियों के पास आए, और उन्होंने उनसे कहा, तुम उसे क्यों नहीं लाए, सिपाहीयों ने उत्तर दिया कि, किसी मनिश्य ने कभी ऐसे बाते ना की, फरीसियों ने उनको उत्तर दिया, क्या तुम भी भरमाए गए हो, क्या सरदारों या फरीसियों में से किसी ने भी उस पर विश्वास किया है, परन्तु ये लोग जो व्यवस्था नहीं जानते स्रापित हैं निकूदे मुस्थ ने जो पहले उसके पास आया था और उनमें से एक था उनसे कहा क्या हमारी व्यवस्था किसी व्यक्ति को जब तक पहले उसकी सुनकर जान ना ले कि वो क्या करता है दोशी ठेराती है उन्होंने उसे उत्तर दिया क्या तू भी गलील का है धूण और देख कि गलील से कोई भविश्य द्वक्ता प्रकट नहीं होने का तब सब कोई अपने अपने घर को गए अध्याय आट परंतु येशु जैतून के पहाड पर गया और भोर को फिर मंदिर में आया और सब लोग उसके पास आये और वो बैठ कर उन्हें उपदेश देने लगा तब शास्त्री और फरीसी एक स्त्री को लाया जो विविचार में पकड़ी गई थी और उसको बीच में खड़ी करके ये उससे कहा हे गुरू ये स्त्री विविचार करते हुए ही पकड़ी गई है व्यवस्था में मुझा ने हमें आग्या दी है कि ऐसी स्त्री को पथरवा करें तू इस्त्री के विशेय में क्या कहता है उन्होंने उसको परखने के लिए ये बात कही कि उस पर दोश लगाने के लिए कोई बात पाएं परंतु येश्यू जुक कर उंगली से भूमी पर लिखने लगा जब वे उससे पोचते ही रहे तो उसने सीधे होकर उनसे कहा के तुम में जो निश्पाफ हो वही पहले उसको पत्थर मारे और फिर जुक कर भूमी पर उंगली से लिखने लगा परंतु वे ये सुनकर पड़ों से लेकर छोटों तक एक एक करके निकल गए और येश्यू अकेला रह गया और स्त्री वही बीच में खड़ी रह गए येश्यू ने सीधे होकर उससे कहा हे नारी वे कहां गए क्या किसी ने तुझ पर दंड की आज्या न दी उसने कहा हे प्रभू किसी ने नहीं येश्यू ने कहा मैं भी तुझ पर दंड की आज्या नहीं देता जा और फिर पाप न करना तब येशु ने फिर लोगों से कहा जगत की जोती मैं हूँ जो मेरे पीछे हो लेगा वो अंधकार में न चलेगा परन्तु जीवन की जोती पाएगा फरीसियों ने इससे कहा तू अपनी गवाही आप देता है तेरी गवाही ठीक नहीं येशु ने उनको उत्तर दिया यदि मैं अपनी गवाही आप देता हूँ तो भी मेरी गवाही ठीक है क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं कहां से आया हूँ और कहां को जाता हूँ परन्तु तुम नहीं जानते कि मैं कहां से आया हूँ या कहां को जाता हूँ तुम शरीर के अनुसार न्याय करते हो मैं किसी का न्याय नहीं करता और यदि मैं न्याय करूँ भी तो मेरा न्याय सच्चा है क्योंकि मैं अकेला नहीं परंतु मैं हूँ और पिता है जिसने मुझे भेजा और तुम्हारी व्यवस्था में भी लिखा है कि दो जनों की गवाही मिलकर ठीक होती है एक तो मैं आप अपनी गवाही देता हूँ और दूसरा पिता मेरी गवाही देता है जिसने मुझे भेजा उन्होंने उससे कहा तेरा पिता कहा है येशो ने उत्तर दिया के ना तुम मुझे जानते हो न मेरे पिता को यदि मुझे जानते तो मेरे पिता को भी जानते ये बाते उसने मंदिर में उपदेश देते हुए भंडार घर में कही और किसी ने उसे ना पकड़ा क्योंकि उसका समय अब तक नहीं आया था उसने फिर उनसे कहा मैं जाता हूँ और तुम मुझे ढूंडोगे और अपने पाप में मरोगे जहां मैं जाता हूँ वहां तुम नहीं आ सकते इस पर यहूदियों ने कहा क्या वह अपने आप को माल डालेगा जो कहता है कि जहां मैं जाता हूँ वहां तुम नहीं आ सकते उसने उनसे कहा तुम नीचे के हो मैं उपर का हूँ तुम संसार के हो मैं संसार का नहीं इसलिए मैंने तुम से कहा कि तुम अपने पापों में मरोगे क्योंकि यदि तुम विश्वास न करोगे कि मैं वही हूँ, तो अपने पापों में मरोगे उन्हों ने उससे कहा तु कान है? येशु ने उनसे कहा वही हूँ जो प्रारंब से तुमसे कहता आया हूँ तुम्हारे विशय में मुझे बहुत कुछ कहना और निरणय करना है परन्तु मेरा भेजने वाला सच्चा है और जो मैंने उससे सुना है वही जगत से कहता हूं वे नसमझे के वे उनसे पिता की विशय में कहता है तब येश्यू ने कहा कि जब तुम मनुष्य के पुत्र को उंचे पर चड़ाओगे तो जानोगे कि मैं वही हूँ और अपने आप से कुछ नहीं करता परन्तु जैसे मेरे पिता ने मुझे सिखाया वैसे ही ये बाते कहता हूँ और मेरा भेजने वाला मेरे साथ है उसने मुझे अकेला नहीं छोड़ा क्योंकि मैं सरवदा वही काम करता हूँ जिससे वो प्रसन्न होता है वह ये बाते कहे ही रहा था कि बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया तब यिश्यू ने उन यहूदियों से जिन्होंने उसकी प्रतिती की थी कहा यदि तुम मेरे वचन में बने रहोगे, तो सच मुच मेरे चेले ठहरोगे, तुम सत्य को जानोगे, और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। उन्होंने उसको उत्तर दिया कि, हम तो इब्राहीम के वच से हैं, और कभी किसी के दास नहीं हुए, फिर तु क्यों कर कहता है कि तुम स्वतंत्र हो जाओगे। येशों ने उनको उत्तर दिया, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो कोई पाप करता है, वो पाप का दास है, और दास सदा घर में नहीं रहता, पुत्र सदा रहता है। सो यदी पुत्र तुम्हें स्वतंत्र करेगा, तो सच मुझ तुम स्वतंत्र हो जाओगे। मैं जानता हूँ, कि तुम इबराहीम के वंश से हो, तो भी मेरा वचन तुमारे हिर्दे में जगह नहीं पाता। इसलिए तुम मुझे मार डालना चाहते हो, मैं वही कहता हूँ, जो मैंने अपने पिता के यहां देखा है, और तुम वही करते रहते हो, जो तुमने अपने पिता से सुना है। उन्होंने उसको उत्तर दिया हमारा पिता तो इबराहीम है येशु ने उनसे कहा यदि तुम इबराहीम की संतान होते तो इबराहीम के समान काम करते परन्तु अब तुम मुझ ऐसे मनुष्य को मार डालना चाहते हो जिसने तुमें वो सत्ते वचन बताया जो परमेश्वर से सुना ये तो इबराहीम ने नहीं किया था तुम अपने पिता के समान काम करते हो उन्होंने उससे कहा हम व्यभीचार से नहीं जन में हमारा एक पिता है अर्थात परमेश्वर येशु ने उनसे कहा यदि परमेश्वर तुम्हारा पिता होता, तो तुम मुझसे प्रेम रखते, क्योंकि मैं परमेश्वर में से निकल कर आया हूँ, मैं आप से नहीं आया, परन्तु उसी ने मुझे भेजा है। तुम मेरी बात क्यों नहीं समझते, इसलिए कि मेरा वचन सुन नहीं सकते, तुम अपने पिता शैतान से हो, और अपने पिता की लालसाओं को पूरा करना चाहते हो, वो तो आरंब से हत्यारा है, और सत्य पर स्थिर न रहा, क्योंकि सत्य उसमें है ही नहीं, जब वो जूट है, तो अपने सभाव ही से बोलता है, क्योंकि वो जूटा है, वरन जूट का पिता है, परन्तु मैं जो सच बोलता हूँ, इसलिए तुम मेरी प्रतीती नहीं करते, तुम में से कौन मुझे पापी ठहराता है, और यदि मैं सच बोलता हूँ, तो तुम मेरी प्रतीती क्यों तुम नहीं करते जो परमेश्वर से होता है वो परमेश्वर की बाते सुनता है और तुम इसलिए नहीं सुनते कि परमेश्वर की ओर से नहीं हो। ये सुन यहूदियों ने उससे कहा क्या हम ठीक नहीं कहते के तु सामरी है और तुझ में दुष्टात्मा है यिश्यों ने उत्तर दिया के मुझ में दुष्टात्मा नहीं परन्तु मैं अपने पिता का आदर करता हूँ और तुम मेरा निरादर करते हो परन्तु मैं अपनी प्रतिष्ठा नहीं चाहता। हाँ एक है जो चाहता है और न्याय करता है। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि यदि कोई व्यक्ति मेरे वजन पर चलेगा तो वो अनंत काल तक मृत्यू को न देखेगा। यहूदियों ने उससे कहा कि अब हमने जान लिया कि तुछ में तुष्ट आत्मा है। इब्रहीम मर गया और भविश्य द्वक्ता भी मर गये हैं। अर तु कहता है कि यदि कोई मेरे वजन पर चलेगा तो वो अनंत काल तक मृत्यू का स्वाद न चकेगा। हमारा पिता इब्रहीम तो मर गया। क्या तु उससे बड़ा है। भविश्य द्वक्ता भी मर गये। तु अपने हाग को क्या ठहराता है। यश्यू ने उत्तर दिया। यदि मैं आप अपनी महिमा करूँ तो मेरी महिमा कुछ नहीं। परन्तु मेरी महिमा करने वाला मेरा पिता है जिसे तुम कहते हो। कि वो हमारा परमेश्वर है और तुमने तो उसे नहीं जाना परन्तु मैं उसे जानता हूँ और यदि कहूँ कि मैं उसे नहीं जानता तो मैं तुम्हारी नाई जूटा ठहरूँगा परन्तु मैं उसे जानता और उसके वचन पर जलता हूँ तुम्हारा पिता इब्राहीम मेरा दिन देखने की आशा से बहुत मगन था और उसने देखा और आनन्द किया यहूदियों ने उससे कहा अब तक तू पचास वर्ष का नहीं फिर भी तूने इब्राहीम को देखा है यिशु ने उससे कहा मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि पहले इसके की इब्राहीम उत्पन हुआ मैं हूँ तब उन्होंने उसे मारने के लिए पत्थर उठाए परन्तू यिशु छिपकर मंदिर से निकल गया अध्याय नौ फिर जाते हुए उसने एक मनुष्य को देखा जो जन्मकांधा था उसके चेलों ने उससे पूछा हे रब्बी किसने पाप किया था कि ये अंधा जन्मा इस मनुष्य ने या उसके माता पिता ने येशो ने उत्तर दिया कि न तो इसने पाप किया था न इसके माता पिता ने परन्तु ये इसलिए हुआ कि परमेश्वर के काम उसमें प्रगट हूँ, जिसने मुझे भेजा है, हमें उसके काम दिन ही दिन में करना अवश्य है, वो रात आने वाली है, जिसमें कोई काम नहीं कर सकता, जब तक मैं जगत में हूँ, तब तक जगत की जोती हूँ ये कहकर उसने भूमी पर थूका, और उस थूक से मिट्टी सानी, और वो मिट्टी उस अंधे की आँखों पर लगा कर उससे कहा, जा शिलोह के कुंड में धोले, जिसका आर्थ भेजा हुआ है, सो उसने जाकर धोया, और देखता हुआ लाटाया, तब पड़ोसी और जिन्हो उने पहले उसे भीक मांगते देखा था, कहने लगे, क्या ये वो ही नहीं, जो बैटा भीक मांगा करता था, कित्रों ने कहा, ये वही है, और उने कहा, नहीं, परंतु उसके समाल है, उसने कहा, मैं वही हूँ, तब वे उससे पूछने लगे, तेरे आँखे कैसे खुल ये शू नामा के एक व्यक्ती ने मिट्टी सानी, और मेरी आँखों पर लगा कर मिट्से कहा, शिलो में जाकर धोले, मैं गया और धोकर देखने लगा, उन्होंने उससे पूछा, वो कहा है, उसने कहा, मैं नहीं जानता, लोग उसे जो पहले अंधा था, फरीसियों के पास ले गए, जिस दिन ये शू ने मिट्टी सान कर उसकी आँखें खोली थी, वो सब्त का दिन था, फिर फरीसियों ने भी उससे पूछा, तेरी आँखें किस रिती से खुल गई, उसने कुन से कहा, उसने मेरी आँखों पर मिट्टी लगाई, फिर मैंने धोलिया, और अब द देखता हूँ, इस पर कई फरीसी कहने लगे, वो मनुष्ये परमेश्वर की योड से नहीं, क्योंकि वो सब्त का दिन नहीं मानता, औरों ने कहा, पापी मनुष्ये कैसे ऐसे चिन दिखा सकता है, सो उनमें फूट पड़ी, उन्होंने उस अंधे से फिर कहा, उसने जो तेरी आँखे खोली, तू उसके विशे में क्या कहता है, उसने कहा, वो भविश्यद वकता है, परंतु यहूदियों को विश्वास ना हुआ कि ये अंधा था, और अब देखता है, जब तक उन्होंन उसके माता पिता को, जिसकी आँखें खुल गई थी, बुला कर उनसे ना पूचा, क्या ये तुम्हारा पुत्र है, जिसे तुम कहते हो कि अंधा जन्मा था, अब वो क्यों कर देखता है, उसके माता पिता ने उत्तर दिया, हम तो जानते हैं कि ये हमारा पुत्र है, और अंधा जन्मा था, प्रन्तु हम नहीं जानते हैं कि अब क्यों कर देखता है, और ना ये जानते हैं कि किसने उसकी आँखें खोली, वो सयाना है, उसी से पूच लो, वो अपने विशे में आप कह देगा, ये बातें उसके माता पिता ने इसलिए कहीं कि वे यहूदियों से डरते थे, यहूदी एका कर चुके थे कि यदि कोई कहें कि वो मसी है, तो आराधनालय से निकाला जाए, इसी कारण उसके माता पिता ने कहा कि, वो सयाना है, उसी से पूच लो, तब उन्होंने उस मनुष्य को जो अंधा था, दूसरी बार बुलाकर उससे कहा, परमेश्वर की स्तुति कर, हम तो जानते हैं कि वो मुनुष्य पापी है, उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जानता कि वे पापी है या नहीं, मैं एक बात जानता हूँ कि मैं अंधा था और अब देखता हूँ, उन्होंने उससे फिर कहा के, उसने तेरे साथ क्या किया, और किस तरह तेरी आँखें खोली? उसने उनसे कहा, मैं तो तुम से कह चुका, और तुमने ना सुना, अब दूसरी बार क्यों सुनना चाहते हो, या तुम भी उसके चेले हो न चाहते हो? तब वे उसे बुरा भला कहकर बोले तू भी उसका चेला है हम तो मूसा के चेले हैं हम जानते हैं कि परमेश्वर ने मूसा से बाते की पर अंतो इस मनुष्य को नहीं जानते की कहा का है उसने उनको उत्तर दिया यह तो अचम्भी की बात है कि तुम नहीं जानते कि कहा का है तो भी उसने मेरी आँखे खोल दी हम जानते हैं कि परमेश्वर पापियों की नहीं सुनता परन्तु यदि कोई परमेश्वर का भग्त हो और उसकी इच्छ पर चलता हो तो वह उसकी सुनता है जगत के आरंब से यह कभी सुनने में नहीं आया कि किसी ने भी जन्म के अंधे की आखे खोली हो यदि यह परमेश्वर की और से ना होता तो कुछ भी नहीं कर सकता उन्होंने उसको उत्तर दिया के तू तो बिलकुल पापों में जन्मा है तू हमें क्या सिखाता है और उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया येशु ने सुना के उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया है और जब उससे भेंट हुई तो कहा कि क्या तू परमेश्वर के पुत्र पर विश्वास करता है उसने उत्तर दिया कि हे प्रभु, वह कौन है कि उस पर विश्वास करूँ? येशु ने उससे कहा, तुने उससे देखा भी है, और जो तेरे साथ बाते कर रहा है, वही है. उसने कहा, हे प्रभु, मैं विश्वास करता हूँ. और उसे दंडवत किया, तब येशु ने कहा, मैं इस जगत में न्याय के लिए आया हूँ, कि जो नहीं देखते हैं, वे देखें, और जो देखते हैं, वे अंधे हो जाएं. जो फरीसी उसके साथ थे, उन्होंने ये बाते सुनकर उससे कहा, क्या, हम भी अंधे हैं? विश्व ने उनसे कहा, यदि तुम अंधे होते, तो पापी न ठहरते, पर अब कहते हो, कि तुम देखते हो, इसलिए तुम्हारा पाप बना रहता है. अध्याय दस और भेड़े उसका शब्द सुनती हैं, और वो अपनी उन भेड़ों को नाम ले लेकर बुलाता है, और बाहर ले जाता है, और जब वो अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुकता है, तो उनके आगे आगे चलता है, और भेडें पीछे पीछे हो लेती हैं क्योंकि वे उसका शब्द पहचानती हैं परंतु वे पराय के पीछे नहीं जाएंगी परंतु उससे भागेंगी क्योंकि वे परायों का शब्द नहीं पहचानती येश्यू ने उनसे ये दृष्टांत कहा परंतु वे ना समझे कि ये क्या बाते है जो वो उनसे कहता है तब यिश्यो ने उनसे फिर कहा मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि भेडों का द्वार मैं हूँ जितने मुझसे पहले आए वे सब चोर और डाकू है परंतु भेडों ने उसकी न सुनी द्वार मैं हूँ यदि कोई मेरे द्वारा भीतर प्रवेश करे तो उद्धार पाएगा और भीतर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा जोर किसी और काम के लिए नहीं परंतु केवल चूरी करने और खात करने और नश्ट करने को आता है मैं इसलिए आया कि वे जीवन पाएग और बहुत आयत से पाएग अच्छा चरवाहा मैं हूँ अच्छा चरवाहा भेडों के लिए अपना प्राण देता है मजदूर जो न चरवाहा है न भेडों का मालिक है भेडिये को आते हुए देख भेडों को छोड़ कर भाग जाता है और भेडिया उन्हें पकड़ता और तितर बितर कर देता है वो इसलिए भाग जाता है कि वो मजदूर है और उसको भेडों की चिंता नहीं अच्छा चरवाहा मैं हूँ जिस तरहां पिता मुझे जानता है और मैं पिता को जानता हूँ इसी तरहां मैं अपनी भेडों को जानता हूँ मेरी भेडे मुझे जानती हैं और मैं भेडों के लिए अपना प्राण देता हूँ मेरी और भी भेडे हैं, जो इस भेड़ शाला की नहीं है, मुझे उनको भी लाना आवश्यक है, वे मेरा शब्द सुनेंगी, तब एक ही जुन्द और एक ही चरवाहा होगा पिता इसलिए मुझसे प्रेम रखता है, कि मैं अपना प्राण देता हूँ, कि उसे फिर ले लूँ, कोई उसे मुझसे चीनता नहीं, वरन मैं उसे आप ही देता हूँ, मुझे उसके देने का भी अधिकार है, और उसे फिर लेने का अधिकार है, याज्या मेरे पिता से मुझ इन बातों के कारण यहूदियों में फिर फूट पड़ी। उन में से बहुत तेरे कहने लगे के उसमें दुष्ठात्मा है और वो पागल है उसकी क्यों सुनते हो। तब यहूदियों ने उसे आघेरा और पूछा तू हमारे मन को कब तक दुविधा में रखेगा यदि तू मसी है तो हमसे साफ कह दे। मेरी भेडों में से नहीं हो। मेरी भेडे मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ। और वे मेरे पीछे पीछे चलती हैं। मैं उन्हें अनंत जीवन देता हूँ। वे कभी नाश न होंगी। और कोई उन्हें मेरे हाथ से चीन न लेगा। मेरा पिता जिसने उन्हें मुझको दिया है सबसे बड़ा है। और कोई उन्हें पिता के हाथ से चीन नहीं सकता। में और पिता एक हैं। यहुदियों ने उसे पत्थर वाह करने को फिर पत्थर उड़े दिया। इस पर यिश्यू ने उन्हें कहा के मैंने तुहें अपने पिता की ओर से भले काम दिखाए है। उन्हें से किस काम के लिए तुम मुझे पत्थर वाह करते हो। यहुदियों ने उसको उत्तर दिया कि भले काम के लिए हम तुछे पतरवा नहीं करते परन्तु परिमेशर की निंदा के कारण और इसलिए कि तु मनिश होकर अपने आपको परिमेशर बनाता है यिशु ने उन्हें उत्तर दिया क्या तुम्हारी वेवस्ता में नहीं लिखा है कि मैंने कहा तुम इश्वर हो यदि उसने उन्हें इश्वर कहा जिनके पास परमेश्वर का वचन पहुँचा और पवित्र शास्त्र की बात लोब नहीं हो सकती तो जिसे पिता ने पवित्र ठहरा कर जगत में भेजा है तुम उससे कहते हो कि तुम निंदा करता है इसलिए कि मैंने कहा मैं परमेश्वर का पुत्र हूँ यदि मैं अपने पिता का काम नहीं करता तो मेरी प्रतीती न करो परन्तु यदि मैं करता हूँ तो चाहे मेरी प्रतीती न भी करो परन्तु उन कामों की तो प्रतीती करो कि तुम जानो और समझो कि पिता हुझ में है और मैं पिता में हूँ तब उन्होंने फिर उसे पकड़ने का प्रित रखिया परन्तु वो उनके हाथ से निकल गया फिर वो यर्दन के पार उस स्थान पर चला गया जहां युहन्ना पहले बप्तिस्मा दिया करता था और वही रहा और बहुतेरे उसके पास आकर कहते थे के युहन्ना ने तो कोई चन्न नहीं दिखाया प्रन्तु जो कुछ युहन्ना ने इसके विशे में कहा था वो सब सच था और वहां बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया अध्याए ग्यारे मरियम और उसकी बहन मर्था के गाउं बैतनिया का लाजर नाम एक मनुष्य बीमार था ये वही मरियम थी जिसने प्रभु पर इत्र डाल कर उसके पाउं को अपने बालों से पूँचा था इसी का भाई लाजर बीमार था सो उसकी बहिनों ने उसे कहला भेजा के हे प्रभु देख जिससे तू प्रिती रखता है वह बीमार है ये सुनकर येश्यू ने कहा ये बीमारी मृत्यू की नहीं परन्तु परमेश्वर की महिमा के लिए है कि उसके द्वारा परमेश्वर के पुत्र की महिमा हो येश्यू मर्था और उसकी बहन और लाजर से प्रेम रखता था जब उसने सुना कि वो बीमार है तो जिस स्थान पर वो था वहाँ दो दिन और ठहर गया फिर इसके बाद उसने चेलों से कहा कि आओ हम फिर यहूदिया को चले चेलों ने उससे कहा हे रब्बी अभी तो यहूदि तुझे पत्रवा करना चाहते थे और क्या तू फिर भी मही जाता है येश्यू ने उत्तर दिया क्या दिन के बारां गंटे नहीं होते यदि कोई दिन को चले तो ठोकर नहीं खाता क्योंकि वो इस जगत का उजाला देखता है परन्तु यदि कोई रात को चले तो ठोकर खाता है क्योंकि उसमें प्रकाश नहीं उसने ये बाते कहीं और इसके बाद उनसे कहने लगा हमारा मित्र लाजर सो गया है परन्तु मैं उसे जगाने जाता हूँ तब चेलो ने उससे कहा हे प्रभू यदि वो सो गया है तो बच जाएगा यिशु ने तो उसकी मृत्यू के विशय में कहा था परन्तु वे समझे के उसने नींच से सो जाने की विशय में कहा तब यिशु ने उनसे साफ कह दिया के लाजर मर गया है और मैं तुम्हारे कारण भानन दित हूँ कि मैं वहां न था जिससे तुम विश्वास करो अब आओ हम उसके पास चलें तब धोबा ने जो दिदुम उस कहलाता है अपने साथ के चेलों से कहा आओ हम भी उसके साथ मरने को चलें यिशु को आकर ये मालूम हुआ के उसे कबर में रखे चार दिन हो चुके है बैतनिया यरुशलेम के समीप कोई दो मील की दूरी पर था और बहुत सी यहुदी मर्था और मर्यम के पास उनके भाई के विशह में शान्ती देने के लिए आये थी मर्था येशु के आने का समाचार सुनकर उससे भेट करने हो गई परन्तु मर्यम घर में बैठी रही मर्था ने येशु से कहा ये प्रभू यदी तू यहां होता तो मेरा भाई कदा पिन मर्था और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू परमेश्वर से मांगेगा परमेश्वर तुझे देगा येशु ने उससे कहा तेरा भाई जी उठेगा मर्था ने उससे कहा मैं जानती हूँ कि अंतिम दिन में पुनरुथान के समय वहजी उठेगा येशु ने उससे कहा पुनरुथान और जीवन मैं ही हूँ जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वो यदि मर भी जाए तो भी जीएगा और जो कोई जीवता है और मुझ पर विश्वास करता है वो अनंत काल तक न मरेगा क्या तू इस बात पर विश्वास करती है उसने उससे कहा हाँ ए प्रभू मैं विश्वास कर चुकी हूं कि परमेश्वर का पुत्र मसी जो जगत में आने वाला था वह तू ही है यह कहकर वह चली गई और अपनी बेहन मरियम को चुपके से बुला कर कहा गुरू यही है और तुझे बुलाता है वह सुनते ही तुरंत उठकर उसके पास आई येश्व अभी गाओं में नहीं पहुँचा था परंतु उसी स्थान में था जहां मर्था ने उससे भेट की थी तब जो यहूदी उसके साथ घर में थे और उसे शांती दे रहे थे ये देखकर कि मर्यम तुरंत उठकर बाहर गई है और ये समझकर कि वो कबर पर रोने को जाती है उसके पीछे हो ली जब मर्यम वहाँ पहुची जहां ये शू था तो उसे देखते ही उसके पाउँ पर गिर कर गहा ए प्रभू यदि तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता जब ये शू ने उसको और उन यहूदियों को जो उसके साथ आये थे रोते हुए देखा तो आत्मा में बहुत ही उदास हुआ और घबरा कर कहा तुमने उसे कहां रखा है उन्होंने उससे कहा ए प्रभू चल कर देख ले ये शू के आशू पहने लगे तब यहूदी कहने लगे देखो वो उससे कैसी प्रीती रखता था परन्तु उन में से कितनों ने कहा क्या ये जिसने अंधे की आँखें खोली ये भी न कर सका कि ये मनुश्य न मरता ये शू मन में फिर बहुत ही उदास होकर कबर पर आया वो एक गुफा थी और एक पत्थर उस पर धरा था ये शू ने कहा पत्थर को उठाओ उस मरे हुए की बहन मरता उससे कहने लगी ये प्रभू उसमें से अब तु दुलगंद आती है क्योंकि उसे मरे चार दिन हो गए ये शू ने उससे कहा क्या मैंने तुझ से न कहा था कि ये दि तु इस्वास करेगी तो परमेश्वर की महिमा को देखेगी तब उन्होंने उस पत्थर को हटाया फिर ये शू ने आखें उठा कर कहा हे पिता मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि तुने मेरी सुन ली है और मैं जानता था कि तु सदा मेरी सुनता है परन्तु जो भीड आसपास खड़ी है उनके कारण मैंने ये कहा जिससे की वे विश्वास करें कि तुने मुझे भेजा है ये कहकर उसने बड़े शब्द से पुकारा हे लाजर निकला जो मर गया था वो कफन से हाथ पाऊं बंधे हुए निकलाया और उसका मुझ अंगूची से रिप्टा हुआ था इश्यू ने उनसे कहा उसे खोल कर जाने दो तब जो यहूदी मर्यम के पास आये थे और उसका ये काम देखा था उन में से बहुतों ने उस पर विश्वास किया परंतु उन में से कितनों ने फरीसियों के पास जाकर येश्यू के कामों का समाचार दिया इस पर महायाजकों और फरीसियों ने मुख्य सभा के लोगों को इकठा करके कहा हम करते क्या है ये मनुष्य तो बहुत चिन्न दिखाता है यदि हम उसे यूँ ही छोड़ते तो सब उस पर फिश्वास ले आएंगे और रोमी आकर अमारी जगह और जाती दोनों पर अधिकार कर लेंगे तब उनमें से काइफा नाम एक व्यक्ति ने जो उस वर्ष का महायाजक था उनसे कहा तुम कुछ नहीं जानते और ना ये सोचते हो के तुम्हारे लिए ये भला है के हमारे लोगों के लिए एक मनुष्य मरे और ना ये के सारी जाती नाश हो ये बात उसने अपनी ओर से ना कही परन्तु उस वर्ष का महायाजक होकर धविश्यवानी की के येशू उस जाती के लिए मरेगा और नकेवल जाती के लिए वरण इसलिए भी कि परमेश्वर की स्तित्तर वित्तर संतानों को एक कर दे सो उसी दिन से वे उसके मार डालने की समती करने लगे इसलिए ये येशू उस समय से येहूदियों में प्रगट होकर ना फिरा परन्तु वहां से जंगल के निगट के देश में इफ्राहीम नाम एगनगर को चला गया और अपने चेलों के साथ वही रहने लगा और येहूदियों का फसह निकट था और बहुतेरे लोग फसह से पहले दिहाद से येरुशलिम को गए कि अपने आपको शुद्द करें सो वे ये येशू को ढूंडने और मंदिर में खड़े होकर आपस में कहने लगे तुम क्या समझते हो? क्या वो पर्ब में नहीं आएगा? और महायाज को और फरिसियों ने भी आग्या दे रखी थी कि यदी कोई ये जाने कि येशू कहा है तो बताए कि उसे पकड़ ले अध्याए बारह फिर येशू फसे से छे दिन पहले बैतनिया में आया जहां लाजर था जिसे येशू ने मरे हूं में से जिलाया था वहां उन्होंने उसके लिए भोजन तैयार किया और मर्था सेवा कर रही थी और लाजर उनमें से एक था जो उसके साथ भोजन करने के लिए बैठे थे तब मर्यम ने जटा मासे का आध सेर बहुमोल इत्र लेकर येशू के पाउं पर डाला और अपने बालों से उसके पाउं पोँचे और इत्र की सुगंद से घर सुगंदित हो गया परन्तु उसके चेलों में से यहूदा इसक्रियोती नाम का एक चेला जो उसे पगड़वाने पर था कहने लगा ये इत्र तीन सौ दिनार में बेच कर कंगालों को क्यों ना दिया गया उसने ये बात इसलिए ना कही कि उसे कंगालों की चिंता थी परन्तु इसलिए कि वो चोर था और उसके पास उनकी थैली रहती थी और उसमें जो कुछ डाला जाता था वो निकाल लेता था ये शो ने कहा उसे मेरे गाड़े जाने के दिन के लिए रहने दे क्योंकि कंगाल तो तुम्हारे साथ सदा रहते हैं परन्तु मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा यहूदियों में से साधारण लोग जान गए कि वो वहाँ है और वे ना केवर येशू के कारण आये परन्तु इसलिए भी कि लाजर को देखें जिसे उसने मरे हूँ में से जिलाया था तब महायाज को ने लाजर को भी मार डालने की संबती की क्योंकि उसके कारण बहुत से यहूदी चले गए और येशू पर विश्वास किया दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो पर्व में आये थे ये सुनकर की येशू यरूशले में आता है खजूर की डालिया ले और उससे भेट करने को दिखें और फुकारने लगे की पोशाना धन्ने इस्राइल का राजा जो प्रभु के नाम से आता है जब येशू को एक गधे का बच्चा मिला तो उस पर बैठा जैसा लिखा है कि हे सियोन की बेटी मत डर देख तेरा राजा गधे के बच्चे पर चला हुआ चला आता है उसके चेले ये बातें पहले ना समझे थे परंतु जब येशू की महिमा प्रगट हुई तो उनको स्मरणाया कि ये बातें उसके विशय में लिखी हुई थी और लोगों ने उससे इस प्रकार का विवहार किया था तब भीड के लोगों ने जो उस समय उसके साथ थे ये गवाही दी कि उसने लाजर को कबर में से बुला कर मरे हुव में से जिलाया था इसी कारण लोग उससे भेट करने को आये थे क्योंकि उन्होंने सुना था कि उसने ये आश्चरिये कर्ब दिखाया है तब फरीसियों ने आपस में कहा सोचो तो सही कि तुम से कुछ नहीं बन पड़ता देखो संसार उसके पीछे हो चला है जो लोग उस पर्व में भजन करने आये थे उन्होंने गलील के बैट सैदा के रहने वाले फिलिप उसके पास आकर उससे बिनिती की कि शिरिमान, हम येशू से भेट करना चाते हैं फिलिप उसने आकर अंद्रियास से कहा इस पर येशू ने उन से कहा वो समय आ गया है कि मनुष्य के पुद्र की महिमा हो मैं तुम से सच-सच कहता हूं कि जब तक गेहों का दाना भूमी में पढ़कर मर नहीं जाता वो अकेला रहता है परन्तु जब मर जाता है तो बहुत फल लाता है जो अपने प्राण को प्रिय जानता है वो उसे खो देता है और जो इस जगत में अपने प्राण को अप्रिय जानता है वो अनन्त जीवन के लिए उसकी रक्षा करेगा यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पीछे हो ले और जहां मैं हूँ, वहां मेरा सेवक भी होगा यदि कोई मेरी सेवा करे तो पिता उसका आदर करेगा अब मेरा जी व्याकुल हो रहा है इसलिए अब मैं क्या कम हे पिता मुझे इस घड़ी से बचा परन्तु मैं इसी कारण इस घड़ी को पहुँचा हूँ हे पिता अपने नाम की महिमा कर तब ये आकाश्वानी हुई कि मैंने उसकी महिमा की है और फिर भी करूँगा तब जो लोग खड़े हुए सुन रहे थे उन्होंने कहा के बादल गरजा और ने कहा कोई स्वर्गतूत उससे बोला इस पर येश्व ने कहा ये शब्द मेरे लिए नहीं परन्तु तुम्हारे लिए आया है अब इस जगत का न्याय होता है अब इस जगत का सरदार निकाल दिया जाएगा और मैं यदी पृत्वी पर से उचे पर चड़ाया जाऊंगा तो सब को अपने पास खींचूंगा ऐसा कहकर उसने ये प्रगट कर दिया कि वो कैसी मृत्यू से मरेगा इस पर लोगों ने उससे कहा कि हमने अव्यवस्था की ये बात सुनी है कि मसीख सरवधा रहेगा फिर तू क्यों कहता है कि मनुष्य के पुत्र को उचे पर चड़ाया जाना अवश्यक है ये मनुष्य का पुत्र कौन है येशू ने उनसे कहा जोती अब थोड़ी देर तक तुम्हारे बीच में है जब तक जोती तुम्हारे साथ है तब तक चले चलो ऐसा न हो कि अंधकार तुम्हें आगेरे जो अंधकार में चलता है वो नहीं जानता कि किधर जाता है जब तक जोती तुम्हारे साथ है जोती पर विश्वास करो कि तुम जोती के संतान हो ये बातें कहकर यिशु चला गया और उनसे छिपा रहा और उसने उनके सामने इतने चिन दिखाए तो भी उन्होंने उस पर विश्वास ना किया कि यशाया भविश्य दुक्ता का वचन पूरा हो जो उसने कहा के हे प्रभु हमारे समाचार की किसने प्रतीती की है और प्रभु का भुजबल किस पर प्रगट हुआ इस कारण वे विश्वास ना कर सके क्योंकि यशाया ने फिर कहा के उसने उनकी आँखें अंधी और उनका मन कठोर किया है कहीं ऐसा ना हो कि वे आँखों से देखें और मन से समझें और फिरें और मैं उन्हें चंगा करूँ यशाया ने ये बातें इसलिए कहीं कि उसने उसकी महिमा देखी और उसने उसके विशे में बातें की तो भी सर्दारों में से भी बहुतों ने उस पर विश्वास किया परंतु फरीसियों के कारण वे प्रकट में नहीं मानते थे ऐसा ना होके आराधनालाय में से निकाले जाएं क्योंकि मनुष्यों की प्रशंसा उनको परमेश्वर से अधिक प्रय लगती थी यिश्व ने पुकार कर कहा जो मुझे पर विश्वास करता है और जो मुझे देखता है वो मेरे भेजने वाले को देखता है मैं जगत में जोती होकर आया हूँ ताकि जो कोई मुझे पर विश्वास करे वो अंदकार में न रहे यदि कोई मेरी बाते सुनकर न माने तो मैं उसे दोशी नहीं ठहराता क्योंकि मैं जगत को दोशी ठहराने के लिए नहीं परंतु जगत का उधार करने के लिए आया हूँ जो मुझे तुछ जानता है और मेरी बातें ग्रहन नहीं करता है उसको दोशी ठहराने वाला तो एक है अर्थात जो वचन मैंने कहा है वही पिछले दिन में उसे दोशी ठहराएगा क्योंकि मैंने अपनी ओर से बाते नहीं की परन्तु पिता ने मुझे भेजा है उसी ने मुझे आज्या दी है कि क्या क्या कहूं और क्या क्या बोलूं और मैं जानता हूं कि उसकी आज्या अनंत जीवन है इसलिए मैं जो बोलता हूं वो जैसा पिता ने मुझे से कहा है वैसा ही बोलता हूं अध्याय तेरे फसे के पर्व से पहले जब येश्यू ने जान लिया कि मेरी वो घड़िया पहुंची है कि जगत छोड़ कर पिता के पास जाओं तो अपने लोगों से जो जगत में थे जैसा प्रेम वो रखता था अन्त तक वैसा ही प्रेम रखता रहा और जब शैतान शमौन के पुत्र यहूदा इसकरियोती के मन में ये डाल चुका था कि उसे पकड़वाए तो भोजन के समय येश्यू ने ये जान कर के पिता ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है और मैं परमेश्वर के पास से आया हूँ और परमेश्वर के पास जाता हूँ भोजन पर से उठकर अपने कपड़े उतार दी और अंगोचा लेकर अपनी कमर बांधी तब परतन में पानी भरकर चेलों के पाउँ धोने और जिस अंगोचे से उसकी कमर बंधी थी उसी से पोँचने लगा जब वो शमून पतरस के पास आया तब उसने उससे कहा हे प्रभू क्या तू मेरे पाउँ धोता है यिशू ने उसको उत्तर दिया कि जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता परन तू इसके बाद समझेगा पतरस ने उससे कहा तू मेरे पाउँ कभी न धोने पाएगा ये सुनकर यिशू ने उससे कहा यदि मैं तुझे न धोन तो मेरे साथ तेरा कुछ भी साजा नहीं शमौन पतरस ने उससे कहा हे प्रभू तू मेरे पाउँ ही नहीं वरन हाथ और सिर भी धो दे यिश्यू ने उससे कहा जु नहा चुका है उसे पाउं के सिवा और कुछ धोने का प्रयोजन नहीं परन्तु वो बिल्कुल शुद्ध है और तुम शुद्ध हो परन्तु सब के सब नहीं वह तो अपने पकडवाने वाले को जानता था इसलिए उसने कहा तुम सब के सब शुद्ध नहीं जब वह उनके पाउं धो चुका और अपने कपड़े पहन कर फिर बैठ गया तो उनसे कहने लगा क्या तुम समझे की मैंने तुम्हारे साथ क्या किया तुम मुझे गुरु और प्रभु कहते हो और भला कहते हो क्योंकि मैं वही हूँ यदि मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पाउं धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पाउं धोना चाहिए क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी वैसा ही किया करो मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं और न भेजा हुआ अपने भेजने वाले से तुम तो ये बातें जानते हो और यदि उन पर चलो तु धन्य हो मैं तुम सब के विशे में नहीं कहता जिन्हें मैंने चुन लिया है उन्हें मैं जानता हूँ परन्तु ये इसलिए है कि पवित्र शास्त्र का ये वचन पूरा हो कि जो मेरी रोटी खाता है उसने मुझे पर लात उठाई अब मैं उसके होने से पहले तुम्हें जताए देता हूँ कि जब हो जाए तो तुम विश्वास करो कि मैं वही हूँ मैं तुम से सच-सच कहता हूँ कि जो मेरे भेजे हुए को ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है ये बातें कहकर येश्यू आत्मा में व्याकुल हुआ और ये गवाही दी कि मैं तुम से सच-सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा चेले ये संदे करते हुए कि वे किसकी विशे में कहता है एक दूसरे की ओर देखने लगे उसके चेलों में से एक जिससे येशु प्रेम रखता था येशु की छाती की ओर जुका हुआ बैठा था तब शमौन पत्रस ने उसकी ओर सैन करके पूछा के बता तो वो किसके विशे में कहता है तब उसने उसी तरह येशु की चाती की ओर जुक कर पूछा हे प्रभू वो कौन है येशु ने उत्तर दिया जिसे मैं ये रोटी का टुकड़ा दुबो कर दूँगा वही है और उसन टुकड़ा दुबो कर शमौन के पुत्र येशु ता इसकरियोटी को दिया और टुकड़ा लेते ही शैतान उसमें समागे तब येशु ने उससे कहा जो तू करता है तुरंत कर परंतु बैठने वालों में से किसी ने नहीं जाना कि उसने ये बात उससे किसलिए कही येशु ने समझा कि येशु उससे कहता है कि जो कुछ हमें बर्ब के लिए चाहिए वो बोल ले या ये कि कंगालों को कुछ दे तब वो टुकड़ा लेकर तुरंत बाहर चला गया और रात्री का समय था जब वो बाहर चला गया तो येशु ने कहा अब मनुष्य के पुत् प्रणे में उसकी महिमा करेगा वरंत तुरंत करेगा है ये बालको मैं और थोड़ी देर तुम्हारे पास हूं फिर तुम मुझे धूंडोगे और जैसा मैंने यहूदियों से कहा कि जहां मैं जाता हूं वहां तुम नहीं आ सकते वैसा ही मैं अब तुमसे भी कहता हूं मैं तुम्हें एक नई आज्या देता हूं कि एक दूसरे से प्रेम रखो जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो शमौन पत्रस ने उससे कहा हे प्रभु तु कहा जाता है येशु ने उत्तर दिया कि जहां मैं जाता हूँ वहां तु अब मेरे पीछे आ नहीं सकता परन्तु इसके बाद मेरे पीछे आयेगा पत्रस ने उससे कहा हे प्रभु अभी मैं तेरे पीछे क्यों नहीं आ सकता मैं तो तेरे लिए अपना प्राण दूँगा येश्यू ने उत्तर दिया क्या तू मेरे लिए प्राण देगा मैं तुझ से सच सच कहता हूँ कि जब तक तू तीन बार मेरा इनकार न कर लेगा मुर्ग भांग न देगा अध्याए चाओदा तुम्हारा मन व्याकुल न हो तुम परमेश्वर पर विश्वास रखते हो मुझ पर भी विश्वास रखो मेरे पिता के घर में बहुत से रहने के स्थान है यदि न होते तो मैं तुम से कह देता क्योंकि मैं तुम्हारे लिए जगह तयार करने जाता हूँ और यदि मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तयार करूँ तो फिर आकर तुम्हें अपने यहां ले जाऊंगा वहां तुम भी रहो और जहां मैं जाता हूँ तुम वहां का मार्ग जानते हो थोमा ने उससे कहा हे प्रभू, हम नहीं जानते कि तु कहा जाता है तो मार्ग कैसे जाने? यिश्यू ने उससे कहा मार्ग और सच्चाई और जीवन मैं ही हूँ बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता जिदि तुमने मुझे जाना होता तो मेरे पिता को भी जानते और अब उसे जानते हो और उसे देखा भी है फिलिपुस ने उससे कहा हे प्रभु पिता को हमें दिखा दे यही हमारे लिए बहुत है यिश्यू ने उससे कहा हे फिलिपुस मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूँ और क्या तु मुझे नहीं जानता जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है तु क्यूं कहता है कि पिता को हमें दिखा क्या तु प्रतीती नहीं करता कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी ओर से नहीं कहता परन्तु पिता मुझ में रहकर अपने काम करता है मेरी ही प्रती दिकरो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है नहीं तो कामों ही के कारण मेरी प्रतीति करो मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि जो मुझ पर विश्वास रखता है ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा वरन इनसे भी बड़े काम करेगा क्योंकि मैं पिता के बास जाता हूँ और जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे वही मैं करूँगा कि पुत्र के द्वारा पिता की महिमा हो यदि तुम मुझसे मेरे नाम से कुछ मांगोगे तो मैं उसे करूँगा यदि तुम मुझसे प्रीम रखते हो तो मेरी आज्याओं को मानोगी और मैं पिता से बिनती करूँगा और वो तुम्हे एक और सहायक देगा कि वो सरवदा तुम्हारे साथ रहे अर्थात सत्य का आत्मा जिसे संसार ग्रहन नहीं कर सकता क्योंकि वो न उसे देखता है और न उसे जानता है तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और वो तुम में होगा मैं तुम्हें अनात न छोड़ूँगा मैं तुम्हारे पास आता हूँ और थोड़ी देर रह गई है कि फिर संसार मुझे न देखेगा पर तुम मुझे देखोगे इसलिए कि मैं जीवित हूँ तुम भी जीवित रहोगे उस दिन तुम जानोगे कि मैं अपने पिता में हूँ और तुम मुझे में और मैं तुम में जिसके पास मेरी आग्या है और वो उन्हें मानता है वही मुझे से प्रेम रखता है और जो मुझे से प्रेम रखता है उससे मेरा पिता प्रेम रखेगा और मैं उससे प्रेम रखूंगा और अपने आपको उस पर प्रकट करूंगा उस यहुदा ने जो इस करियोति ना था उससे कहा ए प्रभू क्या हुआ कि तु अपने आपको हम पर प्रकट किया चाता है और संसार पर नहीं यिश्यू ने उसको उत्तर दिया यदि कोई मुझसे प्रेम रखे तो वो मेरे वचन को मानेगा और मेरा पिता उससे प्रेम रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ रहेंगे जो मुझसे प्रेम नहीं रखता वो मेरे वचन नहीं मानता और जो वचन तुम सुनते हो, वो मेरा नहीं, वरन पिता का है, जिसने मुझे भेजा, ये बाते मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए, तुमसे कहीं, परंतु सहायक, अर्थात पवित्र आत्मा, जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा, वो तुमें सब बातें सिखाएगा, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है, वो सब तुम्हें समरण कराएगा, मैं तुम्हें शांती दिये जाता हूँ, अपनी शांती तुम्हें देता हूँ, जैसे संसार देता है, मैं तुम्हें नहीं देता, तुम्हारा मन न घबराए और न डरे, तुमने सुना, कि मैंने तुमस मैं जाता हूँ और तुम्हारे पास फिराता हूँ, यदि तुम मुझसे प्रेम रखते तो इस बात से आनंदित होते कि मैं पिता के पास जाता हूँ, क्योंकि पिता मुझसे बड़ा है और मैंने अब इसके होने से पहले तुम से कह दिया है कि जब वो हो जाए तो तुम प्रतीती करो मैं अब से तुम्हारे साथ और बहुत बातें न करूँगा क्योंकि इस संसार का सरदार आता है और मुझमें उसका कुछ नहीं परन्तु ये इसलिए होता है कि संसार जाने कि मैं पिता से प्रेम रखता हूँ और जिस तरहां पिता ने मुझे आग्या दी मैं वैसे ही करता हूँ उठो यहां से चलें सच्ची दाखलता मैं हूँ और मेरा पिता किसान है जो डाली मुझमें है और नहीं फलती उसे वो काट डालता है और जो फलती है उसे वो छाटता है ताकि और फले तुम तो उस वचन के कारण जो मैंने तुम से कहा है शुद्ध हो तुम मुझमें बने रहो और मैं तुम में जैसे डाली यदी दाखलता में बनी न रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती वैसे ही तुम भी यदी मुझमें बने न रहो तो नहीं फल सकते मैं दाखलता हूँ तुम डालियां हो जो मुझमें बना रहता है और मैं उसमें वो बहुत फल फलता है क्योंकि मुझसे अलग होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते यदी कोई मुझमें बना न रहे तो वो डाली की नाई फेक दिया जाता और सूख जाता है और लोग उन्हें बटोर कर आग में छोंक देते हैं और वे जल जाती हैं यदी तुम मुझमें बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहें तो जो चाहो मांगो और वो तुम्हारे लिए हो जाएगा मेरे पिता की महमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल खाओ तब ही तुम मेरे चेले ठहरोगे जैसा पिता ने मुझसे प्रेम रखा वैसा ही मैंने तुम से प्रेम रखा मेरे प्रेम में बने रहो यदि तुम मेरी आग्याओं को मानोगे तो मेरे प्रेम में बने रहोगे जैसा की मैंने अपने पिता की आज्याओं को मना है और उसके प्रेम में बना रहता हूँ मैंने ये बातें तुम से इसलिए कही है कि मेरा आनन्द तुम में बना रहे और तुम्हारा आनन्द पूरा हो जाए मेरी आज्या ये है कि जैसा मैंने प्रेम रखा वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपना प्राण दे जो कुछ मैं तुम्हें आज्या देता हूँ यदि उसे करो तो तुम मेरे मित्र हो अब से मैं तुम्हें दास न कहूंगा क्योंकि दास नहीं जानता कि उसका स्वामी क्या करता है परन्तु मैंने तुम्हें मित्र कहा है क्योंकि मैंने जो बातें अपने पिता से सुनी वे सब तुम्हें बता दी तुमने मुझे नहीं चुना है परन्तु मैंने तुम्हें ठहराया ताकि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे कि तुम मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगो वो तुम्हें दे इन बातों की आग्या मैं तुम्हें इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो यदि संसार तुम से बैर रखता है तो तुम जानते हो कि उसने तुम से पहले मुझसे भी बैर रखा यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनों से प्रीती रखता परन्तों इस कारण कि तुम संसार के नहीं वरन मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है इसलिए संसार तुम से बैर रखता है जो बात मैंने तुमसे कही थी, कि दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं होता, उसको याद रखो, यदि उन्होंने मुझे सताया, तो तुम्हें भी सताएंगे, यदि उन्होंने मेरी बात मानी, तो तुम्हारी भी मानेंगे, परन्तु ये सब कुछ, वे मेरे नाम के कारण तुम्हारे साथ करेंगे, क्योंकि वे मेरे भेजने वाले को नहीं जानते, यदि मैं ना आता, और उनसे बाते न करता, तो वे पापी न ठहर दे, परन्तु अब, उन्हें उनके पाप के लिए, कोई बहाना नहीं है, जो मुझसे बैर रखता है, वो मेरे पिता से भी बैर रखता है, यदि मैं उनमें वे काम न करता, जो और किसी ने नहीं किये, तो वे पापी नहीं ठहर दे, परन्तु अब तो, उन्होंने मुझे और मेरे पिता दोनों को देखा, और दोनों से बैर किया, और वो इसलिए जो उनकी व्यवस्था में लिखा है कि उन्होंने मुझसे व्यर्थ बैर किया परन्तु जब वो सहायक आएगा जिसे मैं तुम्हारे पास पिता की ओर से भेजूँगा अर्थात सत्य का आत्मा जो पिता की ओर से निकलता है तो वो मेरी गवाही देगा और तुम भी गवाह हो क्योंकि तुम आरंब से मेरे साथ रहे हो अध्याय सोला ये बातें मैंने तुमसे इसलिए कहीं कि तुम ठोकर न खाओ वे तुम्हें आराधनालेओं में से निकाल देंगे बरन वो समय आता है कि जो कोई तुम्हें मार डालेगा वो समझेगा कि मैं परमेशवर की सेवा करता हूँ और ये वे इसलिए करेंगे कि उन्होंने पिता को जाना है और न मुझे जानते हैं परन्तु ये बातें मैंने इसलिए तुमसे कहीं कि जब उनका समय आए तो तुम्हें स्मरण आ जाए कि मैंने तुमसे पहले ही कह दिया था और मैंने आरंब में तुमसे ये बातें इसलिए नहीं कहीं क्योंकि मैं तुम्हारे साथ था अब मैं अपने भेजने वाले के पास जाता हूँ और तुम में से कोई मुझ से नहीं पूछता कि तु कहा जाता है परंतु मैंने जो ये बातें तुम से कही हैं इसलिए तुहारा मन शोक से भर गया तो भी मैं तुम से सच कहता हूँ ये मेरा जाना तुम्हारे लिए अच्छा है क्योंकि यदी मैं न जाओं तो वो सहायक तुम्हारे पास न आएगा परन्तु यदी मैं जाओंगा तो उसे तुम्हारे पास भेज दूँगा और वो आकर संसार को पाप और धार्मित्ता और न्याय के विशय में निरुत्तर करेगा बाप के विशय में इसलिए कि वे मुझ पर विश्वास नहीं करते और धर्मिक्ता के विशय में इसलिए कि मैं पिता के पास जाता हूँ और तुम मुझे फिर न देखोगे न्याय के विशय में इसलिए कि संसार का सरदार दोशी ठहराया गया है मुझे तुम से और भी बहुत सी बातें कहनी है परंटु अभी तुम उन्हें सेह नहीं सकते परंटु जब वो अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुमें सब सत्य का मार्ग बताएगा क्योंकि वो अपनी ओर से न कहेगा परन्तु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातीं तुहें बताएगा वो मेरी महमा करेगा क्योंकि वो मेरी बातों में से लेकर तुहें बताएगा जो कुछ पिता का है वो सब मेरा है इसलिए मैंने कहा कि वो मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे तब उसके कितने चेलू ने आपस में कहा ये क्या है जो वो हमसे कहता है कि थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे और ये इसलिए कि मैं पिता के पास जाता हूँ तब उन्होंने कहा ये थोड़ी देर जो वो कहता है क्या बात है हम नहीं जानते कि क्या कहता है येश्यो ने ये जानकर कि वे मुझसे पूछना चाहते हैं, उनसे कहा, क्या तुम आपस में मेरी इस बात के विशय में पूछताच करते हो, कि थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे, और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे, मैं तुम से सच-सच कहता हूँ, कि तुम रोगे और विलाप करूँगे, परन्तु संसार आनंद करेगा, तुम्हे शोक होगा, परन्तु तुम्हारा शोक आनंद बन जाएगा, जब स्त्री जनने लगती है, तो उसको शोक होता है, क्योंकि उसकी दुख की घड़ी आ पहुँची, परन्तु जब वो बालक जन चुकी, तो इस आनंद से कि जगत में एक मनुष्य उत्पन हुआ, उस संकट को फिर स्मरण नहीं कर ली, और तुम्हे भी अब तो शोक है, परन्तु मैं तुमसे फिर मिलूँगा, और तुम्हारे मन में आनंद होगा, और तुम्हारा आनंद कोई तुमसे चीन न लेगा, उस दिन तुम मुझसे कुछ न पूछोगे, मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ, यदि पिता से कुछ मांगोगे, तो वो मेरे नाम से तुम्हें देगा, अब तक तुमने मेरे नाम से कुछ नहीं मांगा, मांगो तो पाओगी, कि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए, मैंने ये बातें तुमसे दृष्टान्तों में कही हैं, परंतु को समय आता है कि मैं तुमसे दृष्टान्तों में और फिर नहीं कहूंगा, परंतु खोल कर तुम्हें पिता के विशय में बताऊंगा, उस दिन तुम मेरे नाम से मांगोगे, और मैं तुमसे ये नहीं कहता कि तुम्हारे लिए पिता से बिंती करूंगा तो कि पिता तो आप ही तुमसे प्रीती रखता है इसलिए कि तुमने मुझसे प्रीती रखी है और ये भी प्रतीत की है कि मैं पिता की ओर से निकल आया मैं पिता से निकल कर जगत में आया हूँ फिर जगत को छोड़ कर पिथा के पास जाता हूँ उसके चेलों ने कहा देख अब तो तु खोल कर कहता है और कोई दृष्टांत नहीं कहता अब हम जान गए कि तु सब कुछ जानता है और तुझे प्रयोजन नहीं कि कोई तुझसे पूछे इससे हम प्रतीती करते हैं कि तु परमेश्वर से निकला है ये सुन येशु ने उनसे कहा क्या तुम अब प्रतीती करते हो देखो वो घड़ी आती है बरन आपहुची है कि तुम सब तितर बितर होकर अपना अपना मार्ग लोगे और मुझे अकेला छोड़ दोगे तू भी मैं अकेला नहीं क्योंकि पिता मेरे साथ है मैंने ये बातें तुम से इसलिए कही है कि तुम्हें मुझ में शांती मिले संसार में तुम्हें क्लेश होता है परन तु धाडस बांदो मैंने संसार को जीत लिया है अध्याय सत्रा यिशु ने ये बातें कहीं और अपनी आखें आकाश की ओर उठा कर कहा हे पिता वो घड़ी आ पाउंची अपने पुत्र की महिमा कर कि पुत्र भी तेरी महिमा करे क्योंकि तु ने उसको सब प्राणियों पर अधिकार दिया कि जिन्हें तु ने उसको दिया है उन सब को वो अनंत जीवन दे और अनंत जीवन ये है कि वे तुझ अदुक्त सच्चे परमेश्वर को और ईशु मसीः को जिसे तू ने भेजा है जाने जो काम तू ने मुझे करने को दिया था उसे पूरा करके मैंने पृत्वी पर तेरी महिमा की है और अब एपिता तू अपने साथ मेरी महिमा उस महिमा से कर जो जगत के होने से पहले मेरी ते साथ थी मैंने तेरा नाम उन मनुश्यों पर वकट किया जिने तू ने जगत में से मुझे दिया वे तेरे थे और तू ने उन्हें मुझे दिया और उन्होंने तेरे वचन को मान लिया है अब वे जान गए हैं कि जो कुछ तू ने मुझे दिया है सब तेरी ओर से है क्योंकि जो बातें तू ने मुझे पहुँचा दी मैंने उन्हें उनको पहुँचा दी और उन्होंने उनको ग्रहन किया है और सच सच जान लिया है कि मैं तेरी ओर से निकला हूँ और प्रतीती कर ली है कि तू ही ने मुझे भेजा मैं उनके लिए बिनती करता हूँ संसार के लिए बिनती नहीं करता हूँ परंतु उन्हीं के लिए जिन्हें तुने मुझे दिया है क्योंकि वे तेरे हैं और जो कुछ मेरा है वो सब तेरा है और जो तेरा है वो मेरा है और इनसे मेरी महिमा प्रगट हुई है मैं आगे को जगत में न रहूँगा परन्तु ये जगत में रहेंगे और मैं तेरे पास आता हूँ, ही पवित्र पिता, अपने उस नाम से, जो तूने मुझे दिया है, उनकी रक्षा कर, कि वे हमारी नाई एक हो, जब मैं उनके साथ था, तो मैंने तेरे उस नाम से, जो तूने मुझे दिया है, उनकी रक्षा की, मैंने उनकी चौकसी की, और विनाश के पुत्र को छोड़, उनमें से कोई नाश न हुआ, इसलिए कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो, परन्तु अब मैं तेरे पास आता और ये बातें जगत में कहता हो, कि वे मेरा आनन्द अपने में पूरा पाएं, मैंने तेरा वचन उन्हें पहुचा दिया है, और संसार ने उनसे बैर किया, क्योकि जैसा मैं संसार का नहीं, वैसे ही वे भी संसार के नहीं, मैं ये बिनती नहीं करता, कि तू उन्हें जगत से उठा ले परन्तु ये कि तू उन्हें उस तुष्ट से बचाए रख जैसे मैं संसार का नहीं वैसे ही वे भी संसार के नहीं सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर तेरा वचन सत्य है जैसे तू ने जगत में मुझे भेजा वैसे ही मैंने भी उन्हें जगत में भेजा और उनके लिए मैं अपने आपको पवित्र करता कि वे भी सत्य के द्वारा पवित्र किये जाएं मैं इन्हीं के लिए विनती नहीं करता परन्तु उनके लिए भी जो इनके वचन के द्वारा मुझ पर विश्वास करेंगे कि वे सब एक हूँ जैसा तू हे पिता मुझ में है और मैं तुझ में हूँ वैसे ही वे भी हम में हूँ इसलिए कि जगत प्रतीती करे कि तू ही ने मुझे भेजा है और वो महिमा जो तूने मुझे दी मैंने उन्हें दी है कि वे वैसे ही एक हों जैसे कि हम एक हैं मैं उनमें और तू मुझ में कि वे सिद्ध होकर एक हो जाएं और जगत जाने की तू ही ने मुझे भेजा और जैसा तूने मुझे से प्रेम रखा वैसा ही उनसे प्रेम रखा हे पिता मैं चाहता हूँ कि जिन्हें तूने मुझे दिया है जहां मैं हूँ वहां वे भी मेरे साथ हों कि वे मेरी उस महिमा को देखें जो तूने मुझे दी है क्योंकि तूने जगत की उत्पत्ती से पहले मुझे से प्रेम रखा हे धार्मिक पिता संसार ने मुझे नहीं जाना परंतु मैंने तुझे जाना और इन्होंने भी जाना कि तू ही ने मुझे भेजा है और मैंने तेरा नाम उनको बताया और बताता रहूंगा कि जो प्रेम तुझको मुझसे था वो उनमें रहे और मैं उनमें रहूं अध्याए अठारा यिशु ये बाते कहकर अपने चेलों के साथ किद्रोन के नाले के पार गया वहाँ एक बारी थी जिसमें वै और उसके चेले गए और उसका पकड़वाने वाला यहुदा भी वो जगे जानता था क्योंकि यिशु अपने चेलों के साथ वहाँ जाया करता था तब यहुदा पल्टन को और महायाज को और फरिसियों की और से प्यादों को लेकर दीपकों और मशालों और हथियारों को लिए हुए वहाँ आया तब यिशु उन सब बातों को जो उस पर आने वाली थी जान कर निकला और उनसे कहने लगा किसे ढूंते हो उन्होंने उसको उतर दिया यिशु नासरी को यिशु ने उनसे कहा मैं ही हूँ उसका पकड़वाने वाला यहुदा भी उनके साथ खड़ा था उससे ये कहते ही कि मैं हूँ वे हटकर भोमी पर गिर पड़े तब उसने फिर उनसे पूछा तुम किसको ढूंते हो वे बोले यिशु नासरी को यिशु ने उतर दिया मैं तो तुम से कह चुका हूँ यदि मुझे ढूंते हो तो इन्हें जाने दो ये इसलिए हुआ कि ये वचन पूरा हुआ जो उसने कहा था कि जिन्हें तुने मुझे दिया उनमें से मैंने एक को भी नखोया शमौन पत्रस्ते तलवार जो उसके पास थी खीची और महायाजत के दास पर चला कर उसका दहीना कान उडा दिया उस दास का नाम मल्कुस था तब ये शियो ने पत्रस्ते कहा अपनी दलवार काठी में रख जुकटोरा पिता ने मुझे दिया क्या मैं उसे नबियों तब सिपाहियों और उनके सूबेदा और येहूदियों के प्यादों ने येशु को पकड़ कर बात रिया और पहले उसे हन्ना के पास ले गए क्योंकि वो उस वर्ष के महायाजक काईफा का ससुर था ये वही काईफा था जिसने येहूदियों को सला दे थी के हमारे लोगों के लिए एक पुरुष का मरना अच्छा है शमावन पत्रस और एक और चेला भी ये शु के पीछे हो ली ये चेला महायाजक का जाना पहचाना था और येशु के साथ महायाजक के आंगन में गया परंतु पत्रस बाहर द्वार पर खड़ा रहा तब वो दूसरा जेला जो महायाजक का जाना पहचाना था बाहर निक्ला और द्वार पालिन से कहकर पत्रस को भीतर ले आया उस दासी ने जो द्वार पालिन थी पत्रस से कहा क्या तू भी इस मनुशी के चेलों में से है? उसने कहा, मैं नहीं हूँ दास और प्यादे, जाडे के कारण कोईले धदका कर खड़े ताब रहे थे और पत्रस भी उनके साथ खड़ा ताब रहा था तब महायाजक ने यिशु से उनके चेलों की विशय में और उसके उपदेश के विशय में पूछा यिशु ने उसको उत्तर दिया कि मैंने जगत से खोल कर मातें की मैंने सभा और आराध नालेओं में जब सब यगूदी इकठे हुआ करते हैं सदा उपदेश किया और गुप्त में कुछ भी नहीं कहा तु मुझसे क्यों पूछता है सुनने वालों से पूछ कि मैंने उनसे क्या कहा देख वे जानते हैं कि मैंने क्या कहा जब उसने ये कहा तो प्यादों में से एक नहीं जो पास खड़ा था यिशु को थपड़ मार कर कहा क्या तू महायाजक को इस प्रकार उत्तर देता है यिश्यू ने उसे उत्तर दिया यदि मैंने बुरा कहा तो उस बुराई पर कवाही दे परन्तु यदि भला कहा तो मुझे क्यों मारता है हन्ना ने उसे बंदेर हुए काईफा महायाजक के पास भेज दिया शमौन पत्रस खड़ा हुआ ताब रहा था तब उन्होंने उससे कहा क्या तू भी उसके चलो में से है उसने इंकार करके कहा मैं नहीं हूँ महायाजक के दासू में से एक जो उसके कुटुम में से था जिसका कान पत्रस ने कान डाला तो बोला क्या मैंने तुझे उसके साथ बारी में न देखा था पत्रस फिर इंकार कर गया और तुरंत मुर्ग ने बांग दी और वे यिशू को काईफा के पास से किले को ले गई और भूर का समय था परंतु वे आप किले के भीतर न गए ताकि अशुथ नहों परंतु पसैखा से तब पेला तुस उनके पास बाहर निकलाया और कहा तुम भी इस मनिश्य पर किस बात की नालिश करते हो उन्होंने उसको उत्तर दिया यदि वो को कर्मी ना होता तो हम उसे तेरे हाथ न सौकते पेला तुस ने उनसे कहा तुम ही इससे ले जाकर अपनी व्यवस्था के अनुसार उसका न्याय करो यहूदियों ने उनसे कहा हमें अधिकार नहीं कि किसी का प्राण ले यह इसलिए हुआ कि यिशू की वो बात पूरी हो जो उसने ये पता देते हुए कही थी कि उसका मरना कैसा होगा तब पेला तुस फिर किले के भीतर गया और यिशू को बुला कर उससे पूछा क्या तु यहूदियों का राजा है यिशू ने उत्तर दिया क्या तु ये बात अपनी और से कहता है या औरों ने मेरे विशय में तुझ से कही पेला तुस ने उत्तर दिया क्या मैं यहूदि हूँ तेरे ही जाती और महायाजकोंने तुझे मेरे हाथ स्वापा है तुने क्या किया है यिशू ने उत्तर दिया मेरा राज इस जगत का नहीं यदि मेरा राज इस जगत का होता तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहूदियों के हाथ सौपा न जाता परन्तु अब मेरा राज यहां का नहीं पेला तुसने उनसे कहा तो क्या तु राजा है येशु ने उत्तर दिया तु कहता है क्योंकि मैं राजा हूँ, मैंने इसलिए जन लिया और इसलिए जगत में आया हूँ, कि सत्य पर गवाही दूँ, जो कोई सत्य का है, वो मेरा शब्द सुनता है पेला तुस ने उससे कहा सत्य क्या है और ये कहकर वो फिर यहूदियों के बास निकल गया और उनसे कहा मैं तो उसमें कुछ दोश नहीं पाता, पर फारी ये रीती है कि भसे में तुम्हारे ये यहूदियों के राजा को छोड़ दू तब उन्होंने फिर चिला कर कहा इसे नहीं परन्तु हमारे लिए बरब्बा को छोड़ दे और बरब्बा दाकू था अध्याए उन्निस इस पर पेलात उसने येशू को लेकर पोड़े लगवाए और सिपाईयों ने काटों का मुकुट उटकर उसके सिर पर रखा और उसे बैजनी वस्तर पहलाए और उसके पास आ आ कर कहने लगे हे येहूदियों के थाजा रणाम और उसे थपड़ भी मारे तब इलात उसने फिर बाहर निकलकर लोगों से कहा देखो मैं उसे तुम्हारे पास फिर बाहर लाता हूं कि तुम जानो कि मैं कुछ भी दोश नहीं पाता तब यिशू कांटू का मुकुट और बैजनी वस्तर पहने हुए बाहर निकला और पीलात उसने उनसे कहा देखो ये पुरुष जब महायाजकों और प्यादों ने उसे देखा तो चिला कर कहा के उसे क्रूस पर चला क्रूस पर पीलात उसने उनसे कहा तुम्हीं उसे लेकर दूस पचलाओं क्योंकि मैं उसमें दोस्त नहीं पाता यहुदियों ने उसको उत्तर दिया कि हमारी भी व्यवस्था है और उस व्यवस्था के नुसार वह मारे जाने के योग है क्योंकि उसने अपने आपको परमेश्वर का पुत्र बनाया जब पेला तुस ने ये बात सुनी तु और भी डर गया और फिर किले के भीतर गया और येशु से कहा तु कहा का है परन्तु यिशु ने उसे कुछ भी उत्तर ला दिया पेला तुस ने उससे कहा मुझसे क्यों नहीं बोलता क्या तू नहीं जानता कि तुझे जोड़ देने का अधिकार मुझे है और तुझे क्रूस पर चलाने का भी मुझे अधिकार है येशु ने उत्तर दिया कि यदि तुझे उपर से न दिया जाता तो तेरा मुझ पर कुछ अधिकार न होता इसलिए जिसने मुझे तेरे हाथ पकड़वाया है उसका बाप अधिक है इससे पीलातुस ने उसे छोड़ देना चाहा परन्तु यहुदियों ने चिला चिला कर कहा यदि तो इसको छोड़ देगा तो तेरी भक्ती कैसर की और नहीं जो कोई अपने आपको राजा बनाता है वो कैसर का सामना करता है ये बातें सुनकर पेलातुस येशु को बाहर लाया और उस जगए एक चबूत्रा था जो इबरानी में गपत्ता कहलाता है और न्याय आसन पर बैठा ये वसह की तैयारी का दिन था और छटे घंटे की लगभग था तब उसने यहुदियों से कहा देखो यही है तुम्हारा राजा परंतु वे चिलाए के ले जा उसे क्रूस पर चढ़ा पेलात उसने उनसे कहा क्या मैं तुम्हारे राजा को क्रूस पर चढ़ाऊं महायाज को ने उत्तर दिया की कैसर को छोग हमारा और कोई राजा नहीं तब उसने उसे उनके हाथों सौथ दिया कि वो गूरूस पर चढ़ाया जाए तब वे यिशु को ले गए और वो अपना गूरूस उठाए हुए उस स्थान तक पाहर गया जो खोपड़ी का स्थान कहलाता है और इबरानी में गुलगुता वहाँ उन्होंने उसे और उसके साथ और दो मनुश्यों को गूरूस पर चढ़ाया एक कोधर और बीच में यिशु को और पेलात उसने एक दोश पत्र लिखकर गूरूस पर लगा दिया और उसमें ये लिखा हुआ था इसु नसरी यहूदियों का राजा ये दोश पत्र बहुत यहूदियों ने बढ़ा क्योंकि वो स्थान जहां पर येशु पर चढ़ाया गया था नगर के पास था और पत्र हिब्रानी और लतीनी और युनानी में लिखा हुआ था तब यहूदियों के भाय याजकों ने पहला दुस से कहा यहूदियों का राजा मतलिक परन्तु ये कि उसने कहा मैं यहूदियों का राजा हूँ भेला दुस्ट ने उत्तर दिया कि मैंने जो लिख दिया वो लिख दिया जब सिपाही येशु को गुरूस पर चड़ा चुके तो उसके कपड़े लेकर चार भाग की हर सिपाही के लिए एक भाग और कुर्ता भी लिया परंतु कुर्ता बीन सिवान उपर से नीचे तक बुना हुआ था इसलिए उन्होंने आपस में कहा हम इसको ना भाड़ें परंतु इस पर चिट्थी डालें कि वो खिसका होगा ये इसलिए हुआ कि पवित्र शास्तर की बात पूरी होके उन्होंने मेरे कपड़े आपस में बात लिए और मेरे वस्त्र पर चिट्थी डाली सो सिपाहियों ने ऐसा ही किया परंतु इशु के ग्रूस के पास उसकी माता और उसकी माता की बहें मरियम क्लोस पास की पत्नी और मरियम मगद लेनी करी इशु ने अपनी माता और तो उस चेले को जिससे वो प्रेम रखता था पास खड़े देखकर अपनी माता से कहा हे नारी देख ये तेरा पुत्र है तब उसने चेले से कहा ये तेरी माता है और उसी समय से वो चेला उसे अपने घर ले गया इसके बाद इशु ने ये जानकर इसलिए कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो कहा मैं प्यासा हूँ वहाँ एक सिर्के से भरा हुआ बर्तन धरा था सो उन्होंने सिर्के में भिगोई हुए इस पंज को चूफे पर रखकर उसके मुँ से लगाया जब इशु ने वह सिर्का लिया तो कहा पूरा हुआ और सिर्चुका कर प्रांट त्याग दी और इसलिए कि वह तयाली का दिन था यहूतियोंने पेला तुस से बिंती की की उनकी टांगे तोड़ दी जाए और वे उतारे जाए ताकि सब्त के दिन वे गुरूसों पर ना रहें क्योंकि वो सब्त का दिन बड़ा दिन था सो सिबाहियोंने आगर पहले की टांगे तोड़ी तब दूसरे की भी जो उसके साथ गुरूसों पर चड़ाए गए थी परतु जब इशू के बाहस आकर देखा कि वो मर चुका है तो उसकी टांगे ना तोड़ी परतु सिबाहियों में से एक ने परचे से उसका पंजर बेधा और उसमें से तुरंत लोहू और पाने निकला जिसने ये देखा उसी ने गवाई दी कि उसकी गवाई सच्ची है और वो जानता है कि सच कहता है कि तुम भी विश्वास करो ये बाते इसलिए हुई कि पवित्र शास्त्र की ये बात पूरी होके उसकी कोई हटी तोड़ी ना जाएगी फिर एक और स्थान पर ये लिखा है कि जिसे उन्होंने बेधा है उस पर द्रिश्टी करेंगी इन बातों के बाद अर्मतिया के यूसुफ ने जो येशु का चेला था परंतु यहुदियों के डर से इस बात को छिपाए रखता था पेला तुस्स से बिंती की कि मैं यूशु की लोत ले जाऊं और पेला तुस्स ने उसकी बिंती सुनी और वो आकर उसकी लोत ले गया निकुदे मुस भी जो पहले यूशु के बास रात को गया था पचास सेर के लगभग मिला हुआ गंधरस और एलवा ले आया तब उन्होंने यूशु की लोत को लिया और यहूदियों के गाड़ने की रिती के अनुसार उसे सुगंध द्रवे के साथ कफन में लपीठा उस स्थान पर जहां यूशु क्रोस पर चड़ाया गया था एक बारी थी और उस बारी में एक नई कब्र थी जिसमें कभी कोई न रखा गया था सो यहूदियों की तैयारी के दिन के कारण उन्होंने यूशु को उसी में रखा क्योंकि वो कब्र निकट थी अध्याय बीस सब्ता के पहले दिन मरियम मगदलीनी भूर को अंधेरा रहते ही कब्र पर आई और पत्थर को कब्र से हटा हुआ देखा तब वो दोड़ी और शमान पत्थस और उस दूसरे चेले के पास जिससे यूशु प्रेम रखता था आकर कहा वे प्रभु को कब्र में से निकाल ले गए है और हम नहीं जानते की उसे कहा रख दिया है तब पत्रस और वो दूसरा चेला निकल कर कब्र की ओर चले और दोनों साथ साथ दोड़ रहे थे परंतु दूसरा चेला पत्रस से आगे बढ़कर कब्र पर पहले पहुँचा और जुक कर कपड़े पड़े देखे तो भी वो भीतर ना गया तब शमान पत्रस उसके पीछे पीछे पहुचा और कबर के भीतर गया और कपड़े पड़े देखें और वो अंगोचा जो उसके सिर से बधा हुआ था कपड़ों के साथ पड़ा हुआ नहीं परन्तु अलग एक जगेला पेटा हुआ देखा तब दूसरा चेला भी जो कबर पहले पहुचा था पीटर गया और देखकर विश्वास किया भी तो अत्तक पवित्र शास्त्र की वो बात ना समझते थे कि उसे मरे हुए मैंसे जीवटना होगा तब ये चेले अपने घर लाट गए परन्तु मरियम रोती हुई कबर के पास ही बाहर खड़ी रही और रोते की लोत पड़ी थी एक को सिराने और दूसरे को पैताने बैठे देखा उन्हों ने उससे कहा हेनारी तु क्यों रोती है उसने उनसे कहा वे मेरे प्रभु को डाले गए और मैं नहीं जानती कि उसे उसे कहा रखा है ये कहकर वो पीछे भिरी और यिश्यू को खड़े देखा और ना पैचाना कि ये यिश्यू है यिश्यू ने उससे कहा ये नारी तु क्यों रोती है किसको ढूंडती है उसने माली समझकर उससे कहा ए महराज ये तु ने उससे उठा लिया है तुम इससे कह कि उससे कहा रखा है और मैं उससे ले जाуगे ये श्यू ने उससे कहा मरीयम उसने पीछे भिरकर उससे इब्रानी में कहा रबो नहीं अर्तार थे गुरू यिश्यू ने उससे कहा मुझे मत चूँ क्योंकि मैं अब तक पिता के पास उपर नहीं गया परंतु मेरे भाईयों के पास जाकर उनसे कह दे कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास उपर जाता हूँ मरियम मगर लेनी ने जाकर चेलू को बताया कि मैंने प्रभू को देखा और उसने मुझसे ये बाते कही उसी दिन जो सप्ता का पहला दिन था संध्या के समय जब वहां के द्वार जहां चेहले थे यहूदियों के डर के मारे बंध थे तब येश्यू आया और बीच में खड़ा होकर उनसे कहा तुम्हे शान्ती मिले और ये कहकर उसने अपना हाथ और अपना बंजर उनको दिखाए तब चेहले प्रभू को देख कर आरंधित हुए येश्यू ने फिर उनसे कहा तुम्हे शान्ती मिले जैसे पिता ने मुझे भेजा है वैसे ही मैं भी तुम्हे भेजता हूँ ये कहकर उसने उन पर फोगा आर उनसे कहा पवित्र आत्मा लो जिनके पाप तुम क्षमा करो वे उनके लिए क्षमा किये गए हैं जिनके तुम रखो वे रखे गए हैं परंतो बारहों में से एक विक्ति अर्थार्थ थोमा जो दिदुमुस कहलाता है जब येशु आया तो उनके साथ ना था जब और चेले उससे कहने लगे के हमने प्रभु को देखा है तब उसने उनसे कहा जब तक मैं उसके हाथों में कीलो के छेद ना देख लूँ और कीलो के छेदों में अपनी उंगली ना डालू और उसके पंजर में अपना हाथ ना डालू तब तक मैं प्रतिती नहीं करूँगा आठ दिन के बाद उसके चेले फिर घर के भीतर थे धोमा उनके साथ था और दौार बंद थे तब यिशू ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा तुम्हें शान्ती मिले तब उसने थोमा से कहा अपनी उंगली यहां लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल और अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी हो ये सुन थोमा ने उत्तर दिया ए प्रभू ए मेरे परमेश्वर यिशू ने उससे कहा तुने तो मुझे देखकर विश्वास किया है धन्य वे हैं जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया ये शू ने और भी बहुत चिन जेलों के सामने दिखाए जो इस पुस्तक में लिखे नहीं गए परंतु ये इसलिए लिखे गए है कि तुम विश्वास करो कि ये सुही परमेश्वर का पुत्र मसी है और विश्वास करके उसके नाम से जीवन पाओ अध्याए 21 इन बातों के बाद ये शू ने अपने आपको तिविरियास जील के किनारे चेलों पर प्रकट किया और इस रीती से प्रकट किया शमौन पत्रस और थोमा जो दिदुमुस कहलाता है और गलील के काना नगर का नतन एल और जब्दी के पुत्र और उसके चेलों में से दो और जन इकठे थे शमौन पत्रस ने उनसे कहा मैं मचली पकड़ने जाता हूँ उन्होंने उससे कहा हम भी तेरे साथ चलते हैं सोवे निकलकर नाव पर चड़े परंतो उस रात कुछ ना पकड़ा भोर होते ही यिशु किनारे पर खड़ा हुआ तो भी चेलों ने ना पहचाना कि ये यिशु है तब यिशु ने उनसे कहा हे बाल को, क्या तुमारे पास कुछ खाने को है? उन्होंने उत्तर दिया कि नहीं उसने उनसे कहा नाव की दहिनी और जाल डालो, तो पाओगे तब उन्होंने जाल डाला और अग मचलियों की बहुतायत के कारण उसे खीच ना सके इसलिए उस चेले ने जिससे यिशु प्रेम रखता था पत्रस से कहा वो तो प्रभू है शमान पत्रस ने ये सुनकर कि प्रभू है कमर में अंग रखा कस लिया क्योंकि वो नंगा था और जील में कूद पड़ा परंतु और चेले डोंगी पर मचलियों से भरा हुआ जाल खीचते हुए आए क्योंकि वे किनारे से अधिक दूर नहीं कोई दो सो हाथ पर थे जब किनारी पर उत्रे तो उन्होंने पोईले की आग और उस पर मचली रखी हुई और रोटी देखी येशू ने उनसे कहा जो मचलियां तुमने अभी पकड़ी है उनमें से कुछ लाओ शमौन पत्रस ने डोंगी पर चड़कर एक सो तिरपन बड़ी मचलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खीचा और इतनी मचलियां होने से भी जाल ना भटा येशू ने उससे कहा कि आओ भुजन करू और चेलों में से किसी को हियाव ना हुआ कि उससे पूछे कि तू कौन है क्योंकि वे जानते थे कि हो ना हो ये प्रभू ही है येशू आया और रोटी लेकर उन्हें दी और वैसी ही मचली भी ये तीसरी बार है कि येशू ने मरे हुओं में से जी उठने के बाद चेलों को दर्शन दिये भुजन करने के बाद येशू ने शमोन पत्रस से कहा हे शमोन यूहन्ना के पुत्र क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है उसने उससे कहा हाँ प्रभू तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रीते रखता हूँ उसने उससे कहा मेरे मेमनों को चरा उसने फिर दूसरी बार उससे कहा हे शमोन युहन्ना के पुत्र, क्या तु मुझसे प्रेम रखता है? उसने उससे कहा हाँ प्रभू, तु जानता है कि मैं तुससे प्रीती रखता हूं उसने उससे कहा मेरी भेडों की रखवाली कर उसने तीसरी बार उससे कहा हे शमोन युहन्ना के पुत्र क्या तु मुझसे प्रीती रखता है पत्रस उदास हुआ कि उसने उसे तीसरी बार ऐसा कहा कि क्या तु मुझसे प्रीती रखता है और उससे कहा हे प्रभू तू तो सब कुछ जानता है तू ये जानता है कि मैं तुझे प्रीते रखता हूँ येश्यों ने उससे कहा मेरी भेडों को चरा मैं तुझसे सच-सच कहता हूं जब तु जवान था तो अपनी कमर बांध कर जहां चाहता था वहाँ फिरता था परन्तु जब तू बूड़ा होगा तो अपने हाथ लंबे करेगा और दूसरा तेरी कमर बांध कर जहां तू न चाहेगा वहाँ तुझे ले जाएगा उसने उन बातों से पता दिया कि पत्रस कैसी मृत्यू से परमेश्वर की महिमा करेगा ये कहकर उससे कहा मेरे पीछे हो ले पत्रस ने फिरकर उस चेले को पीछे आते देखा जिससे यिश्यू प्रेम रखता था और जिसने भोजन के समय उसकी च्छाती की ओर जुग कर पूछा था हे प्रभू तेरा पकड़ने वाला कौन है उसे देखकर पत्रस ने यिश्यू से कहा हे प्रभू इसका क्या हाल होगा यिश्यू ने उससे कहा यदि मैं चाहूं कि वो मेरे आने तक ठहरा रहे तो तुझे क्या तू मेरे पीछे हो ले इसलिए भाईयों में ये बात ठहरा रहे तो उससे क्या वही चेला है जो इन बातों की गवाही देता है और जिसने इन बातों को लिखा है और हम जानते हैं कि उसकी गवाही सच्ची है और भी बहुत से काम है जो ये शुने किये यदि वे एक एक करके लिखे जाते तो मैं समझता हूँ कि पुस्त के जो लिखी जाती वे जगत में भी ना समाती प्रेरितों के कामों का वर्णन अध्याए एक हे थीफलिस मैंने पहली पुस्तिका उन सब बातों के विशे में लिखी जो ये शुने आरंभ में की और करता और सिखाता रहा उस दिन तक जब वो उन प्रेरितों को जिन्हें उसने चुना था पवित्र आत्मा के द्वारा आज्या दे कर उपर उठाया ना गया उसने दुख उठाने के बाद बहुत से पक्के प्रमानों से अपने आपको उन्हें जीवित दिखाया और चालिस दिन तक वो उन्हें दिखाई देता रहा और परमेश्वर के राज्ये की बातें करता रहा और उनसे मिलकर उन्हें आज्या दी के यरूशलीम को न छोड़ू परन तु पिता की उस प्रतिज्या के पूरे होने की बाट जोहते रहो जिसकी चर्चा तुम मुझसे सुन चुके हो क्योंकि युहन्ना ने तु पानी में बप्तिस्मा दिया है परन तु थोड़े दिनों के बाद तुम पवित्रात्मा से बप्तिस्मा पाओगे सो उन्होंने इकठे होकर उससे पूछा कि ये प्रभू क्या तु इसी समय इसराइल को राज्य फेर देगा उसने उनसे कहा उन समयों या कालों को जानना जिनको पिता ने अपने ही अधिकार में रखा है तुम्हारा काम नहीं परन्तु जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरुशलें और सारे यहुद्या और सामरिया में और प्रिथ्वी की छोड तक मेरे गवाह होंगे यह कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बादल ने उसे उनकी आँखों में छिपा लिया और उसके जाते समय जब वे आकाश की ओर ताक रहे थे तो देखो दो पुरुश श्वेत वस्त्र पहने हुए उनके पास आखड़े हुए और कहने लगे तब बे जेतून नाम के पहाड से जो यरुशलेम के निकट एक सब्त के दिन की दूरी पर है यरुशलेम को लोटे जब वहाँ पहुँचे तो वे उस अटारी पर गए जहां पतरस और युहन्ना याकूब और अंद्रियास फिलिपुस और थोमा बरतुलमाई और मत्ती हलफाई का पुत्र याकूब शमोन जेलोतेस और याकूब का पुत्र यहूदा रहते थे ये सब कई इस्त्रियों और येशु के माता मर्यम और उसके भाईयों के साथ एक चित होकर प्रार्थना में लगे रहें और उन्ही दिनों में पत्रस भाईयों के बीच में जो एक सो व्यक्ति के लगभग इकठे थे खड़ा होकर कहने लगा हे भाईयों अवश्य था कि पवित्र शास्त्र का वो लेक पूरा हो जो पवित्र आत्मा ने दाउत के मुख से यहूदा के बिशे में जो येशु को पकड़ने वानों का अगवा था पहिले से कही थी क्योंके वो तो हम में गिना गया और इस सिवाकाई में सहभागी हुआ उसने अधर्म की कमाई से एक खेत मोल लिया और सिर के बल गिरा और उसका पेट फढ़ गया और उसकी सब अतनिया निकल पढ़ और इस बात को येरोशलेम के सब रहने वाले जान गए यहां तक के उस नाम उनकी भाशा में हकल दमा अर्थात लोहू का खेत पढ़ गया क्योंकि भजन सनहीता में लिखा है कि उसका घर उजड़ जाए और उसमें कोई न बसे और उसका पद कोई दूसरा ले ले इसलिए जितने दिन तक प्रभु येशु हमारे साथ आता जाता रहा अर्थात योहन्ना के बप्तिश्मा से लेकर उसके हमारे पास से उठाए जाने तक जो लोग बराबर हमारे साथ रहे उचित है कि उनमें से एक व्यक्ति हमारे साथ उसके जी उठने का गवा हो जाए तब उन्होंने दो को खड़ा किया एक यूसुफ को जो बरसबा कहलाता है जिसका उपनाम यूस्तुस है दूसरा मतित्यहा को और ये कहकर प्रार्थना की हे प्रभू तू जो सब के मन जानता है ये प्रगट कर कि इन दोनों मेंसे तूने किसको चुना है कि वो इस सेवकाई और प्रेदाई का पदले जिसे यहुदा छोड़ कर अपने स्थान को गया तब उन्होंने उनकी बारे में चिठियां डाली और चिठि मतित्यहा के नाम पर निकली सो वो उन ग्यारे प्रेड़तों के साथ गिना गया अध्याय दो और उन्हें आप किसी जीबें फटती हुई दिखाई दी और उन्हें से हर एक पर आठहरी और वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ दी वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे और आकाश के नीचे की हर एक जाती में से भक ये मेरी ही भासा में बोल रहे हैं और वे सब जकित और अचम्वित होकर कहने लगे देखो ये जो बोल रहे हैं कैसा गलीली नहीं तो फिर क्यों हम में से हर एक अपने अपनी जन्म भूमी के भाशा सुनता है हम जो पार्थी और मेदी और इलामी लोग और मिसुकुतामिया और यहूदिया और कपदूकिया और उंतुस और आसिया और फ्रूगिया और पंपहुलिया और मिसर और विबुवा देश जो क्रेने के आसपास है इन सब देशों के रहने वाले और रोमी प्रवासी क्या यहूदी, क्या यहूदी मत धरना करने वाले क्रेती और अर्वी भी हैं परंतु अपनी अपनी भाशा में उनसे परमीश्वत के बड़े-बड़े कामों की चर्चा सुनते हैं और वे सब चकित हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे के ये क्या हुआ चाहता है परंतु औरों ने ठठा करके कहा के वे तो नई मदिरा के नशे में है पत्रस उन ग्यारे के साथ खड़ा हुआ और उचे शब्द से कहने लगा के हे यहूदियो और हे यरुशलम के सब रहने वालो ये जान लो और कान लगा कर मेरी बातें सुनो जैसा तुम समझ रहे हो ये नशे में नहीं क्योंके अभी तो पहर ही दिन चला है परंतु ये वह बात है जो योईल भविश द्वक्तर के द्वारा कही गई है कि परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुश्यों पर उंडे लूँगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां भविश्यवानी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुर्णिये स्वप्न देखेंगे परन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडेलूंगा और वे खविश्यद्वानी करेंगे और मैं उपर आगाश में अत्भुत काम और नीचे धर्ती पर चिंध अर्थात लहू और आग और धुमे का बादल दिखाऊंगा प्रभु के महान और प्रसिध दिन के आने से पहले सूर्य अन्धेरा और चांद लहू हो जाएगा और जो कोई प्रभु का नाम लेगा वही उध्धार पाएगा हे इसराइलियो ये बाते सुनो कि येश्व नासरी एक मनुश्य था जिसका परमेश्वर की ओर से होने का प्रमाण उन सामर्थ के कामों और आश्यर के कामों और चिन्नेों से प्रगठ है जो परमेश्वर ने तुम्हारे बीच उसके दोरा कर दिखलाई जिसे तुम आप ही जानते हो उसी को जब वो परमेश्वर की ठहराई हुई मनसा और होनार के ग्यान के अनुसार पकड़वाया गया तो तुमने अधर्मियों के हाथ से पूस पर चड़वा कर मार डाला परन्तु उसी को परमेश्वर ने मिर्टु के बंदनों से छुड़ा कर जिलाया क्योंकि वो होनार था कि वो उसके वश में रहता क्योंकि दाउद उसके विशे में कहता है मैं प्रभु को सरवदा अपने सामने देखता रहा क्योंकि वो मेरी दाहिनी ओर है तांके मैं दिग न जाऊं इसी कारण मेरा मन आनंद हुआ और मेरी जीव मगन हुई वरन मेरा शरीर भी आशा में बसा रहेगा क्योंकि तू मेरे प्राणों को अधो लोक में न छोड़ेगा और न अपने पवित्र जन को सडने ही देगा तू ने मुझे जीवन का मार्ग बताया है तू मुझे अपने दर्शन के द्वारा आनंद से भर देगा हे भाईयो मैं उस कुलपती दावूद के विशे में तुमसे साहस के साथ कह सकता हूँ कि वो तु मर गया और गाना भी गया और उसकी कबर आज तक हमारी यहां वर्तमान है सो भविश्य द्वक्ता होकर और ये जानकर कि परमेश्वर ने मुझे शपत खाई है मैं तेरे वंच में से एक व्यक्ति को तेरे सिनहासर पर बिठाऊंगा उसने होनहार को पहिले ही देखकर मसी के जी उठने के विशय में भविश्यमानी की कि ना तो उसका प्राण अधोलोग में छोड़ा गया और ना उसकी देख सणने पाई इसी येश्व को परमेश्वर ने जिलाया जिसके हम सब कवा हैं इस प्रकार परमेश्वर के दहिन हाथ से सर्वोच पद पाकर और पिता से वो पवित्र आत्मा प्राप्त करके जिसकी प्रतिग्या की गई थी उसने ये उंडेल दिया है कि जो तुम देखते हो और सुनते हो क्योंकि ताउद तो स्वर्ग पर नहीं चड़ा परन्तु वे आप कहता है कि प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा मेरे दाहिनी बैठ जब तक के मैं तेरे पोरियों को तेरे पामवो तले की चौकी न कर दूँ सो अब इस्राईल का सारा घराना निश्चे जान ले कि परमेश्वर ने उसी येशु को जिसने तुमें कुरूस पर चड़ाया प्रभु भी ठराया और मसी भी तब सुनने वालों के हिरदय छिद गए और वे पत्रस और शेश प्रेडितों से पूछने लगे के ए भाईयों हम क्या करें पत्रस ने उनसे कहा मन फिराओ और तुम में से हरेक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए येशु मसी के नाम से बब्तिस्मा ले तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे क्योंकि ये प्रतिग्या तुम और तुमहारी संतानों और उन सब दूर दूर के लोगों के लिए भी है कि अपने आपको इस तेहली जाती से बचाओ सो जिन्होंने उसका वचन ग्रहन किया उन्होंने वप्तिस्मा लिया और उसी दिन तीन हजार मनुश्यों के लगभग उनमें मिल गए और वे प्रेडितों से शिक्षा पाने और संगती रखने में और रोटी तोड़ने में और प्रार्थना करने में लवलीन रहे और सब लोगों पर भैच हा गया और बहुत से अद्भुत काम और चिन्ह प्रेडितों के द्वारा प्रगट होते थी और वे सब विश्वास करने वाले इकठे रहते थे और उनकी सब वस्तुएं साजे की थी और अपनी अपनी संपत्ती और समान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवशक्ता होती थी बांट दिया करते थी और वे प्रती दिन एक मन होकर मंदिर में इकठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुती करते थे और सब लोग उनसे प्रसन्न थे और जो उद्धार पाते थे उनको प्रभू प्रती दिन उनमें मिला देता था अध्याय तीन पत्रस और युहन्ना तीसरे पहर प्रार्थना के समय मंदिर में जा रहे थे और लोग एक जन्म के लंगडे को ला रहे थे जिसको वे प्रती दिन मंदिर के उस दुआर पर जो सुन्दर है बैठा देते थे कि वो मंदिर में जाने वालों से भीक मांगे जब उसने पत्रस और युहन्ना को मंदिर में जाते देखा तो उनसे भीक मांगे पत्रस ने युहन्ना के साथ उसकी ओर ध्यान से देख कर कहा हमारी ओर देख सो वो उनसे कुछ पाने की आशा रखते हुए उनकी ओर ताकने लगा तब पत्रस ने कहा चांदी और सोना तो मेरे पास है नहीं परन्तु जो मेरे पास है वो तुझे देता हूँ येशु मसी नासरी के नाम से चल पिर और उसने उसका दाहिना हाथ पकड़ कर उसे उठाया और तुरंत उसके पाओं और टकनों में बल आ गया और वो उचल कर खड़ा हो गया और चलने फिरने लगा और चलता और खूदता और परमेश्वर की स्तुती करता हुआ उनके साथ मंदिर में गया सब लोगों ने उसे चलते फिरते और परमेश्वर की स्तुती करते देख कर उसको पहचान लिया कि ये वही है जो मंदिर के सुंदर फाटक पर बैठ कर भीक मांगा करता था और उस घटना से जो उसके साथ हुई थी वे बहुत अचंभित और चकित हुए जब वो पत्रस और युहना को पकड़े हुए था तो सब लोग बहुत अचंभा करते हुए उस उसारे में जो सुलेमान का कहलाता है उनके पास दोड़े आए ये देखकर पत्रस ने लोगों से कहा हे इसराइलियों तुम इस मनुश्य पर क्यों अचंभा करते हो और हमारी और क्यों इस प्रकार देख रहे हो कि मानो हम हीने अपनी सामर्थ है या भक्ती से इसे चलता फिरता कर दिया इबरहीम और इसाक और याकूब के परमेश्वर हमारे बाप दादों के परमेश्वर ने अपने सेवक येश्व की महीमा की जिसे तुमने पकड़वा दिया और जब पीलातूस ने उसे छोड़ देने का विचार किया तब तुमने उसके सामने उसका इंकार किया तुमने उस पवित्र और धर्मी का इंकार किया और विनिती की केक हत्यारे को तुम्हारे लिए छोड़ दिया जाए और तुमने जीवन के करता को मा डाला जिसे परमेश्वर ने मरे हो में से जिलाया और इस बात के हम गवा हैं और उसी के नाम ने उस विश्वास के द्वारा जो उसके नाम पर है इस मनुष्य को जिसे तुम देखते हो और जानते भी हो सामर्थ दी है और निश्चे उसी विश्वास ने जो उसके द्वारा है इसको तुम सब के सामने बिलकुल भला चंगा कर दिया है और अब हे भाईयो मैं जानता हूँ कि ये काम तुमने अज्ञानत्या से किया और वैसे ही तुम्हारे सरदारों ने भी किया परंतु जिन बातों को परमेश्वर ने भविश्ध द्वक्ताओं के मुक से पहले ही बताया था कि उसका मसी दुख उठाएगा इन्हें उसने इस रीती से पूरी की इसलिए मन फराओ और लौटाओ कि तुम्हारे पाप मिटाए जाए जिससे प्रभु के सम्मुक से विश्रांती के दिन आए और वो उस मसी येशु को भेजे जो तुम्हारे लिए पहले ही ठराया गया है अवश्य है कि वो स्वर्ग में उस समय तक रहे जब तक कि वो सब बातों का सुधार ना कर ले जिसकी चर्चा परमेश्वर ने अपने पवित्र भविश्य द्वक्ताओं के मुक से की है जो जगत की उत्पत्ती से होते आएगए जैसा के मुसा ने कहा प्रभु परमेश्वर तुम्हारे भाईयों में से तुम्हारे लिए मुझ जैसा एक भविश्य द्वक्ता उठाएगा जो कुछ वो तुम से कहे उसकी सुनना परन्तु प्रतेक मनुश्य जो उस भविश्य द्वक्ता की ना सुने लोगों में से और सामुयल से लेकर इसके बाद वालों तक जितने भविश्य द्वक्ताओं ने बात कहीं उन सब ने इन दिनों का संदेश दिया है तुम भविश्य द्वक्ताओं की संतान और उस वाचा के भागी हो जो परमेश्वर ने तुम्हारे बाप दादाओं से बांधी जब उसने इबराहीम से कहा कि तेरे वंच के द्वारा प्रित्वी के सारे घराने आशीश पाएंगे परमेश्वर ने अपने सेवक को उठा कर पहले तुम्हारे पास भेजा कि तुम्मे से हरेक को उसकी बुराईयों से फेर कर आशीश दे अध्याय चार जब वे लोगों से ये कह रहे थे तो याजक और मंदिर के सरदार और सदू की उन पर चड़ाए क्योंकि वे बहुत क्रोधित हुए कि वे लोगों को सिखाते थे और येशु का उधारन दे दे कर मरे हुओं के जी उठने का परचार करते थे और उन्होंने उन्हें पकड कर दूसरे दिन तक हवालात में रखा क्योंकि संध्या हो गई थी परंतु वचन के सुनने वालों में से बहुतों ने विश्वास किया और उनकी गिनती पांच हजार प्रोशों के लगभग हो गई दूसरे दिन ऐसा हुआ कि उनके सरदार और पुरनिये और शास्त्री और महायाजक हन्ना और कैफा और युहन्ना और सिकंदर और जितने महायाजक के घराने के थे यरुशले में इकठे हुए और उन्हें बीच में खड़ा करके पूछने लगे के तुमने यह काम किस सामर से और किस नाम से किया है तब पत्रस ने पवित्र आत्मा से परिपूरुन होकर उनसे कहा हे लोगों के सरदारों और पुर्नियों इस दुर्बल मनुष्य के साथ जो भलाई की गई यदि आज हमसे उसके विशह में पूछताच की जाती है कि वो क्यों कर अच्छा हुआ तो तुम सब और सारे इस्राईली लोग जान लें कि येशु मसी नासरी के नाम से जिसे तुमने क्रूस पर चढ़ाया और परमेश्वर ने मरे हुँँ में से जिलाया ये मनुष्य तुम्हारे सामने भला चंगा खड़ा है ये वो ही पत्थर है जिसे तुम राज मिस्त्रियों ने तुछ जान और वो कोने के सिरे का पत्थर हो गया और किसी दूसरे के द्वारा उद्धार नहीं क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुष्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया जिसके द्वारा हम उद्धार पा सके जब उन्होंने पत्रस और युहना का हयाव देखा और ये जाना कि ये आनपड़ा और साधारन मनुष्या है तो अचमभा किया फिर उनको पहचाना कि ये येशु के साथ रहे हैं और उस मनुष्य को जो अच्छा था उनके साथ खड़े देखकर वे विरोध में कुछ न कह सके परंतु उन्हें सभा के बाहर जाने की आग्या देकर वे आपस में विचार करने लगे कि हम इन मनुष्यों के साथ क्या करें क्योंकि यरूशलेम के सब रहने वालों पर प्रकट है कि इनके द्वारा एक प्रसिद्ध चिन्न दिखाया गया है और हम उसका इंकार नहीं क तुम ही नियाय करो कि क्या ये पर्मेश्वर के निकट भला है कि हम पर्मेश्वर की बात से बढ़कर तुम्हारी बात माने क्योंकि ये तो हमसे हो ही नहीं सकता कि जो हमने देखा और सुना वो ना कहें तब उन्होंने उनको और धमका कर छोड़ दिया, क्योंकि लोगों के कारण उन्हें धंड देने का कोई दाव नहीं मिला, इसलिए कि जो घटना हुई थी, उसके कारण सब लोग परमेश्वर के बढ़ाई करते थे, क्योंकि वो मनुष्य जिस पर ये चंगा करने का चिन्ने चालीस वर्ष से अधिक आयूगा था, वे छूटकर अपने साथियों के पास आये, और महायाजकों और पुर्णियों ने उनसे जो कुछ कहा था, उनको सुना दिया, ये सुनकर उन्होंने एक चित होकर उंचे शब्द से परमेश्वर से कहा, हे स्वामी, तु वही है जिसने स्वर्ग और पृत्वी और समुद्र और जो कुछ उनमें है बनाया, तुने पवित्र आत्मा के द्वारा अपने सेवक हमारे पिता दाउद के मुख से कहा, कि अन्य जातियों ने हुल्लर क्यों मचाया, और देश के लोगों ने क्यों व्यर पृत्वी के राजा खड़े हुए और हाकिम एक साथ इकठे हो गए, क्योंकि सच मुझ तेरे सेवक यीशु के विरोध में, जिसे तुने अभिशेक किया, हेरो देश और पुन्तियुस पीला तुस भी, अन्य जातियों और इस्रायेलियों के साथ इस नगर में इकठे के जो कुछ पहले से तेरी सामर्त और मती से ठहरा था, वही करें, अब हे प्रभु, उनकी धंकियों को देख, और अपने दासों को ये वर्दान दे, के तेरा वचन बड़े हियाव से सुनाएं, और चंगा करने के लिए तु अपना हाथ बढ़ा, के चिन्ह और अध्भुत काम तेरे पवित्र सेवक येशु के नाम से किये जाएं। प्रेरित बड़ी सामर्थ से प्रभु येशु के जी उठने की गभाई देते रहे, और उन सब पर बड़ा अनुक्रह था। नाम कुप्रुस का एक लेवी था, जिसका नाम प्रेरितों ने बर्नबा अर्थात शान्ती का पुत्र रखा था। उसकी कुछ भूमी थी, जिसे उसने बेचा और दाम के रुपे लाकर प्रेरितों के पाउं पर रख दिये। अध्याय पाँच एक भाग लाकर प्रेरितों के पाउं के आगे रख दिया। परंतु पत्रस ने कहा ए हनन्या, शैतान ने तेरे मन में ये बात क्यों डाली है कि तू पवित्रात्मा से जूट बोले और भूमी में से कुछ रख छोड़े। जब तक वो तेरे पास रही, क्या तेरी ना थी? और जब बिग गई तो क्या तेरे वश में ना थी? तो उने ये बात अपने मन में क्यों विचारी? तू मनेश्यों से नहीं, परंतु परमिश्र से जूट बोला। ये बाते सुनते ही हनन्या गिर पड़ा और प्रांट छोड़ दिये और सब सुनने वालों पर बड़ा भैचा गया। फिर जमानों ने उठकर उसकी अर्थी बनाई और बाहर ले जाकर गाड़ दिया। लगभग तीन घंटे के बाद उसकी पतनी जो कुछ हुआ था ना जानकर भीतर आई। तब पत्रस ने उससे कहा। मुझे बता क्या तुमने वो भूमी इतने ही में बेची थी। उसने कहा। पत्रस ने उससे कहा। ये क्या बात है कि तुम दोनों ने प्रभु के आत्मा की परिक्षा के लिए एका किया। देख तेरे पती के गाड़ने वाले द्वार ही पर खड़े हैं और तुझे भी बा पर गिरपड़ी और प्राण छोड़ दिये। जमानों ने भीतर आकर उसे मरा पाया और बाहर ले जाकर उसके पती के पास गाड़ दिये। और सारी कलीसिया पर और इन बातों के सब सुनने वालों पर पड़ा भैच आ गया। प्रेरितों के हाथों से बहुत चिन्ह और प्रियाब ना होता था कि उनमें जा मिले। तो भी लोग उनकी बढ़ाई करते थे। विश्वास करने वाले बहुतेरे पुरुष और स्त्रिया प्रभू की कलीसिया में और भी अधिक आकर मिलते रहे। यहां तक की लोग बीमारों को सड़कों पर लाला कर खाटों और शुद्ध आत्माओं के सताय हुऊं को लाला कर इकठे होते थे और सब अच्छे कर दिये जाते थे। तब महायाजक और उसके सब साथी जो सदूक्यों के पंथके थे डहा से भर कर उठे और प्रेजितों को पकड़ कर बंदी ग्रह में बंद कर दिया। परंतु रात को प् सब बातें लोगों को सुनाओ। और पहरे वालों को बहार द्वारों पर खड़े हुए पाया। परंतु जब खोला तो भीतर कोई न मिला। जब मंदिर के सरदार और महायाजकों ने ये बातें सुनी तो उनके विशे में भारी चिंता में पड़ गे के ये क्या हुआ चाता है। इतने में किसी ने आकर उन देश दे रहे हैं। तब सरदार प्यादों के साथ जाकर उन्हें ले आया। परंतु बर्बस नहीं क्योंकि वे लोगों से डरते थे। कि उन्हें पत्थर बाना करें। उन्हें उन्हें फिर लाकर महा सभा के सामने खड़ा कर दिया। और महा याजक ने उनसे पूछा। क्या हमने तुम्हें चिता कर आग्या न दी थी कि तुम इस नाम से उपदेश न करना। तो भी देखो तुमने सारे यरुशिलम को अपने उपदेश से भर दिया है और उस व्यक्ति का लहू हमारी गर्दन पर लाना चाहते हो। तब पत्रस और प्रेणितों ने उत्तर दिया कि मनुष्यों की आग्या से बढ़कर परमेश्मर की आग्या का पालन करना ही कर्तव्य कर्म है। हमारे बाब दादाओं के परमेश्मर ने येशु को जिलाया जिसे तुमने कुरूस पर लटका कर मार डाला था। उसी को परमेश्मर ने प्रभू और उधरक ठेरा कर अपने दाहिनी हाद से सर्वोच कर दिया। कि वो इसरेलियों को मन फ्राओं की शक्ति और पापों की शमा प्रदान करे। हम इन बातों के गवाँ हैं और पवित्र आत्मा भी जिसे परमेश्मर ने उन्हें दिया है जो उसकी आग्या मान दे। ये सुनकर भी जल गए और उन्हें मार डालना चाहा। परन्तु गमलियल नाम एक फरीसी ने जो वेवसापक और सब लोगों में माननी ये था। हे इस्राइलियो जो कुछ इन मनुष्यों से किया चाहते हो सोच समझ के करना। क्योंकि इन दिनों से पहले थियोदास ये कहता हुआ उठा कि मैं भी कुछ हूँ और कोई चार साव मनुष्य उसके साथ हो लिये। परंतु वो मारा गया और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हुए और मिट गए। उसके बाद नाम लिखाई के दिनों में येहुदा गलीली उठा। उसने कुछ लोग अपने और कर लिये। वो भी नाश हो गया और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हो गए। इसलिए अब मैं तुमसे कहता हूँ इन मनुष्यों से दूर ही रहो और उनसे कुछ काम न रखो। क्योंकि यदि ये धर्म या काम मनुष्यों की ओर हो तो मिट जाएगा। परंतु यदि परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें कदापी मिटा न सकोगे। कहीं ऐसा ना हो कि तुम परमेश्वर से भी लड़ने वाले ठैरो। तब उन्होंने उसकी बात मान ली और प्रेडितों को बुला कर पिटवाया और ये आग्या दे कर छोड़ दिया कि येशु के नाम से फिर बाते ना करना। वे इस बात से आनंदित होकर महा सबा के सामने चले गए। कि हम उसके नाम के लिए निरादर होने की योगे ठैरे। और प्रती दिन मंदिर में और घर घर में उपदेश करने और इस बात का सुसमाचार सुनाने से कि येशु ही मसेई है ना रुके। अध्याय छे उन दिनों में जब चेले बहुत होते जाते थे तो युनानी भाषा बोलने वाले इबरानियों पर कुड़कुड़ाने लगे कि प्रती दिन की सेवकाई में हमारी विद्वाओं की सुधी नहीं ली जाती। तब उन बारहे चेलों की मंडली को अपने पास बुला कर कहा ये ठीक नहीं कि हम परमेश्वर का वचन छोड़कर खिलाने पिलाने की सेवा में रहें। इसलिए हे भाईयों अपने में से साथ सुनाम पुरुषों को जो पवित्र आत्मा और बुद्धी से परिपूर्ण हो चुन लो कि हम उन्हें इस काम पर ठहरा दे परंतु हम तो प्रार्थना में और वचन की सेवा में लगे रहेंगे। ये बात सारी मंडली को अच्छी लगी और उन्होंने स्टिफनुस नाम एक पुरुष को जो विश्वास और पवित्र आत्मा से परिपूरुण था और फिलिपुस, प्रुखुरुस, निकानोर, तीमोन, पर्मिनास और आन्ता की वाला, निकुलाउस को जो यहुदी मत में आ गया था, चुल लिया, इन्हें प्रेड़तों के सामने खड़ा किया और उन्होंने प्रात्न करके उन पर हात रखे, प्रमेश्वर का वचन फैलता गया, और यरुशले में चेलों की गिंती बहुत बढ़ती गई, याजकों का एक बड़ा समाज भी इस मत के आधीन हो गय स्तिफनुस अनुग्रह और सामर्थे से परिपूरुन होकर लोगों में बड़े-बड़े अद्भुत काम और चिन्ह दिखाया करता था, तब उस अराधनाले में से जो लिबर्तीनों की कहलाती थी और कुरेनी और सिकंद्रिया और किल्किया और एशिया की लोगों में कई एक उठकर स्तिफनुस से वाद विबाद करने लगे, परंतु उस ज्ञान और उस आत्मा का जिससे वो बातें करता था, वे सामना ना कर सके, इस पर उन्होंने कई लोगों को उभारा जो कहने लगे कि हमने इसको मूसा और परमेश्वर के विरोध में निन्दा की बाते करते सुना है, और लोगों और प्राचीनों और शास्त्रियों को भड़का कर चड़ाए और उसे पकड़ कर महासभा में ले गए और जूटे घवा खड़ेगी, जिन्होंने कहा कि ये मनुष्य इस पवित्र स्थान और व्यवस्था के विरोध में बोलना नहीं छोड़ता क्यूंकि हमने उसे ये कहते सुना है कि यही ईशू नासरी इस जगा को ठा देगा और उन रीतों को बदल डालेगा जो मूसा ने हमें सौपी हैं तब सब लोगों ने जो सभा में बैठे थे उसकी ओर ताक कर उसका मुखडा स्वर्ग दूद का सा देखा अध्याय साथ तब महायाजक ने पूछा क्या ये बाते यो ही हैं उसने कहा हे भाईयो और पित्रो सुनो हमारा पिता इब्राहीम हारान में बसने से पहले जब मिसु पुतामिया में था तो तेजो मय परमेशवर ने उसे दर्शन दिया और उससे कहा कि तू अपने देश और अपने कुटुम्ब से निकल कर उस देश में चला जा जिसे मैं तुझे दिखाऊंगा तब वो कसदियों के देश से निकल कर हारान में जा बसा और उसके पिता के मृत्यु के बाद परमेशवर ने उसको वहां से इस देश में लाकर बसाया जिसमें अब तुम बसते हो और उसको कुछ मीरास बरन पैर रखने भर की भी उसमें जगाए ना दी परन्तु प्रतिग्या की कि मैं ये देश तेरे बाद तेरे वन्ष के हाथ कर दूँगा यद्य पि उस समय उसके कोई पुत्र भी न था और परमेशवर ने यों कहा कि तेरी संतान के लोग पराए देश में परदेशी होंगे और वे उन्हें दास बनाएंगे और चार सौ वर्ष तक दुख देंगे फिर परमेशवर ने कहा जिस जाती के वे दास होंगे उसको मैं दंड दूँगा और इसके बाद वे निकल कर इसी जगह मेरी सेवा करेंगे और उसने उससे खतने की वाचा बांधी और इसी दशा में इसहाक उससे उत्पन हुआ और आठमें दिन उसका खतना किया गया और इसहाक से याकूब और याकूब से बारह कुलपती उत्पन हुए कुलपतियों ने यूसुफ से डाह करके उसे मिस्र देश जाने वालों के हाथ बेचा परन्तु परमेश्वर उसके साथ था और उसे उसके सब कलेशों से छुड़ा कर मिस्र के राजा फिरॉन के आगे अनुग्रह और बुध्धि दी और उसने उसे मिस्र पर और अपने सारे घर पर हाकिम ठहराया तब मिस्र और कनान के सारे देश में अकाल पड़ा जिससे भारी कलेश हुआ और हमारे बाप दादों को अन नहीं मिलता था परन्तु याकूब ने ये सुनकर के मिस्र में अनाज है हमारे बाप दादों को पहली बार भेजा और दूसरी बार यूसुफ अपने भाईयों पर प्रकट हो गया और यूसुफ की जाती फिरौन को मालूम हो गई तब यूसुफ ने अपने पिता याकूब और अपने सारे कुटुम्ब को जो 75 व्यक्ति थे बुला भेजा तब याकूब मिस्र में गया और वहां वो और हमारे बाप दादे मर गए और वे शिकिम में पहुँचाए जाकर उस कप्र में रखे गए जिसे इबराहीम ने चांदी दे कर शिकिम में भमोर की संतान से मोल लिया था परन्तु जब उस प्रतिग्या के पूरे होने का समय निकट आया जो परमेश्वर ने इबराहीम से की थी तो मिस्र में वे लोग बढ़ गए जब तक के मिस्र में दूसरा राजा न हुआ जो यूसुफ को नहीं जानता था वे बहुत हो गए उसने हमारी जाती से चतुराई करके हमारे बाप दादों के साथ यहां तक दुर्व्यवहार किया के उन्हें अपने बालकों को फेक देना पड़ा के वे जीवित न रहें उस समय मूसा उत्थपन्न हुआ जो बहुत ही सुन्दर था वो तीन महीने तक अपने पिता के घर में पाला गया परन्तु जब भेक दिया गया तो फिरौन की बेटी ने उसे उठा लिया और अपना पुत्र करके पाला मूसा को मिस्रियों की सारी विद्या पढ़ाई गई और वो बातों और कामों में सामर्थी था जब वो चालीस वर्ष का हुआ तो उसके मन में आया कि मैं अपने इस्राइली भाईयों से भेट करूं उसने एक व्यक्ति पर अन्याय होते देखकर उसे बचाया और मिस्री को मार कर सताय हुए का पल्टा लिया उसने सोचा कि मेरे भाई समझेंगे कि परमेश्वर मेरे हाथों से उनका उध्धार करेगा परन तु उन्होंने ना समझा दूसरे दिन जब ये आपस में लड़ रहे थे तो वो वहां आ निकला और ये कहके उन्हें मेल करने के लिए समझाया के हे पुरुशो तुम तो भाई भाई हो एक दूसरे पर क्यों अन्याय करते हो परन तु जो अपने पडोसी पर अन्याय कर रहा था उसने उसे ये कहकर हटा दिया के तुझे किसने हम पर हाकिम और न्याई ठहराया है क्या जिस रीति से तुने कल मिस्री को मार डाला मुझे भी मार डालना चाहता है ये बात सुनकर मुसा भागा और मिध्यान देश में परदेशी होकर रहने लगा और वहां उसके दो पुत्र उत्पन हुए जब पूरे चालीस वर्ष बीत गए तो एक स्वर्ग दूत ने सीनई पहाड के जंगल में उसे जलती हुई जाड़ी की ज्वाला में दर्शन दिया मुसा ने उस दर्शन को देखकर अचंभा किया जब देखने के लिए वो पास गया तो प्रभू का ये शब्द हुआ कि मैं तेरे बाप दादों इब्राहीम इसहाक और याकूब का परमेश्वर हुँ ये सुन मुसा कांप उठा यहां तक के उसे देखने का हियाव ना रहा तब प्रभू ने उससे कहा अपने पावों से जूती उतार ले क्योंकि जिस जगह तु खड़ा है वो पवित्र भूमी है मैंने सच मुच अपने लोगों की जो मिस्र में हैं दुर्दशा देखी है उनकी आह और उनका रोना सुन लिया है इसलिए उन्हें छुडाने के लिए उत्रा हूँ अब आ मैं तुझे मिस्र में भेजूँगा जिस मूसा को उन्होंने ये कहकर नकारा था कि तुझे किसने हम पर हाकिम और न्याई ठहराया है उसी को परमेश्वर ने हाकिम और छुडाने वाला ठहरा कर उस स्वर्ग दूत के द्वारा जिसने उसे जाड़ी में दर्शन दिया था भेजा यही व्यक्ति मिस्र और लाल समुद्र और जंगल में चालीस वर्ष तक अद्भुत काम और चिन्ह दिखा दिखा कर उन्हें निकाल लाया यह वही मुसा है जिसने इस्राइलियों से कहा के परमेश्वर तुम्हारे भाईयों में से तुम्हारे लिए मुझ सा एक भविश्य द्वक्ता उठाएगा यह वही है जिसने जंगल में कलीसिया के बीच उस स्वर्ग दूथ के साथ सीनई पहाड पर उससे बातीं की और हमारे बाप दादों के साथ था उसी को जीवित वचन मिले के वो हम तक पहुँचाए परन तु हमारे बाप दादों ने उसकी मानना ना चाहा वरन उसे हटा कर अपने मन मिस्र की ओर फेरे और हारून से कहा हमारे लिए ऐसे देवता बना जो हमारे आगे आगे चले क्योंके यह मुसा जो हमें मिस्र देश से निकाल लाया हम नहीं जानते उसे क्या हुआ उन दिनों में उन्होंने एक बच्छडा बना कर उसकी मूरत के आगे बली चढ़ाया और अपने हाथों के कामों में मगन होने लगे सो परमेश्वर ने मुह मोड कर उन्हें छोड़ दिया कि आकाश गण पूजें जैसा भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तक में लिखा है कि हे इस्राइल के घराने क्या तुम जंगल में चालीस वर्ष तक पशुबली और अनबली मुझही को चढ़ाते रहे और तुम मुलेक के तंबू और रिफान देवता के तारे को लिए फिरते थे अर्थात उन आकारों को जिन्हें तुमने दंडवत करने के लिए बनाया था मैं तुम्हें बाबुल के परे ले जाकर बसाऊंगा साक्षी का तंबू जंगल में हमारे बाप दादों के बीच में था जैसा उसने ठहराया जिसने मुसा से कहा कि जो आकर तुने देखा है उसके अनुसार इसे बना उसी तंबू को हमारे बाप दादे पूर्वकाल से पाकर यहोशू के साथ यहां ले आए जिस समय के उन्होंने उन अन्य जातियों का अधिकार पाया जिन्हें परमेश्वर ने हमारे बाप दादों के सामने से निकाल दिया और वो दाऊद के समय तक रहा उस पर परमेश्वर ने अनुग्रह किया सो उसने बिंती की कि मैं याकूब के परमेश्वर के लिए निवा स्थान ठहराऊं परन्तु सुलैमान ने उसके लिए घर बनाया परन्तु परम प्रधान हाथ के बनाए घरों में नहीं रहता जैसा के भविश्य द्वक्ता ने कहा कि प्रभू कहता है स्वर्ग मेरा सिंहासन और प्रित्वी मेरे पावों तले की पीड़ी है मेरे लिए तुम किस प्रकार का घर बनाओगे मेरे विश्राम का कौन सा स्थान होगा क्या ये सब वस्तु में मेरे हाथ की बनाई नहीं हे हठीले और मन और कान के खतना रहिद लोगों तुम सदा पवित्र आत्मा का सामना करते हो जैसा तुम्हारे बाप दादे करते थे वैसे ही तुम भी करते हो भविश्य द्वक्ताओं में से किसको तुम्हारे बाप दादों ने नहीं सताया उन्होंने उस धर्मी के आगमन का पूर्वकाल से संदेश देने वालों को मार डाला अब तुम भी उसके पकड़वाने वाले और मार डालने वाले हुए तुमने स्वर्ग दूतों के द्वारा ठहराई हुई व्यवस्था तो पाई परन्तु उसका पालन नहीं किया ये बातें सुनकर वे जल गए और उस पर दाग पीशने लगे परन्तु उसने पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होकर स्वर्ग की ओर देखा और परमेश्वर की महिमा को और यूशु को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा देखकर खा देखो मैं स्वर्ग को खुला हुआ और मनिश्वर के पुत्र को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा हुआ देखता हूँ तब उन्होंने बड़े शब्द से चिल्ला कर कान बंद कर लिये और एक चित होकर उस पर जप्टे और उसे नगर के बाहर निकाल कर पत्थरवा करने लगे और कभाओं ने अपने कपड़े शाउल नाम एक जवान के पाउं के पास उतार रहे और वेज दिफन उसको पत्थरवा करते रहे और वो ये कहकर प्रार्थिया करता रहा के हे प्रभु यिशू मेरी आत्मा को ग्रहन कर फिर घुटने टेक कर उचे शब्द से उकारा हे प्रभु ये पाप उन पर मत लगा और ये कहकर सो गया शाउल उसके वद में सहमत था अध्याय आठ उसी दिन यरुशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपद्दरव होने लगा और प्रेडितों को छोड सब के सब यहूदिया और सामरिया देशों में तितर बितर हो गए और भक्तों ने स्तिफनुस को कब्र में रखा और उसके लिए बड़ा विलाप किया शाउल कलीमिया को उजाड रहा था वो घर घर घुसकर पुरुशों और इस्त्रियों को घसीट घसीट कर बंदिग्रह में डालता था जो तितर बितर हुए थे वेसु समाचार सुनाते हुए फिरे फिलिपुस सामरिया नगर में जाकर लोगों में मसीह का प्रचार करने लगा जो बातें फिलिपुस ने कही उन्हें लोगोंने सुनकर और जो चिन्ध वो दिखाता था उन्हें देख देख कर एक चित होकर मन लगाया क्योंकि बहुतों मेंसे अशुद आत्माएं बड़े शब्द से चिल्लाती हुई निकल गई और बहुत से जोले के मारे हुए और लंगडे भी अच्छे किये गए उस नगर में बड़ा आनंद हुआ इससे पहले उस नगर में शमोन नाम एक मनुश्य था जो टोना करके सामरिया के लोगों को चकित करता और अपने आपको कोई बड़ा पुरुष बताता था सब छोटे से बड़े तक उसे मान कर कहते थे कि ये मनुश्य परमेश्वर की वो शक्ती है उसने बहुत दिनों से उन्हें अपने टोने के कामों से चकित कर रखा था इसलिए वे उसको बहुत मानते थे परंतु जब उन्होंने फिलिपुस की प्रतीती की जो परमेश्वर के राज्ये और येश्व के नाम का सुसमाचार सुनाता था तो लोग क्या पुरुष क्या इस्त्री बबतिस्मा लेने लगे तब शमोन ने आप भी प्रतीती की और बबतिस्मा लेकर वो फिलिपुस के साथ रहने लगा और चिन्हे और बड़े बड़े सामर्थ के काम होते देखकर चकित होता था जब प्रेरितों ने जो यरूशले में थे सुना के सामरियों ने परमेश्वर का वचन मान लिया है तो पतरस और युहन्ना को उनके पास भेजा और उन्होंने जाकर उनके लिए प्रार्थना की कि पवित्र आत्माएं पाए क्योंकि वो अब तक उनमें से किसी पर ना उत्रा था उन्होंने तो केवल प्रभु यीशु के नाम में बप्तिस्मा लिया था तब उन्होंने उन पर हात रखे और उन्होंने पवित्र आत्मा पाया जब शमोन ने देखा कि प्रेर्टों के हाथ रखने से पवित्र आत्मा दिया जाता है तो उनके पास रुपे लाकर कहा ये अधिकार मुझे भी दो कि जिस किसी पर हाथ रखू वो पवित्र आत्मा पाए पत्रस ने उससे कहा तेरे रुपे तेरे साथ नाश हूँ क्योंकि तूने परमेश्वर का दान रुपियों से मोल लेने का विचार किया है इस बात में न तेरा हिस्सा है न बाटा क्योंकि तेरा मन परमेश्वर के आगे सीधा नहीं इसलिए अपनी इस बुराई से मन फिरा कर प्रभु से प्रार्थन कर संभव है तेरे मन का विचार क्षम किया जाए। क्योंकि मैं देखता हूँ कि तू पित किसी कड़वाहट और अधर्म के बंधन में पड़ा है। प्रभु का वचन सुना कर यरुशलेम को लोट गए और सामरियों के बहुत गाओं में सुसमाचार सुनाते गए। फिर प्रभु के एक स्वर्ग दूत ने फिलिपुस से कहा। और खजानची था। वो भजन करने को यरुशलेम आया था। वो अपने रत पर बैठा हुआ था। और यशाया भविश्य दुखता की पुस्तक पढ़ता हुआ लोटा जा रहा था। तब आत्मा ने फिलिपुस से कहा। निकट जाकर इस रत के साथ हो। फिलिपुस ने उस ओर दोड कर उसे यशाया भविश्य दुखता की पुस्तक पढ़ते हुए सुना और पूछा। तु जो पढ़ रहा है क्या उसे समझता भी है। उसने कहा। जब तक कोई मुझे ना समझा है तो मैं क्यों कर समझू। और उसने फिलिपुस से विनती की कि चड़कर मेरे पास बैठ। पवित्र शास्त्र का जो अध्याय वो बढ़ रहा था वो ये था कि वो भेड की नाई वद होने को पहुँचाया गया। और जैसा मेमना अपने उन कतरने वालों के सामने चुपचाप रहता है। वैसे ही उसने भी अपना मूँ ना खोला। उसकी दीनता में उसका न्याय होने नहीं पाया। और उसके समय के लोगों का वर्णन कौन करेगा क्योंकि बृत्वी से उसका प्राण उठाया जाता है। इस पर खोजे ने फिलिपुस से बूचा, मैं तुझसे बिनती करता हूँ। यह बता कि भवशे दुपता यह किस के विशय में कहता है। अपने यह किसी दूसरे के विशय में। तब फिलिपुस ने अपना मूँ खोला और इसी शाष्त्र से आरंभ करके उसे येशु का सुसमाचार सुनाये। मार्ग में चलते चलते वे किसी जंगल में पहुँचे। तब खोजे ने कहा। देख यहां जल है, अब किसमा लेने में क्या रोक है। फिलिपुस ने कहा, यदि तु सारे मन से विश्वास करता है, तो हो सकता है। उसने उत्तर दिया, मैं विश्वास करता हूँ कि येशु मसी प्रमेश्व का पुत्र है। तब उसने रत खड़ा करने की आग्या दी, और फिलिपुस और खोजा दोनों जल में उतर पड़े। और उसने उसे बक्तिस्मा दिये। जब वे जल में से निकल कर उपर आये, तो प्रभु का आत्मा फिलिपुस को उठा के ले गया। सो खोजे ने उसे फिर न देखा, और वो आनंद करता हुआ, अपने मार्ग चला गया। और फिलिपुस अश्दोद में आ निकला, और जब तक केसरिया में ना पहुचा, तब तक नगर नगर सु समचार सुनाता गया। अध्याय नौ और शाउल जो अब तक प्रभु के चेलों को धमकाने और घात करने की धुन में था, महायाजक के पास गया। उसने दमिश के आराधनालेओं के नाम पर इस अभिप्राय की चिठियां मांगी कि क्या पुरुष, क्या इस्त्री, जिन्हें वो इस पंथ पर पाए, उन्हें बांद कर यरुशले में ले आये। चलते चलते जब वो दमिश के निकट पहुँचा, तो एका एक आकाश से उसके चारों और जोती चमकी, वो भूमी पर गिर पड़ा, और उसने ये शब्द सुना, हे शाओ, हे शाओ, तुझे क्यों सथाता है? उसने पूछा, ए प्रभू, तु कौन है? उसने कहा, मैं यूशू, जिसे तु सथाता है, पर अब उठकर नगर में जा, और जो तुझे करना है, वो तुझसे कहा जाएगा? जो मनुष्य उसके साथ थे, वे चुपचाप रह गए, क्योंकि शब्द तो सुनते थे, परन्तु किसी को देखते ना थे, तब शाओल भूमी पर से उठा, परन्तु जब आँखें खोली, तो उसे कुछ दिखाई न दिया, और वे उसका हाथ पकड़के दमिश्क में ले और वो तीन दिन तक न देख सका, और उसने ना कुछ खाया, ना पिया, दमिश्क में हनन्याय नाम एक चेला था, उससे प्रभू ने दर्शन में कहा, हे हनन्या, उसने कहा, हाँ प्रभू, तब प्रभू ने उससे कहा, उठकर उस गली में जाओ, जो सीधी कहलाती है, और यहूदा के घर में, शावन नाम एक तारसी को पूछ दे, क्योंकि देख, वो प्रार्थना कर रहा है, और उसने हनन्या नाम एक पुरुष को भीतर आ दे, और अपने हूपर हाथ रखते देखा है, ताकि फिर से द्रिश्टी पारे, हनन्याय ने उत्तर दिया कि, हे प्रभू, मैंने इस मनुष्य के विशे में बहुतों से सुना है, कि इसने येरुशलम में तेरे पवित्र लोगों के साथ बड़ी-बड़ी बुराईयां की है, और यहां भी इसको महायाजकों की ओर से अधिकार मिला है, कि जो लोग तेरा नाम लेते हैं, उन सब को बांध ले। परंतु प्रभू ने उससे कहा, कि तू चला जा, क्योंकि ये तो अन्य जाथियों और राजाओं और इस्राइलियों के सामने, मेरा नाम प्रकट करने के लिए, मेरा चुना हुआ पात्र है, और मैं उसे बताऊंगा, कि मेरे नाम के लिए, उसे कैसा कैसा दुख उठाना पड़ेगा। तब हनन्य याय उठकर उस घर में गया, और उस पर अपना हाथ रखकर कहा, हे भाई शाउल, प्रभूब अर्थात यिशू जो उस रास्ते में जिससे तू आया तुझे दिखाई दिया था, उसी ने मुझे भेजा है कि तू फिर द्रिष्टी पाए और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो जाए। और तुरंट उसकी आखों से छिलके से गिरे और वो देखने लगा और उठकर वक्तिस्मा लिया, फिर भोजन करके बल पाया, वो कई दिन उन चेलों के साथ रहा जो दमिश्क में थे और वो तुरंट अराधना लेव में यिशू का प्रचार करने लगा कि वो परमेश्वर का पुत्र है, सब सुनने वाले चकित होकर कहने लगे, क्या ये वही वेक्ति नहीं है, जो यरिशले में उन्हें जिस नाम को लेते थे, नाश करता था, और यहां भी इसलिए आया था, कि उन्हें बान कर महायाचकों के पास ले जाए, परंतु शाओल और भी सामर्थी होता गया, और इस बात का प्रमान दे कर कि मसी यही है, दमिश्क के रहने वाले यहुदियों का मुबंद करता रहा, जब बहुत दिन बीद गए, तो यहुदियों ने मिलकर उसके मार डालने की युक्ति निका ले, परंतु उनकी युक्ति शाओल को मालूम हो गई, वे तो उसक चेलों ने उसे लेकर टोकरे में बैठाया, और शहर पनापर से लटका कर उतार दिया, यरुशले में पहुचकर उसने चेलों के साथ मिल जाने का उपाय किया, वे सब उससे डरते थे, क्योंकि उनको प्रतीत ना होती थी, कि वो भी चेला है, परंतु बर्नवा ने उसे प्रभु के नाम से प्रचार किया, वो उनके साथ यरुशले में आता जाता रहा, वो निधड़क होकर प्रभु के नाम से प्रचार करता था, और युनानी भाशा बोलने वाले यहूदियों के साथ बाचीत और बाद विबाद करता था, परंतु वे उसके मार डालने का यत ये जानकर भाई उसे केसरिया में ले आए और तरसुस को भेज दिया। सो सारे यहूदिया और गलील और सामरिया में कलीसिया को चैन मिला और उसकी उन्नती होती गई। और वो प्रभू के भै और पवित्र आत्मा की शांती में चलती और बढ़ती जाती थी। और ऐसा हुआ कि पत्रस हर जगे फिरता हुआ उन पवित्र लोगों के पास भी पहुँचा जो लुद्धा में रहते थे। वहाँ उसे एनियास नाम जोले का मारा हुआ एक मनुष्य मिला जो आठ वर्ष से खाट पर पड़ा था। पत्रस ने उससे कहा और लुद्धा और शारोन के सब रहने वाले उसे देखकर प्रभू की ओर फिरे। याफा में तबीता, अर्थाद, दोरकास, नाम, एक विश्वासनी रहती थी। वो बहुतरे भले-भले काम और दान किया करती थी। उन्ही दिनों में वो बिमार होकर मर गई और उन्होंने उसे नहलाकर अटारी पर रख दिया। और इसलिए कि लुद्धा याफा के निकट था। चेलों ने ये सुनकर कि पत्रस वहाँ है, दो मनुश्य भेजकर उससे बिनती की कि हमारे पास आने में देर न कर। तब पत्रस उठकर उनके साथ हो लिए। और जब पहुँच गया, तो वे उसे उस अटारी पर ले गए। और सब विद्वाएं रोती हुई, उसके पास आखडी हुई। और जो कुर्ते और कपडे दोरकास ने उनके साथ रहते हुए बनाए थे, दिखाने लगी। तब पत्रस ने सब को बाहर कर दिया, और घुटने टेकर प्रार्थना की, और लोध की, और देखकर कहा, हे तबीता उठ, तब उसने अपने आँखे कोल दी, और पत्रस को देखकर उठ बैठी, उसने हाथ देकर उसे उठाय, और पवित्र लोगों और विद्वाओं को देखा दिया, ये बात सौरी याफा में फैल गई, और बहुत देरों ने प्रभू पर विश्वास किया, और पत्रस यापा में शमोन नाम किसी चमडे का धंदा करने वाले के यहां बहुत दिन तक रहा, अध्याय दस केसरिया में कुर्नेलियूस नाम एक मनुश्य था, जो इत्यालियानी नाम पल्टन का सुबेदार था, वो भग्त था, और अपने सारे घराने समेथ परमेश्वर से डरता था, और यहुदी लोगों को बहुत दान देता, और बराबर परमेश्वर से प्रार्थना करता था, उसने दिन के तीसरे पहर के निकट, दर्शन में स्पष्ट रूप से देखा, कि परमेश्वर का एक स्वर्ग दूद उसके पास भीतर आकर कहता है, हे कुर्नेलियूस उसने उसे ध्यान से देखा, और डर कर कहा, हे प्रभू क्या है, उसने उससे कहा, तेरी प्रात्नाई और तेरे दान स्मर्ण के लिए परमेश्वर के सामने पहुचे हैं, अव्याफा में मनुष्य भीच कर शौमौन को जो पत्रस कहलाता है बुलवाने, वो शौमौन चम्डे की धंदा करने वाले की यहां पहुन, जिसका घर समुंदर की किनारे में, जो उसके पास उपिस्तित रहा करते थे, उन में से एक भक्त सिपाई को बुलाया और उन्हें सब बातें बता कर याफा को भेजा। दूसरे दिन जब वे चलते चलते नगर के पास पहुँचे, तो दो पहर के निकट पत्रस कोठे पर प्रार्थना करने चड़ा। उसे भूख लगी और वो कुछ खाना चाहता था। परंतु जब वे तयार कर रहे थे, तो वो बेसुध हो गया। उसने देखा कि आकाश खुल गया और एक पात्र पड़ी चादर के समान चारों कोनों से लटकता हुआ प्रित्वी की ओर उतर रहा है। क्योंकि मैंने कभी कोई अपवित्र या अशुध वस्तु नहीं खाई है। फिर दूसरी बार उसे शब्द सुनाई दिया कि जो कुछ परमेश्वन ने शुद्ध ठहराया है, उसे तू अशुद्ध मत कह। तीन बार ऐसा ही हुआ, तब तुरंत वो पात्र आकाश पर उठा लिया गया। जब पत्रस अपने मन में दुविधा कर रहा था, कि ये दर्शन जो मैंने देखा क्या है, तो देखो, वे मनुश्य जिन्हें कुर्ने लियस ने भेजा था, शमोन के घर का पता लगा कर देवडी पर आखड़े हुए। वे पुकार कर पूछने लगे, क्या शमोन जो पत्रस कहलाता है यहीं पाहुन है। पत्रस तो उस दर्शन पर सोची रहा था, कि आत्मा ने उससे कहा, तब पत्रस ने उतर कर उन मनुश्यों से कहा, देखो, जिसकी खोश तुम कर रहे हो, वो मैं ही हूँ, तुम्हारे आने का क्या कारण है। उन्होंने कहा, कुरनेलियू सुवेदार, जो धर्मी और परमेश्वर से डरने वाला, और सारी यहूदी जाती में सुनामी मनुश्य है, उसने एक पवित्र स्वर्गदूच से ये चितावनी पाई है, कि तुझे अपने घर बुलाकर तुझसे वचन सुने। इसरिया में पहुँचे और कुरनेलियूस अपने कुटमभियों और प्रिय मित्रों को इकठे करके उनकी बाठ जो रहा था। जब पत्रस भीतर आ रहा था, तो कुरनेलियूस ने उससे भेट की और पावों पढ़के प्रणाम किया। परंतु पत्रस ने उसे उठा कर कहा, खड़ा हो, मैं भी तो मनुष्य हूँ। और उसके साथ बाचीत करता हुआ भीतर गया। और बहुत से लोगों को इकठे देख कर उनसे कहा, तुम जानते हो के अन्ने जाती की संगती करना या उसके यहां जाना यहूदी के लिए अधर्म है। परंतु परमेश्वर ने मुझे बताया है कि किसी मनुष्य को पवित्र या अशुध न कहूँ। इसलिए मैं जब बुलाया गया तो बिना कुछ कहे चला आया हूँ। अब मैं पूस्ता हूँ कि मुझे किस काम के लिए बुलाया गया है। कुरनेलियू उसने कहा कि इस घड़ी पूरे चार दिन हुए कि मैं अपने घर में तीसरे पहर को प्राथना कर रहा था। कि देखो एक पुरुष चमकीला वस्त्र पहने हुए मेरे सामने आखडा हुआ। और कहने लगा हे कुरनेलियूस तेरी प्राथना सुन ली गई और तेरे दान परमेश्वर के सामने स्मरण किये गए हैं। इसलिए किसी को याफा भेज कर शमौन को जो पतरस कहलाता है बुला। वो समुद्र के किनारे शमौन चमडे के धंदा करने वाले के घर में पाहुन है। तब मैंने तुरंद तेरे पास लोग भेजे और तुने भला किया जो आ गया। अब हम सब यहां परमेश्वर के सामने हैं कि जो कुछ परमेश्वर ने तुझ से कहा है उसे सुने। तब पतरस ने मूँ खोल कर कहा। अब मुझे निश्चे हुआ कि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता। वरन हर जाती में जो उससे डरता और धर्म के काम करता है वे उसे भाता है। उसने इस्रेलियों के पास वचन भेजा और उसने येशु मसीह के द्वारा जो सब का प्रभु है उन्हें शान्ती का सूसमचार सुनाया। वो बात तुम जानते हो जो युहन्ना के बब्तिस्मा के प्रचार के बाद गलील से आरंभ होकर सारे यहूदा में फैल गई। कि परमेश्वर ने किस रीती से येशु को पवितर आत्मा और सामर्च से अभिशेक किया। वो भलाई करता और सब को जो शैतान के सताय हुए थे अच्छा करता फिरा। क्योंकि परमेश्वर उसके साथ था। और हम उन सब कामों के गवाँ हैं जो उसने यहूदिया के देश और यरुशलम में भी किये। और उन्होंने उसे काट पर लटका कर माँ डाला। परन उन गवाँ को जिन्हें परमेश्वर ने पहले से चुन लिया था। अर्थात हमको जिन्होंने उसके मरहों में से जी उठने के बाद उसके साथ खाया पिया। और उसने हमें आग्या दी कि लोगों में प्रचार करें और गवाही दें कि वो वो ही है जिसे परमेश्वर ने जीवतों और मरहों का नियाई ठहराया है। उसकी सब भविश्व दुक तक गवाही देते हैं कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा उसको उसके नाम के द्वारा बापों की शमा मिलेगी। पत्रस ये बातें कही रहा था कि पवित्रात्मा वचन के सब सुनने वालों पर उतर आये। और जितने खतना किये हुए विश्वासी पत्रत के साथ आये थे ये सब चकित हुए कि अन्य जातियों पर भी पवित्रात्मा का दान उंडेला गया है। क्योंकि उन्होंने उन्हें भाती-भाती की भाशा बोलते और परमेश्वर की बढ़ाई करते सुना। इस पर पत्रस ने कहा क्या कोई जल की रोक कर सकता है कि ये बब्दिस्मा न पाये। जिन्होंने हमारी नई पवित्रात्मा पाया है। और उसने आग्या दी कि उन्हें येश्व मसी के नाम में बब्दिस्मा दिया जाये। तब उन्होंने उससे विनती की कि कुछ दिन हमारे साथ रहे। तो खतना किये हुए लोग उससे वाद विबाद करने लगे कि उसने खतना रहित लोगों के यहां जाकर उनके साथ खाया। जब मैंने उस पर ध्यान दिया तो प्रित्वी के चौपाय और बन पशू और रंगने वाले जन्तू और आकाश के पक्षी देखे। और ये शब्द भी सुना हे पत्रस उट मार और खा। मैंने कहा नहीं प्रभू नहीं क्योंकि कोई अपवित्र या अशुद वस्तू मेरे मूँ में कभी नहीं गई। इसके उत्तर में आकाश से दूसरी बार शब्द हुआ, जो कुछ परमेश्वन ने शुद्ध ठहराया है, उसे अशुद्ध मत कहुआ। तीन बार ऐसे ही हुआ, तब सब कुछ फिर आकाश पर खींच लिया गया। और देखो, तुरंत तीन मनुष्य जो केसरिया से मेरे पास भेजे गए थे, उस घर पर जिसमें हम थे आखड़े हुए। तब आत्मा ने मुझसे उनके साथ बेखटके हो लेने को कहा, ये छै भाई भी मेरे साथ ही हो लिये। और हम उस मनुष्य के घर में गए। उसने बताया कि मैंने एक स्वर्ग दूद को अपने घर में खड़ा देखा, जिसने मुझसे कहा, कि याफा में मनुष्य भीज कर शमोन को जो पतरस कहलाता है बुलवाले। वो तुम से ऐसी बाते कहेगा, जिनके द्वारा तू और तेरा सारा घराना उधार पाएगा। जब मैं बाते करने लगा, तो पवित्र आत्मा उन पर उसी रीती से उतरा, जिस रीती से आरंब में हम पर उतरा था। तब मुझे प्रभु का वो वचन स्मरान आया, जो उसन अन्ना ने तो पानी से बब्दिस्मा दिया, परंतु तुम पवित्र आत्मा से बब्दिस्मा पाओगा। सो जबके परमेश्वर ने उन्हें भी वही दान दिया, जो हमें प्रभु येशु मसी पर विश्वास करने से मिला था, तो मैं कौन था, जो परमेश्वर को लोक सक ये सुनकर वे चुप रहे और परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे। तब तु परमेश्वर ने अन्य जातियों को भी जीवन के लिए मन फिराओ का दान दिया है। परंतु उन में से कितने कुपरुसी और कुरेनी थे जो अन्ताकिया में आकर युनानियों को भी येश्व के सुसमचार की बातें सुनाने लगे। और प्रभु का हाथ उन पर था। और बहुत लोग विश्वास करके प्रभु की ओर फिरे। तब उनकी चर्चा यरुशलेम क कलेसिया के सुनने में आई और उन्होंने बरनवास को अन्ताकिया भेजा। वो वहाँ पहुचकर और परमेश्वर के अनुग्रह को देखकर आनंदित हुआ। और सब को उपदेश दिया कि तन मन लगाकर प्रभु से लिप्टे रहे। वो एक भला मनुश्य था। और पव बहुत से लोग प्रभु में आ बिले। तब वो शाउल को ढूनने के लिए तरसुस को चला गया। और जब उससे मिला तो उससे अन्ताकिया में लाया। और ऐसा हुआ कि वे एक वर्ष तक कलीसिया के साथ मिलते और बहुत लोगों को उपदेश देते रहे। और चेले सब से पहले अन्ताकिया ही में मसीही कहलाए। उनी दिनों में कई भविश्य द्युक्ता यरुशलेम से अन्ताकिया में आए। उनमें से अकबुस नाम एक ने खड़े होकर आत्मा की प्रेड़ना से ये बताया के सारे जगत में बड़ा अकाल पड़ेगा। और वो अकाल यहुदिया में रहने वाले भाईयों की सेवा के लिए कुछ भेजे। और उन्होंने ऐसा ही किया। और बरनबास और शाउल के हाथ प्राचीनों के पास कुछ भेज दिया। अध्याय बारा उस समय हेरोदेश राजा ने कलीसिया के कई एक व्यक्तियों को दुख देने के लिए उन पर हाथ डाले। उसने युहन्ना के भाई याकूब को तलवार से मरवा डाला। और जब उसने देखा कि यहूदी लोग इससे आनंदित होते हैं तो उसने पत्रस को भी पकड़ लिया। वे दिन अखमीरी रोटी के दिन थे। उसने उसे पकड़ कर बंदी ग्रह में डाला। और रखवाली के लिए चार-चार सिपाईयों के चार पहरों में रखा। इस मनसा से के फसे के बाद उसे लोगों के सामने लाए। सो बंदी ग्रह में पत्रस की रखवाली हो रही थी परंतु कलीसिया उसके लिए लौ लगा कर परमेश्वर से प्रार्थना कर रही थी। और जब हेरोदेश उसे उनके सामने लाने को था तो उसी रात पत्रस दो जन्जीरों से बंधा हुआ दो सिपाईयों के बीच में सो रहा था। और उसके हाथों से जन्जीरे खुल कर गिर पड़ी है। तब स्वर्गदूत ने उससे कहा कमरबां और अपने जूते पहन ले। उसने वैसा ही किया फिर उसने उससे कहा अपना वस्त पहन कर मेरे पीछे को ले। वो निकल कर उसके पीछे हो लिया। परन्तु ये ना जानता था कि जो कुछ स्वर्गदूत कर रहा है वो सचमुच है। परन ये समझा कि मैं दर्शन देख रहा हूं। तब वे पहले और दूसरे पहरे से निकल कर उस लोहे के वाटक पर पहुचे। जो नगर की ओर है। वो उनके लिए आप से आप खुल गया। और वे निकल कर एक ही गली होकर गए। इतने में स्वर्गदूत उसे छोड़कर चला गया। तब पत्रस ने सचेत होकर कहा। अब मेलिस सज जान लिया है कि प्रभु ने अपना स्वर्ग दूद भेज कर हिरोदेश के हाथ से चुड़ा लिया। और यहूदियों की सारी आशा तोड़ लिया। यह सोचकर वो उस युहन्ना की माता मरियम के घर आया। जो मर्कुस कहलाता है। वहां बहुत लोग इकठे होकर प्रार्थना कर रहे थे। जब उसने फाटक की खिर्की खटकटाई तो रुदे नाम एक दासी सुनने को आया। और पत्रस का शब्द पहचान कर उसने आनंद के मारे फाटक ना खोला। परंतु दौड़ कर भीतर गई। और बताया के पत्रस दौर पर खड़ा है। उन्होंने उससे कहा तू पागल है। परंतु वो दृड़ता से बोली कि ऐसा ही है। तब उन्होंने कहा उसका स्वर् परंतु पत्रस खटखटाता ही रहा। सो उन्होंने खड़की खोली और उसे देखकर चकित हो गए। तब उसने उन्हें हाथ से सेन किया के चिप रहे और उनको बताया के प्रभू किस रीती से मुझे बंदी ग्रह से निकाल लाया है। फिर कहा के याकूब और भाईयों को ये बात कह देना। राजा का एक करमचारी था मना कर मेल करना चाहा। क्योंकि राजा के देश से उनके देश का पालन पोशन होता था। और ठेराये हुए दिन हैरो देश राजबस्त्र पहन कर सिंगासन पर बैठकर उनको व्याख्यान देने लगा। इस पर लोग पुकार उठे कि ये तो अज़ी का नहीं पर मेश्वर का शब्द है। उसी क्षण प्रभू के एक स्वर्ग दूत ने तुरंत उसे मारा क्योंकि उसने पर मेश्वर की महिमा ना की और वो कीडे पढ़के मर गया। परंतु परमेश्वर का वचन बढ़ता और फैलता गया। जब बरनबास और अध्याय तेरा मना हेम और शाउल। जब वे उपवास सहित प्रभू की उपासना कर रहे थे तो पवित्र आत्मा ने कहा तब उन्होंने उपवास और प्रार्थना करके और उन पर हात रखकर उन्हें बिदा किया। सोवे पवित्र आत्मा के भेजे हुए सिलुकिया को गए और वहां से जहाज पर चड़ कर कूपरुस को चले। सलमीस में पहुँचकर परमेश्वर का वचन यहूदियों के अराधनालेव में सुनाया और यूहन्ना उनका सेवक था। उस सारे टापू में होते हुए पाफुस तक पहुँचे। वहां उन्हें बार यीशु नाम एक यहूदी टोना और जूटा भविश्य द्युकता मिला। वो सिर्गियूस पॉलुस सूबे के साथ था जो बुद्धिमान पुरुष था। उसने बरनबास और शाउल को अपने पास बुलाकर परमेश्वर का बचन सुनना चाहा। परंतु इली मास टोने ने क्योंकि यही उसके नाम का अर्थ है उनका सामना करके सूबे को विश्वास करने से रोकना चाहा। तब शाउल ने जिसका नाम पॉलूस भी है पवित्र आत्मा से परिपूरुन हो उसकी और टक-टकी लगा कर कहा। तब तुरंत धुनलाई और अंधेरा उस पर चाह गया और वो इधर उधर टटोलने लगा कि कोई उसका हाथ पकड़ कर ले चले। तब सूबे ने जो हुआ था देखकर और प्रभू के उपदेश से चकित होकर विश्वास किया। पॉलुस और उसके साथ ही पाफुस से चहाज खोल कर पंफूलिया के पिरगा में आए। और युहन्ना उन्हें छोड़ कर यरुशलेम को लोट गया। और पिरगा से आगे बढ़कर वे पिसी दिया के अन्ताकिय में पहुँचे। और सबके दिन अराधनाले में जाकर बैठ गये। और विवस्था और भविश्य दुगताओं की पुस्तक से पढ़ने के बाद सभा के सरदारों ने उनके पास कहला भेजा के। हे भाईयों यदि लोगों के उपदेश के लिए तुम्हारे मन में कोई बात हो तो कहो। तब पॉलुस ने खड़े होकर और हाथ से सैन करके कहा। हे इस्राइलियों और परमेश्वर से डरने वालों सुनो। इन इस्राइली लोगों के परमेश्वर ने हमारे बाब दादों को चुन लिया। और जब ये लोग मिसर देश में परदेशी होकर रहते थे तो उनकी उन्नती की। और बल्वंत भुजा से निकाल लाया। वो कोई चालीस वर्ष तक जंगल में उनकी सहता रहा। कनान देश में साथ जातियों का नाश करके उनका देश कोई साड़े चार सौ वर्ष में इनकी मिलास में कर दिया। इसके बाद उसने सामुएल भविश्य द्वक्ता तक उनमें नयाई ठहराए। उसके बाद उन्होंने एक राजा मांगा। तब परमेश्वर ने चालीस वर्ष के लिए बिन्यामीन के गोत्र में से एक मनुष्य अर्थात कीश के पुत्र शाउल को उन पर राजा ठहराया। फिर उसे अलग कर दाउद को उनका राजा बनाया। जिसके विशय में उसने गवाही दी कि मुझे एक मनुष्य इशय का पुत्र दाउद मेरे मन के अनुसार मिल गया है। वही मेरी सारी इच्छा पूरी करेगा। इसी के वंच में से परमेश्वर ने अपनी प्रतिग्या के अनुसार इस्राइल के पास एक उधार करता अर्थात इशु को भेजा। जिसके आने से पहले यहुन्ना ने सब इस्राइलियों को मन फिराओ के बफ्तिस्मा का प्रचार किया। और जब यहुन्ना अपना दौर पूरा करने बढ़ था तो उसने कहा। तुम मुझे क्या समझते हो। मैं वो नहीं। वरन देखो मेरे बाद एक आने वाला है जिसके पाओं की जूती मैं खोलने यो कि नहीं। ए भाईयों तुम जो इबराहीम की संतान हो और तुम जो परमेश्वर से डरते हो। तुम्हारे पास इस सुधार का वचन भेजा गया है। क्योंकि यरुश्लेम के रहने वालों और उनके सरदारों ना उसे पहचाना और ना भविश्य द्वक्ताओं की बाते समझी जो हर सब्त के दिन पढ़ी जाती हैं। इसलिए उसे दोशी ठहरा कर उनको पूरा किया। उन्होंने मार डालने के योग्य कोई दोश उसमें ना पाया तो भी पिलातुस से विनिती की कि वो मार डाला जाए। और जब उन्होंने उसके विशय में लिखी हुई सब बाते पूरी की तो उसे क्रूस पर से उतार कर कब्र में रखा। परन्तु परमेश्वर ने उसे मरे हुऊं में से जिलाया और वो उन्हें जो उसके साथ गलील से यरुशलेम आय थे बहुत दिनों तक दिखाई देता रहा। लोगों के सामने अब वे ही उसके गवा हैं। और हम तुम्हें उस प्रतिक्या के विशे में जो बाब दादों से की गई थी ये सू समचार सुनाते हैं। कि परमेश्वर ने यिशु को जिला कर वही प्रतिक्या हमारी संतान के लिए पूरी की जैसे दूसरे भजन में भी लिखा है। कि तू मेरा पुत्र है आज मैं ही ने तुझे जनमाया है। और उसके इस रीती से मरे हुओं में से जिलाने के विशे में भी कि वो कभी न सड़े। उसने यों कहा है कि मैं दाउत पर की पवित्र और अचल कृपा तुम पर करूँगा। इसलिए उसने एक और भजन में भी कहा है कि तू अपने पवित्र जन को सड़ने ना देगा। क्योंकि दाउत तो परमेश्वर की च्छा के अनुसार अपने समय में सेवा करके सो गया। और अपने बाप दादों में जा मिला और सड़ भी गया। प्रंटु जिसको परमेश्वर ने जिलाया वो सड़ने नहीं पाया। इसलिए हे भाईयों तुम जान लो कि इसी के द्वारा पापो के क्षमा का समाचार तुम्हें दिया जाता है। और जन बातों से तुम मूसा की व्यवस्था के द्वारा निर्दोश नहीं ठहर सकते थे। उन्हीं सबसे हर एक विश्वास करने वाला उसके द्वारा निर्दोश ठहराता है। इसलिए चोकस रहो, ऐसा ना हो कि जो भविश्य द्वक्तवाओं की पुस्तक में आया है तुम पर भी आ पड़े। कि हे निंदा करने वालों देखो और चकित हो और मिर्चाओ। क्योंकि मैं तुम्हारे दिनों में एक काम करता हूँ। ऐसा काम कि यदि कोई तुम से उसकी चर्चा करे तो तुम कभी प्रतीती ना करोगे। उनके बाहर निकलते समय लोग उनसे विनती करने लगे के अगले सब्द के दिन हमें ये बातें फिर सुनाई जाएं। और जब सभा उठ गई तो यहूदियों और यहूदी मत में आये हुए भक्तों में से बहुतेरे पॉलूस और बरनबास के पीछे हो लिए। और उन्होंने उनसे बातें करके समझाया के परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहे। अगले सबके दिन नगर के प्राय सब लोग परमेश्वर का वचन सुनने के लिए इकठे हो गए। परन्तु यहूदी भीड को देख कर डहा से भर गए। और निंदा करते हुए पॉलूस की बातों के विरोध में बोलने लगे। तब पॉलूस और बरनबास ने निडर होकर कहा। की छोर तक उद्धार का द्वार हो। की अध्याय चोदय। इकुनियूम में ऐसा हुआ कि वे यहूदियों के अराधनाले में साथ साथ गए। और ऐसी बातें की कि यहूदियों और युनानियों दोनों में से बहुतों विश्वास किया। परन्तु ना मानने वाले यहूदियों ने अन्यजातियों के मन भाईयों के विरोध में उकसाए और बिगाड दिये। और वे बहुत दिन तक वहां रहे और प्रभू के भरोसे पर हयाव से बाते करते थे और वो उनके हाथों से चिन और आदभुत काम करवा कर अपने अनुग रह के वचन पर गभाई देता था। परंतु नगर के लोगों में फूट पड़ गई थी। इससे कितने तो यहूदियों की ओर और कितने प्रेड़तों की ओर हो गए। परंतु जब अन्यजाति और यहूदी उनका अपमान करने और उन्हें पत्थरबा करने के लिए अपने सरदारों समेत उन पर दोड़े तो वे इस बात को जान गए और लुकाउनिया के लुस्तरा और दिर्बे नगरों में और आसपास के देशों में भाग गए और वहां सुसमाचार सुनाने लगे। लुस्तरा में एक मनुष्य बैठा था जो पाउं का निर्बल था। वो जन्म ही से लंगड़ा था। और कभी वो पॉलुस को बातें करते सुन रहा था। पॉलुस ने उसकी ओर टक्टकी लगा कर देखा कि इसको चंगा हो जाने का विश्वास है। उसने उचे शब्द से कहा। अपने पाउं के बल सीधा खड़ा हो। तब वो उचल कर चलने फिरने लगा। लोगों ने पॉलुस का ये काम देख कर लुकाउनिया की भाषा में उचे शब्द से कहा। देवता मनुश्यों के रूप में होकर हमारी बास उतर आए है। और उन्होंने परनबास को जूस और पॉलुस को हिरमेज कहा। क्योंकि ये बाते करने में मुख्य था। और जूस के उस मंदिर का पुज पॉलुस प्रेड़तों ने जब सुना तो अपने कपड़े फाड़े और भीड में लपक के और पुकार कर कहने लगे। उसने अपने आपको बेगवान न छोड़ा किन्तु वो भलाई करता रहा और आकाश वर्षा और फलवंत नितु दे कर तुमारे मन को भोजन और आनन से भरता रहा। बाहर घसीट कर ले गए। पर जब चेले उसकी चारों और आखड़े हुए तो वो उठकर नगर में गया और दूसरे दिन बरनबास के साथ दिर्वे को चला गया। और वे उस नगर के लोगों को सुसमाचार सुना कर और बहुत से चेले बना कर लुसरा और एकुनियूम और अन्ताकिया को लोटाए। और चेलों के मन को स्थिर करते रहे और ये उपदेश देते थे कि विश्वास में बने रहो और ये कहते थे कि हमें बड़े कलेस उठाकर परमिश्वर के राजे में प्रवेश करना होगा। और उन्होंने हर एक कलीसिया में उनके लिए प्राचीन ठहराए। और उपवास सहित प्रार्थना करके उन्हें प्रभु के हाथ सौपा। जिस पर उन्होंने विश्वास किया था, वे पिसी दिया से होते हुए पमफूलिया में पहुँचे और बिरगा में बचन सुना कर अतालिया में अगी और वहां से जहाज पर अंताकिया में आगी जहां वे उस काम के लिए परमेश्वर के अनुब्रह को सौंपे गए थे, जो उन्होंने अब पूरा कर दिया था वहाँ पहुचकर उन्होंने कलीसिया इकठी की और बताया कि परमेश्वर्ण ने हमारे साथ होकर कैसे बड़े बड़े काम किये और अन जातियों के लिए विश्वास का द्वार खोल दिया वहाँ वे चेलों के साथ बहुत दिन तक रहे अध्याय पंद्रा फिर कितने लोग यहूदिया से आकर भाईयों को सिखाने लगे कि यदि मूसा की दीती पर तुम्हारा खतना ना हो तो तुम उध्धार नहीं पा सकते जब पॉलिस और बरनबास का उनसे बहुत जगड़ा और बाद विवाद हुआ तो ये ठैराया गया कि पॉलिस और बरनबास और उनमें से कितने और व्यक्ति इस बात के विशे में यरुशलेम को प्रेरितों और प्राचीनों के पास जाएं सो मंडली ने उन्हें कुछ दूर तक पहुँचाया और वे फीनी के और सामरिया से होते हुए अन्य जातियों के मन फेरने का समाचार सुनाते गए और सब भाईयों को बहुत आनंदित किया जब यरुशलेम में पहुँचे तो कलीसिया और प्रेरित और प्राचीन उनसे आनंद के साथ मिले और उन्हें बताया कि परमेशन ने उनके साथ होकर कैसे कैसे काम किये थे परन्तु फरीसियों के पंथ में से जिन्होंने विश्वास किया था उन्हें से कितनों ने उठकर कहा कि उन्हें खतना कराने और मूसा की व्यवस्था को मानने की आग्या देना चाहिए तब प्रेरित और प्राचीन इस बात के विशे में विचार करने के लिए इकठे हुए बहुत वादविवाद के बाद पत्रस ने खड़े होकर उनसे कहा हे भाईयो तुम जानते हो के बहुत दिन हुए परमेश्वर ने तुम में से मुझे चुन लिया के मेरे मूँ से अन्य जाती सू समचार का वचन सुनकर विश्वास करें और मन के जांचने माले परमेश्वर ने उनको भी हमारी नई पवित्र आत्मा देकर उनके गवाही दी और विश्वास के द्वारा उनके मन शुद्ध करके हम में और उन में कुछ भेद न रखा तो अब तुम क्यों परमेश्वर की परिक्षा करते हो कि चेलों की गर्दन पर ऐसा जुआ रखो जिसे ना हमारे बाब दादे उठा सके थे और ना हम उठा सकते हैं हाँ हमारा ये तो निश्चे है कि जिस रीती से वो प्रभु येशुह के अलू ग्रह के उद्धार पाएंगे उसी रीती से हम भी पाएंगे तब सारी सभा चुप चाप होकर बरन भास और पौलुस की सुनने लगी कि परमेश्वर ने उनके द्वारा अन्य जातियों में कैसे कैसे बड़े चिन्द और अद्भुत काम दिखाए जब वे चुप हुए तो याकूब कहने लगा हे भाईयों मेरी सुनो शेमौन ने बताया कि परमेश्वर ने पहले पहल अन्य जातियों पर कैसी कुर्पादुष्टी की कि उनमें से अपने नाम के लिए एक प्रजा बना ले और इससे भविश्चर दोताओं की बाते मिलती हैं जैसा लिखा है कि इसके बाद मैं फिर आकर दाउत का गिरा हुआ डेरा उठाऊंगा और उसके खंधरों को फिर बनाऊंगा और उसे खड़ा करूंगा इसलिए कि शेश मनुष्य अर्थात सब अन्य जाति जो मेरे नाम के कहलाते हैं प्रभु को ढूंधें यह वही प्रभु कहता है जो जगत की उत्पत्ति से इन बातों का समाचार देता आया है इसलिए मेरा विचार यह है कि अन्य जातियों में से जो लोग परमिश्वर की ओर फिरते हैं हम उन्हें दुख न दें परंतु उन्हें लिख भेज़ें कि वे मूर्तों की अशुदताओं और व्यभिचार और गला घोटे हों के मास से और लोहू से परे रहें क्योंकि पुराने समय से नगर नगर मूशा की व्यवस्था के प्रचार करने वाले होते चले आये हैं और वह हर सब्द के दिन आराधनालाय में पड़ी जाती है तब सारी कलीसिया सहित प्रेड़तों और प्राचीनों को अच्छा लगा कि अपने मेंसे कई मनुश्यों को चुने अर्थात यहूदा जो बरसब्बा कहलाता है और सीलास को जो भाईयों में मुखिया थे और उन्हें पौलूस बरनबास के साथ अन्ताकिया को भेजे और उनके हाथ यह लिखा भेजा कि अन्ताकिया और सुरिया और किल्किया के रहने वाले भाईयों को जो अन्न जातियों में से हैं प्रेरितों और प्राचीन भाईयों का नमस्कात हमने सुना है कि हम में से कितनों ने वहां जाकर तुम्हें अपनी बातों से घबरा दिया है और तुम्हारे मन उलट दिये हैं परंतु हमने उनको आग्या नहीं दी थी इसलिए हमने एकचित होकर ठीक समझा कि चुने हुए मनुष्यों को अपने प्यारे बर्नबास और पॉलूस के साथ तुम्हारे पास भेजें ये तो ऐसे मनुष्य हैं जिन्होंने अपने प्राण हमारे प्रभिश्य मसी के नाम के लिए जोखि में डाले हैं और हमने यहुदा और सिलास को भेजा हैं जो अपने मुझ से भी ये बाते कह देंगे पवित्रा आत्मा को और हम को ठीक जान पड़ा कि इन आवशक बातों को छोड़ तुम पर और बोज न डालें कि तुम मूर्तों के वलिकियों से लोहू से गला घोटे हूँ के मास से और व्यभिचार से परे रहो इनसे परे रहो तो तुमारा भला होगा आगे शुब और वे पढ़कर उस उपदेश की बात से अतियानिदित हुए। और यहूदा और सीलास ने जो आप भी भविश्य दुखता थे बहुत बातों से भाईयों को उपदेश दे कर स्थिर किया। वे कुछ दिन रहकर भाईयों से शान्ती के साथ विदा हुए। कि अपने भेजने वालों के पास जाए। परंतु सीलास को वहां रहना अच्छा लगा। और पॉलूस और बरनबास अंताकिया में रह गए। वे बहुत और लोगों के साथ प्रभू के वचन का उपदेश करत और सुसमचार सुनाते रहे। कुछ दिन बाद पॉलूस ने बरनबास से कहा कि जिन जिन नगरों में हमने प्रभू का वचन सुनाया था आओ फिर उनमें चल कर अपने भाईयों को देखें कि कैसे हैं। तब बरनबास ने युहन्ना को जो मरकुस कहलाता है साथ लेने का व ना समझा। सो ऐसा टंटा हुआ कि वे एक दूसरे से अलग हो गए और बरनबास मरकुस को लेकर जहाज पर कुपरुस को चला गया। परंतु पॉलूस ने सिलास को चुन लिया और भाईयों से परमेश्वर के अनुग्रह पर स्वापा जाकर वहां से चला गया। और कलीसि अध्याय सोला फिर वो दिर्बे और लुसरा में भी गया। और देखो वहां तिमूथियस नाम एक चेला था जो किसी विश्वासी यहुदनी का पुत्र था। परंतु उसका पिता युनानी था। वो लुसरा और इकुनियूम के भाईयों में सुनाम था। पौलुस ने चाहा कि वो उसके साथ चले। जो यहुदी लोग उन जगों में थे, उनके कारण उसे लेकर उसका खत्ना किया। क्योंकि वे सब जानते थे कि उसका पिता युनानी था। और नगर नगर जाते हुए, वे उन विधियों को जो यरूशलेम के प्रेरितों और प्राचीनों ने ठहराई थी, मानने के लिए उन्हें पहुचाते जाते थी। इस प्रकार कलीसिया विश्वास में स्थिर होती गई और गिनिती में प्रती दिन बढ़ती गई। वे फ्रूगिया और गलतिया देशों में होकर गए और पवित्र आत्मा ने उन्हें एशिया में आए। पॉलुस ने रात को एक दर्शन देखा कि एक मकदूनी पुरुष खड़ा हुआ उनसे विनिती करके कहता है कि पार उतर कर मकदूनिया में आ और हमारी सहायता कर। उसके ये दर्शन देखते ही हमने तुरंत मकदूनिया जाना चाहा। ये समझ कर कि परमेश्व पर ने हमें उन्हें सुसमचार सुनाने के लिए बुलाया है। उन इस्त्रियों से जो इकठी हुई थी बातें करने लगे। और लुदिया नाम थुआ थीरा नगर की बेंजनी कपड़े बेचने वाली एक भक्त इस्त्री सुनती थी। और प्रभु ने उसका मन खोला ताकि पौलुस की बातों पर चित लगाए। और जब उसने अपने खराने समेत बप्तिस्मा लिया तो उसने विनिती की कि यदि तुम मुझे प्रभु की विश्वासी नी समझते हो तो चल कर मेरे घर में रहो। और वो हमें मना कर ले गई। जब हम प्रार्थना करने की जगे जा रहे थे तो हमें एक दासी मिली जिसमें भावी करने वाली आत्मा थी। वो भावी कहने से अपने स्वामियों के लिए बहुत कुछ कमाल आती थी। वो पॉलुस के और हमारे पीछे आकर चिलाने लगी कि ये मनश्य परमप्रधान परमेश्वर के दास है जो हमें उद्धार के मार्ग की कथा सुनाते हैं। वो बहुत दिन तक ऐसा ह भी करती रही। परन्तु पॉलुस दुखित हुआ और मू फेर कर उस आत्मा से कहा। तुझे इश्यू मसी के नाम से आक्या देता हूं कि उसमें से निकल जा। और वो उसी घड़ी निकल गई। जब उसके स्वामियों ने देखा कि हमारी कमाई की आशा जाती रही तो हैं हमारे नगर में बड़ी हल्चल मचा रहे हैं। ये ऐसे वेवार बता रहे हैं जिने ग्रहन करना या मानना हम रोमियों के लिए ठीक नहीं। तब भीड के लोग उनके विरोध में इकठे होकर चड़ाएं। और हाकमियों ने उनके कपड़े फाड़ कर उतार डाले। औ बहुत बेंत लगवाकर उन्हें बंदी ग्रह में डाले। और दारोगवा को आग्या दी के उन्हें चौकसी से रखें। उसने ऐसी आग्या पाकर उन्हें भीतर की कोठ़ी में रखा और उनके पाउं काट में ठोक दी। आधी रात के लगभग पॉलुस और सेलास प्रार् सब द्वार खुल गए और सब के बंधन खुल पड़े। और दारोगा जाग उठा और पंधिक रहके द्वार खुले देकर समझा के बंधुए भाग गए। तो उसने तरवार खीचकर अपने आपको मार डालना चाहा। परन्तु पॉलुस ने उचे शब्द से पुकार कर क अपने आपको कुछ हानी ना पहुचा क्योंकि हम सब यहां है। तब वो दिया मंगवा कर भीतर लपक गया। और कापता हुआ पॉलुस और सेलास के आगे गिरा। और उन्हें बाहर लाकर कहा। हे साहिबो उद्धार पाने के लिए मैं क्या करूँ। उन्होंने कहा प्रभू येशू मसीही पर विश्वास कर तो तू और तेरा घराना उद्धार पाएगा। और सारे घराने समेत परमेश्वर पर विश्वास करके आनंद किया। जब दिन हुआ तब हाकिमों ने प्यादों के हाथ कहला भेजा के उन्हों को छोड़ दो। दारोगा ने ये बातें पॉलुस से कहकर सुनाई के हाकिमों ने तुम्हारे छोड़ देने की आग्या भेज परन्तु पॉलुस ने उनसे कहा। जाकर विनिती की कि नगर से चले जाएं। वे बंदी ग्रह से निकल कर लुदिया के यहां गए और भाईयों से भेट करके उन्हें शान्ती दी और चले गए। जाकर थिसलूनिके में आये। जहां यहुदियों का एक अराधना ले था और पॉलुस अपनी रीती के अनुसार उनके पास गया। और तीन सब्त के दिन तक वो पवित्र शास्त्रों से उनके साथ विवाद करता रहा। वो और उनका अर्थ खोल खोल कर समझाता था के मसीह को दुख उठाना और मरे हुओं में से जी उठना आविश्यक था और यही येशु जिसकी मैं तुम्हें कथा सुनाता हूँ मसीह है। उन में से कितनों ने और भक्त युनानियों में से बहुतेरों ने और बहुत सी कुलिन इस्त्रियों ने मान लिया और पॉलिस और सेलास के साथ मिल गए। परंतु यहूदियों ने डहा से भर कर बाजारू लोगों में से कई दोस्ट मनुश्यों को अपने साथ में लिया और भीड लगा कर नगर में हुलड मचाने लगे और यासोन के घर पर चड़ाई करके उन्हें लोगों के सामने लाना चाहा और उन्हें ना पाकर वे ये चिला आते हुए यासोन और कितने और भाईयों को नगर के हाकिमों के सामने खीच लाए कि ये लोग जिन्होंने जगत को उल्टा पुल्टा कर दिया है यहां भी आए हैं यासोन ने उन्हें अपने यहां उतारा है और ये सब के सब ये कहते हैं कि यिशु राजा है ये कैसर की आ बाकी लोगों से मुचलका लेकर उन्हें छोड़ दिया। भाईयों ने तुरंत राथ ही राथ पॉलुस और सिलास को बिरिया में भेज दिया। और वे बहां पहुँचकर यहूदियों के अराधनाले में गए। ये लोग तो थिसलुनिके के यहूदियों से भले थे। उन्होंने बड़ी लालसा से वचन ग्रहन किया। वे प्रती दिन पवित्र शास्त्रों में ढूंडते रहे कि ये बातें ऐसी ही हैं कि नहीं। सो उन में से भहुतों ने और युनानी कुलीन इस्त्रियों में से और पुर्षों में से भहुतोरें ने विश्वास किया। किन्तु जब थिसलुनिके के यहुदी जान गए कि पॉलुस बिरिया में भी परमेश्वर का बचन सुनाता है तो वहां भी जाकर लोगों को उक्साने और हल्चल मशाने लगे। तब भाईयों ने तुरंट पॉलुस को विदा किया कि समुद्र के किनारे चला जाए। परन्तु सिलास और तिमुथियस वहीं रह गए। पॉलुस के पहुचाने वाले उसे अथेने तक ले गए। और सिलास और तिमुथियस के लिए ये आग्या लेकर विदा हुए कि उसके पास बहुत शीग राएं। जब पॉलुस अथेने में उनकी बाट जो रहा था तो नगर को मूर्तों से भरा हुआ देखकर उसका जी जल गया। पढ़ता है क्योंके वो येशु का और पुनरुथान का सुसमाचार सुनाता था। तब वे उसे अपने साथ अर्यूपगुस पर ले गए और पूछा। क्या हम जान सकते हैं कि ये नया मत जो तु सुनाता है क्या है। क्योंकि तु अनोखी बाते हमें सुनाता है। इसलिए हम जानना चाहते हैं कि इनका अर्थ क्या है इसलिए कि सब अथेनवी और परदेशी जो वहां रहते थे नई नई बातें कहने और सुनने के सिवाए और किसी काम में समय नहीं बिताते थे तब पॉलुस ने अर्यू पगुस के बीच में खड़ा होकर कहा ए अथेने के लोगों मैं देखता हूँ कि तुम हर बात में देवताओं के बड़े मानने वाले हूँ क्योंकि मैं फिरते हुए तुमारी पूजने की वस्तूओं को देख रहा था तो एक ऐसी वेदी भी पाई जिस पर लिखा था अंजाने ईश्वर के लिए सो जिसे तुम बिना जाने पूछते हो मैं तुम्हे उसका समाचार सुनाता हूँ जिस परमेश्वर ने पृत्वी और उसकी सब वस्तूओं को बनाया वो स्वर्ग और पृत्वी का स्वामी होकर हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता यहां किसी वस्तूओं का प्रयोजन रखकर मनुश्यों के हाथों की सेवा लेता है क्योंकि वो तो आप ही सब को जीवन और स्वास और सब कुछ देता है उसने एक ही मूल से मनुश्यों की सब जातियां सारी पृत्वी पर रहने के लिए बनाई है और उनके ठहराए हुए समय और निवास के सिवानों को इसलिए बांधा है कि वे परमेश्वर को ढूंडें कदाचित उसे टटोल कर पा जाएं तो भी वो हम में से किसी से दूर नहीं क्योंकि हम उसी में जीवित रहते चलते भिरते और स्थिर रहते हैं जैसे तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है कि हम तो उसी के वंशज हैं सो परमेश्वर का वंश होकर हमें ये समझना उचित नहीं कि इश्वरत्व सोने या रूपे या पत्थर के समान है जो मनुष्य की काली गरी और कलपना से गढ़े हों इसलिए परमेश्वर अज्ञानता के समयों से आनाकानी करके अब हर जगा सब मनुष्यों को मन फिलाने की आग्या देता है क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिसमें वो उस मनुष्य के द्वारा धर्म से जगत का नयाय करेगा जिसे उसने ठहराया है और उसे मरे हों में से जिलाकर ये बात सब पर प्रमानित कर दी है मरे हों के पनुरुत थान की बात सुनकर कितने तो ठट्टा करने लगे और कितनों ने कहा ये बात हम तुझ से फिर कभी सुनेंगे इस पर पॉलुस उनके बीच में से निकल गया, परंतु कई एक मनुष्य उसके साथ मिल गए और विश्वास किया, जिनमें दियूनियूसियूस अर्यूपगी था, और दमरिस नाम एक इस्त्री थी, और उनके साथ और भी कितने लोग थे। अध्याए अठारा इसके बाद पॉलुस अथेने को छोड़ कर कुरंतुस में आया, और वहाँ अक्विला नाम एक यहुदी मिला, जिसका जनम पुन्तुस का था, और अपनी पतनी प्रिसकल्ला समेथ इतालिया से नया आया था, क्योंकि कलोधियूस ने सब यहुदियों को रोम से निकल जाने की आज्यादी थी, तो वो उनके यहाँ गया, और उसका और उनका एक ही उद्यम था, इसलिए वो उनके साथ रहा, और वे काम करने लगे, और उनका उद्यम तंबू बनाने का था, और वो हर एक सब्त के दिन अराहदन आले में बाद विवाद कर के यहुदियों और युनानि को भी समझाता था जब सिलास और तिमूथियस मकी दुनिया से आए तो पॉलुस वचन सुनाने की धुन में लगकर यहूदियों को गभाई देता था कि यिशू ही मसी है परंतु जब वे विरोध और निंदा करने लगे तो उसने अपने कपड़े जाड़ कर उनसे कहा तुम् वो तितुस युस्तुस नाम परमेश्वर के एक भक्त के घर में आया जिसका घर अराधनाले से लगा हुआ था तब अराधनाले के सरदार क्रिस्पुस ने अपने सारे घराने समेत प्रभु पर विश्वास किया और बहुत से कुरुन्थी सुनकर विश्वास लाए और मैं तेरे साथ हूँ और कोई तुझ पर चड़ाई करके तेरी हानी न करेगा, क्योंकि इस नगर में मेरे बहुत से लोग हैं। सो वो उनमें परमेश्वर का वचन सिखाते हुए देड़ वर्ष तक रहा। जब गलियों अखाया देश का हाकिन था, तो यहूदी लोग एका करके पॉलूस पर चड़ाएं और उसे न्याय आसन के सामने लाकर कहने लगे ये लोगों को समझाता है कि परमेश्वर की उपासना ऐसी रीती से करें जो व्यवस्था के विपरीत है। जब पॉलूस बोलने पर था, तो गलियों ने यहूदियों से कहा। पॉलूस बहुत दिन तक वहां रहा, फिर भाईयों से विदा होकर किंकरिया में इसलिए सिर्मुडाया क्योंकि उसने मनत मानी थी और जहाज पर सूरिया को चल दिया। और उसके साथ प्रिसकला और अविकला थे। और उसने इफिसुस में पहुँचकर उनको वहां छोड़ा। और आप ही आराधनाले में जाकर यहूदियों से विवाद करने लगा। जब उन्होंने उससे बिनिती की के हमारे साथ और कुछ दिन रह तो उसने सिवकार ना किया। परंतु ये कहकर उनसे विदा हुआ कि यदि परमेश्वर चाहे तो मैं तुम्हारे पास फिर आऊंगा। तब इफिसुसस से जहाज खोल कर चल दिया और केसरिया में उतर कर यरुशलेम को गया और कलीसिया को नमस्कार करके अंता किया में आया। प्रिस्कल्ला और अक्विला उसकी बातें सुनकर उसे अपने यहां ले गए और परमेश्वर का मार्ग उसको और भी ठीक ठीक बताया और जब उसने निश्चे किया कि पार उतर कर अखाया को जाए तो भाईयों ने उसे ढाड़स दे कर चेलों को लिखा कि वे उससे अच्छी तरह मिलें और उसने पहुंचकर वहां उन लोगों की बड़ी साहता की जिनोंने अनुग्रे के कारण विश्वास किया था क्योंकि वो पवित्र शास्त्र से प्रमान दे दे कर कि यिशू ही मसी है बड़ी प्रबलता से यहूदियों को सब के सामने निरुत्तर करता रहा अध्याय उन्निस और जब अपुल्लोस कुरंथुस में था तो पॉलुस उपर के सारे देश से होकर इफिसुस में आया और कई चेलों को देख कर उनसे कहा क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया उन्होंने उससे कहा हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा भी नहीं सुनी उसने उनसे कहा तो फिर तुमने किसका बब्तिस्मा लिया? उन्होंने उससे कहा युहन्ना का बब्तिस्मा पॉलुस ने कहा युहन्ना ने ये कहकर मनफिराव का बब्तिस्मा दिया कि जो मेरे बाद आने वाला है उस पर अर्थात यिशु पर विश्वास करना ये सुनकर उन्हों ने प्रभू यिशु के नाम का बप्तिस्मा लिया और जब पॉलुस ने उन पर हात रखे तो उन पर पवित्र आत्मा उत्रा और वे भिन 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 भाशा बोलने और भविश्य वानी करने लगे सब लगभग बारे पुरुष थे और वो अराधनाले में जाकर तीन महीने तक निडर होकर बोलता रहा और परमेश्वर के राज्ये के विशे में विवाद करता और समझाता रहा परंतु जब कितनों ने कठोर होकर उसकी नहीं मानी बरन लोगों के सामने इस मार्क को बुरा कहने लगे तो उसने उनको छोड़कर चेलों को अलग कर लिया और वो प्रती दिन तुरुन्नुस की पाठशाला में विवाद किया करता था दो वर्ष तक यही होता रहा यहां तक के आसिया के रहने वाले क्या यहूदी क्या युनानी सब ने प्रभू का वचन सुन लिया और परमेश्वर पॉलुस के हाथों से सामर्थ के अनोखे काम दिखाता था यहां तक के लोग रुमाल और अंगोचे उसकी देह से छुलुआ कर बीमारों पर डालते थे और उनकी बीमारियां जाती रहती थी दुष्टात्माई भी उनसे निकल जाय करती थी वहां कुछ यहूदी थे जो जाड़ा फूकी करते फिरते थे वह लोग जिनमें दुष्टात्माई हो उनपर प्रभू येशू का नाम ये कहकर फूकने लगे कि जिस येशू का प्रचार पॉलुस करता है हम तुमें उसी की शपत देते हैं सिक्वा नाम के एक यहूदी महायाजक के साथ पुत्र थे जो ऐसा ही करते थे दुष्टात्मा ने उनसे कहा इशू को मैं जानती हूँ और पॉलुस को भी पेचानती हूँ परंत तुम कौन हो और उस मनुष्ये ने जिसमें दुष्टात्मा थी उन पर लपक कर और उन्हें वश में लाकर उन पर ऐसा उपद्रव किया कि वे नंगे और खायल होकर उस घर से निकल भागे ये बात इफिसुस के रहने वाले यहूदी और युनानी भी सब जान गए और उन सब पर भैचा गया और प्रभु यीशू के नाम की बढ़ाई हूँ जिनोंने विश्वास किया था उन में से बहुतों ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया और प्रकट किया और जादू करने वालों में से बहुतों ने अपनी अपनी पोथिया इकठी करके सब के सामने जला दी और जब उनका दाम जोडा गया तो पचास हजार रुपे की निकली यो प्रभू का वचन बॉल पूर्वक फैलता गया और प्रबल होता गया। जब ये बातें हो चुकी तो पॉलुस ने आत्मा में ठाना कि वो मिकी दुनिया और अखाया से होकर यरू शलेम को जाए। उसने कहा कि वहां जाने के बाद उसे रोमा को भी देखना आवश्यक सो अपनी सेवा करने वालों में से तिमूतिस और एरातोस को मिकी दुनिया में भेज कर आप कुछ दिन आसिया में रह गया। उस समय उस पंथ के विशे में बड़ा हुलड हुआ। क्योंकि देमेत्रियूस नाम का एक सुनार अर्तिमिस के चांदी के मंदिर बनवा कर कारीगरों को बहुत काम दिलाया करता था। उसने उनको और ऐसी ही अन्य वस्तियों के कारीगरों को एकठे करके कहा। वे ईश्वर नहीं। और अब केवल इसी एक बात का ही डर नहीं के हमारे इस धन्धे की प्रतिष्ठा जाती रहेगी। वरन ये के महान देवी अर्तिमिस का मंदिर तुछ समझा जाएगा। और जिसे सारा आसिया और जगत पूझता है उसका महत्व भी जाता रहेगा। पूझता है। कि रंग शाला में जाकर जोकिमना उठाना। सो कोई कुछ चिलाया और कोई कुछ क्योंकि सभावें बड़ी गड़वड़ी हो रही थी। और बहुत से लोग तो ये जानते भी नहीं थे कि हम किसलिए इकठे हुए हैं। तब उन्होंने सिकंदर को जिसे यहूदियों ने खड़ा किया था भीड में से आगे पड़ा है। और सिकंदर हाथ से सैन करके लोगों के सामने उत्तर दिया चाहता था। परन्तु जब उन्होंने जान लिया कि वो यहूदि है। तो सब के सब एक शक्त से कोई दो घंटे तक चिलाते रहे कि एफिस्यों की अर्थिमिस महान है। तब नगर के मंतरी ने लोगों को शान्त करने कहा। कुछ ना करो क्योंकि तुम इन मनुष्यों को लाए हो जो ना मंदिर के लूटने वाले हैं और ना हमारी देवी के निंदक हैं। यदि देमित्रियूस और उसके साथी कारिगरों को किसी से विवाद हो तो कचहरी खुली है और हाकिम भी हैं। वो एक दूसरे पर नालिश करें। परन्तु यदि तुम किसी और बात के विशे में कुछ पूछना चाहते को तो नियत सभा में फैसला किया जाएगा। क्योंकि आज के बलबे के कारण हम पर दोश लगाये जाने का डर है। इसकी है कि इसका कोई कारण नहीं है। तो हम इस भीड के खटा होने का उत्तर ना दे सकेंगे। और ये कहकर उसने सभा को विदा किया। अध्याय बीस जब हुलड थम गया तो पॉलुस ने चेलों को बुलवा कर समझाया और उनसे विदा होकर मकी दुनिया की ओर चल दिया। और उस सारे देश में से होकर और उन्हें बहुत समझा कर वो युनान में आया। जब तीन महीने रहकर जहाज पर सूरिया की ओर जाने पर था तो यहूदी उसकी घात में लगे। इसलिए उसने ये सला की के मकी दुनिया होकर लोड जाए। बिरिया के प्रूरुस का पुत्र सुपत्रुस और थिसलूनी कीउ में से अरिस्तर खुस और सिकुंदुस और दिर्बे का गयुस और तिमिधुस और आसिया का तखिकुस और तुफिमुस आसिया तक उसके साथ हो लिए। वे आगे जाकर त्रोवास में हमारी बाट चोड़ते रहे। और हम अखमीरी रोटी के दिनों के बाद फिलिपी से जहाज पर चड़कर पांच दिन में त्रोवास में उनके पास पहुँचे। और साथ दिन तक वहीं रहे। सप्ता के पहले दिन जब हम रोटी तोड़ने के लिए एकठे हुए तो पॉलुस ने जो दूसरे दिन चले जाने पर था उनसे बातें की और आधी रात तक बातें करता रहा। जिस अटारी पर हम एकठे थे उसमें बहुत दिये जल रहे थे। और यूतुखुस नाम का एक जवान खिड़की पर बैठा हुआ गहरी नेंद से जुक रहा था। और जब पॉलुस देर तक बातें करता रहा, तो वो नेंद के जोके में तीसरी अटारी पर से गिर पड़ा। और मरा हुआ उठाया गया। जीवित ले आए। और बहुत शांती पाई। हम पहले से जहाज पर चड़कर असुस को इस विचार से आगे गए कि वहां से हम पॉलुस को चड़ा लें क्योंकि उसने ये इसलिए ठहराया था कि आप ही पैदल जाने वाला था। जब वो असुस में हमें मिला, तो हम उसे चड़ा कर मितु लेने में आए। और वहां से जहाज खोल कर हम दूसरे दिन खियूस के सामने पहुचे। और अगले दिन सामुस में लगान किया। फिर दूसरे दिन मिले तुस में आए। क्योंकि पॉलूस ने इफिसुस के पास से होकर जाने की ठानी थी। कि कहीं ऐसा ना हो कि उसे आसिया में देर लगे। क्योंकि वो जल्दी करता था। कि यदि हो सके तो उसे पिंते कुस्त का दिन यरुशले में कटे। और उसने मिले तुस से इफिसुस में कहला भेजा। और कलीसिया के प्राचीनों को बुलवाया। जब वे उसके पास आये तो उनसे कहा। और घर घर सिखाने से कभी ना जचका। वरन यहूदियों और युनानियों के सामने गवाही देता रहा। कि परमेश्वर की और मन फिराना और हमारे प्रभु यिशु मसीही पर विश्वास करना चाहिए। और अब देखो। मैं आत्मा में बंधा हुआ यरुशलेम्द को जाता हूं और नहीं जानता कि वहां मुझ पर क्या क्या बीतेगा। कि वल यह कि पवित्रात्मा हर नगर में गवाही दे दे कर मुझसे कहता है कि बंधन और क्लेश तेरे लिए तयार है। परन तुमाएं अपने प्रान को कुछ नहीं समझता कि उसे प्रिये जान। वरन ये कि मैं अपनी दोड को और उस सेवकाई को पूरी करूँ जो मैंने परमेश्वर के अनुक्रह के सू समाचार पर गवाही देने के लिए प्रभु यिशु से पाई है। और अब देखो मैं जानता हूं कि तुम सब जिन में मैं परमेश्वर के राज्य का प्रचार कर ता फिरा मेरा मूँ फिर ना देखोगे। इसलिए मैं आज के दिन तुम से गवाही दे कर कहता हूं कि मैं सब के लोहु से निर्दोश हूं क्योंकि मैं परमेश्वर की सारी मंसा को तुम्हें पूरी रीती से बताने से ना जिचका। इसलिए अपनी और पूरे जुंड की करो जिसमें पवित रात्मा ने तुम्हें अध्यक्ष ठहराया है कि तुम परमेश्वर की कलीसिया की रखवाली करो जिसे उसने अपने लोहु से मोल लिया है। मैं जानता हूं कि मेरे चाने के बाद फारने वाले भेड़िये तुम में आएंगे जो जुंड को ना छोड़ कि मैंने तीन वर्ष तक रात दिन आसू बहा बहा कर हर एक को चनावती देना ना छोड़ा। अब मैं तुम्हें परमेश्वर को और उसके अनुग्रह के वचन को सौप देता हूं जो तुम्हारी उन्नती कर सकता है और सब पवित्रों में साजी करके मिरास दे सकता है। मैं मैंने किसी को चांदी, सोने या कपड़े का लालच नहीं किया। तुम आप ही जानते हो कि इनी हाथों ने मेरी और मेरे साथियों की आवश्यक्ताइं पूरी की है। मैंने तुम्हें सब कुछ करके दिखाया कि इस रीती से परिश्रम करते हुए निर्बलों को संभालना औ और प्रभु येश्व की बातें स्परन रखना अवश्य है कि प्रुस्ट ने आप ही कहा है कि लेने से देना धन्य है। ये कहकर उसने घुटने टेके और उन सब के साथ प्रार्थना की। तब वे सब बहुत रोए और पॉलुस के गले में लिपट कर उसे चूमने लगे। वे विशेश करके इस बात का शोक करते थे जो उसने कही थी कि तुम मेरा मूँ फिर ना देखोगे। और उन्होंने उसे जहाज तक पहुँचाया। अध्याय इक्किस खोल दिया। जब कुप्रुस दिखाई दिया तो हमने उसे बाएं हाथ छोड़ा और सूरिया को चल कर सूर में उत्रे। क्योंकि वहाँ जहाज का बोज उतारना था। और चेलों को पाकर हम वहाँ साथ दिन तक रहे। उन्होंने आत्मा के सिखाई पॉलूस से कहा यरुशिलम में पाव ना रखना। जब वे दिन पूरे हो गए तो हम वहाँ से चल दिये। और सब ने इस्त्रियों और बालकों समेत हमें नगर के बाहर तक पहुँचाया। और हमने किनारे पर घुटने टेक कर प्रार्थना की। तब एक दूसरे से विदा होकर हम तो जहाज पर और वे अपने अपने घर लोट गए। तब हम सूर से जल यात्रा पूरी करके पतुले मेस में पहुँचे। और भाईयों को नमस्कार करके उनके साथ एक दिन रहे। दूसरे दिन हम बहां से चल कर केसरिया में आए। और फिलिपुस सुस्समाचार प्रचारक के घर में जो सातों में से एक था जाकर उसके यहां रहे। उसकी चार कुवारी पुत्रियां थी जो भविश्यद्वानी करती थी। जब हम बहां बहुत दिन रह चुके तो अकबुस नाम एक भविश्यद्युत्ता यहुदिया से आया। उसने हमारे पास आकर पॉलुस का पठका लिया और अपने हाथ पाउं बांध कर कहा। जातियों के हाथ में सौपेंगे। जब यह बाते सुनी तो हम और वहां के लोगों ने उससे बिनिती की कि यरुशलेम को ना जाया। परंतु पॉलुस ने उत्तर दिया कि तुम क्या करते हो कि रो रोकर मेरा मन तोड़ते हो। मैं तो प्रभू यिशू के नाम के लिए यरुशलेम में ना केवल बांधे जाने ही के लिए वरन मरने के लिए भी तैयार हूँ। जब उसने नामाना तो हम ये कहकर चुप हो गए कि प्रभू के इच्छा पूरी हो। उन दिनों के बाद हम बांध च्छांद कर यरुशलेम को चल दिये। केसरिया के भी कितने चेले हमारे साथ हो लिये। और मनासोन नाम कुपरुस के एक पुराने चेले को साथ ले आए। कि हम उसके यहां टिकें। जब हम यरुशलेम में पहुचे तो भाई बड़े आनंद के साथ हमसे मिले। दूसरे दिन पॉलूस हमें लेकर याकूब के पास गया। जहां सब प्राचीन इकठे थे। तब उसने उन्हें नमस्कार करके जो जो काम परमेश्वर ने उसकी सेवकाई के द्वारा अन्य जातियों में किये थे। एक-एक करके सब बताए। उन्होंने ये सुनकर परमेश्वर की महिमा की। फिर उससे कहा। हे भाई, तु देखता है कि यहुदियों में से कई हजार ने विश्वास किया और सब व्यवस्था के लिए धून लगाए हैं और उनको तेरे विशय में सिखाया गया है कि तु अन्य जातियों में रहने वाले यहुदियों को मुसा से फिर जाने को सिखाता है। और कहता है कि न अपने बच्चों का खत्ना कराओं और न रितियों पर चलो सो क्या किया जाएं लोग अवश्य सुनेंगे कि तू आया है इसलिए जो हम तुझ से कहते हैं वहकर हमारी यहां चार मनुश्य हैं जिनोंने मननत मानी हैं उन्हें लेकर उनके साथ अपने आप को शुद कर और उनके लिए खर्चा दे कि वे सिर मुणाएं तब सब जान लेंगे कि जो बाते उन्हें तेरे विशय में सिखाए गई उनकी कुछ जड़ नहीं है परन्तु तू आप भी विवस्था को मान कर उसके अनुसार चलता है परन्तु उन अन्य जातियों के विशय में जिनोंने विश्वास किया है हमने यह निर्नय करके लिख भीजा है कि वे मूर्तों के सामने बली की हुए मास से और लोहू से और गलागोटे कुओं के मास से और वेविचार से बचे रहे तब पॉलुस उन मनुश्यों को लेकर और दूसरे दिन उनके साथ शुद्ध होकर मंदिर गया और बता दिया कि शुद्ध होने के दिन अर्थात उन में से हर एक के लिए चड़ावा चड़ाए जाने तक के दिन का पूरे होंगे जब वे साथ दिन पूरे होने पर थे तो आसिया के यहुदियों ने पॉलुस को मंदिर में देखकर सब लोगों को उसकाया और योंच चिला कर उसको पकड़ लिया कि ए इस्रायेलियों सहायता करो यह वही मनुश्य है जो लोगों के और व्यवस्था के और इस्थान के विरोध में हर जगा सब लोगों को सिखाता है यां तक कि युनानियों को भी मंदिर में लाकर उसने इस पवित्र स्थान को अपवित्र किया है उन्होंने तो इससे पहले त्रिफिमुस इफिसी को उसके साथ नगर में देखा था और समझते थे कि पॉलुस उसे मंदिर में ले आया है तब सारे नगर में कोला हल मच गया और लोग दोड कर इकठे हुए और पॉलुस को पकड़ कर मंदिर के बाहर घसीट लाए और तुरंत द्वार बंद किये गए जब वे उसे मार डालना चाहते थे तो पल्टन के सरदार को संदेश पहुचा कि सारे यरुशले में कोला हल मच रहा है तब वो तुरंत सिपाहियों और सुवेदारों को लेकर उनके पास नीचे दोड़ाया और उन्होंने पल्टन के सरदार को और सिपाहियों को देखकर पॉलुस को मारने पीठने से हाथ उठाया तब पल्टन के सरदार ने पास आकर उसे पकड़ लिया और दो जंजीरों से बांधने की आग्या देकर पूछने लगा ये कौन है और इसने क्या किया है परन्तु भीड में से कोई कुछ और कोई कुछ चिलाते रहे और जब हुलड के मारे ठीक सचाई ना जान सका तो उसे गड में ले जाने की आग्या थी जब वो सीड़ी पर पहुँचा तो ऐसा हुआ कि भीड के दबाव के मारे सिपाहियों को उसे उठा कर ले जाना पड़ा क्योंकि लोगों की भीड ये चिलाती हुई उसके पीछे पड़ी कि उसका अंत कर दो जब वे पॉलूस को गड में ले जाने पर थे तो उसने पल्टन के सरदार से कहा क्या मुझे आग गया है कि मैं तुम से कुछ कहूँ उसने कहा क्या तू युनानी जानता है क्या तू वह मिस्री नहीं जो इन दिनों से पहले बलवाई बना कर चार हजार कटार बंद लोगों को जंगल में ले गया पॉलूस ने कहा मैं तो तरसुस का यहुदी मनुष्य हूँ किली किया कि प्रसिद्ध नगर का निवासी हूँ और मैं तुझ से विनती करता हूँ कि मुझे लोगों से बाते करने दे जब उसने आग्या दी तो पॉलूस ने सीड़ी पर खड़े होकर लोगों को हाथ से सैन किया जब विचुप हो गए तो वो इबरानी भाशा में बोलने लगा कि अध्याय बाईस हे भाईयो और पितरो मेरा प्रत्युत्तर सुनो जो मैं अब तुम्हारे सामने कहता हूँ वे ये सुनकर कि वो हमसे इबरानी भाशा में बोलता है और भी चुप रहे तब उसने कहा मैं तो यहुदी मनुष्य हूँ जो किली किया के तरसुस में जन्वा परंतो इस नगर में गमलीयल के पाउं के पास बैठकर पढ़ाया गया और बाप दादों की वेवस्था की ठीक रीती पर सिखाया गया और परमेश्वर के लिए ऐसी धुन लगाये था जैसे तुम सबाज लगाये हो और मैंने पुरुष और इस्त्री दोनों को बांद बांद कर और बंदी ग्रही में डाल डाल कर इस पंत को यहां तक सताया कि उन्हें मरवा भी डाला इस बात के लिए महायाजक और सब पुरन ये गवाँ हैं कि उन में से मैं भाईयों के नाम पर चुठियां लेकर दमिश्क को चला जा रहा था कि जो वहां हों उन्हें भी दंड दिलाने के लिए बांद कर यरुष लेम मिलाऊं जब मैं चलते चलते दमिश्क के निकट पहुँचा तो ऐसा हुआ कि दोपहर के लगभगे का एक एक बड़ी जियोती आकाश से मेरे चारो और चमकी और मैं भूमी पर गिर पड़ा और ये शब्द सुना हे शाउल हे शाउल तू मुझे क्यों सताता है मैंने उत्तर दिया हे प्रभू तू कौन है उसने मुझसे कहा मैं यिशू नासरी हूँ जिसे तू सताता है और मेरे साथियों ने जियोती तू देखी परंतु जो मुझसे बोलता था उसका शब्द ना सुना तब मैंने कहा ए प्रभू मैं क्या करूँ प्रभू ने मुझसे कहा उठकर दमिश्क में जा और जो कुछ तेरे करने के लिए ठहराया गया है वहां तुझसे सब कह दिया जाएका जब उस जियोती के तेच के मारे मुझे कुछ दिखाई ना दिया तो मैं अपने साथियों के हाथ पकड़े हुए दमिश्क में आया हनन यहा नाम का व्यवस्था के अनुसार एक भक्त मनुश्य जो बहां के रहने वाले सब यहूदियों में सुनान था मेरे पास आ देखा तब उसने कहा हमारे बाप दादों के परमेश्वर ने तुझे इसलिए ठहराया है कि तू उसकी इच्छा को जाने और उस धर्मी को देखे और उसके मूँ से बाते सुने क्योंकि तू उसकी और से सब मनुश्यों के सामने उन बातों का गवा होगा जो तूने देख और उसका नाम लेकर अपने पापों को धोडाल, जब मैं फिर यरुशलेम में आकर मंदिर में प्रार्थना कर रहा था, तो बेसुध हो गया, और उसको देखा कि मुझसे कहता है, चल्दी करके यरुशलेम से जट निकल जा, क्योंकि वे मेरे विशे में तेरी गवाही ना मान करेंगी, मैंने कहा, हे प्रभू, वे तो आप जानते हैं, कि मैं तुझ पर विश्वास करने वालों को बंदी ग्रीह में डालता, और जगे जगे आराध नाले में पिटवाता था, जब तेरे गवाह इस थिफनुस का लोहू बहाया जा रहा था, तब मैं भी वहां खड़ा और इस बात में सहमत था, और उसके घातकों के कपड़ों की रखवाली करता था, और उसने मुझसे कहा, चला जा, क्योंकि मैं तुझे अन्ने जातियों के पास दूर दूर भेजूंगा, वे इस बात तक उसकी सुनते रहे, तब उचे शब्द से चिलाए, कि ऐसे मनुष्य का अंत करो, उसका जीवित रहना उचित रही, जब वे चिलाते और कपड़े भेंकते और आकाश में धूर उड़ाते थे, तो पल्टन के सुबेदार ने कहा, कि इसे घर में ले जाओ, और बोड़े मार कर जाचों, कि मैं जानूं कि लोग किस कारण उसके विरोध में ऐसे चिला रहे हैं, जब उन्होंने उसे तस्मों से बांधा, तो पॉलुस ने उस सुबेदार से जो पास खड़ा था, कहा, क्या ये उचित है, कि तुम्हे एक रोमी मनुष्य को और वो भी बिना दोशी ठहराय हुए कोड़े मारू, सुबेदार ने ये सुनकर पल्टन के सरद क्या तुरोमी है, उसने कहा, हाँ, ये सुनकर पल्टन के सरदार ने कहा, कि मैंने रोमी होने का पद बहुत रुपे दे कर पाया है, पॉलुस ने कहा, मैं तो जन्म से ही रोमी हूँ, तब जो लोग उसे जाजने पर थे वे तुरंत उसके पास से हट गए और पल्टन का सरदार भी ये जानकर कि ये रूमी है और मैंने उसे बांधा है डर गया दूसरे दिन वो ठीक ठीक जानने की इच्छा से कि यहूदी उस पर क्यों दोश लगाते हैं उसके बंधन खोल दिये और महायाजकों और सारी महासभा को इकठे होने की आग्या दी और पॉलुस को नीचे ले जाकर उनके सामने खड़ा कर दिया अध्याय तेईस पॉलुस ने महासभा की ओर टक्टकी लगा कर देखा और कहा हनन या महायाजक ने उनको जो उसके पास खड़े थे उसके मुँँ पर थपड मारने की आग्या दी तब पॉलुस ने उससे कहा हे चूना फिरी हुई भीत परमेश्वर तुझे मारेगा तू व्यवस्था के अनुसार मेरा नयाय करने को बैठा है और फिर क्या व्यवस्था के विरुद मुझे मारने की आग्या देता है जो पास खड़े थे उन्होंने कहा क्या तू परमेश्वर के महायाजक को पुरा कहता है पॉलुस ने कहा ये भाईयों मैं नहीं जानता था कि ये महायाजक है क्योंकि लिखा है कि अपने लोगों के प्रधान को पुरा ना कहे तब पॉलुस ने ये जानकर कि कितने सदूकी और कितने फरीसी है सभा में पुकार कर कहा ये भाईयों मैं फरीसी और फरीसीयों के वंच का हूँ मरे हुओं की आशा और पुनरुत्थान के विशय में मेरा मुकदमा हो रहा है जब उसने ये बात कही तो फरीसीयों और सदूकीयों में जगड़ा होने लगा और सभा में फूट पड़ गई क्योंकि सदूकी तो ये कहते हैं कि ना पुनरुत्थान है ना स्वर्गदूद और ना आत्मा है परन्तू फरीसी दोनों मानते हैं तब बड़ा हल्ला मचा और कितने शास्त्री जो फरीसीयों के दल के थे उठकर यू कहकर जगड़ने लगे कि हम इस मनुष्य में कुछ बुराई नहीं पाते और यदि कोई आत्मा ये स्वर्ग दूत उससे बोला है तो फिर क्या जब बहुत जगड़ा हुआ तो पल्टन के सरदार ने इस दरसे कि वो पॉलुस के टुकड़े टुकड़े ना कर डाले पल्टन को आ गया दी कि उतर कर उसको उनके बीच में से बर्बस निकालो और गड़ में ले आओ उसी रात प्रभू ने उसके पास आ खड़े होकर कहा ये पॉलुस धाडस बात क्योंकि जैसी तूने यरुशले में मेरी गवाही दी वेसी ही तुझे रोम में भी गवाही देनी होगी जब दिन हुआ तो यहूदियों ने एका किया और शपत खाई के जब तक हम पॉलुस को मार ना डाले तब तक खाए या पिये तो हम पर धिकार जिन्होंने आपस में ये शपत खाई थी वे चालिश जनों के उपर थे उन्होंने महायाजकों और पुर्णियों के पास आकर कहा हमने ये ठाना है कि जब तक हम पॉलुस को मार ना डाले तब तक यदि कुछ चके भी तो हम पर धिकार पर धिकार है इसलिए अब बहासबा समेत पल्टन के सदार को समझाओ कि उसे तुम्हारे पास ले आए मानो कि तुम उसके विशे में और भी ठीक जाच करना चाहते हो और हम उसके पहुँचने से पहले ही उसे मार डालने के लिए तयार रहेंगे और पॉलुस के भांजे ने सुना कि वे उसकी घात में हैं तो गड़ में जाकर पॉलुस को संदेश दिया पॉलुस ने सुबेदारों में से एक को अपने पास बुला कर कहा इस जवान को पल्टन के सरदार के पास ले जाओ ये उससे कुछ कहना चाहता है तो उसने उसको पल्टन के सरदार के पास ले जाकर कहा पॉलुस बंदुए ने मुझे बुला कर बिंती की कि ये जवान पल्टन के सरदार से कुछ कहना चाहता है उसे उसके पास ले जा पल्टन के सरदार ने उसका हाथ पकड़ कर और अलग ले जाकर पूछा मुझसे क्या कहना चाहता है उसने कहा यहूदियोंने एका किया है कि तुझसे बिंती करे कि कल पॉलुस को महासभा मे लाए मानो तौ और ठीक से उसकी जाच करना चाहता है परंटो उनकी मत मानना क्योंकि उनमें से 40 की उपर मनुश्य उसकी घात में है जिन्होंने यह ठान लिया है कि जब तक हम पॉलुस को मार न डाले तब तक खाएं पियें तो हम पर धिकार और अभी भी तयार है और तेरे वचन की आस देख रहे हैं तब पल्टन के सरदार ने जवान को ये आग्या देकर विदा किया कि किसी से ना कहना कि तूने मुझको ये बातें बताई हैं और दो सुवेदारों को बुला कर कहा उसने इस प्रकार की चिठी भी लिखी महा प्रतापी फैलिक्स हाकिम को क्लाओदियस लूसियास का नमश्कार इस मनिश्य को यहुदियों ने पकाड़ कर मार डालना चाहा परन्तु जब मैंने जाना कि रोमी है तो पल्टन लेकर छोड़ा लाया और मैं जानना चाहता था कि वे उस पर किस करण दोश लगाते हैं इसलिए उसे उनकी महा सवा में ले गया तब मैंने जान लिया कि वे अपनी विवस्था के विवादों के विशे में उस पर दोश लगाते हैं परन्तु मार डाले जाने या बांधे जाने के योग्ये उसमें कोई दोश नहीं और जब मुझे बताया गया कि वे इस मनिश्य की घात में लगे हैं तो मैंने तुरंत उसको तेरे पास भेज दिया सो जैसे सिपाहियों को आज्या दी गई थी वैसे ही पॉलुस को लेकर रातो रात अंति पत्रिस में लाए दूसरे दिन में सवारों को उसके साथ जाने के लिए छोड़कर आप घर को लोटे उन्होंने केसरिया में पहुँचकर हाकिम को चिठी दी और पॉलुस को भी उसके सामने खड़ा किया उसने पढ़कर पूछा यह किस देश का है और जब जान लिया कि किल्किया का है तो उससे कहा जब तेरे मुद्दई भी आएंगे तो मैं तेरा मुकद्मा करूँगा और उसने उसे हेरो देश के किले में पहरे में रखने की आग्या दी पांच दिन के बाद हनन याय महायाजक कई पुरणियों और तिरतुलुस नाम किसी वकील को साथ लेकर आया उन्होंने हाकिम के सामने पौलुस पर नालिश की जब वो बुलाया गया तो तिरतुलुस उस पर दोश लगा कर कहने लगा कि हे महा प्रतापी फेलिक्स तेरे द्वारा हमें जो बड़ा कुशल होता है तेरे प्रबंध से इस जाती के लिए कितनी बुराया सुधर्ती जाती है इसको हम हर जगह और हर प्रकार से धन्यवात के साथ मानते हैं परन्तो इसलिए कि तुझे और दुख नहीं देना चाहते मैं तुझ से विनती करता हूँ कि कृपा करके हमारी दो एक बातें सुन ले क्योंकि हमने इस मनुष्य को उपद्रवी और जगत के सारे यहूदियों में बलवा कराने वाला और नासरीयों के कुपंथ का मुखिया पाया है उसने मंदिर को अशुध करना चाहा और हमने उसे पकड़ा इन सब बातों को जिनके विशे में हम उस पर दोश लगाते हैं तू आप ही उसकी जाच करके जान लेगा यहूदियों ने भी उसका साथ दे कर कहा बातें इसी प्रकार की है जब हाकिम ने पॉलुस को बोलने के लिए सैन किया तो उसने उत्तर दिया मैं यह जान कर कि तो बहुत वर्षों से इस चाती का न्याय करता है आनंद से अपना प्रतित्तर देता हूँ तो आप जान सकता है कि जब से मैं यरूशलेम में भजन करने को आया मुझे बारा दिन से उपर नहीं को और उन्होंने मुझे ना मंदिर में ना सभा के घरों में ना नगर में किसी से विवात करते या भी लगाते पाया और ना तो वे उन बातों को जिनका वे अब मुझ पर दोश लगाते हैं तेरे सामने सच ठहरा सकते हैं परन्तु ये मैं तेरे सामने मान लेता हूँ, कि जिस पंथ को वे कुपंथ कहते हैं, उसी की रीती पर मैं अपने बाब तादों के परमेश्वर की सेवा करता हूँ। और जो बातें व्यवस्था और भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तकों में लिखी हैं, उन सब की प्रतीती करता हूँ। और परमेश्वर से आशा रखता हूँ। जो वे आप भी रखते हैं। कि धर्मी और अधर्मी दोनों का जी उठना होका। इससे मैं आप भी यतन करता ह की परमेश्वर की और मनुश्यों की और मेरा विवेक सधा निर्दोश रहे। बहुत वर्ष्यों के बाद मैं अपने लोगों को दान पहुचाने और भेंट चढ़ाने आया था। उन्होंने मुझे मंदर में शुध दशा में बिना भीड के साथ और बिना दंगा करते को उचित था कि यदि मेरे विरोध में उनकी कोई बात हो तो यहां तेरे सामने आकर मुझ पर दोश लगाते। या या आप ही कहें कि जब मैं महासभा के सामने खड़ा था तो उन्होंने मुझ में कौन सा अबरात पाया। इस एक बात कुछ हो जो मैंने उनके बीच में जानता था उन्हें ये कहकर टाल दिया कि जब पल्टन का सरदार लूसियास आएगा तो तुम्हारी बात का निर्णे करूंगा। और सूबेदार को अग्या दी कि पालुस को सुक से रख कर रखवाली करना और उसके मित्रों में से किसी को भी उसकी सेवा करने से न फैलिक्स अपनी पतनी दुरुसिल्ला को जो यहूदनी थी साथ लेकर आया और पॉलुस को बलुआ कर उस विश्वास के विशे में जो मसी यिशू पर है उससे सुना। और जब वो धर्म और सैयम और आने वाले नियाय की चर्चा करता था तो फैलिक्स ने भयमान होकर उत उससे बातें किया करता परन्तु जब दो वर्ष बीत गए तो पुर्कियूस, फैस्तुस, फैलिक्स की जगह पर आया और फैलिक्स यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलुस को बंधुआ छोड़ गया। फैस्तुस उस प्रांत में पहुँचकर तीन दिन के बाद केसरिया से यरुशलेम को गया। तब महायाजकों ने और यहूदियों के बड़े लोगों ने उसके सामने पॉलुस की नालिश की और उससे विनती करके उसके विरोध में ये वर चाहा कि वो उसे यरुशलेम में बुलुआए क्योंकि वे उसे रास्ते ही में मार डालने की घात लगाए हुए थे। फैस्तुस ने उत्तर दिया कि पॉलूस कैसरिया में पहरे में है और मैं आप जल्दी वहां जाऊंगा। फिर कहा तुम में जो अधिकार रखते हैं वे साथ चलें और यदि इस मनुश्य उसे ने कुछ अनुचित काम किया है तो उस पर दोश लगाएं। और उनके बीच कोई आठ दस दिन रहकर वो केसरिया गया और दूसरे दिन न्याय आसन पर बैठकर पॉलूस के लाने की आज्या दी। जब वो आया तो जो यहुदी यरुशलेम से आये थे उन्होंने खड़े होकर उस पर बहुतेरे भारी दोश लगाएं। जिनका प्रमान वे नहीं दे सकते थे। परंतु पॉलूस ने उत्तर दिया कि मैंने ना तो यहुदियों की विवस्था का और ना मंदिर का और ना कैसर का कुछ अपरात किया है। तब फेस्तुस ने यहुदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलूस को उत्तर दिया। कि उनमें से कोई बात सचना ठहरे तो कोई मुझे उनके हाथ नहीं सौप सकता। मैं कैसर की दोहाई देता हूँ। तब फेस्तुस ने मंत्रियों की सभा के साथ बाते करके उत्तर दिया। तूने कैसर की दोहाई दी है। तू कैसर के पास जाएगा। और कुछ दिन बीदने के बाद अग्रिपा राजा और बिर्नी के ने केसरिया में आकर फेस्तुस से भेट की। और उनसे बहुत दिन वहाँ रहने के बाद फेस्तुस ने पौलुस की कथा राजा को बताई। कि एक मनुष्य है जिससे फैलिक्स बंदुआ छोड़ गया है। जब मैं येरुशलम में था तो यूं महायजक और यहुदियों के पुर्णियों ने उसकी नालिश की और चाहा कि उस पर दंड की आग्या दी जाए। परंतु मैंने उनको उतर दिया कि रोमियों की ये रिती नहीं कि किसी मनुष्य को डंड के लिए सौम दें। जब तक मुद्धालय को अपने मुद्धईयों के आमने सामने खड़े होकर दोश की उतर देने का अफसर ना मिले। सो जब वे यहें खटे हुए तो मैंने कुछ देर ना की परंतु दूसरे ही दिन नियाय आसन पर बैठकर उस मनुष्य को लाने की आग्या दी। जब उसके मुद्धई खड़े हुए तो उन्होंने ऐसी बुरी बातों का दोश नहीं लगाया जैसा मैं समझता था। परंतु अपने मत के और येश्वी नाप किसी मनुष्य के विशे में जो मर गया था। और पॉलूस उसको जीवित बताता था, विवात करते थे। और मैं उल्जन में था कि इन बातों का पता कैसे लगाऊं। इसलिए मैंने उससे पूछा, क्या तू गिरुशिलम जाएगा, कि वहाँ इन बातों का फैसला हो, परंतु जब पॉलूस न दोहाई दी कि मेरे मुकदमे का फैसला महराजादी राज की यहाँ हो, तो मैंने आग्या दी कि जब तक उसे कैसर के पास ना भीजूं, उसकी आग्रिपा और बिर्नी के बड़ी धूम धाम से आकर पल्टन के सरदारों और नगर के बड़े लोगों के साथ दर्बार में पहुचे, तो फैस्तुस ने आग्या दी कि वे पॉलूस को ले आए, फैस्तुस ने कहा, हे महराजा गरिपा और हे सब मनुश्यों, जो यहां हमारे साथ हो, तुम इस मनुश्यों को देखते हो, जिसके विशे में सारी यहुदियों ने येरुशलम में और यहां भी चिला चिला कर मुझसे बिंती की, कि इसका जीवित रहना कुछ इत नहीं, परंतु मैंने जान ल उपाय निकाला, परंतु मैंने उसके विशे में कोई ठीक बात नहीं पाई कि अपने स्वामी के पास लिखूँ, इसलिए मैं उसे तुम्हारे सामने और विशेश करके हे महराजा अगरिपा तेरे सामने लाया हूँ, कि जाचने के बात मुझे कुछ लिखने को मिले, क्यू 26 मा अध्याई अगरिपा ने पॉलिस से कहा तब पॉलिस हाथ बढ़ा कर उत्तर देने लगा कि हे राजा अगरिपा, चितनी बातों का यहुदी मुझ पर दोश लगाते हैं, आज तेरे सामने उनका उत्तर देने में मैं अपने को धन्य समझता हूँ विशेश करके इसलिए कि तू यहुदियों के सब विवहारों और विवादों को जानता है सो मैं विनिती करता हूँ, धीरत से मेरी सुन ले जैसा मेरा चाल चलन आरंभ से अपनी जाती के बीच और यरुशलेम में था यह सब यहुदी जानते हैं, वे यदि गवाही देना चाहें, तो आरंभ से मुझे पहचानते हैं, कि मैं फरीसी होकर अपने धर्म के सबसे खरे पंथ के अनुसार चला और अब उस प्रतिग्या की आशा के कारण, चो परमेश्वर ने हमारे बाब दादों से की थी, मुझे पर मुकदमा चल रहा है उसी प्रतिग्या के पूरे होने की आशा लगाए हुए, हमारे बारों गोत्रों अपने सारे मंद से रात दिन परमेश्वर की सेवा करते आए हैं हे राजा, इसी आशा के विशय में यहुदी मुझे पर दोश लगाते हैं, जबकि परमेश्वर मरे हुँँ को जिलाता है, तो तुम्हारे यहां यहां ये बात क्यों विश्वास के योग्य नहीं समझी जाते हैं, मैंने भी समझा था कि यिशू नासरी के नाम के विरोध म मुझे बहुत कुछ करना चाहिए, और मैंने यरूशले में ऐसा ही किया, और महा याजकों से अधिकार पाकर बहुत से पवित्र लोगों को बंदीग्री में डाला, और जब विमार डाले जाते थे तो मैं भी उनके विरोध में अपनी समती देता था, और हर आराध नाले मे मैं उन्हें ताड़ना दिला दिला कर येशु की निंदा करवाता था, यहां तक कि क्रोध के मारे ऐसा पागल हो गया कि बाहर के नगरों में भी जाकर उन्हें सताता था, इसी धुन में जब मैं महा याजकों से अधिकार और परवाना लेकर दमिश्क को जा रहा था, तो हे भूमी पर गिर पड़े, तो मैंने ये ब्रानी भाशा में मुझसे कहते हुए ये शब्द सुना, कि हे शाउल, हे शाउल, तु मुझे क्यों सताता है, पैने पर लात मारना तेरे लिए कठिन है, मैंने कहा, हे प्रभु तु कौन है, प्रभु ने कहा, मैं येशु हूँ जि तु मुझे दर्शन दूँगा, और मैं तुझे तेरे लोगों से और अन्य जातियों से बचाता रहूंगा, जिनके पास मैं अब तुझे इसलिए भेशता हूँ, कि तो उनकी आँखे खोले, कि वे अंधकार से जियोती की और और शैतान के अधिकार से परमेश्वर की और कि पापों की किशमा और उन लोगों के साथ, जो मुझे पर विश्वास करने से पवित्र किये गए हैं, मिरास पाएं। सो परमेश्वर की साहता से मैं आज तक बना हूँ, और छोटे बड़े सभी के सामने का वाही देता हूँ, और उन बातों को छोड कुछ नहीं कहता, जो भविश्य द्वक्तवाँ और मुसा ने भी कहा, कि होने वाली हैं, कि मसीह को दो खठाना होगा, और वही सब से पहले म पूचे शब्द से कहा, तब अग्रिपा ने पौलुस से कहा, तू थोड़े ही समझाने से मुझे मसीही बनाना चाहता है, पौलुस ने कहा, परमेश्वर से मेरी प्रात्रा ये है, कि क्या थोड़े में, क्या बहुत में केवल तू ही नहीं, परन्तु जितने लोग आज मेरी सुनते हैं, इन बंधनों को छोड़, वे मेरे समान हो जाएं, तब राजा और हाकिम और बिर्नी के और उनके साथ बैठने वाले उठ खड़े हुए, और अलग जाकर आपस में कहने लगे, ये मनुष्य ऐसा तो कुछ नहीं करता, जो म्रत्यू या बंधन की योगे हो, अगरिपा ने फेस्तुस से कहा, यदि ये मनुष्य कैसर की ना देता, तो छूट सकता था 27 वाध्याए जब ये ठहराया गया, के हम जहाज पर इतालिया को जाएं, तो उन्होंने पॉलूस और कितने और बंधुओं को भी युलियूस नाम आगुस्तुस के पल्टन के एक सूबेदार के हाथ सोब दिया, और अद्रमुत्तियूम के एक जहाज पर जो आसिया के किनारे की जगों म जाने पर था, चड़कर हमने उसे खोल दिया, और अरिस्तर खुस नाम थिसलूनी के का एक मकिदूनी हमारे साथ था, दूसरे दिन हमने सैदा में लंगर डाला, और युलियूस ने पॉलूस पर किरपा करके उसे मित्रों के यहाँ जाने दिया, कि उसका सतकार किया जाए, वहां से जहाज घोल कर हवा विरुद होने के कारण हम कुप्रूस की आड में होकर चले, और किलिकिया और पंफूलिया के निकट के समुद्र में होकर लूसिया के मूरा में उत्रे, वहां सूबेदार को सिकंद्रिया का एक जहाज इतालिया जाता हुआ मिला, और उसने हमें उस पर चढ़ा दिया और जब हम बहुत दिनों तक धीरे धीरे चल कर कठिनता से कनिदूस के सामने पहुँचे तो इसलिए के हवा हमें आगे बढ़ने न देती थी सलमोने के सामने से होकर त्रेते की आड में चले और उसके किनारे किनारे कठिनता से चल कर शुब लंगर बार पारी नाम एक जगह पहुँचे जहां से लस्या नगर निकट था जब बहुत दिन बीद गए और जल यात्रा में जोखिम इसलिए होती थी कि उपवास के दिन अब भी चुके थी तो पॉलुस ने उन्हें ये कहकर समझाया कि हे सज्जनों मुझे ऐसा जान पड़ता है कि सियात्रा में विपत्ती और बहुत हानी ना केवल माल और जहाज को वरन हमारे प्राणों को भी होने वाली है परन्तु सुबेदार ने पॉलुस की बातों में माजी और जहाज के स्वामी की बढ़कर मानी और वो बंदर स्थान जाड़ा काटने के लिए अच्छा ना था इसलिए बहुतों का विचार हुआ कि वहाँ से जहाज खोल कर यदि किसी रीती से हो सके तो फिनिक्स में पहुँचकर जाड़ा काटने ये तो क्रेते का एक बंदर स्थान है जो दखिन पस्चिम और उत्तर पस्चिम की ओर खुलता है जब कुछ-कुछ दखनी हवा बहने लगी तो ये समझ कर के हमारा मतलब पूरा हो गया लंगर उठाया और किनारा धरे हुए क्रेते के पास से जाने लगे परन्तो थोड़ी देर में वहाँ से एक बड़ी आधी उठी जो यूर कुलीन कहलाती है जब ये जहाज पर लगी तब वो हवा के सामने ठहर न सका सो हमने उसे बहने दिया और इसी तरह बहते हुए चले गए तब कौदा नाम एक छोटे से टापू की आड में बहते बहते हम कठिंता से डोंगी को वश में कर सके मलाहों ने उसे उठा कर अनेक उपाय करके जहाज को नीचे से बांधा और सुर्तिस के चोर बालू पर टिक जाने के भैसे पाल और समान उतार कर बहते हुए चले गए और जब हमने आंधी से बहुत हिचकोले और धके खाए तो दूसरे दिन वे जहाज का माल फेंकने लगे और तीसरे दिन उन्होंने अपने हाथों से जहाज का समान फेंक दिया और जब बहुत दिनों तक ना सूरिय ना तारे दिखाई दिये और बड़ी आधी चल रही थी तो अंत में हमारे बचने की सारी आशा जाती रही जब वे बहुत उपवास कर चुके तो पॉलुस ने उनके बीच में खड़ा होकर कहा हे लोगों चाहिए था कि तुम मेरी बात मानकर क्रेते से ना जहास खोलते और ना ये वेपतवानी उठाते परन्तो अब मैं तुम्हें समझाता हूँ कि डाढ़ हस बांतू क्योंकि तुम में से किसी के प्रांग की हानी ना होगी केवल जहास की क्योंकि परमेश्वर जिसका म मैं हूँ और जिसकी सेवा करता हूँ उसके स्वर्ग दूत ने आज रात मेरे पास आकर कहा के पॉलोस मत डर तुझे कैसर के सामने खड़ा होना अवश्य है और देख परमेश्वर ने सब को जो तेरे साथ यात्रा करते हैं तुझे दिया है इसलिए है सज्जनों डाढ़स क्योंकि मैं परमेश्वर की प्रतीती करता हूँ जैसा मुझसे कहा गया है वैसा ही होगा परन्तु हमें किसी टापू पर जाटिक ना होगा जब चौदमी रात हुई और हम अद्रिया समुद्र में टकराते फिरते थे तो आधी रात के निकट मलाहों ने अटकल से जाना कि ह हम किसी देश की निकट पहुच रहे हैं और था लेकर उन्होंने बीस पुर्सा गहरा पाया और थोड़ा आगे बढ़कर फिर था ली तो पंद्रे पुर्सा पाया जब पत्रीली जगों पर पढ़ने के डर से उन्होंने जहाज की पिछाड़ी चार लंगर डाले और धोर का होना मनाते रहें परन्तु जब मल्ह जहाज पर से भागना चाहते थे और गलही से लंगर डालने के पहाने डोंगी समुद्र में उतार तो पॉलुस ने सूबेदार और सिपाईयों से कहा यदि वे जहाज पर ना रहें तो तुम नहीं बच सकते तब सिपाईयों ने रस्से काट कर डोंगी गिरा दी जब भोर होने पर था तो पॉलुस ने ये कहके सब को भोजन करने को समझाया कि आज 14 दिन हुए कि तुम आस देखते देखते भूखे रहें और कुछ भोजन न किया इसलिए तुम्हें समझाता हूँ कि कुछ खाल जिससे तुमारा बचाव हो क्य और ये कहकर उसने रोटी लेकर सब के सामने परमेश्वर का धन्यवाद किया और तोड कर खाने लगा तब वे सब भी ढांडस बांद कर भोजन करने लगे हम सब मिलकर जहाज पर 276 जन थे जब वे भोजन करके त्रिप्त हुए तो गेहू को समुदुर में फेंक कर जहाज ह और विचार किया कि यदी हो सके तो इसी पर जहाज को ठिकाएं तब उन्होंने लंगरों को खोल कर समुदुर में छोड़ दिया और उसी समय पतवारों के बंधन खोल दिये और हवा के सामने अगला पाल चड़ा कर किनारी की ओर चले परन्तु दो समुदुर के संगम की से तूटने लगी तब सिपाहियों का ये विचार हुआ कि बंधूओं को मार डाले ऐसा ना हो कि कोई तैर के निकल भागे परन्तु सुवेदार ने पॉलुस को बचाने की इच्छा से उन्हें इस विचार से रोका और ये कहा कि जो तैर सकते हैं पहले कूद कर किनारे पर और बाकी कोई पट्रों पर और कोई जहाज की और वस्तुओं के सहारे निकल जाएं और इस रीती से सब कोई भूमी पर बच निकले जब हम बच निकले तो जाना कि ये टापू मिलीते कहलाता है और उन जंगली लोगों ने हम पर अनूखी कृपा की क्योंकि मेह के कारण जो बरस रहा था और जाड़े के कारण उन्होंने आग सुलगा कर हम सब को ठहरा है जब पॉलुस ने लकडियों का गठा बटोर कर आग पर रखा तो एक सांप आज पा कर निकला और उसके हाथ से लिपट गया जब उन जंगलीयों ने सांप को उसके हाथ में लटके हुए देखा तो आपस में कहा सचमुची ये मनुष्य हत्यारा है कि यद्यपी समुद्र से बच गया तो भी न्याईने जीवित रहने न दिया तब उसने सांप को आग में जड़क दिया और उसे कुछ हानी ना पहुची परंतु वे बाट चोहते थे कि वो सूच जाएगा या एका एक गिर के मर जाएगा परंतु जब वे बहुत देर तक देखते रहे और देखा कि उसका कुछ भी नहीं बिगड़ा तो और ही विचार कर कहा ये तो कोई देवता है उस जगह के आसपास पुबलियूस नाम उस टापू के प्रधान की भूमी थी उसने हमें अपने घर ले जाकर तीन दिन मित्रभाव से पहुनाई की पुबलियूस का पिता ज्वर और आव लहू से रोगी पड़ा था तो पुबलियूस ने उसके पास घर में जाकर प्रार्थना की और उस पर हाथ रखकर उसे चंगा किया जब ऐसा हुआ तो उस टापू के बाकी बिमार आए और चंगे किये गए और उन्होंने हमारा बहुत आदर किया और जब हम चलने लगे तो जो कुछ हमें अवश्य था जहाज पर रख दिया तीन महीने के बाद हम सिकंद्रिया के एक जहाज पर चल निकले जो उस टापू में जाडे भर रहा था और जिसका चिन दियुसकुरी था सुर्कूसा में लंगर डाल करके हम तीन दिन ठिके रहे वहां से हम घूम कर रेगियूस में आए और एक दिन के बाद दखनी हवा चली तब दूसरे दिन पुतियुली में आए वहां हमको भाई मिले और उनके कहने से हम उनके यहां साथ दिन तक रहे और इस रीती से रोम को चले, वहाँ से भाई हमारा समाचार सुनकर अप्यूस के चौक और तीन सराय तक हमारी भेट करने को निकल आए, जिने देखकर पॉलुस ने परमेश्वर का धन्यवाद किया और धांडस बांधा। जब हम रोम पहुँचे, तो पॉलुस को एक सिपाही के साथ, जो उसकी रखवाली करता था, अकेले रहने की आग्या हुई। जब यहुदी इसके विरोध में बोलने लगे, तो मुझे कैसर की दोहाई देनी पड़ी, ना ये कि मुझे अपने लोगों पर कोई दोश लगाना था, इसलिए मैंने तुमको बुलाया है कि तुम से मिलूं और बात चीत करूं, क्योंकि इसरायल की आशा के लिए मैं इस ज जंजीर से जखड़ा हुआ है। परमेश्वर के राज्ये की गभाई देता हुआ, और मूसा की विवस्था और भविश्य दुखताओं की पुस्तक से यिशू के विश्य में समझा समझा कर भोर से सांज तक वर्णन करता रहा। तब कितनों ने उन बातों को मान लिया और कितनों ने प्रतीति ना की। जब आपस में एक मतना हुए तो पॉलुस के इस एक बात के कहने पर चले गए कि पवित्रात्मा ने यशा यहा के भविश्य दुखता के द्वारा तुम्हारे बाप दादों से अच्छा कहा। कि जाकर इन लोगों से कहे कि सुनते तो रहोगे परंतु ना समझोगे और देखते तो रहोगे परंतु ना बुझोगे। क्योंकि इन लोगों का मन मोटा और उनके कान भारी हो गए हैं और उन्होंने अपनी आखें बंद की हैं। ऐसा ना हो कि वे कभी आखों से देखें और कानों से सुनें और मंद से समझें और फिरें। और मैं उन्हें चंगा करूँ। सो तुम जालो कि परमेश्वर के ए सुधार की कथा आमने जातियों के पास भेजी गई है और वे सुनेंगे जब उसने ये कहा तो यहुदी आपस में बहुत विबाद करने लगे और वहां से चले गए और वो पूरे दो वर्ष अपने भाड़े के घर में रहा और जो उसके प और प्रभू यिशू मसीह की बातें सिखाता रहा रोमियो के नाम पॉलोस प्रेरित की पत्री अध्याए एक पॉलोस की ओर से जो यिशू मसीह का दास है और प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और परमेश्वर के उस सू समाचार के लिए अलग किया गया है जिसकी उसने पहले ही से अपने भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा पवित्र शास्त्र में परमेश्वर जिसकी सेवा मैं अपनी आत्मा से उसके पुत्र के सू समाचार के विशाय में करता हूँ वही मेरा गवाह है कि मैं तुम्हें किस प्रकार लगातार स्मरन करता रहता हूँ और नित्ते अपनी प्रार्थनाओं में विनिती करता हूँ कि किसी रीती से अभी तुम्हारे पास आने को मेरी यात्रा परमेश्वर के इच्छा से सफल हो क्योंकि मैं तुमसे मिलने की लालसा करता हूँ कि मैं तुम्हे कोई आत्मिक वर्दान दूँ जिससे तुम स्थिर हो जाओ अर्थात ये कि मैं तुम्हारे बीच में होकर तुम्हारे साथ उस विश्वास के द्वारा जो मुझ में और तुम में है शान्ती पाँ कि जैसा मुझे और अन्य जातियों में फल मिला, वैसा ही तुम्हें भी मिले, परंतु अग तक रुका रहा, मैं युनानियों और अन्य भाशियों का, और बुध्धि मानों और निर्बुध्धियों का कर्ज़तार हूं। सो मैं तुम्हें भी जो रोम में रहते हो, सू समाचार सुनाने को भर सक तैयार हूं। मैं सू समाचार से नहीं लजाता, क्योंकि वो हर एक विश्वास करने वाले के लिए, पहले तो यहुदी, फिर युनानी के लिए उध्धार के निम्मित परमेश्वर की सामर्थ है, क्यो जैसा लिखा है, विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा। परमेश्वर का क्रोध तो उन लोगों की सब अभक्ती और अधर्म पर स्वर्क से प्रकट होता है, जो सत्य को अधर्म में दबाय रखते हैं। इसलिए कि परमेश्वर के विशे का ग्यान उनके मनों में प्रक किया है, क्योंकि उसके अंदेखे गुण, अर्थात, उसकी सनातन सामर्थ और परमेश्वरत्व चगत की स्रिष्टी के समय से उसके कामों के द्वारत देखने में आते हैं। यहां तक कि वे नुरुत्तर हैं। इस कारण कि परमेश्वर को जानने पर भी उन्होंने और धन्यवात ना किया, परन्तु वेर्थ विचार करने लगे। यहां तक कि उनका निर्बुध्धी मन अंधेरा हो गया। वे अपने आपको बुध्धी मान जदा कर मुर्ख बन गए। उन्होंने अविनाशी परमेश्वर की महिमा को नाश्मान मनुष्य और पक्षियों और चोपायों और रेंगने वाले जन्तुओं की मूरत की समानता में बदल डाला। इस कारण परमेश्वर ने उन्हें उनके मन के अभिलाशों के अनुसार अशुद्धता के लिए छोड़ दिया कि वे आपस में अपने शरीरों का अनाधर करें। क्यूंकि उन्होंने परमेश्वर की सच्चाई को बदल कर जूट बना डाला। और स्रिष्टी की उपासना और सेवा की। ना की उस स्रिजनहार की जो सदा धन्य है। आमी इसलिए परमेश्वर ने उन्हें नीच कामनाओं के वश में छोड़ दिया। यहां तक कि उनकी स्त्रियों ने भी स्वभाविक व्यवहार को उससे जो स्वभाव की विरुत है बदल डाला। वैसे ही पुरुष भी स्त्रियों के साथ स्वभाविक व्यवहार छोड़कर आपस में कामातुर होकर चलने लगे। और पुरुषों ने पुरुषों के साथ निलज काम करके अपने भ्रम का ठीक फल पाया जब उन्होंने परमेश्वर को पहचानना ना चाहा परमेश्वर ने भी उन्हें उनके निकम्मे मन पर छोड़ दिया कि वे अनुचित काम करें सोवे सब प्रकार के अधर्म और दुष्टता और लोग और बैर भाव से भर गए और डहा और हद्द्या और जगड़े और छल और इर्शा से भर पूर हो गए और चुगलखोर बदनाम करने वाले परमेश्वर के देखने में घ्रने औरों का अनादर करने वाले अभिमानी, डीन मार, बुरी-बुरी बातों के बनाने वाले, माता पिता की आक्या ना मानने वाले, निर्बुध्ध्री, विश्वास खाती, मया रहे और निर्दै हो जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वाले मृत्यू के दंड के योग्य हैं, तो भी ना केवल आप ही ऐसे काम करते हैं, वरन करने वालों से प्रसन्न भी होते हैं। अध्याए दो सोहे दोश लगाने वाले, तू कोई क्यों ना हो, तू निरुत्तर है, क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोश लगाता है, उसी बात में अपने आप को भी दोशी ठहराता है। इसलिए कि तू जो दोश लगाता है, आप ही वही काम करता है। हम जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वालों पर परमेश्वर की ओर से ठीक ठीक दंड की आक्या होती है। हे मनुष्य, तू जो ऐसे ऐसे काम करने वालों पर दोश लगाता है, और आप वे ही काम करता है। और सहन शीलता और धीरज रूपी धन को तुछ जानता है क्या ये नहीं समझता कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन भिराव को सिखाती है पर तू अपनी कठोरता और हठीले मन के अनुसार उसके क्रोध के दिन के लिए जिसमें परमेश्वर का सच्चा न्याय प्रगठ होगा अपने निमित क्रोध कमा रहा है वो हर एक को उसके कामों के अनुसार बतला देगा जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमर्ता की खोच में है उन्हें वो अनंत जीवन देगा पर जो विवादी हैं और सत्य को नहीं मानते वरन अधर्म को मानते हैं उन पर क्रोध और कोप पड़ेगा हर एक मनुष्य के प्राण पर जो बुरा करता है क्लेश और संका ठाय का पहले यहूदी पर फिर युनानी पर पर महिमण और आधर और कल्यान हर एक को मिलेका जो भला करता है पहले यहूदी को फिर युनानी को क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता इस लिए कि जिन्होंने बिना व्यवस्था पाय पाप किया वे बिना व्यवस्था के नाश भी होंगे और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया उनका दंड व्यवस्था के अनुसार होगा क्योंकि परमेश्वर के यहां व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठहराए जाएंगे फिर जब अन्य जाती लोग जिनके पास व्यवस्था नहीं, स्वभाव भी से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं, तो व्यवस्था उनके पास ना होने पर भी, वे अपने लिए आप ही व्यवस्था हैं वे व्यवस्था की बातें अपने अपने हिर्दाओं में लिखी हुई दिखाते हैं, और उनके विवेक की कवाही देते हैं, और अपने पर भरोसा रखता है, कि मैं अंधों का अगुआ और अंधकार में पड़े हुएं को जियोती, और बुद्धिहीनों का सिखाने वाला, औ वालकों का उप्देशक हुँ, और ग्यान और सत्य का नमुना, जो व्यवस्था में है, मुझे मिला है, सो क्या तू, जो औरों को सिखाता है, अपने आपको नहीं सिखाता है, क्या तू, जो चोरी ना करने का उप्देश देता है, आप भी चोरी करता है, तू जो कहता है, व्यभिचार ना करना, क्या आप ही व्यभिचार करता है? तू जो मूरतों से घ्रणा करता है, क्या आप ही मंदिरों को लूटता है? तू जो व्यवस्था के विशे में खबंड करता है, क्या व्यवस्था ना मान कर परमेश्वर का अनाधर करता है? क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है जैसा लिखा भी है यदि तू व्यवस्था पर चले तो खतने से लाब तो है परन्तु यदि तू व्यवस्था को ना माने तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठहरा सो यदि खतना रहित मनुष्य व्यवस्था की विधियों को माना करे तो क्या उसकी बिना खतना की दशा खतने के बराबर ना की नी जाएगी और जो मनुष्य जाती के कारण बिन खत्ना रहा, यदि वो व्यवस्था को पूरा करे, तो क्या तुझे, जो लेक पाने और खत्ना किये जाने पर भी व्यवस्था को माना नहीं करता है, दोशी ना ठेराएगा, क्योंकि वो यहूदी नहीं, जो प्रगट में यहूदी है, औ जो मन में है, और खत्ना वही है, जो हिर्दय का और आत्मा में है, ना कि लेक का, ऐसे की प्रशंसा मनुष्यों की ओर से नहीं, परन्तु परमेश्वर की ओर से होती है। सो यहूदी की क्या बढ़ाई, अथवा खतने का क्या लाब, हर प्रकार से बहुत कुछ, पहले तो ये, कि परमेश्वर के वचन उनको सौपे गए, यदि कितने विश्वास खाती निकले भी, तो क्या हुआ, क्या उनके विश्वास खाती होने से, परमेश्वर की परमेश्वर की जूटा ठहरेगी, कदा भी नहीं, वरन परमेश्वर सच्चा, और हर एक मनुष्य जूटा ठहरे, जैसा लिखा है, कि जिससे तू अपनी बातों में धर्मी ठहरे, और न्याय करते समय, तू जय पाए, सो यदी हमारा अधर्म परमेश्वर की धार्मिक्ता ठहरा देता है, तो हम क्या कहें, क्या ये, कि परमेश्वर जो क्रोद करता है अन्याई है, ये तो मैं मनुष्य की रुईती पर कहता हूं, कदा भी नहीं, नहीं तो परमेश्वर क्यों कर जगत का न्याय करेगा, यदि मेरे छूट के कारण परमेश्वर की सच्चाई उसकी महिमा के लिए अधिक करके प्रकट हुई तो फिर क्यों पापी की नाई में दंड के योग्य ठहराया जाता हूँ और हम क्यों बुराई ना करें कि भलाई निकले जब हम पर यही दोश लगाया भी जाता है क्योंकि हम यहूदियों और यूनानियों दोश लगा चुके हैं तिवे की सबस्के काथ के वशमें जैसा लिखा है कि कोई धर्मि नहीं एक भी नहीं कोई समझदार नहीं कोई परमेश्वर का खोजने वाला नहीं, सब भटक गए हैं, सब के सब निकम्मे बन गए हैं, कोई भलाई करने वाला नहीं, एक भी नहीं, उनका गला खुली हुई कब्र है, उन्होंने अपनी जीभों से छल किया है, उनके होटों में सापों का विश है, उनका मूँ श्राप और कड़वाहट से भरा है, उनके पाम लहू बहाने को फुर्तीले हैं, उनके मार्गों में नाश और क्लेश है, उन्होंने कुशल का मार्ग नहीं जाना, उनकी आखों के सामने परमेश्वर का भय नहीं। हम जानते हैं कि व्यवस्था जो कुछ कहती है, उन्हीं से कहती है, जो व्यवस्था के आधीन है, जिससे हर एक मूँ बंद किया चाए, और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योग के ठहरे, क्योंकि व्यवस्था के कामों से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठहरे कारण कि व्यवस्था के द्वारा पाप की पहचान होती है, पर अब बिना व्यवस्था, परमेश्वर की वो धार्मिक्ता प्रगठ हुई है, जिसकी कवाही, व्यवस्था और भविश्य द्वक्ता देते हैं, अर्थात, परमेश्वर की वो धार्मिक्ता, जो मसीही पर वि विश्वास करने वालों के लिए हैं, क्योंकि कुछ भेद नहीं, सब ने पात किया है, और परमेश्वर की महिमा से रहित हैं, परन्तु उसके अनुक्रह से उस छुटकारे के द्वारा, जो मसी इशु में है, सेंत मेंत धर्मी ठहराय जाते हैं, उसे परमेश्वर ने उसके ल पात पहले किये गए, और जिनकी परमेश्वर ने अपनी सहनशीलता से आनाकानी की, उनके विशे में वो अपनी धर्मिक्ता प्रगट करें, वरन इसी समय उसकी धर्मिक्ता प्रगट हो, कि जिससे वो आप ही धर्मी ठहरे, और यिशु पर विश्वास करें, उसका भी धर् तो घमंड करना कहां रहा उसकी तो जगा ही नहीं कौन सी व्यवस्था के कारण से क्या कर्मों की व्यवस्था से नहीं वरन विश्वास की व्यवस्था के कारण इसलिए हम इस परिणाम पर पहुँचते हैं कि मनुश्य विवस्था के कामु के बिना विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराता है क्या परमेश्वर केवल यहूदियों ही का है क्या अन्य जातियों का नहीं हाँ, अन्य जातियों का भी है, क्योंकि एक ही परमेश्वर है, जो खत्ना वालों को विश्वास से और खत्ना रहितों को भी विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराएगा, तो क्या हम विश्वास के द्वारा व्यवस्था को व्यर्थ ठहराते हैं, कदा भी नहीं, वरन व्यव अस्था को स्थिर करते हैं। परंतु परमेश्वर के निकट नहीं। उसके लिए धार्मिक्ता गिना चाता है। जिसे परमेश्वर बिना कर्मों के धर्मी ठहराता है। उसे दाउद भी धन्य कहता है। धन्य वे हैं जिनके अधर्म क्षमा हुए और जिनके पाप धापे गए। धन्य है वो मनुश्य जिसे परमेश्वर पापी ना ठहराए। तो ये धन्य कहना क्या खतना वालों के ही लिए है। या खतना रहितों के लिए भी। हम ये कहते हैं कि इबराहिम के लिए उसका विश्वास धार्मिक्ता गिना गया। तो वो क्यों कर गिना गया। खतने की दशा में या बिना खतने की दशा में। खतने की दशा में नहीं, परंतु बिना खतने की दशा में, और उसने खतने का चिन्ध पाया, कि उस विश्वास की धार्मिक्ता पर छाप हो जाए, जो उसके बिना खतने की दशा में रखा था, जिससे वो उन सब का पिता ठहरे, जो बिना खतने की दशा में विश्वास करते और कि वे भी धर्मी ठहरे और उन खतना किये हूँ का पिता हूँ, चुना केवल खतना किये हुए हैं, परन्तु हमारे पिता इब्राहिम के उस विश्वास की लीक पर भी चलते हैं, जो उसने बिन खतने की दशा में किया था, क्योंकि ये प्रतिग्या कि वो जगत का वारिस होगा, ना इब्राहिम को, ना उसके वंच को व्यवस्था के द्वारत दी कई थे, परन्तु विश्वास की धार्मिक्ता के द्वारा मिली, क्योंकि यदि व्यवस्था वाले वारिस हैं, तो विश्वास व्यर्थ और प्रतिग्या निश्फल ठैरी, व्यवस्था तो क्रोध उपचाती है, और जहां व्यवस्था नहीं, वहां उसका टालना भी नहीं, इसी कारण, वो विश्वास के द्वारा मिलती है, कि अनुग्रह की रीति पर हो, कि प्रतिग्या सब वंच के लिए दृढ हो, ना कि केवल उसके लिए, जो व्यवस्था वाला है, वरन उनके लिए भी, जो इब्राहिम के समान विश्वास वाले हैं, वही तो हम सब का पिता जैसा लिखा है कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है। उस परमेश्वर के सामने जिस पर उसने विश्वास किया और जो मरे हुँ को जिलाता है और जो बाते हैं ही नहीं उनका नाम ऐसा लेता है कि मानू वे हैं। उसने निराशा में भी आशा रख कर विश्वास किया। इसलिए कि उस वचन के अनुसार कि तेरा वंश ऐसा होगा वो बहुत सी जातियों का पिता हो। और वो जो एक सो वर्ष का था अपने मरे हुए से शरीर और सारा के गर्भ की मरी हुई की सी दशा जान कर भी विश्वास में निर्मल ना हुआ। ना उसने अविश्वासी होकर परमेश्वर की प्रतिग्या पर संदेह किया, पर विश्वास में द्रिड होकर उसने परमेश्वर की महिमा की और निश्चय जाना, कि जिस बात कि उसने प्रतिग्या की है, वो उसे पूरी करने को भी सामर्थी है। इस कारण ये उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया और ये वचन कि विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया ना केवल उसी के लिए लिखा गया वरन हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास धार्मिक्ता गिना चाहेगा अर्थार हमारे लिए, जो उस पर विश्वास करते हैं, जिसने हमारे प्रभु येशु को मरे हुओं में से जिलाया, वो हमारे अपराधुं के लिए पकड़वाया गया, और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया अध्याय पाँच कि क्लेश से धीरज, और धीरज से ख़रा निकलना, और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है, और आशा से लज्जा नहीं होती, क्योंकि पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है, उसके द्वारा पर्मेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है। क्योंकि जब हम निर्बल ही थे, तो मसी ठीक समय पर भक्ति हीनु के लिए मरा, किसी धर्मिजन के लिए कोई मरे, ये तो दुरलब है, परन्तु क्या जाने किसी भले मनुष्य के लिए कोई मरने का भी हियाद करे, कि परन्तु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीती से प्रकट करता है, कि जब हम पापी ही थे, तब ही मसी हमारे लिए मरा, सो जब कि हम अब उसके लोहों के कारण धर्मी ठहरे, तो उसके द्वारा कुरोट से क्यों न बचेगे, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसके पुत्र की मृत्यू के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, फिर मेल हो जाने पर उसके चीवन के कारण हम उद्धार क्यों न पाएंगे, और केवल यही नहीं, परन्तु हम अपने प्रभू, यिशू मसी के द्वारा, जिसके द्वारा हमारा मेल हुआ है, परमेश्वर के विशे खमंड भी करते हैं, इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया, और पाप के द्वारा मृत्यु आई, और इस रीती से मृत्यु सब मनुष्यों में फैल गई, इसलिए कि सब ने पाप किया. क्योंकि व्यवस्था के दिये जाने तक पाप जगत में तो था परंटु जहां व्यवस्था नहीं वह पाप किना नहीं जाता तो भी आदम से लेकर मूसा तब मृत्यों ने उन लोगों पर भी राज्ज किया जिन्होंने उस आदम के अपराद की नाई जो उस आने वाले का चिन्न है पाप ना किया पर जैसा अपराद की दशा है वैसी अनुग्रह के वर्दान की नहीं क्योंकि जब एक मनुश्य के अपराद से बहुत लोग मरे तो परमेश्वर का अनुग्रह है और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थाद येशु मसी के अनुग्रह से हुआ, बथेरे लोगों पर अवश्य ही अधिकाई से हुआ, जैसा एक मनुष्य के पात करने का फल हुआ, वैसा ही दान की दशा नहीं, क्योंकि एक ही के कारण दंड की आग्या का फैसला हुआ, परन्तु, बहुत धेरे अपराधों से ऐसा वर्दान उत्पन हुआ, कि लोग धर्बी ठेरे, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराद के कारण, मृत्यु ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रहे और धर्म रूपी वर्दान बहुतायत से पाते हैं, वे एक मनुष्य के अर्थात, यिशू मसी के द्वारा अवश्य ही अनन्त जीवन में राज्य करेंगे, इसलिए जैसा एक अपराध सब मनुष्यों के लिए दंड की आग्या का कारण हुआ, वैसा ही एक धर्म का काम भी, सब मनुष्यों के लिए जीवन के निम्मे धर्मी ठहराय जाने का कारण हुआ, क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आग्या ना मानने से बहुत लोग पापी ठहरें, वैसे ही एक मनुष्य के आग्या मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरेंगे, और व्यवस्था बीच में आ गई, कि अपराग बहुत हो, परंतु जहां पाप बहुत हुआ, वहाँ अनुग्रह उससे भी कहीं अधिक हुआ, कि जैसा पाप ने मृत्यू फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभू, यिशू मसी के द्वारा, अनुग्रह भी अनन्त जीवन के लिए धर्मी ठेराते हुए राज्य करें। रहे बहुत हो, कदा भी नहीं। हम जब पाप के लिए मर गए, तो फिर आगे को उसमें क्यों कर जीवन बिताएं। क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यिशू का बप्तिस्मा लिया, तो उसकी मृत्यू का बप्तिस्मा लिया। सो उस मृत्यू का बप्तिस्मा पाने से हम उसके साथ गाड़े गए, ताकि जैसे मसीह पिता की महिमा के द्वारा मरे हुओं में से जिलाया गया, वैसे ही हम भी नए जीवन की सी चाल चलें। क्योंकि यदि हम उसकी मृत्यू की समानता में उसके साथ चुट गए हैं, तो निश्चे उसके जी उठने की समानता में भी जुट जाएंगे। क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा पुराना मनुश्यत्व उसके साथ क्रूस पर चड़ाया गया, ताकि पाप का शरीर व्यर्थ हो जाए, ताकि हम आगे को पाप के दासत्व में ना रहें। क्योंकि जो मर गया, वो पाप से छूट कर धर्मी ठहरा। सो यदि हम मसीह के साथ मर गए, तो हमारा विश्वास ये है कि उसके साथ जीएंगे भी। क्योंकि ये जानते हैं कि मसीह मरे हुओं में से जी उठकर फिर मरने का नहीं, उस पर फिर मृत्यों की प्रभुता नहीं होने की। क्योंकि वो जो मर गया, तो पाप के लिए एक ही बार मर गया। परंतु जो जीवित है, तो परमेश्वर के लिए जीवित है। ऐसे ही तुम भी अपने आपको पाप के लिए तो मरा, परन्तु परमेश्वर के लिए मसीही यिशु में जीवित समझो। इसलिए पाप तुम्हारे मरनहार शरीर में राज्य ना करे कि तुम उसकी लालसाओं के अधीन रहो और ना अपने अंगों को अधर्म के हथियार होने के लिए पाप को सौपो। पर अपने आपको मरे हुओ में से जी उठा हुआ जानकर परमेश्वर को सौपो। और अपने अंगों को धर्म के हथियार होने के लिए तुम परमेश्वर को सौपो। और तुम पर पाप की प्रभुता ना होगी क्योंकि तुम व्यवस्था के आधीन नहीं वरन अनुग्रह के आधीन हो। तो क्या हुआ कि हम इसलिए पाप करें कि हम व्यवस्था के आधीन नहीं वरन अनुग्रह के आधीन है। कदा पी नहीं क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी आग्या मानने के लिए तुम अपने आपको दासों की नई सौप देते हो उसी के दासों 229 और जिसकी मानते हो चाहे पाप के जिसका अंत मृत्य। है चाहे आग्या मानने के जिसका अंत धर्मिकता है। परन्तू परवेश्वर का धन्यवात हो कि तुम जो पाप के दासों थे मन से उस उपदेश के मानने वाले हो गए जिसके सांचे में ठाले गए थे. और पाप से छुड़ाए जाकर धर्म के दास हो गए मैं तुम्हारी शारीरिक दुरबलता के कारण मनुश्यों की रीती पर कहता हूँ जैसे तुमने अपने अंगों को कुकर्म के लिए अशुधता और कुकर्म के दास करके सौपा था वैसे ही अब अपने अंगों को पवित्रता के लिए धर्म के दास करके सौप दो जब तुम पाप के दास थे तो धर्म की ओर से स्वतंत्र थे सो जिन बातों से अब तुम लज्जित होते हो उनसे उस समय तुम क्या फल पाते थे क्योंकि उनका अंत तो मृत्यू है परन्तु अब पात से स्वतंत्र होकर और परमेश्वर के दास बनकर तुमको फल मिला जिससे पवित्रता प्राप्त होती है और उसका परिणाम अनंत जीवन है क्योंकि बाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परन्तु परवेश्वर का वर्दान हमारे प्रभू मसीही यिशु में अनन्त जीवन है अध्याय साथ हे भाईयों, क्या तुम नहीं जानते? मैं व्यवस्था के जानने वालों से कहता हूं कि जब तक मनुष्य जीवित रहता है, तब तक उस पर व्यवस्था की प्रभुता रहती है क्योंकि व्यवाहिता इस्त्री व्यवस्था के अनुसार अपने पती के जीते जी उससे बंधी है परंतु यदि पती मर जाए, तो वो पती की व्यवस्था से छूट गई यहां तक कि यदि किसी दूसरे पुरुष की भी हो जाए तो भी व्यभी चारणी ना ठहरेगी सो हे मेरे भाईयों तुम भी मसी की तेह के द्वारा व्यवस्था के लिए मरे हुए बन गए कि उस दूसरे के हो जाओ जो मरे हुओ में से ची उठा ताकि हम परमेश्वर के लिए फल आए क्योंकि जब हम शारिरिक थे तो पाप की अभिलाशाई जो व्यवस्था के द्वारा थी मृत्यों का फल उत्पन करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी परंतु जिसके बंधन में हम थे उसके लिए मरकर अब व्यवस्था से ऐसे छूट गए कि लेक की पुरानी रीती पर नहीं वरनात्मा की नहीं रीती पर सेवा करते हैं तो हम क्या कहें, क्या व्यवस्था पाप है, कदा पी नहीं, वरन बिना व्यवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता, व्यवस्था यदि ना कहती के लालच मत कर, तो मैं लालच को ना जानता। परन्तु पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा, मुझ में सब प्रकार का लाला चुत्पन किया। क्योंकि बिना व्यवस्था पाप मुर्दा है, मैं तो व्यवस्था बिना पहले जीविन था। परन्तु जब आग्या आई, तो पाप जी गया, और मैं मर गया। और वही आग्या जो जीवन के लिए थी, मेरे लिए मृत्यू का कारण ठहरी। क्योंकि पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा मुझे बहकाया, और उसी के द्वारा मुझे मार भी डाला। इसलिए व्यवस्था पवित्र है, और आग्या भी ठीक और अच्छी है, तो क्या वो जो अच्छी थी, मेरे लिए मृत्यू ठहरी। कदा भी नहीं, परन्तु पाप, उस अच्छी वस्थू के द्वारा मेरे लिए मृत्यू का उत्पन करने वाला हुआ, क्यों उसका पाप होना प्रगट हूँ। और आग्या के द्वारा पाप बहुत ही पाप मेरे लिए, क्योंकि हम जानते हैं कि व्यवस्था तो आत्मिक है, परन्तु मैं शारीरिक और पाप के हाथ बिका हुआ हूँ, और जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ, वो नहीं किया करता परन्तु जिससे मुझे घ्रणा आती है, वहीं करता हूँ, और यदि जो मैं नहीं चाहता, वो करता हूँ, तो मैं मान लेता हूँ, कि व्यवस्था भली है, तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं, वरन पाप है, जो मुझ में बसा हुआ है, क्योंकि मैं जानता कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्थु वास नहीं करती, इच्छा तो मुझ में है, परन्तु भले काम उससे बन नहीं पढ़ते, क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ, वो तो नहीं करता, परन्तु जिस बुराई की इच्छा नहीं कर यदि मैं वही करता हूँ जिसकी इच्छा नहीं करता हूँ, तो उसका करने वाला मैं ना रखा। परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है, सो मैं ये व्यवस्था पाता हूँ, कि जब भलाई करने की इच्छा करता हूँ, तो बुराई मेरे पास आती है। मैं भीत्री मनुश्यत्व से तो परमेश्वर की व्यवस्था से बहुत प्रसन रहता, परन्त मुझे अपने अंगों में दूसरे प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है, जो मेरी बुद्धी की व्यवस्था से डड़ती है, और मुझे पाप की व्यवस्था के पंधन में डालती है जो मेरे अंगों में है मैं कैसा भागा मनुष्य मुझे स्मृत्यों की देह से कौन छुड़ाईगा मैं अपने प्रभु येशु मसीह के द्वारत परमेश्वर का धन्यवाद करता हूं निदान में आप उद्धी से परमेश्वर की व्यवस्था का परंतु शरी से पाप की व्यवस्था का सेवन करता हूं अध्याय आठ सो अब जो मसी इशु में है उन पर दंड की आक्या नहीं क्योंकि वे शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं जीवन के आत्मा की व्यवस्था ने मसी इशु में मुझे पाप की और मृत्यों की व्यवस्था से स्वतंत्र कर दिया क्योंकि जो कान व्यवस्था शरीर के कारण दुर्बल होकर ना कर सकी उसको परमेश्वर ने किया अर्थात अपने ही पुत्र को पाप मैं शरीर की समानता में और पाप के बलिदान होने के लिए भेज कर शरीर में पाप पर दंड की आक्याती इसलिए कि व्यवस्था की विधी हम में जो शरीर की अनुसार नहीं वरन आत्मा की अनुसार चलते हैं पूरी की जाए क्योंकि शारीरिक व्यक्ति शरीर की बातों पर मन लगाते हैं परंतु आध्यात में आत्मा की बातों पर मन लगाते हैं शरीर पर मन लगाना तो मृत्यू है, परन्तु आत्मा पर मन लगाना जीवन और शान्ती है, क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि ना तो परमेश्वर की व्यवस्था के आधीन है, और ना हो सकता है, और जो शारीरिक दशा में हैं, वे प परमेश्वर को प्रसन्य नहीं कर सकते हैं परंतु जबकी परमेश्वर का आत्मा तुम में बसता है तो तुम शारीरिक दशामें नहीं परंतु आत्मिक दशामें यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं तो वो उसका जन नहीं और यदि मसीह तुम में है तो देह पाप के कारण म और यदि उसी का आत्मा जिसने यिशु को मरे हुओ में से चिलाया तुम में बसा हुआ है तो जिसने मसी को मरे हुओ में से चिलाया वो तुम्हारी मरनहार देहु को भी अपने आत्मा के त्वारा जो तुम में बसा हुआ है चिलाएगा सोहे भाईयों, हम शरीर के कर्ज़दार नहीं, कि शरीर के अनुसार दिन काटे, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे, तो मरोगे, यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे, तो जीवित रहोगे. इसलिये, कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाएं चलते हैं, वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं, क्योंकि तुम को दासत के आत्मा नहीं मिली, ये फिर भैभीत हो, परन दू ले पालक पन की आत्मा मिली है. जिससे हम हे अब्बा, हे पिता कहकर पुकारते हैं, आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ कवाही देता है, कि हम परमेश्वर की संतान हैं, और यदि संतान हैं, तो वारिस भी, वरन परमेश्वर के वारिस और मसीह के संगी वारिस हैं, जबकि हम उसके साथ दुख उठाएं, कि उसके साथ महिमा भी पाएं क्योंकि मैं समझता हूँ कि इस समय के दुख और क्लेश उस महिमा के सामने जो हम पर प्रकठ होने वाली है कुछ भी नहीं है क्योंकि स्रिष्टी बड़ी आशा भरी दृष्टी से परमेश्वर के पुत्रों के प्रकठ होने की बाट जो रही है क्योंकि स्रिष्टी अपने इच्छा से नहीं पर आधीन करने वाले की ओर से विर्थता के आधीन इस आशा से की गई कि स्रिष्टी भी आप ही विनाश के दासत्व से छुटकारा पाकर परमेश्वर की संतानों की महिमा की स्वतंतरता प्राप्त करेगी क्योंकि हम जानते हैं कि सारी स्रिष्टी अब तक मिलकर कहरती और पीडाओं में पड़ी तड़ती है और केवल वही नहीं पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है आप ही अपने में कहरते हैं और लेपाला खोने की अर्थाद अपनी देह के छुटकारे की बाट जोहते हैं आशा के द्वारा तो हमारा उध्धार हुआ है परन्तु जिस स्वस्तु की आशा की जाती है यदि वो देखने में आए तो फिर आशा कहां रही क्योंकि जिस स्वस्तु को कोई देख रहा है उसकी आशा क्या करेगा परन्तु जिस स्वस्तु को हम नहीं देखते हैं यदि उसकी आशा रखते हैं, तो धीरज से उसकी बाट जोहते भी हैं। इसी रीती से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहयता करता है। क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीती से करना चाहिए। परणतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भरभर कर जो बयान से बाहर है, हमारे लिए विनिती करता है। और मनों का जाँचने वाला जानता है कि आत्मा की मनसा क्या है, क्योंकि वो पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार विनिती करता है। और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं, उनके लिए सब बाते मिलकर भलाई ही को उत्पन करती है, अर्थात उनहीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए हुए हैं, क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है, उन्हें पहले से ठहराय भी है, कि उसके पुत्र के स्वरूप में हूँ, ताकि वो बहुत भाईयों में पही लोठा ठहरे, फिर जिन्हें उसने पहले से ठहराया, उन्हें बुलाया भी, और जिन्हें बुलाया, उन्हें धर्मी भी ठहराया है, और जिन्हें धर्मी ठहराया, उन्हें महिमा भी दी है सो हम इन बातों के विशे में क्या कहें यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है जिसने अपने निजपुत्र को भी ना रख छोड़ा परंतु उसे हम सब के लिए दे दिया वो उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों कर ना देगा परमेश्वर के चुने हूँ पर दोश कौन लगाएगा परमेश्वर वो है चोन को धर्मी ठहराने वाला है फिर कौन है जो दंड की आग्या देगा मसी वो है जो मर गया वरन मुर्दों में से जी भी उठा और परमेश्वर की दाहिनी ओर है और हमारे लिए निवेदन भी करता है कौन हमको मसी के प्रेम से अलग करेगा क्या क्लेश या संकट या उपद्रफ या अकार या नंगाई या जोखिम या तलवा चैसा लिखा है कि तेरे लिए हम दिन घर खात किये जाते हैं हम बद्र होने वाली भेडों की नाई गिने गए हैं बरंतु इन सब बातों में हम उसके द्वारा जिसने हमसे प्रेम किया है जैवंत से भी बढ़कर हैं क्योंकि मैं निश्चय जानता हूं कि ना मृत्यू ना जीवन ना स्वर्गदूत ना प्रधानताई ना वर्तमान ना भविष्य ना सामर्थ ना उचाई ना गहराई और ना कोई और स्रिष्टी हमें परमेश्वर के प्रेम से जो हमारे प्रभु मसी यिशु में है अलग कर सकेगी अध्याए नौ मैं मसी में सच कहता हूँ, छूट नहीं बोलता और मेरा विवेक भी पवित्र आत्मा में कवाही देता है कि मुझे बड़ा शोक है और मेरा मन सदा दुखता रहता है क्योंकि मैं यहां तक चाहता था कि अपने भाईयों के लिए जो शरीर के भाव से मेरे कुटुम्बी हैं आप ही मसीही से शापित हो जाता वे इसराइली हैं और ले पालकपन का हक और महिमाई और वाचाएं और व्यवस्था और उपासन और प्रतिक्याएं उनहीं की हैं पुर्खे भी उनहीं के हैं और मसी भी शरीर के भाव से उनहीं में से हुआ जो सब के उपर परम परमेश्वर युगान युग धन है आमी परंतु ये नहीं की परमेश्वर का वचन टल गया इसलिए कि जो इस्राइल के वन्शज हैं वे सब इस्राइल ही नहीं और ना इब्राहीम के वन्श होने के कारण सब उनकी संतान ठेरें परंतु लिखा है कि इस हाग ही से तेरा वन्श कहलाएगा अर्थात शरीर की संतान परमेश्वर की संतान नहीं परंतु प्रतिग्या के संतान वन्श किने जाते हैं क्योंकि प्रतिग्या का वचन ये है कि मैं इस समय के अनुसार आऊंगा और सारा के पुत्र होगा और केवल यही नहीं, परन्तु जब रिबका भी एक से अर्थात, हमारे पिता इस हाक से गर्भवती थी, और अभी तक ना तो बालक चन में थे, और ना उन्होंने कुछ भला या बुरा किया था, उसने कहा कि जेठा छुटके का दास होगा, इसलिए कि परमेश्वर की मनसा जो उसके चुन लेने के अनुसार है, कर्मों के कारण नहीं, परन्तु बुलाने वाले पर बनी रहे। जैसा लिखा है, मैंने याकूब से प्रेम किया, परन्तु ऐसों को अप्रिय जाना। सो हम क्या कहें, क्या परमेश्वर के यहां अन्याय हैं, कदा भी नहीं, क्योंकि वो मूसा से कहता है, मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं, उस पर दया करूँगा, और जिस किसी पर क्रिपा करना चाहूं, उसी पर क्रिपा करूँगा। सो ये ना तो चहने वाले की ना दोड़ने वाले की परंतु दया करने वाले परमेश्वर की बात है क्योंकि पवित्र शास्त्र में फिरौन से कहा गया मैंने तुझे इसी लिए खड़ा किया है कि तुझ में अपनी सामर्थ दिखाऊं सो वो जिस पर चाहता है उस पर दया करता है और जिसे चाहता है उसे कठोर कर देता है सो तु मुझे से कहेगा वो फिर क्यों दोष लगाता है कौन उसकी इच्छा का सामना करता है हे मनुष्य, भला तू कौन है जो परमेश्वर का सामना करता है। क्या गड़ी हुई वस्तू गढ़ने वाले से कह सकती है कि तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया है। क्या कुमहार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही लोंदे में से एक बरतन आदर के लिए और दूसरे को अ अनादर के लिए बनाये। तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है कि परमेश्वर ने अपना क्रोध दिखाने और अपनी सामर्थ प्रकट करने की इच्छा से क्रोध के बरतनों की जो विनाश के लिए तयार किये गए थे बड़े धीरत से सही। और दया के बरतनों पर जिनने उसने महिमा के लिए पहले से तयार किया अपने महिमा के धन को प्रकट करने की इच्छा की अर्थात हम पर जिन्हें उसने नाकेवल यहूदियों में से वरन अन्य जातियों में से भी बुलाया。 जैसा वो होशे की पुस्तक में भी कहता है कि जो मेरी प्रजा न थी उन्हें मैं अपनी प्रजा कहूंगा और जो प्रिया न थी उसे प्रिया कहूंगा और ऐसा होगा कि जिस जगह में वे उनसे ये कहा गया था कि तुम मेरी प्रजा नहीं हो उसी जगह वे जीवते परमेश्वर की संतान कहलाएंगे और यशया इस्राइल के विशे में बुकार कर कहता है कि जाहे इस्राइल की संतानों की किंती समुद्र के बालू के बराबर हो तो भी उन में से थोड़े ही बचेंगे क्योंकि प्रभू अपना वचन पृत्वी पर पूरा करके धार्मिक्ता से शीक्र उसे सिथ करेगा जैसा यशया ने पहले भी कहा था कि यदी सेनाओं का प्रभू हमारे लिए कुछ वन्ष न छोड़ता तो हम सदोम की नाई हो जाते और अमोरा के सरीखे ठहरते सो हम क्या कहें ये कि अन जातियों ने जो धार्मिक्ता की खोज नहीं करते थे धार्मिक्ता प्राप्त की अर्थात उस धार्मिक्ता को जो विश्वास से है परन्तु इस्राइली जो धर्म की व्यवस्था की खोज करते हो उस व्यवस्था तक नहीं पहुँचे किसलिए इसलिए कि वे विश्वास से नहीं परन्तु मानो कर्मों से उसकी खोच करते थे उन्होंने उस ठोकर के पत्थर पर ठोकर खाई जैसा लिखा है देखो मैं सियोन में एक ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चटान रखता हूं और जो उस बर विश्वास करेगा वो लज्जित ना होगा अध्याय दस हे भाईयों मेरे मन की अभिलाशा और उनके लिए परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है कि वे उद्धार पाएं क्योंकि मैं उनकी गवाही देता हूं क्योंको परमेश्वर के लिए धुन रहती है परंत बुद्धिमानी के साथ नहीं क्योंकि वे परमेश्वर की धार्मिक्ता से अंजान होकर और अपनी धार्मिक्ता स्थापन करने का यत्न करके परमेश्श्वर की धार्मिक्ता के आधी ना हुए क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धार्मिक्ता के निम्मित मसीही व्यवस्था का अंत है क्योंकि मूसा ने ये लिखा है जो मनश्य उस धार्मिक्ता पर जो व्यवस्था से है चलता है वो इसी कारण धीवित रहेगा परन्त जो धार्मिक्ता विश्वास से है वो यों कहती है तू अपने मन में ये न कहना कि स्वर्ग पर कौन चढ़ेगा अर्थात मसीह को उतार लाने के लिए या गहिराव में कौन उतरेगा अर्थात मसीह को मरे हुओं में से जिला कर उपर लाने के लिए परन्त तू क्या कहती है ये कि वचन तेरे निकट है तेरे मुँँ में और तेरे मन में है ये वही विश्वास का वचन है जो हम प्रचार करते हैं कि यदि तू अपने मूँ से ये शु को प्रभू जानकर अंगी कार करे और अपने मंद से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया तो तू निश्चय उधार पाएगा क्योंकि धार्मिक्टा के लिए मंद से विश्वास किया चाता है और उधार के लिए मुझ से अंगीकार किया जाता है क्योंकि पवित्र शास्त्र ये कहता है कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो लज्जित ना होगा यहुदियों और यूनानियों में कुछ भेद नहीं इसलिए कि वो सब का प्रभु है और अपने सब नाम लेने वालों के लिए उदार है क्योंकि जो कोई प्रभु का नाम लेगा वो उद्धार पाएगा फिर जिस पर उन्हें विश्वास नहीं किया वे उसका नाम क्यों कर ले और जिसकी नहीं सुनी उस पर क्यों कर विश्वास करे और प्रचारक बिना क्यों कर सुनें और यदी भेजे न जाएं तो क्यों कर प्रचार करें जैसा लिखा है कि उनके पाँव क्या ही सुहावने हैं जो अच्छी बातों का सुसमाचार सुनाते हैं परन्तु सबने उस सुसमाचार पर कान ना लगाया यशायाह कहता है हे प्रभु किसने हमारे समाचार की प्रदीती की है सु विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है परन्तु मैं कहता हूँ क्या उन्होंने नहीं सुना सुना तो सही क्योंकि लिखा है उनके स्वर सारी प्रित्वी पर और उनके वचन जगत की जोर तक पहुँच गए है। फिर मैं कहता हूँ, क्या इस्राहिली नहीं जानते थे? पहले तो मुसा कहता है कि मैं उनके द्वारा जो जाती नहीं, तुम्हारे मन में चलन उपजाऊंगा, मैं एक मूढ जाती के द्वारा तुम्हें रिस दिलाऊंगा। फिर यशायाह बड़ ही आप के साथ कहता है, जो मुझे नहीं धूंडते थे, उन्होंने मुझे पा लिया, और जो मुझे भूचते भी न थे, उन पर मैं प्रकट हो गया। परन्त इस्राइल के विशे में वो ये कहता है, कि मैं सारे दिन अपने हाथ एक आज्या ना मानने वाली और विवाद करने वाली प्रजा की ओर पसारे रहा। अध्याए ग्यारा इसलिए मैं कहता हूँ, क्या परमेश्वर ने अपनी प्रजा को त्याग दिया कदाल भी नहीं। मैं भी तो इस्राइली हूँ, मैं इब्राहिम के वंश और बिणयामीन के गोत्र मेंसे हूँ. परमेश्वर ने अपनी उस प्रजा को नहीं त्यागा जिसे उसने पहले ही से जाना क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र शास्त्र एलियाह की कथा में क्या कहता है वो इस्राइल के विरोध में परमेश्वर से विनिती करता है हे प्रभु उन्होंने तेरे भविश्य द्वक्ताओं को खात किया और तेरी वेदियों को धा दिया है। मैं ही अकेला बच रहा हूं और वे मेरे प्राण के भी खोजी है। परंतु परमेश्वर से उसे क्या उत्तर मिला। मैंने अपने लिए साथ हजार पुर्शों को रख छोड़ा हैं जिन्होंने बाल के आगे घुटने नहीं टेके हैं। सो इसी रीती से इस समय भी अनुग्रह से चुने हुए कितने लोग बाकी हैं। यदि ये अनुग्रह से हुआ है तो फिर करमों से नहीं। नहीं तो अनुग्रह फिर अनुग्रह नहीं रहा। सो परिणाम क्या हुआ ये कि इस्राइली जिसकी खोच में हैं वो उनको नहीं मिला। परंतु चुने हुँ को मिला और शेश लोग कठोर किये गए हैं। जैसा लिखा है कि परमेश्वर ने उन्हें आज के दिन तक भारी नीद में डाल रखा है। और ऐसी आखें दी जो न देखें और ऐसे कान जो न सुनें। और दाउत कहता है। उन्तो उनके गिरने के कारण अन्य जाथियों को धार मिला। कि उन्हें जलन हो। सो यदि उनका गिरना जगत के धन और उनकी घटी-अन्य-जाथिचियों के लिए संपत्टि का कारण हुआ। तो उनकी भरपूरी से कितना ना होगा.? मैं तुम अन्य जातियों से ये बाते कहता हूं, जबकि मैं अन्य जातियों के लिए प्रेरित हूं, तो मैं अपनी सिवा की बढ़ाई करता हूं, कि किसी रिती से मैं अपने कुटुम्बियों से जलन करवा कर उन में से कई एक का उधार कराँ क्योंकि जब कि उनका त्याग दिया जाना जगत के मिलाप का कारण हुआ तो क्या उनका ग्रहन किया जाना मरे हुऊं में से जी उठने के बराबर ना हुगा जब भेट का पहला पेड़ा पवित्र ठेरा तो पूरा गुधा हुआ आटा भी पवित्र है और जब जड़ पवित्र ठेरी तो डालियां भी ऐसी ही है और यदि कई एक डालियां तोड़ दी गई और तु जंगली जलपाई होकर उनमें साटा गया और जलपाई की जड़ की चिकनाई का भागी हुआ है तो डालियों पर खमंड ना कर ला यदि तु घमंड करे तो जान रख कि तु जड़ को नहीं परन तु जड़ तुझे संभालती है फिर तु कहेगा डालियां इसलिए तोड़ी गई कि मैं साटा जम भला वे तो अविश्वास के कारण तोड़ी गई परन तु विश्वास से बना रहता है इसलिए तु अभिमानी ना हो परन तु हाय कर क्योंकि जब परमेश्वर ने स्वाभाविक डालियां ना छोड़ी तो तुझे भी ना छोड़ेगा इसलिए परमेश्वर की क्रिपा और कड़ाई को देख जो गिर गए उन पर कड़ाई परन तु तुझ पर क्रिपा यदि तू उसमें बना रहे नहीं तो तू भी काट डाला जाएगा और वे भी यदि अविश्वास में ना रहे तो साटे जाएंगे क्योंकि परमेश्वर उन्हें फिर साट सकता है क्योंकि यदि तू उस चलपाई से जो स्वभाव से जंगली है काटा गया और स्वभाव के विरुद्ध अच्छी जलपाई में साटा गया तो वे जो स्वभाविक डालियां हैं अपने ही जलपाई में साटे क्यों न जाएंगे हे भाईयों कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आपको बुद्धी मान समझ लो इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेट से अंजान रहो कि जब तक अन जातियां पूरी रीती से प्रवेश ना कर लेगा तब तक इस्राइल का एक भाग ऐसा ही कठोर रहेगा और इस रीती से सारा इस्राइल उत्थार पाएगा जैसा लिखा है कि छुडाने वाला सियोन से आएगा और अभक्ति को याकूब से दूर करेगा और उनके साथ मेरी यही वाचा होगी जबके मैं उनके पापों को दूर कर दूँगा वे सू समाचार के भाव से तो तुम्हारे बैरी हैं परन्तु चुनलिये जाने के भाव से बाप दादों के प्यारे हैं क्योंकि परमेश्वर अपने वर्दानों से और बुलाहट से कभी पीछे नहीं हड़ता क्योंकि जैसे तुमने पहले परमेश्वर की आग्या ना मानी परन्तु अभी उनके आग्या ना मानने से तुम पर दया हुई वैसे ही उन्होंने भी अब आग्या ना मानी कि तुम पर जो दया होती है इस से उन पर भी दया हो क्योंकि परमेश्वर ने सब को आज्याना मानने के कारण बंद कर रखा, ताकि वो सब पर दया करे, हाँ हाँ, परमेश्वर का धन और बुद्धी और ग्यान क्या ही कंभीर है, उसके विचार कैसे अधा और उसके मार्ग कैसे अगम है, प्रभु की बुद्धी को किसने जाना, या उसका मंत्री कौन हुआ, या किसने पहले उसे कुछ दिया है, जिसका बतला उसे दिया जाए, क्योंकि उसकी ओर से, और उसी के त्वारा, और उसी के लिए सब कुछ है, उसकी महिमा युगान युग होती रहे, आमीन. अध्याए बारा इसलिए हे भाईयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया, स्मरन दिला कर विनिती करता हूँ, कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भाफता हुआ बलिदान करके चड़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है, और इस संसार के सद्रिश्य ना बनो, परन्तु तुम्हारी बुद्धी के नए हो जाने से, तुम्हारा चाल चलन भी बदलता चाए, जिससे तुम परमेश्वर को भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभाओं से मालूं करते रहूं, क्योंकि मैं उस अनुग्रह के कारण, जो मुझको मिला है, तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसा समझना चाहिए, उस से बढ़कर कोई भी अपने आपको ना समझे। पर जैसा परमेश्वर ने हर एक को परिमांग के अनुसार बाट दिया है, वैसा ही सुबुध्धी के साथ अपने को समझे। क्योंकि जैसे हमारी एक देह में बहुत से अंग हैं और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं, वैसा ही हम जो बहुत हैं, मसीही में एक देह होकर आपस में एक दूसरे के अंग हैं। और जबकि उस अनुग्रह के अनुसार जो हमें दिया गया है, हमें भिन-भिन वर्दान मिले हैं, तो जिसको भविश्य द्वानी का दान मिला हो, वो विश्वास के परिमान के अनुसार भविश्य द्वानी करें। यदि सेवा करने का दान मिला हो, तो सेवा में लगा रहें। यदि कोई सिखाने वाला हो, तो सिखाने में लगा रहें। जो अपदेश अखो, वो अपदेश देने में लगा रहें। दान देने वाला उदारता से दे, जो अगुआई करे, वो चहा से करे, जो दया करे, वो हर्ष से करे, प्रेम निश्क पठो, बुराई से घ्रणा करो, फलाई में लगे रहो, भाई चारे के प्रेम से एक तूसरे पर दया रखो, परस पर आदर करने में एक तूसरे से पढ़ प्रयत्न करने में आलसी ना हो, आत्मे कुनमाद में भरे रहो, प्रभु की सिवा करते रहो, आशा में आनंदित रहो, क्लेश में स्थिर रहो, प्रार्थना में नित्य लगे रहो, पवित्र लोगों को जो कुछ अवश्य हो, उसमें उनकी साहिता करो, पहुनाई करने में और रोने वालों के साथ रो, आपस में एक सा मन रखो, अभिमानी ना हो, परंतु दीनों के साथ संगती रखो, अपनी दृष्टी में बुध्धी मान ना हो, बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो, जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं, उनकी चिंता किया करो, जह तक हो सके, तुम अपने भर्षक सब मनश्यों के साथ मिल मिलाप रखो, हे प्रियो, अपना पल्टा ना लेना, परंतु प्रोध को अवसर दो, क्योंकि लिखा है, पल्टा लेना मेरा काम है, प्रभु कहता है, मैं ही बदला दूंगा, परंतु यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो, तो उसे पानी बिला, क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सिर पर आग के अंगारों का ठेर लगाएगा, बुराई से ना हरो, परंतु भलाई से बुराई को चीत लो अध्याय तेरा परन तु बुरे काम के लिए डर का कारा है सो यदि तु हाकिम से निडर रहना चाहता है तो अच्छा काम कर और उसकी और से तेरी सराहना होगी क्योंकि वो तेरी भलाई के लिए परमेश्वर का सेवक है परन तु यदि तु बुराई करे तो डर क्योंकि वो तलवार वेर्थ लिये हुए नहीं और परमेश्वर का सेवक है कि उसके क्रोध के अनुसार पुरे काम करने वाले को दंड दे इसलिए आधीन रहना ना केवल उस क्रोध से परंतु डर से अवश्य है वरन विवेक भी यही गवाही देता है इसलिए कर भी दो क्योंकि वे परमेश्वर के सेवक है और सदा इसी काम में लगे रहते है इसलिए हर एक का हक चुकाया करो जिसे कर चाहिए उसे कर दो जिसे महसूल चाहिए उसे महसूल दो जिससे डरना चाहिए उससे डरो जिसका आधर करना चाहिए उसका आधर करो आप उसके प्रेम को छोड़ और किसी बात में किसी के कर्सदार ना हो क्योंकि जो दूसरे से प्रेम रखता है उसी ने व्यवस्था पूरी की है क्योंकि ये कि व्यभिचार न करना, हद्या न करना, जोरी न करना, दालच न करना और इनको छोड़ और कोई भी आज्या हो तो सबका सारांच इस बात में पाया जाता है कि अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख प्रेम पडोसी की कुछ बुराई नहीं करता, इसलिए प्रेम रखना व्यवस्था को पूरा करना है और समय को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब तुम्हारे लिए नीम से जाग उठने की घड़िया पहुँची है क्योंकि जिस समय हमने विश्वास किया था, उस समय के विचार से अब हमारा उध्धार निकट है राद बहुत बीत कई है और दिन निकलने पर है इसलिए हम अंधकार के कामों को तेश कर जोधी के हथियार बांद लें जैसा दिन को सुहता है वैसा ही हम सीधी चाल चलें ना की लीला, क्रीडा और प्यक्कडपन ना व्यभिचार और लुचपन में और ना जगड़े और डह में बरन प्रभु यिशू मसी को बहन लो और शरीट के अभिलाशों को पूरा करने का उपाय ना करो अध्याय चोहत है जो विश्वास में निर्बल है उसे अपनी संगती में ले लू परन्तु उसकी शंकाओं पर विवात करने के लिए नहीं क्योंकि एक को विश्वास है कि सब कुछ खाना उचित है परन्तु जो विश्वास में निर्बल है वो सागपाथी खाता है और खाने वाला ना खाने वाले को तुछ ना जाने और ना खाने वाला खाने वाले पर दोश ना लगाए क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहन किया है तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोश लगाता है उसका स्थिर रहना या किर जाना उसके स्वामी ही से संबंध रखता है वरन वो स्थिर ही कर दिया जाएका क्योंकि प्रभू उसे स्थिर रख सकता है कोई तो एक दिन को दूसरे से बढ़ कर जानता है और कोई सब दिन एक सा जानता है हर एक अपने ही मन में निश्य कर ले जो किसी दिन को मानता है वो प्रभू के लिए मानता है जो खाता है वो प्रभू के लिए खाता है क्योंकि वो परमेश्वर का धन्यवाद करता है और जो नहीं खाता वो प्रभू के लिए नहीं खाता और परमेश्वर का धन्यवाद करता है क्योंकि हम में से ना तो कोई अपने लिए जीता है और कोई अपने लिए मरता है क्योंकि यदि हम जीवित हैं तो प्रभू के लिए जीवित हैं और यदी मरते हैं, तो प्रभू के लिए मरते हैं, सो हम चिया करें या मरें, हम प्रभू ही कहें, क्योंकि मसी इसलिए मरा और जीभी उठा, कि वो मरे हूँ और जीवतों दोनों का प्रभू, तू अपने भाई पर दोश क्यों लगाता है या तू फिर क्यों अपने भाई को तुछ जानता है हम सब के सब बरमेश्वर के न्याय सिंखासन के सामने खड़े होगी क्योंकि लिखा है कि प्रभु कहता है मेरे जीवन की सौगंध हर एक खुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीव परमेश्वर को अंगिकार करेगी सो हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लिखा देगा अतैब आगे को हम एक दूसरे पर दोश ना लगाए पर तुम यही ठानों कि कोई अपने भाई के सामने ठेस या ठोकर खाने का कारण ना रखे मैं जानता हूँ और प्रभु यिशु से मुझे निश्चे हुआ है कि कोई वस्तु अपने आप से अशुद्ध नहीं परंतु जो उसको अशुद्ध समझता है उसके निए अशुद्ध है यदि तेरा भाई तेरे भोजन के कारण उदास होता है तो फिर तू प्रेम की रीती से नहीं चलता जिसके लिए मसीही मरा उसको तू अपने भोजन के द्वारा नाश ना कर अब तुम्हारी भलाई की निंदा ना होने पाए क्योंकि परमेश्वर का राच्चे खाना पीना नहीं परंतु धर्म और मिलाब और वो आनंद है जो पवित्रात्मा से होता है जो कोई इस व्रीती से मसीही की सेवा करता है वो परमेश्वर को भाता है और मनुष्यों में ग्रहन योग ये ठहरता है इसलिए हम उन बातों का प्रयत्म करें जिन से मिल मिलाब और एक तूसरे का सुधार हो भोजन के लिए परमेश्वर का काम ना विगाड़ सब कुछ शुध तो है परन्तु उस मनुष्य के लिए पुरा है जिसको उसके भोजन करने से ठोकर लगती है भला तो ये है कि तू ना मांस खाए और ना दाख रस्पिय ना और कुछ ऐसा करे जिससे तेरा भाई ठोकर खाए तेरा जो विश्वास हो उसे परमेश्वर के सामने अपने ही मन में रख धन्य है वो जो उस बात में जिसे वो ठीक समझता है अपने आपको दोशी ठहराता परन्तु जो संदे करके खाता है वो दंड के योग के ठहर चुका क्योंकि वो निश्चय धाड़ना से नहीं खाता और जो कुछ विश्वास से नहीं वो पाप है अध्याय पंद्रा निदान हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्बलताओं को सही ना कि अपने आपको प्रसंद करें हम मेंसे हर एक अपने पड़ोसी को उसकी भलाई के लिए सुधारने के निम्मत प्रसंद करें क्योंकि मसीह ने अपने आपको प्रसन्न नहीं किया पर जैसा लिखा है कि तेरे निंदकों की निंदा मुझ पर आ पड़ी जितनी बात पहले से लिखी गई वे हमारी ही शिक्षा के लिए लिखी गई है कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र की शांती के द्वारा आशा रखें और धीरज और शांती का दाता परमेश्वर तुम्हें ये वरदान दे कि मसीही यिशू के अनुसार आपस में एक मन रहो जिससे तुम एक मन और एक मुँ होकर हमारे प्रभु यिशु मसी के पिता परमेश्वर की बढ़ाई करो इसलिए जैसा मसी ने भी परमेश्वर की महिमा के लिए तुम्हें ग्रहन किया है वैसे ही तुम भी एक तूसरे को ग्रहन करो मैं कहता हूँ कि जो प्रतिग्याएं बाब दादाओं को दी गई थी उन्हें दृढ़ करने के लिए मसी ही परमेश्वर की सच्चाई का प्रमान देने के लिए खतना किये हुए लोगों का सेवक बना और अन्य जाती भी दया के कारण परमेश्वर की बढ़ाई करे जैसा लिखा है इसलिए मैं जाती जाती में तेरा धन्यबाद करूँगा और तेरे नाम के भजन गाऊंगा फिर कहा है हे जाती जाती के सब लोगों उनकी प्रजा के साथ आनंद करो और फिर प्रभु की स्थुति करो और फिर राज्य राज्य के सब लोगो उसे सराहो फिर ये शाया कहता है ये शाई की एक जड़ प्रकट होगी और अन्य जातीयों का हाकिम होने के लिए एक उठेगा उस पर अन्य जातीयां आशा रखेंगी सो परमेश्वर जो आशा का दाता है तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांती से परिपूर करे कि पवित्र आत्मा की सामर्थ से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए हे मेरे भाईयों मैं आप भी तुमारे विशे में निश्चे जानता हूँ कि तुम भी आप ही भलाई से भरे और इश्वरिय ग्यान से भर पूर हो और एक तूसरे को चिता सकते हो तो भी मैंने कहीं कहीं याद दिलाने के लिए तुम्हें जो बहुत हियाब करके लिखा है ये उस अनुग्रह के कारण हुआ जो परमेश्वर ने मुझे दिया है कि मैं अन्य जातियों के लिए मसीही यिशू का सेवा खोकर परमेश्वर के सु समाचार की सेवा याजग की नाईन करूं जिस से अन्य जातियों का मानों चड़ाया जाना पवित्र आत्मा से पवित्र बन कर ग्रहन किया चाए सो उन बातों के विशे जो परमेश्वर से संबंध रखती है मैं मसी यिशु में बढ़ाई कर सकता हूँ क्योंकि उन बातों को छोड़ मुझे और किसी बात के विशे में कहने का हियाव नहीं जो मसी ने अन्य जातियों की अधिन्ता के लिए वचन, कर्म, चिन्नू और अध्भुत कामों की सामर्थ से और पवित्र आत्मा की सामर्थ से मेरे ही द्वारा किये यहां तक की मैंने यरुशलेम से लेकर चारों और इल्लूरिकुम तक मसीः के सू समाचार का पूरा पूरा प्रचार किया पर मेरे मन की उमंग ये है कि जहां जहां मसी का नाम नहीं लिया गया, वहीं सू समाचार सुनाओ, ऐसा ना हो कि दूसरे की नेव पर खर बनाओ, परन तु जैसा लिखा है, वैसा ही हो जिन्हें उनका सुसमाचार नहीं पहुचा, वे ही देखेंगे, और जिन्होंने नहीं सुना, वे ही समझेंगे इसलिए मैं तुम्हारे पास आने से बार-बार रुका रहा, परंतु अब मुझे इन देशों में और जगे नहीं रही और बहुत वर्षों से मुझे तुम्हारे पास आने की लालसा है इसलिए जब इस पानिया को जाऊंगा तो तुम्हारे पास होता हुआ जाऊंगा क्योंकि मुझे आशा है कि उस यात्रा में तुमसे भेंट करूँ और जब तुम्हारी संगती से मेरा जी भर जाए तो तुम मुझे कुछ दूर आगे पहुँचातो अभी तो पवित्र लोगों की सेवा करने के लिए यरुशलेम को जाता हूँ क्योंकि मकी दुनिया और अख्या के लोगों को ये अच्छा लगा कि यरुशलेम के पवित्र लोगूं के कंगालूं के लिए कुछ चंदा करी अच्छा तो लगा परंटु वे उनके कर्ज़तार भी हैं क्योंकि यदि अन्यचाती उनकी आत्मिक बातों में भागी हुए तो उन्हें भी उचित है कि शारिरिक बातों में उनकी सेवा करें सो मैं ये काम पूरा करके और उनको ये चंदा सौपकर तुम्हारे पास होता हुआ इस पानिया को जाओंगा और मैं जानता हूँ कि जब मैं तुम्हारे पास आऊंगा तो मसी की पूरी आशीश के साथ आऊंगा और हे भायों मैं यिशु मसी का जो हमारा प्रभू है और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मर्ण दिला कर तुम से विनिती करता हूँ कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लॉलीन रहूँ कि मैं यहुदिया के अविश्वासियों से बचा रहूँ और मेरी वो सेवा जो यरुशलेम के लिए है पवित्र लोगों को भाई और मैं परमेश्वर के इच्छा से तुम्हारे पास आनंद के साथ आकर तुम्हारे साथ विश्राम पाऊ शांति का परमेश्वर तुम सब के साथ रहे आमी सोलुमा अध्याए मैं तुमसे फीबे के लिए जो हमारी बहन और किंखिया की कलीसिया की सेविका है विनिति करता हूं कि तुम जैसा कि पवित्र लोगों को चाहिए उसे प्रभू में ग्रहन करो और जिस किसी बात में उसको तुमसे प्रयोजन हो उसकी साहिता करो जो यिशू में मेरे सहकर्मी है नमस्कार उन्होंने मेरे प्राण के लिए अपना ही सिर्दे रखा था और केवल मैं ही नहीं वरन अन जातियों की सारी कलीसियाएं भी उनका धन्यवाद करती है और उस कलीसियाँ को भी नमस्कार जो उनके घर में है मेरे प्रिये इपैनित उसको जो मसीह के लिए आसिया का पहला फल है नमस्कार मरियम को जिसने तुम्हारे लिए बहुत परिश्रम किया नमस्कार अंद्रु निकुस और युनि यास को जो मेरे कुटुम्बी हैं मेरे साथ कैद हुए थे और प्रेलितों में नामी है और मुझ से पहले मसी में हुए थे नमस्कार अंपली यातुस को जो प्रभु में मेरा प्रिये है नमस्कार अर्बानुस को जो मसी में हमारा सहकर्मी है और मेरे प्रिये इस्तखुस को नमस्कार अपिलेस को जो मसी में खरा निकला नमस्कार अरिस्तू बुलुस के खराने को नमस्कार मेरे कुटुम्भी हेरो दियोन को नमस्कार नरकिस सुस के घराने के जो लोग प्रभू में है उनको नमस्का तुरू फैना और तुरू फोसा को जो प्रभू में परिश्रम करती है नमस्का प्रिया पिर्शिस को जिसने प्रभू में बहुत परिश्रम किया नमस्का रुफोस को जो प्रभू में चुना हुआ है और उसक तुनुबास और हीमांस और उनके साथ के भाईयों को नमस्कार। फिलुलुगुस और यूलिया और नेरियुस और उसकी बहन। और उलुन पास और उनके साथ के सब पवित्र लोगों को नमस्कार। आपस मैं पवित्र चुम्बन से नमस्कार करूँ। तुमको मसी की सारी कली स्याओं की ओर से नमस्कार, अभे भाईयों, मैं तुमसे विनिती करता हूँ, कि जो लोग उस शिक्षा के विप्रीत जो तुमने पाई है, फूट पढ़ने और ठोकर खाने के कारण होते हैं, उन्हें ताड़ लिया करो, और उनसे दूर रहो, क्योंकि कि ऐसे लोग हमारे प्रभु मसी की नहीं, परन्तु अपने पेट की सेवा करते हैं, और चिकनी चुपड़ी बातों से सीधे साधे मन के लोगों को बहका देते हैं, तुम्हारे आज्या मानने की चर्चा सब लोगों में फैल गई है, इसलिए मैं तुम्हारे विशय में आन इश्वर, शैतान को तुम्हारे पाउं से शीघ्र कुचलवा देगा, हमारे प्रभु येश्व मसी का अनुक्रह, तुम पर होता रहे, तिमुथियूस मेरे सहकर्मी का, और लुकियूस और यासोन और सोसी पत्रोस मेरे कुटुम्बियों का, तुमको नमस्कार, मुझ पत् अर्थात येश्व मसीह के विशे के प्रचार के अनुसार स्थिर कर सकता है, उस भेद के प्रकाश के अनुसार, जो सनातन से छिपा रहा, परंतु, अब प्रकट होकर सनातन परमेश्वर की आग्या से, भविश्य दक्ताओं की पुस्तकों के द्वारा, सब जातियों को बताया गया है, कि वे विश्वास से आग्या मानने वाले पोचान, उसी अद्वायत बुद्धिमान परमेश्वर की, येश्व मसी के द्वारा, युगान योग महिमा होती रहे, आमीन कुरिंथियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री, अध्याए एक पॉलुस की ओर से, जो परमेश्वर की इच्छा से येश्व मसी का प्रेरित होने के लिए बुलाया गया, और भाई सुस्तिनिस की ओर से परमेश्वर की उस कलीशिया के नाम, जो कुरिंथुस में है, अर्थात उनके नाम, जो मसीह येश्व में पवित्र किये गए, और पवित्र होने के लिए बुलाया गये हैं, और उन सब के नाम भी, जो हर जगा हमारे और अपने प्रभू, येश्व मसी के नाम की दुहाई देते हैं, हमारे पिता परमेश्वर और प्रभू, येश्व मसी की ओर से, तुम्हे अनुग्रहे और शान्ती मिलती रहे, मैं तुम्हारे विशे में अपने परमेश्वर का धन्यवाद सदा करता हूँ, इसलिए कि परमेश्वर का ये अनुग्रहे, तुम पर मसीही येश् कि मसीह की गवाही तुम में पक्की निकली यहां तक कि किसी वर्दान में तुमें घटी नहीं और तुम हमारे प्रभू यीशु मसीह के प्रकट होने की पाट जोते रहते हो वो तुम्हें अंत तक दृड़ भी करेगा कि तुम हमारे प्रभू येशु मसी के दिन में निर्दोष्ट है रो परमेश्वर सच्चा है जिसने तुम को अपने पुत्र हमारे प्रभू येशु मसी की संगती में बुलाया है हे भाईयों, मैं तुम से येशु मसी जो हमारा प्रभू है उसके नाम के द्वारा विनेती करता हूँ कि तुम सब एक ही बात कहो तुम में फूटना हो परन्तु एक ही मन और एक ही मत होकर मिले रहो क्योंकि हे मेरे भाईयों खलोए के घराने के लोगों ने मुझे तुहारे विशय में बताया है कि तुम में छगड़े हो रहे मेरा कहना ये है कि तुम में से कोई तो अपने आखो पॉलोस का कोई अपुलोस का कोई कैफा का कोई मसीह का कहता है क्या मसीही बट गया क्या पॉलोस तुम्हारे लिए क्रूस पर चड़ाया गया क्या तुम्हें पॉलुस के नाम पर बब्तिस्मा मिला मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता कि क्रिस्पुस और गयुस को छोड़ मैंने तुम्हे से किसी को भी बब्तिस्मा नहीं दिया कहीं ऐसा ना हो कि कोई कहे कि तुम्हें मेरे नाम पर बब्तिस्मा मिला मैंने स्थिपनास के ख़लाने को भी बब्तिस्मा दिया इनको छोड़ मैं नहीं जानता कि मैंने और किसी को बब्तिस्मा दिया क्योंकि मसीही ने मुझे बब्तिस्मा देने को नहीं वरन सू समाचार सुनाने को भी जाए और ये भी शब्दों के ज्ञान की अनुसार नहीं ऐसा ना हो कि मसीह का क्रूस व्यर्थ ठेरे क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वालों के निकट मूर्थता है परन्तु हम वो धार पाने वालों के निकट परमेश्वर की सामर्थ है क्योंकि लिखा है कि मैं ग्यानवालों के ग्यान को नाश करूगा और समझतारों की समझ को तुच्छ कर दूगा कहां रहा ग्यानवार कहां रहा शास्त्री कहां इस संसार का विवादी क्या परमेश्वर ने संसार के ग्यान को मुर्कता नहीं ठहराया क्योंकि जब परमेश्वर के ग्यान के अनुसार, संसार ने ग्यान से परमेश्वर को ना जाना, तो परमेश्वर को ये अच्छा लगा, तो इस प्रचार की मूखता के द्वारा विश्वास करने वालों को उधार दे यहूदी तो चिन्ध चाहते हैं, और यूनानी ग्यान की खोज में, परंतु हम तो उस ग्रूस पर चढ़ाय हुए मसीह का प्रचार करते हैं, जो यहूदियों के निकट ठोकर का कारण, और अन्य जातियों के निकट मूर्गता हैं, परंतु जो बुलाय हुए हैं, क्या यहू यहूदी क्या यूनानी, उनके निकट मसीह, परमेश्वर की सामर्थ और परमेश्वर का ग्यान है, क्योंकि परमेश्वर की मुर्गता मनुष्यों के ग्यान से ग्यानवान है, और परमेश्वर की निर्बलता मनुष्यों के बल से बहुत बलवान है, हे भाईयों, अपने बुलाए जाने को तो सोचो कि ना शरीर के अनुसार बहुत ग्यानवान और ना बहुत सामर्थी और ना बहुत गुली बुलाए जाए परन्तु परमेश्वर ने जगत के मूर्खों को चुन लिया है कि ग्यानवानों को लच्जित करें और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लच्जित करना और परमेश्वर ने जगत के नीचों और तुछों को वरन जो हैं भी नहीं उनको भी चुन लिया कि उन्हें जो है वेर्थ ठहरा है ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने खमंड ना करने पाई परंतु उसी की ओर से तुम मसीह यिशु में हूँ जो परमेश्वर की ओर से हमारे लिए ज्ञांट है अर्था धर्म और पवित्रता और चुपकारा ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हूँ कि जो खमंट करे वो प्रभू में खमंट करे अध्याय तो हे भाईयों जब मैं परमेश्वर का भेच सुनाता हुआ तुम्हारे पास आया तो वचन या ख्यान की उत्तमता के साथ नहीं आया मैंने ये ठान लिया था कि तुम्हारे बीत येश्व मसी वरन कुरूस पर चढ़ाय हुए मसी को छोड़ और किसी बात को ना चाने मैं निर्बलत और भाई के साथ और बहुत थर थराता हुआ तुम्हारे साथ रहा मेरे वचन और मेरे प्रचार में ग्ञान की लुभाने वाली बाते नहीं परंतु आत्मा और सामर्थ का प्रमान था इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुश्यों के ज्ञान पर नहीं परन्तु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो सिद्ध लोगों में हम ज्ञान सुनाते हैं परन्तु इस संसार का और इस संसार के नाश होने वाले हाकेमों का ज्ञान नहीं परन्तु हम परमेश्वर का वो गुप्त ग्यान भेद की दीती पर बताते हैं, जिसे परमेश्वर ने सनातन से हमारी महिमा के लिए ठहराया, जिसे संसार के हाकिमों से किसी ने नहीं जाना, क्योंकि यदि जानते, तो तेजों मैं प्रभु को क्रूस परना चाहते। परन्तु जैसा लिखा है कि जो आँख ने नहीं देखा और कान ने नहीं सुना और जो बातें मनुष्य के चित में नहीं चड़ी, वे ही हैं जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की हैं। परन्तु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया। क्योंकि आत्मा सब बातें वरन परमेश्वर की गूड़ू बातें भी जाचता है। मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बाते जानता है। केवल मनुष्य की आत्मा जो उसमें है, वैसी ही परमेश्वर की बातें भी कोई नहीं जानता। केवल परमेश्वर का आत्मा, परंतु हमारे संसार की आत्मा नहीं। परंतु वो आत्मा पाया है जो परमेश्वर की ओर से है, कि हम उन बातों को जाने जो परमेश्वर ने हमें दिये, जिनको हम मनुष्यों के ज्ञान की सिखाई हुई बातों में नहीं, परंतु आत्मा के सिखाई हुई बातों में आत्मिक बातें आत्मिक बातों से मिला मिला क सुनाते हैं परन्तु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर के आत्मा की बातें ग्रहण नहीं करता क्योंकि वे उसकी द्रिष्टी में मुर्खता की बाते हैं और ना वो उन्हें जान सकता है क्योंकि उनकी जांच आत्मिक रीती से होती है आत्मिक जन सब कुछ जांचता है परन्तु वो आप किसी से जांचा नहीं जाता क्योंकि प्रभु का मन किसने जाना है कि उसे सिखलाए परन्तु हम में मसीह का मन है अध्यायती हे भाईयों मैं तुम से इस रीती से बाते ना कर सका चैसे आत्मिक लोगों से परन्तु जैसे शारीरिक लोगों से और उन से जो मसीह में बालक है मैंने तुम्हें दूद पिलाया अन ना खिलाया क्योंकि तुम उसको ना खा सकते थे वरन अब तक भी नहीं खा सकते हो क्योंकि अब तक शारीरिक हो इसलिए कि जब तुम में डहा और छगड़ा है तो क्या तुम शारीरिक नहीं और मनुष्य की रीती पर नहीं चलते इसलिए कि जब एक कहता है मैं पॉलूस का हूँ और दूसरा कि मैं अपॉलूस का हूँ तो क्या तुम मनुश्य नहीं अपॉलूस क्या है पॉलूस क्या है केवल सेवक जिनके द्वारा तुमने विश्वास किया जैसा हर एक को प्रपु ने दिया मैंने लगाया, अप पुलोस ने सींचा, परंतु परमेश्वर ने बढ़ाया, इसलिए ना तो लगाने वाला कुछ है और ना सींचने वाला, परंतु परमेश्वर जो बढ़ाने वाला है। लगाने वाला और सींचने वाला दोनो एक है, परंतु हर एक व्यक्ति, अपने ही परिश्वर म के अनुसार अपनी ही मज़दूरी पाएगा, क्योंकि हम परमेश्वर के सहकर्मी हैं, तुम परमेश्वर की खेती और परमेश्वर की रचना हो। परमेश्वर के उस अनुग्रह की अनुसार, जो मुझे दिया गया, मैंने बुद्धीमान राजमिस्त्री की नाई नेव डाली, और दूसरा उस पर रद्दा रखता है, परंतु हर एक मनुष्य चौकस रहे, कि वो उस पर कैसा रद्दा रखता है, क्योंकि उस नेव को छो सोना या चांदी, या वहु मोल पत्थर, या काठ या घास या फूस का रद्दा रखे, तो हर एक का काम प्रगठ हो जाएगा, क्योंकि वो दिन उसे बताएगा, इसलिए कि आख के साथ प्रगठ होगा, और वो आख हर एक का काम परखेगी कि कैसा है, जिसका काम उस पर बन चल जाएगा, तो वो हानी उठाएगा, पर वो आप बच्चाएगा, परंतु चलते चलते, क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो, और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है, यदि कोई परमेश्वर के मंदिर को नाश करेगा, परमेश्वर उस उसे नाश करेगा क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और वो तुम हो कोई अपने आपको धोखा ना दे यदि तुम में से कोई इस संसार में अपने आपको ज्यानी समझे तो मूर्ख बने कि ज्यानी हो जाए क्योंकि इस संसार का ग्यान परमेश्वर के निकट मूर् फिर प्रभू ग्यानियों की चिंताओं को चानता है कि व्यर्थ है इसलिए मनुष्यों पर कोई खमंड ना करे क्योंकि सब कुछ तुम्हारा है क्या पॉलोस, क्या पुलोस, क्या कैफा, क्या जगत क्या जीवन, क्या मरण, क्या वर्तमान, क्या भविश्य ये सब कुछ तुम्हारा है और तुम मसीही के हो और मसीही परमेश्वर का अध्याय चार मनुष्य हमें मसीह के सेवक और परमेश्वर के भेदों के भंडारी समझे फिर यहां भंडारी में ये बात देखी जाती है कि विश्वास योग्य निकले परन्तु मेरी द्रिष्टी में ये बहुत छोटी बात है कि तुम या मनुष्यों का कोई न्यायी मुझे परखे वरन मैं आप ये अपने आप को नहीं परखता क्योंकि मेरा मन मुझे किसी पात में तोशी नहीं ठहराता परन्तु इससे मैं दिर्दोश नहीं ठैरता, क्योंकि मेरा परखने वाला प्रभू है, सो जब तक प्रभू ना आए, समय से पहले किसी बात का न्याय ना करो, वही तो अंधकार की छेपी बातें जियोती में दिखाएगा, और मनों की मत्यों को प्रगट करेगा, तब दिश्वर की ओर से हर एक की प्रशंसा होगी, हे भाईों, मैंने इन बातों में तुम्हारे लिए अपनी और अप पुलोस की चर्चा द्रिश्टांत की रीती पर की है, इसलिए कि तुम हमारे द्वारा ये सीखो, कि लिखे हुए से आगे ना बढ़ना, और एक के पक्ष मे और दूसरे के विरोध में गर्व ना करना, क्योंकि तुझ में और दूसरे में कौन भेत करता है, और तेरे पास क्या है जो तुने दूसरे से नहीं पाया, जबकि तुने दूसरे से पाया है, तो ऐसा घमंड क्यों करता है, कि मानू नहीं पाया, तुम तो त्रिप्त हो तुमने हमारे बिना राज्य किया। भला होता कि तुम राज्य करते कि हम भी तुम्हारे साथ राज्य करते। मेरी समझ में परमेश्वर में हम प्रेरितों को सब के बाद उन लोगों की नाई ठहराया है। क्योंकि हम जगत और स्वर्ग दूतों और मनुश्यों के लिए एक तमाशा ठहरे हैं। मसीह के लिए मूर्ख हैं परंतु तुम मसीह में बुद्धिमान हो हम निर्बल हैं परंतु तुम बलवान हो तुम आधर पाते हो परंतु हम निराधर होते हैं हम इस घड़ी तक भूखे प्यासे और नंगे हैं और घूसे खाते हैं और मारे मारे फिरते हैं और अपने ही हाथ लोग बुरा कहते हैं हम आशीश देते हैं वे सताते हैं हम सहते हैं वे बदनाम करते हैं हम विनिती करते हैं हम आज तक जगत के कूड़े और सब वस्तूओं की खुर्चन की नाई ठह रहे हैं मैं तुम्हें लच्जित करने के लिए ये बाते नहीं लिखता हूँ परंतो अपने प्रिये बालक जान कर तुम्हें चिताता हूँ क्योंकि यदि मसीय में तुम्हारे सिखाने वाले दस हजार भी होते तो भी तुम्हारे पिता बहुत से नहीं इसलिए कि मसीही इशु में सू समाचार के द्वारा मैं तुम्हारा पिता हुआ सो मैं तुमसे विनिती करता हूँ कि मेरी सी चाल चलो इसलिए मैंने तिमूत ही उसको जो प्रभु में मेरा प्रिये और विश्वास योग्य पुत्र है तुम्हारे पास भेजा है और वो तुम्हें मसीही में मेरा चरित्र स्मरन कराएगा चैसे कि मैं हर जगा हर एक कलीसिया में उप्तेश करता हूँ कितने तो ऐसे फूल गए हैं मानो मैं तुम्हारे पास आने का ही नहीं, परंतु प्रभु चाहे, तो मैं तुम्हारे पास शीग्र ही आऊंगा, और उन फूले हुओं की बातों को नहीं, परंतु उनकी सामर्थ को जान लूँगा, क्योंकि परमेश्वर का राज्य बातों में नहीं, परंतु सामर्थ में ह तुम क्या चाहते हो क्या मैं छड़ी लेकर तुम्हारे पास हाँ या प्रेम और नम्रता की आत्मा के साथ अध्याए पांच यहां तक सुनने में आता है कि तुम में व्यभिचार होता है वरन ऐसा व्यभिचार जो अन्य जातियों में भी नहीं होता कि एक मनुष्य अपने पिता की पत्नी को रता है और तुम शोक तो नहीं करते हैं जिससे ऐसा काम करने वाला तुम्हारे बीच से निकाला जाता परन्तु खमंड करते हो मैं तो शरीर के भाव से दूर था परन्तु आत्मा के भाव से तुम्हारे साथ होकर मानो उपस्थिती की दशा में ऐसे काम करने वाले के विशे में ये आक्या दे चुका हूँ कि जब तुम और मेरी आत्मा हमारे प्रभु येशु की सामर्थ के साथ इकठे हो तो ऐसा मनुष्य हमारे प्रभु येशु के नाम से शरीर के विनाश के लिए शैतान को सौपा चाए ताकि उसकी आत्मा प्रभु येशु के दिन में उत्थार पाए तुम्हारा घमंड करना अच्छा नहीं है क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर पूरे गुंधे हुए आटे को खमीर कर देता है पुराना खमीर निकाल कर अपने आपको शुध करो कि नया गुंधा हुआ आटा बन जाओ ताकि तुम अखमीरी हो क्योंकि हमारा भी फसाह जो मसीह है बलिदान हुआ है सो आओ हम उच्छ सब में आनंद मनावे ना तो पुराने खमीर से और ना बुराई और दुष्टता के खमीर से परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से मैंने अपनी पत्री में तुम्हें लिखा है कि व्यभी चारियों की संगती ना करना ये नहीं कि तुम बिलकुल इस जगत के व्यभी चारियों या लोभियों या अंधेर करने वालों या मूर्ती पूजगों की संगती ना करों क्योंकि इस दशा में तो तुम्हें जगत में से निकल जाना ही पड़ता मेरा कहना ये है कि यदि कोई भाई कहला कर व्यभी चारी या लोभी या मूरती पूज़र या गाली देने वाला या पियक कर या अंधेर करने वाला हो तो उसकी संगती मत करना वरन ऐसे मनुष्य के साथ खाना भी ना खाना क्योंकि मुझे बाहर वालों का न्याई करने से क्या आका क्या तुम भीतर वालों का न्याई नहीं करते परन तु बाहर वालों का न्याई परमेश्वर करता है इसलिए उसको कर्मी को अपने बीच में से निकाल दो अध्यायच्छे क्या तुम में से किसी को ये हियाब है कि जब दूसरे के साथ जगड़ा हो तो फैसले के लिए धर्मियों के पास जाए और पवित्र लोगों के पास ना जाए क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र लोग जगत का न्याय करेंगे सो जब तुम्हें जगत का नियाय करना है तो क्या तुम छोटे से छोटे जगणों का भी निरनाय करने के योग नहीं क्या तुम नहीं जानते कि हम स्वर्गदूतों का नियाय करेंगे तो क्या सांसारिक बातों का निरनाय ना करें सो यदी तुम्हें सांसारिक बातों का निर्णाय करना हो तो क्या उन्हीं को बैठाओगे जो कली सिया में कुछ नहीं समझे जाते हैं मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूँ क्या सचमुच तुम में एक भी बुद्धिमान नहीं मिलता जो अपने भाईयों का निर्णाय कर सके वरन भाई भाई में मुकदमा होता है और वो भी अविश्वासियों के सामने परन तु सचमुच तुम में बड़ा दोश्ट ये है कि आपस में मुकदमा करते हूँ तुम अन्याय क्यों नहीं सहते अपनी हानी क्यों नहीं सहते वरन अन्याय करते और हानी पहुचाते हो और वो भी भाईयों को क्या तुम नहीं जानते कि अन्यायी लोग परमेश्वर के राज्य के वारिश ना होंगे थोखा ना खाओ, ना वेश्य गामी, ना मूर्ती पूचक, ना परिस्त्री गामी, ना लुच्चे ना पुरुष कामी, ना चोर, ना लोभी, ना प्यक्कर, ना गाली देने वाले, ना अंधेर करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिसोंगे, और तुम में से कितने ऐसे ह परन्तु तुम प्रभु यिशु मसी के नाम से और हमारे परमेश्वर के आत्मा से धोई गए और पवित्र हुए और धर्मी ठहरे सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं परन्तु सब वस्तुएं लाग की नहीं सब वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं परन्तु मैं किसी बात के आधीन न होंगा भोजन पेट के लिए और पेट भोजन के लिए है परन्तु परमेश्वर इसको और उसको दोनों को नाश करेगा परन्तु देह व्यभिचार के लिए नहीं वरन प्रभु के लिए है और प्रभु देह के लिए है और परमेश्वर ने अपनी सामर्थ से प्रभु को जिलाया और हमें भी जिलाएगा। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह मसीह के अंग हैं तो क्या मैं मसीह के अंग लेकर उन्हें वेश्या के अंग बनाऊं। कदापी नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वेश्या से संगती करता है, वो उसके साथ एक तन हो जाता है, क्योंकि वो कहता है कि वे दोनों एक तन होंगे, और जो प्रभु की संगती में रहता है, वो उसके साथ एक आत्मा हो जाता है, वे अभी चार से बचे रहो, ज इतने अन्य पाप मनुष्य करता है, वे देह के बाहर हैं। प्रन्तु वे अभीचार करने वाला अपनी ही देह के विरुद पाप करता है। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवितरात्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है। और तुम्हें परमेश्वर की और से मिला है। तुम अपने नहीं हो। क्योंकि दाम देकर मोल लिये गए हो। इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो। अध्याय साथ उन बातों के विशय जो तुमने लिखी ये अच्छा है कि पुरुष स्त्री को ना चुए। परंतु व्यभीचार के डर से हर एक पुरुष की पत्नी और हर एक स्त्री का पती हो। पती अपनी पत्नी का हक पूरा करे और वैसे ही पत्नी भी अपने पती का। पत्नी को अपनी देह पर अधिकार नहीं पर उसके पती का अधिकार है। वैसे ही पत्नी को भी अपनी देह पर अधिकार नहीं परंतु पत्नी को। तुम्हें एक दूसरे से अलग ना रहो, परन्तु केवल कुछ समय तक आपस की सम्मती से, कि प्रार्थना के लिए अवकाश मिले, और फिर एक साथ रहो, ऐसा ना हो, कि तुम्हारे असयन के कारण शैतान तुम्हें पर्खे, परन्तु मैं जो ये कहता हूं, कि वो अनुमती ह ये ना की आग्या, मैं ये चाहता हूं, कि जैसा मैं हूं, वैसा ही सब मनुष्य हो, परन्तु हर एक को परमेश्वर की ओर से, विशेश वर्दान मिले हैं, किसी को किसी प्रकार का, और किसी को किसी और प्रकार का, परन्तु मैं अभी वाहितों, और विद्वाओं के विशे में कहता हूँ, कि उनके लिए ऐसा ही रहना अच्छा है जैसा मैं हूँ, परन तु यदि वे सयम ना कर सके, तु विवाह करेंगे, क्योंकि विवाह करना कामा तु रहने से भला है, जिनका विवाह हो गया है, उनको मैं नहीं, परन प्रभु आ किया देता है कि पत्नी अपने पती से अलग ना हूँ, और यदि अलग भी हो जाए, तु बिन दूसरा ब्यहा किये रहे, या अपने पती से फिर मेल कर ले, और ना पती अपनी पत्नी को छोड़े, दूसरों से प्रभु नहीं, परन तु मैं ही कहता हूँ, यदि किसी भाई की पत्नी विश्वास ना रख क्योंकि ऐसा पती, जो विश्वास ना रखता हो, वो पत्नी के कारण पवित्र ठहरता है, और एसी पत्नी जो विश्वास नहीं रखती, पती के कारण पवित्र ठहरती है, नहीं तो तुम्हारे लड़के वाले अशुत्य होते, परन्तु अब तो पवित्र है, परन्तु ज तो हमें मेल मिला के लिए बुलाया है क्योंकि हे इस्त्री तू क्या जानती है कि तू अपने पती का उधार करा ले और हे पुरुष तू क्या जानता है कि तू अपनी पतनी का उधार करा ले पर जैसा प्रभु ने हर एक को बाटा है और जैसा परमेश्वर ने हर एक को बुलाया है, वैसा ही वो चले, और मैं सब क्लीस सियाओं में ऐसा ही ठहराता हूं, जो खतना किया हुआ बुलाया गया हूँ, वो खतना रहित ना बने, जो खतना रहित बुलाया गया हूँ, वो खतना ना कराए, ना खतना कुछ है, और ना खतना रहे परंतु परमेश्वर की आग्याओं को मानना ही सब कुछ है हर एक जन जिस दशा में बुलाया गया हो उसी में रहे यदि तू दास की दशा में बुलाया गया हो तो चिंता ना कर परंतु यदि तू स्वतंत्र हो सके तो ऐसा ही काम कर क्योंकि जो दास की दशा में बुलाया गया है वो प्रभु का स्वतंत्र किया हुआ है और वैसे ही जो स्वतंत्रता की दशा में बुलाया गया है वो मसीह का दास है तुम दाम देकर मोल लिये गए हो मनुश्यों के दास ना बनो है भाईयों जो कोई जिस दशा में बुलाया गया हो वो उसी में कोई आग्या मुझे नहीं मिली परंतु विश्वास योग्य होने के लिए जैसी दया प्रभु ने मुझ पर की है उसी के अनुसार सम्मति देता हूं। मेरी समझ में ये अच्छा है कि आजकल कलेश के कारण मनुष्य जैसा है वैसा ही रहे। यदि तेरी पत्नी है तो उससे अलग होने का यत्म ना कर और यदि तेरी पत्नी नहीं तो पत्नी की खोज ना कर परंतु यदि तू ब्याह भी करे तो पाप नहीं और यदि कुवारी ब्याही जाय तो कोई पाप नहीं परंतु ऐसों को शारिरिक दुख होगा और मैं बचाना चाहता हूं। हे भाईूं मैं ये कहता हूं कि समय कम किया गया है। इसलिए चाहिए कि जिनके पत्नी हो वे ऐसे हो मानों उनके पत्नी नहीं। और रोने वाले ऐसे हो मानों रोते नहीं। और आनंद करने वाले ऐसे हो मानों आनंद नहीं करते हैं। और मोल लेने वाले ऐसे हों कि मानों उनके पास कुछ है नहीं और इस संसार के बरतने वाले ऐसे हों कि संसार ही के ना हो ले क्योंकि इस संसार की रीती और व्यवाहा बदलते जाते हैं सो मैं ये चाहता हूँ कि तुम्हें चिंता ना हो अविवाहित पुरुष प्रभु की बातों की चिंता में रहता है कि प्रभु को क्यों कर प्रसन रखे परन्तु विवाहित मनुष्य संसार की बातों की चिंता में रहता है कि अपनी पत्री को किस रीती से प्रसन रखे विवाहिता और अविवाहिता में भी भेद है अविवाहिता प्रभु की जिन्ता में रहती है कि वो देह और आग्मा दोनों में पवित्व परन्तु विवाहिता संसार की जिन्ता में रहती है कि अपने पती को प्रसन रखे ये बात तुम्हारे ही लाब के लिए कहता हूँ, ना कि तुम्हें फसाने के लिए, वरन इसलिए कि जैसा सोता है वैसा ही किया जाए, कि तुम एक चित्त होकर प्रभु की सेवा में लगे रहो, और यदि कोई ये समझे कि मैं अपनी उस कुवारी का हक मार रहा हूँ, जिसकी जवानी ढल चुकी है और प्रियोजन भी होए, तुम जैसा चाहे वैसा करें, इसमें पाप नहीं, वो उसका ब्याहा होने दे, परन्तु जो मन में द्रिड्ड रहता है और उसको प्रियोजन ना हो, वरन अपनी इच्छा पूरी करने में अखिकार रखता हो, और अपने मन म वो बिन ब्याही रखोंगा, वो अच्छा करता है, सो जो अपनी कुमारी का ब्याहा कर देता है, वो अच्छा करता है, और जो ब्याहा नहीं कर देता, वो और भी अच्छा करता है, जब तक किसी स्त्री का पती जीवित रहता है, तब तक वो उससे बंधी हुई है, यदि वैसी ही रहे, तो मेरे विचार में और भी धन्य है, और मैं समझता हूँ कि परमेश्वर का आत्मा मुझ में भी है। हम जानते हैं कि हम सब को ग्यान है, ग्यान घमन डुत्पन करता है, परंतु प्रेम से उन्नती होती है। यदि कोई समझे कि मैं कुछ जानता हूँ, तो जैसा जानना चाहिए, वैसा अब तक नहीं जानता। यदि कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है, तो उसे परमेश्वर पहचानता है। मूर्तों के सामने बली की हुई वस्तुओं को खाने के विशय में हम जानते हैं कि मूरत जगत में कोई वस्तु नहीं और एक को छोड़ और कोई परमेश्वर नहीं। यद्यपी आकाश में और प्रत्वी पर बहुत से ईश्वर कहलाते हैं, जैसा कि बहुत से ईश्वर और बहुत से प्रभू हैं, तो भी हमारे निकरतो एक ही परमेश्वर हैं। अर्थात, पिता, जिसकी ओर से सब वस्थ हुए हैं, हम उसी के लिए हैं और एक ही प्रभू है अर्थात, यीशु मसीह, जिसके द्वारा सब वस्थ हुई और हम भी उसी के द्वारा हैं सब को ये ज्ञान नहीं है परन्तु कितने तो अब तक मूरत को कुछ समझने के कारण मूरतों के सामने बली की हुई को कुछ वस्तु समझ कर खाते हैं और उनका विवेक निर्भल होकर अशुद्ध होता है भूजन हमें परमेश्वर के निकट नहीं पहुंचाता यदि हम ना खाएं तो हमारी कुछ हानी नहीं और यदि खाएं तो कुछ लाव नहीं चोकस्रप ऐसा ना हो कि तुम्हारी ये स्वतंत्रता कहीं निर्भलों के लिए ठोकर का कारण हो जाए यदि कोई तुझ ग्यानी को मूरत के मंदिर में भोजन करते देखे और वो निर्भल जन हो तो क्या उसके विवेक में मूरत के सामने बली की हुई वस्तु के खाने का हियाब ना हो जाएगा इस सुरीती से तेरे ग्यान के कारण वो निर्भल भाई नाश हो जाएगा जिसके लिए मसीह मरा भाईयों का अपराद करने से और उनके निर्भल विवेक को चोड़ देने से तुम मसीह का अपराद करते इस कारण यदि भोजन मेरे भाई को ठोकर खिलाएगा तो मैं कभी किसी रीती से मांच ना खाम कर ना हो कि मैं अपने भाई के ठोकर का कारण बनू क्या मैं स्वतंत्र नहीं क्या मैं प्रेरित नहीं क्या मैंने युशु को जो हमारा प्रभु है नहीं देखा क्या तुम प्रभु में मेरे बनाय हुए नहीं यदि मैं औरों के लिए प्रेरित नहीं तो भी तुम्हारे लिए तो हूँ, क्योंकि तुम प्रभु में मेरी प्रेरिताई पर छाप हो, जो मुझे जाचते हैं, उनके लिए यही मेरा उत्तर है, क्या हमें खाने पीने का अधिकार नहीं? क्या हमें ये अधिकार नहीं कि किसी मसीही बहन को बिहा करके लिए फिरें? जैसा और प्रेरित और प्रभु के भाई और कैफा करते हैं? या केवल मुझे और बरनवास को अधिकार नहीं कि कमाई करना छोड़े? कौन कभी अपनी गिरहे से खाकर सिपाही का काम करता है? कौन कि बारी लगा कर उसका फल नहीं खाता है? कौन भेडों की रखवाली करके उनका दूद नहीं पीता? क्या मैं ये बाते मनुष्य ही की रीती पर बोलता हूं? क्या व्यवस्था भी यही नहीं कहती? क्योंकि मूसा की व्यवस्था में लिखा है कि दाए में चलते हुए बैल का मुहना बांधना? क्या परमिश्वर बैलों ही की चिंता करता है? या विशेश करके हमारे लिए कहता है? हाँ, हमारे लिए ही लिखा गया. क्योंकि उचित है कि जोतने वाला आशा से जोते और दावने वाला भागी होने की आशा से दावनी करे. तो जबकि हमने तुम्हा पर लिए आत्मिक वस्तु में बोई तो क्या ये कोई बड़ी बात है कि तुम्हारी शारिरी कवस्तु की फसल काटे। जब औरों का तुम पर यह अधिकार है तो क्या हमारा इससे अधिक नहोगा। परंतु हम यह अधिकार काम में नहीं लाए। हम सब कुछ सहते हैं कि हमारे द्वारा मसी के सुसमचार की कुछ रोक न हो। क्या तुम नहीं जानते कि जो पवित्र वस्तुों की सेवा करते हैं, वे मंदिर में से खाते हैं और जो वेदी की सेवा करते हैं, वे वेदी के साथ भागी होते हैं। इसी रीती से प्रभू ने भी ठहराया कि जो लोग सुसमाचार सुनाते हैं, उनकी जीविका सुसमाचार से हो। परन्तु मैं इन में से कोई भी बात काम में ना लाया, और मैंने तो ये बातें इसलिए नहीं लिखीं कि मेरे लिए ऐसा किया जाए। क्योंकि इससे तो मेरा मरना ही भला है, कि कोई मेरा घमन वेर्थ ठहराये, और यदि मैं सुसमाचार सुनाओं, तो मेरा कुछ घमन नहीं, क्योंकि ये तो मेरे लिए अवश्य है, और यदि मैं सुसमाचार ना सुनाओं, तो मुझ पर हाय, यदि अपनी इच्छा से ये करता ह तो मजदूरी मुझे मिलती है और यदि अपनी अच्छा से नहीं करता तो भी भंडारी पन मुझे सौपा गया है सो मेरी कौन सी मजदूरी है ये कि सूसमाचार सुनाने में मैं मसी का सूसमाचार सेंथ मेत कर दूँ यहां तक कि सूसमाचार में जो मेरा अधिकार है, उसको मैं पूरी रीती से काम मिलाँ, क्योंकि सबसे स्वतंत्र होने पर भी मैंने अपने आपको सबका दास बना दिया है, कि अधिक लोगों को खीचलाऊं, मैं यहूदियों के लिए यहूदी बना, कि यहूदियों को खीचलाऊं, जो लोग व्यवस्था के आधीन ना होने पर भी व्यवस्था के आधीन बना प्योंने जो व्यवस्था के आधीन है खीच लाओं व्यवस्था हीनों के लिए मैं जो पर्मेश्वर की व्यवस्था से हीन नहीं परन्तु मसीह की व्यवस्था के आधीन है व्यवस्था हीन सा बना कि व्य परंतु मसी की व्यवस्था के आधीन हूँ, व्यवस्था हीन सा बना कि व्यवस्था हीनों को खीच लाओं। मैं निर्बलों के लिए निर्बल सा बना कि निर्बलों को खीच लाओं। मैं सब मनुष्यों के लिए सब कुछ बना हूँ, कि किसी ना किसी रीती से कई एक का उधार करा हूँ और मैं सब कुछ सूसमाचार के लिए करता हूँ, कि औरों के साथ उसका भागी हो जाओ क्या तुम नहीं जानते कि दोड में तो दोडते सभी हैं, परन्तु इनाम एक ही ले जाता है तुम वैसे ही दोडो कि जीतो, और हर एक पहलवान सब प्रकार का सव्यम करता है वे तो एक मुर्जाने वाले मुकुट को पाने के लिए ये सब करते हैं, परन्तु हम तो उस मुकुट के लिए करते हैं, जो मुर्जाने का नहीं इसलिए मैं तो इसी रिती से तौडता हूँ, परन्तु वे ठिकाने नहीं मैं भी इसी रिती से मुक्पों से लड़ता हूँ परन्तु उसकी नाई नहीं जो हवा पीटता हुआ लगता हूँ परन्तु मैं अपनी देह को मारता उटता और वश मेलाता हूँ ऐसा ना हूँ कि औरों को प्रचार करके मैं आप ही किसी रिती से निकम्मा ठहरूँ अध्याय दस हे भाईयों मैं नहीं चाहता कि तुम इस बात से अग्यात रहो कि हमारे सब बापतादे बादल के नीचे थे और सब के सब समुद्र के बीच से पार हो गए सब ने बादल में और समुद्र में मूसा का बप्तिस्मा लिया सब ने एक ही आत्मिक भूजन किया, सब ने एक ही आत्मिक चल पिया क्योंकि वे उस आत्मिक चटान से पीते थे चोन के साथ साथ चलती थी और वो चटान मसीही था परंतु परमेश्वर उन में के बहुत थेरों से प्रसन्न ना हुआ इसलिए वे जंगल में ठेर हो गए दिन में 23,000 मर गए नह canoe हम प्रभू को परखे जैसा उन में से कितनों ने किया और सापों के द्वारा नाश किये गए न तुम कुरकुराओ जिस रीती से उन में से कितने खुरकुराए नाश करने वाले के द्वारा नाश किये गए ये सब बातें जो उन पर पड़ें द्रिश्टांत की रीती पर थी और वे हमारी चेतावनी के लिए जो जगत के अंतिम समय में रहते हैं लिखी कई ही इसलिए जो समस्ता है कि मैं स्थिर हूँ वो चोकस रहे कि कहीं गिर ना पड़े तुम किसी ऐसी परीक्षा में नहीं पड़े जो मनुष्य के सहने से पाहर है परमेश्वर सच्चा है वो तुम्हें सामर्ष से बाहर परीक्षा में न पड़ने देगा वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको इस कारण हे मेरे प्यारो मूर्ती पूजा से बचे रहो मैं बुद्ध हिमान जान कर तुम से कहता हूँ जो मैं कहता हूँ उसे तुम पर्खो वो धन्यवात का कटोरा जिस पर हम धन्यवात करते हैं क्या मसी के लोहु की सह भागिता नहीं वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं क्या वो मसीह की दे की सह भागिता नहीं? इसलिए कि एक ही रोटी है, सो हम भी जो बहुत हैं एक दे हैं, क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में भागी होते हैं, जो शरीर के भाव से इसराइली हैं, उनको देखो, क्या बलिदानों के खाने वाले वेदी के सह भागी नहीं? फिर मैं क्या कहता हूँ? क्या ये कि मूरत का बलिदान कुछ है या मूरत कुछ है? नहीं, वरन ये कि अन्य जाती जो बलिदान करते हैं, वे परमेश्वर के लिए नहीं, परन्तु दुष्टात्माओं के लिए वलिदान करते हैं, मैं नहीं चाहता कि तुम दुष्टात्माओं के सह भागी हो, तुम प्रभू के कटोरे और दुष्टात्माओं के कटोरे दोनों मेश से नहीं पी सकते, तुम प्रभु की मेज और दोश्टात्माँ की मेज दोनों के साज ही नहीं हो सकते। क्या हम प्रभु को रिश्ट दिलाते हैं? क्या हम उससे शक्तिमान हैं? सब वस्तुएं मेरे लिए उचित्तों हैं, परन्तु सब लाभ की नहीं. सब वस्तुएं मेरे लिए उचित्तों हैं, परन्तु सब वस्तुओं से उन्नती नहीं. कोई अपनी ही भलाई को न ढूंदे, परन औरों की. जो कुछ कसाईयों के हाँ बिकता है, वो खाओ. और विव और तुम जाना चाहों, तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ, और विवेक के कारण कुछ ना पूछो, परन्तु यदि कोई तुम से कहे ये तो मूरत की बली की हुई वस्तु है, तो उसी बताने वाले के कारण और विवेक के कारण ना खाओ, मेरा मतलब तेरा विवेक नहीं, परंतुस दूसरे का, भला मेरी स्वतंत्रता दूसरे के विचार से क्यों पर्खी जाए? यदि मैं धन्यवाद करके साजी होता हूँ, तो जिस पर मैं धन्यवाद करता हूँ, उसके कारण मेरी बदनामी क्यों होती है? सो तुम चाहे खाओ, चाहे पीओ, चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो, तुम ना यहूदियों, ना युनानियों, और ना परमेश्वर की कलिसिया के लिए ठोकर के कारण बनो, चैसा मैं भी सब बातों में सब को प्रसन रखता हूँ, और अपना नहीं परंतु बहुतों का लाब ढूनता हूं कि वे उद्धार पाएं। अध्याए ग्यारा तुम मेरी सिचाल चलो जैसा मैं मसीह की सिचाल चलता हूं। हे भाईयों, मैं तुम्हें सराहता हूं, जिसा बातों में मुझे स्परण करते हूं। और जो व्यवहार मैंने तुम्हें सौपतिय हैं, उन्हें धारण करते हूं। सो मैं चाहता हूँ, कि तुम ये जान लो, कि हर एक पुरुष का सिर मसी है, और स्त्री का सिर पुरुष है, और मसी का सिर परमेश्वर है। जो पुरुष सिर ढाके हुए प्रार्थना या भविश्य द्वानी करता है, वो अपने सिर का अपमान करता है। परन्तु जो स्त्री उधाले सिर प्रार्थना या भविश्य द्वानी करती है, वो अपने सिर का अपमान करती है। क्योंकि वो मुंडी होने के वराबर है। यदि स्त्री ओढ़नी ना ओढ़े, तो बाल भी कटाले। यदि इस्तरी के लिए बाल कटाना या मुंडाना लच्चा की बात है, तो ओड़नी ओड़े, हाँ, पुरुष को अपना सिर ढाकना उचित नहीं, क्योंकि वो परमेश्वर का स्वरूप और महिमा है, परंतु इस्तरी पुरुष की महिमा, क्योंकि पुरुष स्तरी से नहीं ह इसलिए स्वर्ग दूतों के कारण इस्तरी को उचित है, कि अधिकार अपने सिर पर रखे, तो भी प्रभु में ना तो इस्तरी बिना पुरुष और ना पुरुष बिना इस्तरी के है, क्योंकि जैसे इस्तरी पुरुष से है, वैसे ही पुरुष इस्तरी के द्वारा है, परन्तु सब वस्तु में परमेश्वर से हैं। तुम अपने आप ही विचार करो। क्या इस्त्री को उखाड़े सिर परमेश्वर से प्रार्थना करना सोहाता है। क्या स्वभावी कृती से भी तुम नहीं जानते। कि यदि पुरुष लंबे बाल रखे तो उसके लिए अप की और ना परमेश्वर की कलीसियाओं की ऐसी रीती है। परन्तु ये आज्या देते हुए मैं तुम्हें नहीं सराहता। इसलिए कि तुम्हारे इकठे होने से भलाई नहीं परंतुहानी होती है क्योंकि पहले तो मैं ये सुनता हूँ कि जब तुम कलीसिया में इकठे होते हो तो तुम में फूट होती है और मैं कुछ-कुछ प्रतीती भी करता हूँ, क्योंकि विधर्म भी तुम्हें अवश्य होंगे, इसलिए कि जो लोग तुम में खरे निकले हैं, वे प्रकट हो जाएं सो तुम जो एक जगा में इकठे होते हो, तो ये प्रभु भोज खाने के लिए नहीं, क्योंकि खाने के समय एक दूसरे से पहले अपना भोज खा लेता है, सो कोई तो भूखा रहता है और कोई मतवाला हो जाता है, क्या खाने पीने के लिए तुम्हारे घर नहीं? या परमेश्वर की कलिसिया को तुछ जानते हो, और जिनके पास नहीं हैं उन्हें लज्जित करते हो, मैं तुमसे क्या कहूं, क्या इस बात में तुम्हारी प्रशंसा करूं, मैं प्रशंसा नहीं करता, क्योंकि ये बात मुझे प्रभू से पहुची और मैंने तुम्हें भी पहुँचा दी क्योंकि प्रभु यिशु ने जिस रात वो पकड़वाया गया रोटी ली और धन्यवाद करके उसे तोड़ी और कहा ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए है मेरे स्मरन के लिए यही किया करो इसी रीती से उसने बियारी के पीछे कटोरा भी लिया और कहा ये कटोरा मेरे लोहु में नई वाचा है जब कभी पियो तुम्हेरे स्मरन के लिए यही किया करो क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो तो प्रभु को जब तक वो ना आये प्रचार करते हो इसलिए जो कोई अनुचित रीथी से प्रभु की रोटी खाए या उसके कटोरे में से पीए वो प्रभु की देहे और लोहु का अपराधी ठहरेगा इसलिए मनुश्य अपने आप को जाच ले और इसी रीथी से इस रोटी में से खाए और इस कटोरे में से पिए क्योंकि जो खाते पीते समय प्रभू की देह को ना पहचाने वो इस खाने और पीने से अपने उपर दंड लाता है इसी कारण तुम में बहुतेरे निर्बल और रोगी है और बहुत से तो सो भी गए यदि हम अपने आपको चांचते तो दंड ना पाते परन्तु प्रभू हमें दंड देकर हमारी तालना करता है इसलिए कि हम संसार के साथ दोशी ना ठहरें इसलिए हे मिरे भाईयों जब तुम खाने के लिए कठे होते हो तो एक दूसरे के लिए ठहरा करो यदि कोई भूखा हो तो अपने घर में खा ले जिससे तुम्हारा इकठा होना दंड का कारण ना हो और शेश बातों को मैं आकर ठीक कर दूँगा अध्याए बारा हे भाईयों मैं नहीं चाहता कि तुम आत्मिक वर्दानों के विशे में अग्यात रहो तुम जानते हो कि जब तुम अन्य जाती थे तो गूंगी मूरतों के पीछे जैसे चलाय जाते थे वैसे चलते थे इसलिए मैं तुम्हें चितानी देता हूँ कि जो कोई परमेश्वर के आत्मा की अगुवाई से बोलता है वो नहीं कहता कि यिशू स्लापित है और ना कोई पवित्र आत्मा के बिना कह सकता है कि यिशू प्रभू है वर्दान तो कई प्रकार के है परंतु आत्मा एक ही है और सेवा भी कई प्रकार की है परंतु प्रभू एक ही है और प्रभावशाली कारिक कई प्रकार के है परंतु परमेश्वर एक ही है जो सब में हर प्रकार का प्रभाव उत्पन करता है किन्तु सब के लाब पहुंचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रखाश दिया जाता है क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धी की बाते दी जाती है और दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ग्यान की बाते है और किसी को उसी आत्मा से विश्वास और किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वर्दान दिया जाता है फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ती और किसी को भविश्य द्वानी की और किसी को आत्माओं की परक और किसी को अनेक प्रकार की भाशा और किसी को भाशाओं का अर्थ बताना परन्तु ये सब प्रभावशाली कार रहे वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वो बांट देता है क्योंकि जिस प्रकार देह तो एक है और उसके अंग बहुत से हैं और उस एक देह के सवंग बहुत होने पर भी सब मिल कर एक ही देह है उसी प्रकार मसीही भी है क्योंकि हम सबने क्या यहूदी हो, क्या यूनानी, क्या दास, क्या स्वतंत्र एक ही आत्मा के द्वारा एक देह होने के लिए बप्तिस्मा लिया और हम सब को एक ही आत्मा पिलाया गया इसलिए कि देह में एक ही अन नहीं परंटु बहुत से हैं यदि पाउं कहे कि मैं हाथ नहीं इसलिए देह का नहीं तो क्या वो इस कारण देह का नहीं और यदि कान कहे कि मैं आँख नहीं इसलिए देह का नहीं तो क्या वो इस कारण देह का नहीं यदि सारी देह आँखी होती तो सुनना कहा होता परंतु सचमुच परमेश्वर में अंगों को अपनी इच्छा के अनुसार एक एक करके देह में रखा है यदि वे सब एक ही अंग होते तो देह कहा होती परंतु अब अंग तो बहुत से हैं परंतु देह एक ही है आँख हाच से नहीं कह सकती कि मुझे तेरा प्रयोजन नहीं और ना सिर्प पाउं से कह सकता है कि मुझे तुम्हारा प्रयोजन नहीं परंतु देह के वे अंग जो औरों से निर्बल देख पड़ते हैं बहुत ही आविश्यक हैं और देह के जिन अंगों को हम आदर के योके नहीं समझते हैं उन्हीं को हम अधिक आदर देते हैं और हमारे शोभा ही अंग और भी बहुत शोभाय मान हो जाते हैं फिर भी हमारे शोभायमान अंगों को इसका प्रियोजन में, परन्तु परमेश्वर ने देह को ऐसा बना दिया है, कि जिस अंग को घटी थी, उसी को और भी बहुत आदर हो, ताकि देह में फूटना पड़े, परन्तु अंग एक दूसरे की बराबर चिंता करे, इसलिए यद कि एक अंग की बढ़ाई होती है, तो उसके साथ सब अंग आनंद बनाते हैं, इसी प्रकार तुम सब मिलकर मसीह की देह हो, और अलग-अलग उसके अंग हो, और परमेश्वर ने कली सिया में अलग-अलग व्यक्ति नियुक्त किये हैं, प्रथम प्रेरे, दूसरे भुष्य का द्वक्ता, तीसरे शिक्षक, फिर सामर्थ के काम करने वाले, फिर जंगा करने वाले, और उपकार करने वाले, और प्रथान और नाना प्रकार की भाशा बोले, क्या सब प्रेरित हैं, क्या सब भविश्य द्वक्ता हैं, क्या सब उप्तेशक हैं, क्या सब सामर्थ के काम करने वाले हैं, क्या सब को चंगा करने का वर्दान मिला है, क्या सब नाना प्रकार की भाशा बोलते हैं, क्या सब अनुबात करते हैं, तुम बड़े से बड़े वर्दानों की धुन में रहो, परन तुम्हें तुम्हें और भी सब से उत्तम मार्ग बताता हूं. अध्याय तेरा प्रेम ना रखूं तो मैं कुछ भी नहीं और यदि मैं अपनी संपून संपत्ति कंगालों को खिला दू या अपनी देह जलाने के लिए दे दू और प्रेम ना रखूं तो मुझे कुछ भी लाब नहीं प्रेम धीरजवन्त है और कृपाल है प्रेम डहा नहीं करता प्रेम अपनी बढ़ाई नहीं करता और फूलता नहीं वो अनरीती नहीं चलता वो अपनी भलाई नहीं चाहता छुझलाता नहीं पुरा नहीं मालता कुकर्म से आनंदित नहीं होता परंतु सत्य से आनंदित होता है वो सब बातें सह लेता है, सब बातों की प्रतीती करता है, सब बातों की आशा रखता है, सब बातों में धीरच रखता है, प्रेम कभी टलता नहीं, भविश्य दुआनिया हों तो समाप्त हो जाएंगी, भाशाए हों तो जाती रहेंगी, ग्यान हो तो मिट जाएगा, क्योंक कि हमारा ग्यान अधूरा है और हमारी भविश्य द्वानी अधूरी परन्तु जब सर्व सित्ह आएगा तो अधूरा मिट जाएगा जब मैं बालक था तो मैं बालकों की नाई बोलता था बालकों का सा मन था बालकों की सी समझ थी परन्तु जब सियाना हो गया तो बालकों की बाते छोड़ती अब हमें तरपण में धुंदला सा दिखाई देता है परन्तों समय आमने सामने देखेंगे इस समय मेरा ग्यान अधूरा है परन्तों समय ऐसी पूरी रीती से पहिचानूंगा जैसा मैं पहिचाना गया हूं परब विश्वास आशा प्रेम ये तीनों का प्रेम है अध्याय चौदे है प्रेम का अनुकरण करो और आत्मिक वर्दानों की भी धुन में रहो विशेश करके ये कि भविश्य द्वानी करो क्योंकि जो अन्य भाशा में बातें करता है वो मनुश्यों से नहीं परन्तु परमेश्वर से बातें करता है इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता क्योंकि वो भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है परन्तु जो भविश्य द्वानी करता है वो मनुश्यों से उन्नती और उक्तेश और शान्ती की बाते कहता है जो अन्य भाशा में बाते करता है वो अपनी ही उन्नती करता है परन्तु जो भविश्य द्वानी करता है वो कली सिया की उन्नती करता है मैं चाहता हूँ कि तुम सब अन्य भाशाओं में बाते करो, परंतु अधिक तर ये चाहता हूँ कि भविश्य द्वाणी करो, क्योंकि यदि अन्याय भाशा बोलने वाला कलीसिया की उन्नती के लिए अनुवाद ना करे, तो भविश्य द्वाणी करने वाला उससे बढ़ कर इसलिए हे भाईयों यदि मैं तुम्हारे पास आकर अन्यानने भाशा में बातें करूं और प्रकाश या ग्यान या भविश्य द्वानी या उब्देश की बातें तुमसे ना कहूं तुम उससे तुम्हें क्या लाब होगा इसी प्रकार यदि निर्जीव वस्तुएं भी जि किसे बासुरी या बीन यदि उनके स्वरों में भेदना हूं तो जो फूंका या बजाया जाता है वो क्यों कर पहचाना जाएगा और यदि तुरही का शब्द साफ ना हूँ तो कौन लड़ाई की लिए तैयारी करेगा ऐसे ही तुम भी यदि जीब से साफ साफ बातें ना कहो तो जो कुछ कहा जाता है वो क्यों कर समझा जाएगा तुम तो हवा से बातें करने ‫वाले ठहरोगे जगत में कितने ही प्रकार की भाषाएं क्यों ना हूँ प्रंतों में से कोई भी बिना अर्थ की ना होगी इसलिए यदि मैं किसी भाषा का अर्थ ना समझूं तो बोलने वाले की दृष्टी में परदेशी ठहरूंगा और बोलने वाला मेरी दृष्टी में परदेशी ठहरेगा इसलिए तुम भी जब आत्मिक वर्दानों की धुन में हो तु ऐसा प्रयत्म करो कि तुम्हारे वर्दानों की उन्नती से कली सिया की उन्नती हो इस कारण जो अन्य भाशा बोले तो वो प्रार्थना करे कि उसका अनुवाद भी कर सके इसलिए यदि मैं अन्य भाशा में प्रार्थना करूं तो मेरी आत्मा प्रार्थना करती है परन्तु मेरी बुद्धी काम नहीं देती तो क्या करना चाहिए? मैं आत्मा से भी प्रार्थना करूंगा और बुद्धी से भी प्रार्थना करूंगा मैं आत्मा से गाऊंगा और बुद्धी से भी गाऊंगा नहीं तो यदि तू आत्मा ही से धन्यवाद करेगा तो फिर अक्यानी तेरे धन्यवाद पर आमीन क्यों कर कहेगा इसलिए कि वो तो नहीं जानता कि तू क्या कहता है तू तो भली भाती से धन्यवात करता है, परंतु दूसरे की उन्नती नहीं होती, मैं अपने परमेश्वर का धन्यवात करता हूँ, कि मैं तुम सबसे अधिक अन्यान्य भाशा में बोलता हूँ, परंतु कलिसिया में अन्य भाशा में दस हजार बाते कहने से ये मुझे और भ बुराई में तो बालक रहो परंतु समझ में सियाने बनो व्यवस्था में लिखा है कि प्रभु कहता है मैं अन्य भाशा बोलने वाले के द्वारा और पराय मुख के द्वारा इन लोगों से बाते करूंगा तो भी वे मेरी ना सुनेंगे इसलिए अन्यान्य भाशाएं विश्वासियों के लिए नहीं परंतु अविश्वासियों के लिए चिन्न है और भविश्य द्वानी अविश्वासियों के लिए नहीं परंतु विश्वासियों के लिए चिन्न है सो यदि कलीसिया एक जगा इकठी हो और सब के सब अन्यान्य भाशा बोलें और अनपढ़े या अविश्वासी लोग भीतर आ जाएं तो क्या वे तुम्हें पागल ना कहेंगे परन्तु यदि सब भविश्य द्वानी करने लगें और कोई अविश्वासी या अनपढ़ा मनुष्य भीतर आ जाए तो सब उसे दोशी ठहरा देंगे और परक लेंगे और उसके मन के भेद प्रकट हो जाएंगे और तब वो मूँ के बल गिरकर परमेश्वर को दंडवत करेगा और मान लेगा कि सच मुच्छ परमेश्वर तुम्हारे बीच में है इसलिए हे भाईयो क्या करना चाहिए जब तुम इखटे होते हो तो हरे के हिरदय में भजन या उकदेश या अन्य भाशा या प्रकाश या अन्य भाशा का अर्थ बताना रहता है सब कुछ आत्मिक उन्नती के लिए होना चाहिए यदि अन्य भाशा में बाते करने हो तो दो-दो या बहुत हो तो तीन-तीन जन बारी-बारी बोले और एक व्यक्ति अनुवात करे परन्तु यदि अनुवात करने वाला नहो तो अन्य भाषा बोलने वाला कलीसिया में शांत रहे और अपने मन से और परमेश्वर से बाते करे भविश्य दुखताओं में से दो वातीन बोले और शेश लोग उनके वचन को पर्खे परन्तु यदि दूसरे पर जो बैठा है कोछे इश्वरी अप्रकाश हो पहला चुप हो जाए क्योंकि तुम सब एक एक करके भविश्य दुआनी कर सकते हो ताकि सब सीखें और सब शांती पाएं और भविश्य दुखताओं की आत्मा भविश्य दुखताओं के वश में है क्योंकि परमेश्वर गडबड़ी का नहीं परंतु शांती का करता है जैसा पवित्र लोगों की सब कलीसियाओं में है स्त्रियां कलीसिया की सभा में चुप रहें क्योंकि उन्हें बाते करने की आग्या नहीं परंतु आधीन रहने की आग्या है जैसा व्यवस्था में लिखा भी है और यदि वे कुछ सीखना चाहें तो घर में अपने अपने पती से पूछें क्योंकि इस्त्री का कलीसिया में बाते करना लज्जा की बात है क्या परमेश्वर का वचन तुम में से निकला या केबल तुम ही तक पहुँचा है यदि कोई मनुष्य अपने आपको भविश्य द्वक्ता या आत्मिक जन समझे तो ये जान ले कि जो बातें मैं तुम्हें लिखता हूँ वे प्रभू की आग्याएं हैं परन्तु यदि कोई ना जाने तो ना जाने सो हे भाईयों भविश्य द्वानी करने की धुन में रहो और अन्य भाषा बोलने से मना ना करो पर सारी बातें सभ्यता और क्रमा नुसार की जाएं अध्याए पंद्रा हे भाईयों मैं तुम्हें वही सू समाचार बताता हूँ जो पहले सुना चुका हूँ जिसे तुमने अंगिकार भी किया था और जिसमें तुम स्थिर्पी हो यदि उस सू समाचार को जो मैंने तुम्हें सुनाया था स्मरन रखते हो तो उसी के द्वारा तुम्हारा उत्थार होता है नहीं तो तुम्हारा विश्वास करना व्यर्थ हुआ इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वही बात पहुचा दी जो मुझे पहुची थी कि पवित्र शास्त्र के वचन के अनुसार यीशू मसी हमारे पापों के लिए मर गया और गाणा गया और पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जी भी उठा और कैफा को तब बारहों को दिखाई दिया फिर पांच सो से अधिक भाईयों को एक साथ दिखाई दिया चिन में से बहुत तेरे अब तक वित्यमान है पर कितने सो गए फिर याकूब को दिखाई दिया तब सब प्रेरितों को दिखाई दिया और सब के बाद मुझको भी दिखाई दिया जो मानो अधूरे दिनों का जन्मा हूँ क्योंकि मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ वरन प्रेरित कहलाने के योग के भी नहीं क्योंकि मैंने परमेश्वर की कलीसिया को सताया था परन्तु मैं जो कुछ भी हूँ परमेश्वर के अनुग्रह से हूँ और उसका अनुग्रह जो मुझ पर हुआ वो व्यर्थ नहीं हुआ परन्तु मैंने उन सबसे बढ़कर परिश्रम भी किया तो भी ये मेरी ओर से नहीं हुआ परन्तू परमेश्वर के अनुगलह से जो मुझ पर था So, चाहे मैं हूँ, चाहे वो हूँ, हम यही प्रचार करते हैं और इसी पर तुमने विश्वास भी किया So, जबकि मसी का ये प्रचार किया जाता है कि वो मरे हुव में से जी उठा तो तुम में से कितने क्यों कर कहते हैं कि मरे हुऊं का पुनुर्थान है ही नहीं यदि मरे हुऊं का पुनुर्थान ही नहीं तो मसी भी नहीं जी उठा और यदि मसी नहीं जी उठा तो हमारा प्रचार करना भी व्यर्थ है और तुम्हारा विश्वास भी वियर्थ है यदि परमेश्वर ने मसी़ को नहीं जिलाया और यदि मरे हुए नहीं जी उठते तो हम परमेश्वर के जूटे गवाह ठेरे क्योंकि हमने परमेश्वर के विशreck में ये गवाही दी के उसमें मसी़ को जिलादिया और यदि मुर्दे नहीं जी उठते तो मसी भी नहीं जी उठा और यदि मसी नहीं जी उठा तो तुम्हारा विश्वास व्यर्थ है और तुम अब तक अपने पापों में भसे हो परन जो मसी में सो गए हैं वे भी नाशुए यदि हम केवल इसी जीवन में मसीह से आशा रखते हैं तो हम सब मनुष्यों से अधिक अभागे हैं परन्तु सचमुच मसीही मुर्दों में से ची उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ क्योंकि जब मनुष्य के द्वारा मृत्यों आई तो मनुष्य ही के द्वारा मरे हुँँ का पुनरुथ्थान भी आया और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसा ही मसीही में सब चिलाए जाएंगे परन्तु हर एक अपनी अपनी बारीज से पहला फल मसी फिर मसी के आने पर उसके लोग इसके बाद अंत होगा उस समय वो सारी प्रधानता और सारा अधिकार और सामर्थ कांत करके राज्जी को परमेश्वर पिता के हाथ में सौप देगा क्योंकि जब तक कि वो अपने बैरियों को अपने पाउं तले ना ले आए तब तक उसका राज्जी करना अवश्य है सबसे अंतिम बैरी जो नाश किया जाएगा वो मृत्यू है क्योंकि परमेश्वर ने सब कुछ उसके पाउं तले कर दिया है परन्तु जब वो कहता है कि सब कुछ उसके आधीन कर दिया गया है तो प्रत्यक्ष है कि जिसने सब कुछ उसके आधीन कर दिया वो आप अलग रहा और जब सब कुछ उसके आधीन हो जाएगा तो पुत्र आप भी उसके आधीन हो जाएगा जिसने सब कुछ उसके आधीन कर दिया ताकि सब में परमेश्वर ही सब कुछ हो नहीं तो जो लोग मरे हूँ के लिए बबतिस्मा लेते हैं वे क्या करेंगे? यदि मुर्दे जी उठते ही नहीं तो फिर क्यों उनके लिए बबतिस्मा लेते हैं? और हम भी क्यों हर घड़ी जोखी में पड़े रहते हैं? हे भाईो, मुझे उस खमंड की सहुं तो मुझे क्या लाब हुआ, यदि मुर्दे जिलाए नहीं जाएंगे, तो आओ, खाएं, पिएं, क्योंकि कल तो मरी जाएंगे, थो खाना खाना, बुरी संगती अच्छे चलित्र को बिगार देती है, धर्म के लिए जाग उठो और पाप ना करो, क्योंकि कितने ऐसे हैं जो परमेश्वर को नहीं जानते हैं, मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूँ, अब कोई ये कहेगा कि मुर्दे किस रीती से जी उठते हैं, और कैसी देह के साथ आते हैं, हे निर्बुद्धी, जो कुछ तू बोता है, जब तक वो ना मरे जिलाया नहीं जाता है और जो तू बोता है, वो ये देह नहीं जो उत्पन होने वाली है, परंतू निरादाना है, चाहे गेहूं का, चाहे किसी और अनाच का, पर परमेश्वर अपनी इच्छा के अनुसार उसको देह देता है, और हर एक बीच को उसकी विशेश देह, सब शरीर एक सरीखे नहीं परंतू मनुश्यों का शरीर और है, पश्यों का शरीर और है, पक्षियों का शरीर और है, मचलियों का शरीर और है, सुर्गिये देह हैं और पार्थिव देह भी हैं, परंतू सुर्गिये देहूं का तेज और है, और पार्थिव का और, सुरे का तेज और है, चांद का ते जोर है क्योंकि एक तारे से दूसरे तारे के तेज में अंतर है मुर्दों का जी उठना भी ऐसा ही है शरीर नाश मान दशा में बोया जाता है और अविनाशी रूप में जी उठता है वो अनादर के साथ बोया जाता है और तेज के साथ जी उठता है निर्बलता के साथ बोया के स्वाभाविक दहे है तो आत्मिक दहे भी है ऐसा ही लिखा भी है कि प्रथा मनुष्य अर्थात आदम जीवित प्राणी बना और अंतिम आदम जीवंदायक आत्मा बना परन्तु पहले आत्मिक ना था पर स्वाभाविक था इसके बाद आत्मिक हुआ प्रथम मनुष्य धर्ती से अर्थात मिट्टी का था दूसरा मनुष्य स्वर्गिये है जैसे वो मिट्टी का था वैसे ही और मिट्टी के हैं जैसा वो स्वर्गिये है वैसे ही और भी स्वर्गिये हैं जैसे हमने उसका रूप जो मिट्टी का था धारन किया वैसे ही उस स्वर्गिये का रूप भी धारन करेंगे हे भाईो मैं ये कहता हूँ कि मांस और लोहू परमेश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं हो सकते और ना विनाश अविनाशी का अधिकारी हो सकता है देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ कि हम सब तो नहीं सोएंगे परंतु सब बदल जाएंगे और ये क्षण भर में पलक मारते ही पिछली तुरी फूंकते ही होगा क्योंकि तुरी फूंकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम पदल जाएंगे क्योंकि अवश्य है कि ये नाशमान दे अविनाश को पहन ले और ये मरनहार दे अमरता को पहन ले और जब ये नाशमान अविनाश को पहन लेगा और ये मरनहार अमरता को पहन लेगा तब वो वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा कि जये ने मृत्यू को निगल लिया हे मृत्यू तेरी जये कहा रही हे मृत्यू तेरा डंक कहा रहा मृत्यू का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है पलंतु परमेश्वर का धन्यवाद हूँ जो हमारे प्रभु यिशु मसी के द्वारा हमें जैवंत करता है सोहे मेरे प्रिये भाईउं द्रेट और अठल रहो और प्रभु के काम में सरवता बढ़ते जाओ क्योंकि ये जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभु में व्यर्थ नहीं है अध्याय सोला अब उस चंदे के विशे में जो पवित्र लोगों के लिए किया जाता है जैसी आग्या मैंने गलतिया की कलिसियाओं को दी वैसा ही तुम भी करो सब्ता के पहले दिन तुम में से हर एक अपनी आमदनी के अनुसार कुछ अपने पास रख छोड़ा करे कि मेरे आने पर चंदा ना करना पड़े और जब मैं आऊंगा तो जिने तुम चाहोगे उन्हें मैं चिठियां देकर भेश दूँगा कि तुम्हारा दान यरुशलेम पहुँचा दे और यदि मेरा भी जाना उचित हुआ और शरद रितू तुम्हारे यहां काटू तब चे सोर मेरा जाना हो उसोर तुम मुझे पहुचा दो क्योंकि मैं अब मार्क में तुमसे भेंट करना नहीं चाहता परन्तु मुझे आचा है कि यदि प्रभु चाहे तो कुछ समय तक तुम्हारे साथ रहूंगा परन्तु मैं पेंतिकुस तक इफुसुस में रहूंगा क्योंकि मेरे लिए एक बड़ा और उपयोगी द्वार खुला है और विरोधी बहुत से हैं यदि तीमूत ही उस आ जाएं तो देखना कि वो तुम्हारे यहां निडर रहे क्योंकि वो मेरी नाई प्रभु का काम करता है इसलिए कोई उसे तुछ ना जाने परन्तु उसे कुशल से इस ओर पहुँचा देना कि मेरे पास आ जाए क्योंकि मैं उसकी बाठ जो रहा हूं कि वो भाईयों के साथ आए और भाई अब पुलोस से मैंने बहुत विनिती की कि तुम्हारे पास भाईयों के साथ जाए परन्तु उसने इस समय जाने की कुछ भी इच्छा ना की पर जब अवसर पाएगा तब आजाएगा चाकते रहो विश्वास में स्थिर रहो पुरुशार्थ करो बलवन्त हो जो कुछ करते हो प्रेम से करो हे भाईयों तुम इस्थिफ नास के घराने को जानते हो कि वे अखिया के पहले फल है और पवित्र लोगों की सेवा के लिए तयार रहते हैं सुमय तुमसे विनिती करता हूँ कि ऐसों के आधीन रहो वरन हर एक के जो इस कान में परिश्वमी और सह कर्मी है और मैं इस्थिफ नास और फर्तुनातुस और अखई कुस के आने से आनन्दित हूँ क्योंकि उन्होंने तुम्हारी घटी पूरी की है और उन्होंने मेरी और तुम्हारी आत्मा को चैन दिया है इसलिए ऐसों को मानो आसिया की कलीसियाओं की ओर से तुमको नमस्का अकविला और प्रिस्का का और उनके घर की कलीसियों का भी तुमको प्रभु में बहुत बहुत नमस्का सब भाईयों का तुमको नमस्कार पवित्र चुम्बन से आफस में नमस्कार करू मुझ पॉलुस का अपने हाथ का लिखा हुआ नमस्कार यदि कोई प्रभू से प्रेम ना रखे तो वो स्रापित हो हमारा प्रभू आने वाला है प्रभू यिशु मसी का अनुग रहे तुम पर होता रहे मेरा प्रेम मसी ही यिशु में तुम सब से रहे आमीन कुरिंथियों के नाम पॉलुस प्रेरित की दूसरी पत्री अध्याए 1 पॉलुस की ओर से जो परमेशवर की इच्छा से मसीह यिशु का प्रेरित है और भाई तीमू थियुस की ओर से परमेशवर की उस कलीसिया के नाम जो कुरिंथुस में है और सारे अख्या के सब पवित्र लोगों के नाम हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु यिशु मसी की ओर से तुम्हें अनुग्रह और शान्ती मिलती रहे हमारे प्रभु यिशु मसी के परमेश्वर और पिता का धन्यवात हो चुतया का पिता और सब प्रकार की शान्ती का परमेश्वर है वो हमारे सब क्लेशों में शान्ती देता है ताकि हम उस शान्ती के कारण जो परमेश्वर हमें देता है उन्हें भी शान्ती दे सकें जो किसी प्रकार के क्लेश में हो क्योंकि जैसे मसीह के दुख हमको अधिक होते हैं वैसे ही हमारी शानती भी मसीख के द्वारा अधिक होती है, यदि हम क्लेश पाते हैं तो ये तुम्हारी शानती और उत्धार के लिए है, और यदि शानती पाते हैं तो ये तुम्हारी शानती के लिए है, जिसके प्रभाव से तुम धीरच के साथ उन क्लेशों को सह लेते हो जिने हम भी सहते हैं हमारी आशा तुम्हारे विशे में द्रिड है क्योंकि हम जानते हैं कि तुम जैसे दुखों के वैसे ही शान्ती के भी सहभागी हो हे भाईयों, हम नहीं चाहते कि तुम हमारे उस क्लेश से अनजान रहो जो आसिया में हम पर पड़ा कि ऐसे भारी बोज से दब गए थे, जो हमारी सामर्थ से बाहर था, यहां तक कि हम जीवन से भी हात धो बैठे थे वरन हमने अपने मन में समझ लिया था, कि हम पर मृत्यू की आज्या हो चुकी है, कि हम अपना भरोसा ना रखें, वरन परमेश्वर का जो मरे हुओं को जिलाता है उसी ने हमें ऐसी बड़ी मृत्यू से बचाया और बचाएगा, और उससे हमारी ये आशा है, कि वो आगे को भी बचाता रहेगा और तुम भी मिलकर प्रार्थना के द्वारा हमारी सहायता करोगे, कि जो वर्दान बहुतों के द्वारा हमें मिला, उसके कारण बहुत लोग हमारी ओर से धन्यवाद करें क्योंकि हम अपने विवेक के इस गवाही पर घमंड करते हैं, कि जगत में और विशेश करके तुम्हारे बीच, हमारा चरित्र परमेश्वर के योग्ये ऐसी पवित्रता और सच्चाई सहित था, जो शारी रिक्यान से नहीं, परंतु परमेश्वर के अनुग्रह के साथ थ हम तुम्हें और कुछ नहीं लिखते हैं, केवल वो जो तुम पढ़ते या मानते भी हो, और मुझे आशा है कि अंत तक भी मानते रहोगे, जैसा तुम में से कितनों ने मान लिया है, कि हम तुम्हारे घमंड का कारण हैं, वैसे तुम भी प्रभु यिशु के दिन हमारे ल मा की दुनिया को जाओं, और फिर मा की दुनिया से तुम्हारे पास आओं, और तुम मुझे यहुदिया की ओर कुछ तूर तक पहुचाओ, इसलिए मैंने जो ये इच्छा की थी, तो क्या मैंने चंचलता दिखाई, या जो करना चाहता हूं, क्या शरीर के अनुसार करना कि मैं बात में हाँ हाँ भी करूं और नहीं नहीं भी करूं, परमेश्वर सच्चा गवाह है कि हमारे उस वचन में जो तुम से कहा हाँ और नहीं, दोनों पाई नहीं जाती, क्योंकि परमेश्वर का पुत्र यिशु मसीह, जिसका हमारे द्वारा अर्थात मेरे और सिल्व बन нос और दिमुल्थ ही उसके दोरा तुम्हारे बीच में प्रचार हुआ उसमें हां और नहीं दोनों ना थे परंग तू उसमें हां ही हां हुई क्योंकि प्रमेश्वर के जितनी प्रतिग्याय हैं वे सब उसी में हां के साथ है इसलिए उसके दोरा आमीन भी हुई कि हमारे द्वारा परमेश्वर की महिमा हूँ और जो हमें तुम्हारे साथ मसीह में द्रिड करता है और जिसने हमें अभिशेक किया वही परमेश्वर है जिसने हम पर छाप भी कर दी है और बयाने में आत्मा को हमारे मनों में दिया मैं परमेश्वर को गवा करता हूं की मैं अब तक कुरिंथुस में इसलिए नहीं आया कि मुझे तुम पर तरसाता था यम नहीं कि हम विश्वास के विशय में तुम पर प्रबता जताना चाहते हैं परन्तु तुम्हारे आनंद में सहायक है क्योंकि तुम विश्वासी से स्थिर रहते हो अध्याई दो मैंने अपने मन में यही ठान लिया था कि फिर तुम्हारे पास उदास हो करना हूँ क्योंकि यदि मैं तुम्हें उदास करूँ तो मुझे आनंद देने वाला कौन होगा केवल वही जिसको मैंने उदास किया और मैंने यही बात तुम्हें इसलिए लिखी कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरे आने पर जिन से आनंद बिलना चाहिए मैं उनसे उदास हूँ क्योंकि मुझे तुम सब पर इस बात का भरोसा है कि जो मेरा आनंद है वही तुम सब का भी है बड़े कलेश और मन के कश्ट से मैंने बहुत आसु बहा बहा कर तुम्हें लिखा इसलिए नहीं कि तुम उदास हो परंग तु इसलिए कि तुम उस बड़े प्रेम को जान लो जो मुझे तुम से है और यदि किसी ने उदास किया है तु मुझे ही नहीं वरंग कि उसके साथ बहुत कड़ाई ना करू कुछ-कुछ तुम सब को भी उदास किया है ऐसे जन के लिए ये दंग जो भाईयों में से बहतों ने दिया बहुत है इसलिए इससे ये भला है कि उसका अपराद क्षमा करो और शान्ती दो ना हो कि ऐसा मनुष्य बहुत उदासी में टूप जाए इस कारण मैं तुम से विनिदी करता हूं कि उसको अपने प्रेम का प्रमान दो क्योंकि मैंने इसलिए भी लिखा था कि तुम्हें परकलूं कि सब बातों के मानने के लिए तैयार हो की नहीं जिसका तुम कुछ ख्षमा करते हो उसे मैं भी ख्षमा करता हूं क्योंकि मैंने भी जो कुछ ख्षमा किया है यदि किया हो तो तुम्हारे कारण मसीह की जगे में होकर ख्षमा किया है कि शैतान का हम पर दाउना चले क्योंके हम उसकी युक्तियों से अनजान नहीं और जब मैं मसीह का सूसा मचार सुनाने को द्रुआस में आया और प्रभू ने मिरे लिए एक द्वार खोल दिया तो मेरे मन में चैन ना मिला का धन्यवाद हो जो मसीह हमें सदा हमको जय के उत्सव में लिए फिरता है और अपने ज्यान का सुगंध हमारे द्वारा हर जगह पहलाता है क्योंके हम परमेश्वर के निकट उध्धार पाने वालूं और नाश होने वालूं दोनों के लिए मसीह के सुगंध है कितनों के लिए तो मरने के निमित मृत्यु की गंध और कितनों के लिए जीवन के निमित जीवन की सुगंध और इन बातों के योग्य कौन है क्योंकि हम उन बहुतों के समान नहीं, जो परमेश्वर के वचन में मिलावट करते हैं, परन्तु मन की सच्चाई से और परमेश्वर की ओर से परमेश्वर को उपस्थित जान कर मसीह हमें बोलते हैं. अध्यायतीन क्या हम फिर अपनी बढ़ाई करने लगे, या हमें कितनों की नाई सिफारिश की पत्रियां तुम्हारे पास लानी या तुमसे लेनी हैं? हमारी पत्री तुम ही हूँ, जो हमारे हिर्दयों पर लिखी हुई है, और उसे सब मनुष्य पहिचानते और पढ़ते हैं, ये प्रकट है कि तुम मसीह की पत्री हूँ, जिसको हमने सेवकों की नाई लिखा, और जो सियाही से नहीं, परन्तु जीवते परमेश्वर के आत् अधर की पठियों पर नहीं, परन्तु हिर्दय की मान सुरूपी पठियों पर लिखी है, हम मसीह के द्वारा परमेश्वर पर ऐसा ही भरोसा रखते हैं, ये नहीं कि हम अपने आप से इस योग्य हैं, कि अपनी और से किसी बात का विचार कर सकें, पर हमारी योग्यता परम परमेश्वर की ओर से है, जिसने हमें नई वाचा के सेवक होने के योग्य भी किया, शब्द के सेवक नहीं, वरन आत्मा के, क्योंकि शब्द मारता है, पर आत्मा जिलाता है। और यदे मृत्यू की वो वाचा, जिसके अक्षर पत्थरों पर खोदे गए थे, यहां तक तेजोमाई हुई, कि मूसा के मूपर के तेज के कारण जो खटता भी जाता था, इसराइल उसके मूपर द्रिष्टी नहीं कर सकते थे, तो आत्मा की वाचा और भी तेजोमाई क् क्योंकि जब तोशी ठहराने वाली वाचा तेजोमाई थी, तो धर्मी ठहराने वाली वाचा और भी तेजोमाई क्यों ना होगी, और जो तेजोमाई था, वो भी उस तेज के कारण, जो उससे बढ़ कर तेजोमाई था, कुछ तेजोमाई ना ठहरा, क्योंकि जब वो जो घ घटता जाता था ते जो मैं था तो वो जो स्थिर रहेगा और भी ते जो मैं क्यों ना होगा। सो ऐसी आशा रखकर हम हियाव के साथ बोलते हैं मूसा की नाई नहीं जिसने अपने मुम पर परदा डाला था ताके इस्राइली उस घटने वाली वस्तु के अंत को न देखें। परंतु वे मति मंद हो गए क्योंकि आज तक पुराने नियम के पढ़ते समय उनके हृदयों पर वही परदा पड़ा रहता है पर वो मसीह में उठ़ जाता है और आज तक जब कभी मूसा की पुस्तक पढ़ी जाती है तो उनके हृदय पर परदा पड़ा रहता है परन्तु जब कभी उनका हृदय प्रभू की ओर फिरेगा तब वो परदा उठ जाएगा प्रभू तो आत्मा है और जहां कहीं प्रभू का आत्मा है वहां स्वत अंत्रता है परन्तु जब हम सब के उगाडे चेहरे से प्रभू का प्रता इस प्रकार प्रकट होता है जिस प्रकार दरपण में तो प्रभू के द्वारा जो आत्मा है हम उसी तेजस्पी रूप में अंश अंश करके बदलते जाते हैं अध्याय चार इसलिए जब हम पर ऐसी दया हुई के हमें ये सेवा मिली तो हम हियाव नहीं छोड़ते परन्तु हमने लज्जा के गुप्त कामों को त्याग दिया और न चतुराई से चलते और न परमेश्वर के वचन में मिलावट करते हैं परन्तु सत्य को प्रकट करके परमेश्वर के सामने हर एक मनुष्य के विवेक में अपनी भलाई बैठाते हैं परन्तु यदि हमारे सुसमाचार पर परदा पड़ा है तो वो नाश होने वालों ही के लिए पड़ा है और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुध्ध को इस संसार के इश्वर ने अंधी कर दी है ताकि मसीह जो परमेश्वर का प्रती रूप है उसके तेजो मैं सुसमाचार का प्रकाश उन पर न चमके क्योंकि हम अपने को नहीं परन्तु मसी यश्व को प्रचार करते हैं कि वो प्रभू है और अपने विशे में ये कहते हैं कि हम येश्व के कारण तुम्हारे सेवक हैं इसलिए कि परमेश्वर ही है जिसने कहा कि अंधकार में से जोती चमके और वही हमारे हिरदयों में चमका कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की जयोती येशू मसी के चेहरे से प्रकाश मान हो परन तु हमारे पास ये धन मिट्टी के बर्तनों में रखा है कि ये असीम सामर्द हमारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर की ओर से ठहरे हम चारों और से कलेश तो भोगते हैं, पर संकट में नहीं पड़ते निरुपाय तो हैं, पर निराश नहीं होते सताय तो जाते हैं, पर त्यागे नहीं जाते गिराय तो जाते हैं, पर नाश नहीं होते हम यीशु की मृत्यु को अपनी देह में हर समय लिये फिरते हैं कि यीशु का जीवन भी हमारी देह में प्रगट हो क्योंकि हम जीते जी, सरवदा यीशु के कारण मृत्यु के हाथ में सौपे जाते हैं कि यीशु का जीवन भी हमारे मरन हर शरीर में प्रगट हो सो मृत्यू तो हम पर प्रभाव डालती है और जीवन तुम पर और इसलिए कि हम में वही विश्वास की आत्मा है जिसके विश्य में लिखा है कि मैंने विश्वास किया इसलिए मैं बोला सो हम भी विश्वास करते हैं इसी लिए बोलते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि जिसने प्रभु येशु को चिलाया वही हमें भी येशु में भागी जानकर चिलाएगा और तुम्हारे साथ अपने सामने उपस्तित करेगा क्योंकि सब वस्तुएं तुम्हारे लिए हैं दियाव नहीं छोड़ते, यद भी हमारा बाहरी मनुषत्व नाश भी होता जाता है, तो भी हमारा भीतरी मनुषत्व दिन प्रतिदिन नया होता जाता है। क्योंके हमारा पल भर का हलका सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और अनंत महिमा उत्पन करता जाता है और हम तो देखी हुई वस्तूओं को नहीं परंतु अन देखी वस्तूओं को देखते रहते हैं क्योंकि देखी हुई वस्तुएं थोड़े ही दिन की हैं, परन्तु अन्देखी वस्तुएं सदा बनी रहती हैं। अध्याई पांच क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा प्रिथ्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया चाएगा, तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा, जो हाथों से बना हुआ घर नहीं, परन्तु चेरस्थाई है। इसमें तो हम कहरते और बड़ी लालसा रखते हैं कि अपने स्वर्गिय घर को पहनने, कि इसके पहनने से हम नंगे ना पाए जाएं। और हम इस टेरे में रहते हुए बोज से दबे कहरेते रहें क्योंकि हम उतारना नहीं वरन और पहनना चाहते हैं। ताकि वो जो मरनहार है जीवन में ढूप जाए। और जिसने हमें इसी बात के लिए तयार किया है, वो परमेश्वर है, जिसने हमें बयाने में आत्मा भी दिया है। सो हम सदा, दाढ़स बांधे रहते हैं, और ये जानते हैं कि जब तक हम देह में रहते हैं, तब तक प्रभु से अलग हैं। क्योंकि हम रूप को देख कर नहीं, पर विश्वास से चलते हैं, इसलिए हम डाढ़स पांधे रहते हैं, और देह से अलग होकर प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं। इस कारण हमारे मन की उमंग ये है कि चाहे साथ रहें, चाहे अलग रहें, हम उसे भाते रहें। क्योंकि अवश्य है कि हम सब का हाल मसीह के नियायासन के सामने खुल जाए। कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला, जो उसने दिह के द्वारा किये हों, पाए। सो प्रभु का भाय मान कर हम लोगों को समझाते हैं, और परमेश्वर पर हमारा हाल प्रगठ है। और मेरी आशा ये है कि तुम्हारे विवेक पर भी प्रकट हुआ होगा। हम फिर भी अपनी बढ़ाई तुम्हारे सामने नहीं करते हैं। वरन हम अपने विशे में तुम्हें घमंड करने का आवसर देते हैं। कि तुम उन्हें उत्तर ना दे सको, जो मन पर नहीं वरन दिखावटी बातों पर घमंड करते हैं। यदि हम बेसुद हैं, तो परमेश्वर के लिए। और यदि चैतन्य हैं, तो तुम्हारे लिए। क्योंकि मसीह का प्रेम हमें विवश कर देता है। इसलिए कि हम ये समझते हैं, कि जब एक सब के लिए मरा, तो सब मर गए। और वो इस निमित्त सब के लिए मरा, कि जो जीवित हैं, वे आगे को अपने लिए न जीए। परन्तु उसके लिए, जो उनके लिए मरा, और फिर जी उठा। सो अब से हम किसी को सरीर के अनुसार न समझेंगे। और यदि हमने मसी को भी सरीर के अनुसार जाना था, तो भी अब से उसको ऐसा नहीं जानेंगे। सो यदि कोई मसी में है, तो वह नई स्रिष्टी है। पुरानी बाते बीद गई, देखो वे सब नई हो गई। और सब बाते परमेश्वर की ओर से है, जिसने मसी के द्वारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया। और मेल मिलाप की सेवा हमें सौप दी है। अर्थात परमेश्वर ने मसी में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया। और उनके अपराधों का दोस उन पर नहीं लगाया। और उसने मेल मिलाप का वच्चन हमें सौप दिया है। सो हम मसीह के राजदूत हैं, मानो परमेश्वर हमारे द्वारा समझाता है, हम मसीह की ओर से निवेदन करते हैं, कि परमेश्वर के साथ मेल मिलाप कर लो, जो पाप से अग्यात था, उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया, कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिक्ता बन अध्याएच्छे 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 वे मेरे लोग होंगे इसलिए प्रभु कहता है क्यों उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध वस्तु कमच्छो तो मैं तुम्हें ग्रहन करूंगा और तुम्हारा पिता होंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगे ये सर्व शक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है अध्याय साथ सो हे प्यारो जबके ये प्रतिज्याएं हमें मिली हैं तो आओ हम अपने आपको शरीर और आत्मा की सब मलिन्ता से शुद्ध करें और परमेश्वर का भय रखते हुए पवित्रता को सिध्ध करें हमें अपने हिर्दय में जगा दो हमने ना किसी से अन्याय किया ना किसी को बिगाड़ा और ना किसी को ठगा मैं तुम्हें दोशी ठहराने के लिए यह नहीं कहता क्योंकि मैं पहले ही कह चुका हूँ कि तुम हमारे हिर्दय में ऐसे बस गए हूँ कि हम तुम्हारे साथ मरने जीने के लिए तैयार है मैं तुमसे बहुत ही आप के साथ बोल रहा हूँ मुझे तुम पर बड़ा खमंट है मैं शांती से भर गया अपने सारे क्लेश में मैं आनंद स्याती भरपूर रहता हूँ क्योंकि जब हम मकी दुनिया में आये तब भी हमारे शरीर को चैन नहीं मिला परन्तु हम चारों ओर से क्लेश पाते थे बाहर लडाईयां थी भीतर भयंकर बाती थी तो भी दोनों को शांती देने वाले परमेश्वर ने तितुस के आने से हमको शांती दी और ना केवाल उसके आने से परन्तु उसकी उस शांती से भी जो उसको तुम्हारी और से मिली थी और उसने तुम्हारी लालसा और तुम्हारे दुख और मेरे लिए तुम्हारी धुन का समचार हमें सुनाया जिससे मुझे और भी आनंद हुआ क्योंकि यद्दपी मैंने अपनी पत्नी से तुम्हें शोकित किया परंतु उससे पच्टाता नहीं जैसा कि पहले पच्टाता था क्योंकि मैं देखता हूँ कि उस पत्नी से तुम्हें शोक तो हुआ परंतु वो थोड़ी देर के लिए था अब मैं आनंदित हूँ पर इसलिए नहीं कि तुमको शोक पहुँचा वरन इसलिए कि तुमने उस शोक के कारण मन फिराया क्योंकि तुम्हारा शोक परमेश्वर के इच्छा के अनुसार था कि हमारी ओर से तुम्हें किसी बात में हानी ना पहुँचे क्योंकि परमेश्वर भक्ती का शोक ऐसा पश्यताप उत्पन करता है जिसका परिणाम उत्धार है और फिर उससे पच्छताना नहीं पड़ता परंतु सांसारिक शोक मृत्य उत्पन करता है सो देखो इसी बात से कि तुम्हें परमेश्वर भक्ती का शोक हुआ तुम में कितनी उत्तेजना और प्रतियुत्तर और रिस और लालसा और धुम्ड और पल्टा लेने का विचार उत्पन हुआ तुमने सब प्रकार से ये सिद्ध कर दिखाया कि तुम इस बात में निर्दो किया गया परन्तु इसलिए कि तुम्हारी उत्तेजना जो हमारे लिए है वो परमेश्वर के सामने तुम पर प्रगट हो जाए इसलिए हमें शान्ति हुई और हमारी इस शान्ति के साथ तितुस के आनंद के कारण और भी आनंद हुआ क्योंकि उसका जी तुम सब के कारण ह कि यदि मैंने उसके सामने तुम्हारे विशे में कुछ खमण दिखाया तो लच्चित नहीं हुए परंतु जैसे हमने तुमसे सब बातें सच-सच कह दी थी वैसे ही हमारा खमण दिखाना ते तुसके सामने भी सच निकला और जब उसको तुम सब के आग्याकारी होने का कि क्योंकर तुमने डरते और कापते हुए उससे मेट की तो उसका प्रेम तुम्हारी ओर और भी भड़ता जाता है। मायानंद करता हूँ कि तुम्हारी ओर से मुझे हर बात में दाढ़स होता है। अध्याए आठ अभे भाईयों हम तुम्हे परमेश्वर के उससनुक्रह का समचार देते हैं। जो मकी दुनिया की कलीसियाओं पर हुआ है। कि कलेश की बड़ी परिक्षा में उनके बड़े आनंद और भारी कंगालपन के बढ़ जाने से उनकी उधारता बहुत बढ़ गई। उनके विशे में मेरी ये गवाही है कि उन्होंने अपनी सामर्थ भर वरन सामर्थ से भी बाहर मन से दिया। इस दान में और पवित्र लोगों की सेवा में भागी होने के अनुग्रह के विशे में हमसे बार बार बहुत बिनती की। जैसी हमने आशा की थी वैसी ही नहीं वरन उन्होंने प्रभु को फिर परमेश्वर की इच्छा से हमको भी अपने तई दे दिया। इसलिए हमने तितुस को समझाया कि जैसा उसने पहले आरंभ किया था वैसा ही तुम्हारे बीच में इस दान के काम को पूरा भी कर ले। सुजैसे हर बात में अर्थात, विश्वास, वचन, ग्यान और सब प्रकार के यत्र में और उस प्रेम में जो हम से रखते हो बढ़ते जाते हो। वैसे ही इस तान के काम में भी बढ़ते जाओ। मैं आज्या की रिती पर तो नहीं। परंतु औरों के उत्सहा से तुम्हारे प्रेम की सच्चाई को परखने के लिए कहता हूँ। तुम हमारे प्रभु येशु मसी का अनुक्रह चानते हो। कि वो धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया। ताकि उसके कंगाल हो जाने से तुम धनी हो जाओ। और इस बात में मेरा विचार यही है क्योंकि ये तुम्हारे लिए अच्छा है जो एक वर्ष से ना तो केवल इस काम को करने ही में। परंतु इस बात के चाहने में भी प्रथम हुए थे। इसलिए अब ये काम पूरा करो कि जैसा इच्छा करने में तुम तैयार थे। वै ऐसा ही अपनी अपनी पूजी के अनुसार पूरा भी करो क्योंकि यदि मन की तैयारी हो तो दान उसके अनुसार ग्रहन भी होता है जो उसके पास है ना कि उसके अनुसार जो उसके पास नहीं। ये नहीं कि औरों को चैन और तुमको क्लेश मिले। परंतु बराबरी के वि गटी में काम आए के बराबरी हो जाए जैसा लिखा है कि जिसने बहुत बटोरा उसका कुछ अधिक न निकला और जिसने थोड़ा बटोरा उसका कुछ कम न निकला और परमेश्वर का धन्यवाद हो जिसने तुम्हारे लिए वही उत्सहा तितुस के हिरदय में डाल दिया है कि उसने हमारा समझाना मान लिया वरन बहुत उच्छा ही होकर वो अपनी इच्छा से तुम्हारे पास गया है और हमने उसके साथ उस भाई को भेजा है जिसका नाम सुसमाचार के विशय में सब कलीसिया में फैला हुआ है और इतना ही नहीं परन्तु वो कलीसिया से ठहराय भी गया कि इस दान के काम के लिए हमारे साथ जाए और हम ये सेवा इसलिए करते हैं कि प्रभु की महिमा और हमारे मन की तैयारी प्रकट हो जाए हम इस बात में चौकस रहते हैं कि उस उदारता के काम के विशय में जिसकी सेवा हम करते हैं कोई हम पर दोश ना लगाने पाए क्योंकि जो बातें केवल प्रभु के ही निकट नहीं परन्तु मनुष्यों के निकट भी भली हैं हम उनकी चिंता करते हैं और हमने उसके साथ भाई को भेजा हैं जिसको हमने बार बार परक्के बहुत बातों में उत्साही पाया है परन्तु अब तुम पर उसको बड़ा भरोसा है इस कारण वो और भी अधी कुछ साही है यदि कोई तितुस के विशय में पूछे तो वो मेरा साथी और तुम्हारे लिए मेरा सह कर्म है और यदि हमारे भाईयों के विशय में पूछे तो वे कलीसियाओं के भेजे हुए और मसीही की महिमा हैं सो अपना प्रेम और हमारा वो घवंड जो तुम्हारे विशय में है कलीसियाओं के सामने उन्हें सिध्ध करके दिखाओ अध्याय नौ अब उस सेवा के विशय में चो पवित्र लोगों के लिए की जाती है मुझे तुमको लिखना अविश्यक नहीं क्योंकि मैं तुम्हारे मन की तैयारी को जानता हूँ, जिसके कारण मैं तुम्हारे विशे में, मकी दुनियों के सामने खमंड दिखाता हूँ, कि अख्या के लोग एक वर्ष से तैयार हुए हैं, और तुम्हारे उचसाह ने और बहुतों को भी उभारा है, परन्तु मैंने भाईयों को इसलिए भेजा है, कि हमने जो घमंड तुम्हारे विशे में दिखाया, वो इस बात में व्यर्थ न ठहरे, परन्तु जैसा मैंने कहा, वैसे ही तुम तैयार हो रहो, ऐसा नहो कि यदि कोई मकी दुनी मेरे साथ आए, और तुम्हें तैयार ना पाए, तो क्या जाने, इस भरोसे के कारण हम, ये नहीं कहते कि तुम लज्जित हो, इसलिए मैंने भाईयों से ये विनिती करना अवश्य समझा, कि वे पहले से तुम्हारे पास जाएं, और तुम्हारी उदारता का फल, जिसके विशे में पहले से वचन दिया गया था, तैयार कर रखें, कि ये दबाव से नहीं, परंतु उदारता के भल की नाई तैयार हो, परंतु बात तो ये है, कि जो थोड़ा बोता है, वो थोड़ा काटेगा भी, और जो बहुत बोता है, वो बहुत काटेगा, हर एक जन, जैसा मन में ठाने, वैसा ही दान करे, न कुढ़के, और न और परमेश्वर सब प्रकार का अनुग्रह तुम्हें बहुतायत से दे सकता है जिससे हर बात में और हर समय सब कुछ जो तुम्हें आवश्यक हो तुम्हारे पास रहे और हर एक भले काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ हो जैसा लिखा है। उसने बिथराया, उसने कंगालों को दान दिया, उसका धर्म सदा बना रहेगा। सो जो बोने वाले को बीच और भोजन के लिए रोटी देता है, वो तुम्हें बीच देगा और उसे फलवंत करेगा और तुम्हारे धर्म के फलों को मढ़ाएगा। कि तुम हर बात में सब्प्रकार की उदारता के लिए जो हमारे द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद करवाती है, धन्वान किये जाओ। क्योंकि सेवा के पूरा करने से ना केवल पवित्र लोगों की खटियां पूरी होती हैं। परन्तु लोगों की ओर से परमेश्वर का बहुत धन्यवाद होता है। क्योंकि सेवा से प्रमान लेकर परमेश्वर की महिमा प्रगट करते हैं। कि तुम मसीही के सूसमाचार को मानकर उसके आधीन रहते हो। और उनकी और सबकी सहायता करने में उधारता प्रगट करते रहते हो। और वे तुम्हारे लिए प्रार्थना करते हैं। और इसलिए कि तुम पर परमेश्वर का बड़ा ही अनुग्रह है। तुम्हारी लालसा करते रहते हैं परमेश्वर को उसके उस्तान के लिए जो वर्नन से बाहर है धन्यवात हो अध्याई दस मैं वही पॉलुस जो तुम्हारे सामने दीन हूँ परन तुपीट पीछे तुम्हारी ओर साहस करता हूँ तुमको मसीही की नमरता और कोमलता के कारण समझाता मैं ये विनिती करता कि तुम्हारे सामने मुझे दिर्भाय होकर साहस करना ना पड़े जैसा में कितनों पर जो हमको शरीर के अनुसार चलने वाले समझते हैं वीरिता दिखाने का विचात करता हूँ क्योंकि यद्यपी हम शरीर में चलते फिरते हैं तो भी शरीर के अनुसार नहीं लड़ते क्योंकि हमारी लड़ाई के हत्यार शारीरिक नहीं पर गढ़ों को ढढ़ा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थी है सो हम कलपनाओं को और हर एक उची बात को जो परमेश्वर की पहिचान के विरोध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीही का आज्याकारी बना देते हैं और तयार रहते हैं कि जब तुम्हारा आज्या मानना पूरा हो जाए तो हर एक प्रकार के आज्या ना मानने का पल्टा लें तुम इन ही बातों को देखते हो जो आखों के सामने हैं यदि किसी का अपने पर ये भरोसा हो कि मसीह का हूँ तो वो ये भी जान लें कि जैसा वो मसीह का है वैसे ही हम भी है क्योंकि यदि मैं उस अधिकार के विशय में और भी घमंड दिखाऊं जो प्रभु ने तुम्हारे बिगाडने के लिए नहीं पर बनाने के लिए हमें दिया है तो लज्जित ना हूंगा मैं ये इसलिए कहता है ये पत्रियों के द्वारा तुम्हें डराने वाला ना ठहरूं क्योंकि कहते हैं कि उसकी पत्रियां तो गंभी और प्रभावशाली हैं पर अंतु जब देखते हैं तो वो देह का निर्बल और वक्तव्य में हलका जान पड़ता है सो जो ऐसा कहता है वो ये समझ रखे कि जैसे पीठ पीछे पत्रियों में हमारे वचन हैं वैसे ही तुम्हारे सामने हमारे काम भी होंगे क्योंकि हमें ये हियाव नहीं के हम अपने आपको उन में से कितनों के साथ गिनें या उन से अपनों को मिलाएं जो अपनी प्रशंसा करते हैं और अपने आपको आपस में नाप तॉल कर एक दूसरे से मिलान करके मूर्ख ठहरते हैं हम तो सीमा से बाहर घमंड कदापी न करेंगे परंतु उसी सीमा तक जो परमिश्वर ने हमारे लिए ठहरा दी है और उसमें तुम भी आ गए हो और उसी के अनुसार भी करेंगे क्योंकि हम अपनी सीमा से बाहर अपने आपको बढ़ाना नहीं चाहते जैसे कि तुम तक ना पहुचने की दशामें होता वरंद मसीह का सू समाचार सुनाते हुए तुम तक पहुच चुके हैं और हम सीमा से बाहर औरों के परिश्रम पर खमंड नहीं करते परन्तु हमें आशा है कि ज्यों ज्यों तुम्हारा विश्वास बढ़ता जायगा त्यों त्यों हम अपनी सीमा की अनुसार तुम्हारे कारण और भी बढ़ते जाएंगे कि हम तुम्हारे सिवानों से आगे बढ़कर सू समाचार सुनाएं और ये नहीं कि हम औरों की सीमा के भीतर बने बनाए कामों पर घमंड करें परंथु जो घमंड करें वो प्रभू पर घमंड करें क्योंकि जो अपनी बढ़ाई करता है वो नहीं परंतु जिसकी बड़ाई प्रभू करता है वही ग्रहन किया जाता है अध्याए ग्यारा यदे तुम मेरी थोड़ी मुर्खता सह लेते तो क्या ही भला होता हाँ मेरी सह भी लेते हो क्योंकि मैं तुम्हारे विशे में ईश्वरिये धुन लगाए रहता हूँ इसलिए कि मैंने एक ही पुरुष से तुम्हारी बात लगाई है कि तुम्हें पवित्र कुमारी की नाई मसीह को सौपतू परंतु मैं डरता हूँ कि जैसे सांप ने अपनी चतुराई से हव्वा को बहकाया वैसे ही तुम्हारे मन उस सिधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए कहीं भरष्ट ना किये जाएं यदि कोई तुम्हारे पास आकर किसी दूसरे यूशु को प्रचार करे जिसका प्रचार हमने नहीं किया या कोई और आत्मा तुम्हें मिले जो पहले ना मिला था या और कोई सूसमाचार जिसे तुम्ने पहले ना माना था तो तुम्हारा सहना ठीक होता मैं तो समझता हूँ कि मैं किसी बात में बड़े से बड़े प्रेयरितों से कम नहीं हूँ यदि मैं वक्तव्यमे अनारी हूँ तो भी घ्यान में नहीं वरन हमने इसको हर बात में सब पर तुम्हारे लिए प्रकट किया है क्या इसमें मैंने कुछ पाप किया कि मैंने तुम्हें परमेश्वर का सू समचार सेंत मेंत सुनाया और अपने आपको नीचा किया कि तुम मुचे हो जाओ मैंने और कलीसियाओं को लूटा अर्थाठ मैंने अनसे मजदूरी ली ताकि तुम्हारी सेवा करूँ और जब तुम्हारे साथ था मुझे घटी हुई तो मैंने किसी पर भार नहीं दिया क्योंकि भाईयोंने मकी दुनिया से आकर मेरी घटी पूरी की और मैंने हर बात में अपने आपको तुम पर भार होने से रोका और रोके रहूंगा यदि मसीह की सच्चाई मुझ में है तो अख्या देश में कोई मुझे इस खमंड से ना रोकेगा किसलिए क्या इसलिए कि मैं तुम से प्रेम नहीं रखता परमेश्वर ये जानता है परन तुझो मैं करता हूँ वही करता रहूंगा कि जो लोग दाओं ढूंडते हैं उन्हें में दाओं पाने ना दूँ ताकि जिस बात में वे खमंड करते हैं उसमें वे हमारे ही समान ठहरें क्योंके ऐसे लोग जूठे प्रेरित और चल से काम करने वाले और मसीह के प्रेरितों का रूप धरने वाले हैं और ये कुछ अचंभे की बात नहीं क्योंके शैतान आप भी जो तिरमय स्वर्ग दूत का रूप धारन करता है सो यदि उसके सेवक भी धर्म के सेवकों कासा रूप धरें तो कुछ बड़ी बात नहीं परन्त उनका अंत उनके कामों के अनुसार होगा मैं फिर कहता हूँ कोई मुझे मुर्ख ना समझे नहीं तो मुर्ख ही समझ कर मेरी सहलो ताकि थोड़ा सा मैं भी घमंड करूँ इस बेधरक घमंड से बोलने में जो कुछ मैं कहता हूँ वो प्रभू की आग्या के अनुसार नहीं पर मानो मुर्खता से ही कहता हूँ जबकि बहुत लोग शरीर के अनुसार घमंड करते हैं तो मैं भी घमंड करूँगा तुम तो समझतार होकर आनंद से मुर्खों की सह लेते हो क्योंकि जब तुम्हें कोई दास बना लेता है या खा जाता है या फसा लेता है या अपने आपको बड़ा बनाता है या तुम्हारे मुपर थपड मारता है तो तुम सह लेते हो मेरा कहना अनादर ही की रीती पर है मानो की हम निर्बल से थे परंतु जिस किसी बात में कोई हियाब करता है मैं मुर्खता से कहता हूँ तो मैं भी हियाब करता हूँ, क्या वे ही इब्राइनी हैं, मैं भी हूँ, क्या वे ही इस्राइली हैं, मैं भी हूँ, क्या वे ही इब्राहीम के वंच हैं, मैं भी हूँ, क्या वे ही मसीह के सेवक हैं, मैं पागल किनाई कहता हूँ, मैं उनसे बढ़ कर हूँ, अधिक परीश्रम करने में, बार बार कैद होने में, कोड़े खाने में, बार बार मृत्यू के जोखिमों में, पांच बार मैंने यहूदियों के हाथ से उन्तालीस उन्तालीस कोड़े खाए, तीन बार मैंने बेते खाई, एक बार पत्थर वह किया गया, तीन बार जहाज जिन नदियों के जोखिमों में, डाकूओं के जोखिमों में, अपने जाती वालों से जोखिमों में, अन्य जातियों से जोखिमों में, नगरों में के जोखिमों में, जंगल के जोखिमों में, समुद्र के जोखिमों में, जूठे भाईयों के बीच जोखिमों में, परीश्रम और कश्ट में बार बार जाकते रहने में, भूख प्यास में, बार बार उपवास करने में, जाडे में, उघाले रहने में, और और बातों को छोड़ कर, चिनका वरणन मैं नहीं करता, सब कली सियाओं की चिनता प्रति दिन मुझे दबाती है, किस की निर्बलता से मैं निर्बल नहीं होता, किस के ठोकर खाने से मेरा जी नहीं दुखता, यदि खमंड करना अवश्य है, तो मैं अपनी निर्बलता की बातों पर करूंगा, प्रभु येशु का परमेश्वर और पिता जो सदा धन्य है, चानता है कि मैं छूट नहीं बोल दमिश्क में अरितास राजा की ओर से जो हाकिम था, उसने मेरे पकड़ने को दमिश्कियों के नगर पर पहरा बैठा रखा था, मैं टोकरे में खिलकी से होकर भीत पर से उतारा गया, और उसके हाद से बच निकला। अथ्याए बारा यद्यपी घमंड करना तो मेरे लिए ठीक नहीं, तो भी करना पड़ता है, सो मैं प्रभु की दिये दर्शनों और प्रकाशों की चर्चा करूँगा। मैं मसीह मैं एक मनुष्य को जानता हूँ, चौदह वर्चुए कि ना जाने दे सहिद, ना जाने दे रहिद परमेश्वर जानता है, ऐसा मनुष्य तीसरे स्वर्ग तक उठा लिया गया। मैं ऐसे मनुष्य को जानता हूँ ना जाने दे सहित ना जाने दे रहित पर मेश्वर ही जानता है कि स्वर्ग लोग पर उठा लिया गया और ऐसी बाते सुनी जो कहने को नहीं और जिन का मुँपर लाना मनुष्य को उचित नहीं ऐसे मनुष्य पर तो मैं घमंड करूँगा परंतु अपने पर अपनी निर्बलताओं को छोड़ अपने विशे में घमंड ना करूँगा क्योंकि यदि मैं घमंड करना चाहूं भी तो मुर्ख ना हूँगा क्योंकि सच बोलूँगा तो भी रुक जाता हूं, ऐसा ना हो कि जैसा कोई मुझे देखता है, या मुझे से सुनता है, मुझे उससे बढ़ कर समझे, और इसलिए कि मैं प्रकाशों की बहुतायत से फूलना जाऊं। मेरे शरीर में एक काटा चुभाया गया, अर्थात शैतान का एक दूर, कि मुझे घूसे मारे ताकि मैं भूलना जाऊं। इसके विशे में मैंने प्रभू से तीन बार विनिती की, कि मुझ से ये दूर हो जाए। और उसने मुझ से कहा, मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता से सिद्ध होती है, इसलिए मैं बड़े आनंद से अपनी निर्बलताओं पर घमंड करूंगा, कि मसीही की सामर्थ मुझ पर छाया करती रहे। इस कारण मैं मसीही के लिए निर्बलताओं और निंदाओं में और दरिद्रता में और उब्द्रवों में और संकटों में प्रसन्न हूं, क्योंकि जब मैं निर्बल होता हूं तभी बल्वंत होता हूं। मैं मुर्क तो बना, परन्तु तुम्ही ने मुझसे ये बर्बस करवाया। तुम्हे तु मेरी प्रशंसा करनी चाहिए थी, क्योंकि यदिपी मैं कुछ भी नहीं, तो भी उन बड़े से बड़े प्रेरितों से, किसी बात में कम नहीं हूँ, प्रेरित के लक्षन भी, तुम्हारे बीच सब प्रकार के धीरत सहित चिन्नों और अधभुत कामों और सामर्थ के कामों में दिखाए गए, तुम कौन सी बात में और कलीसिया से कम थे, केवलिस में, कि मैंने तुम पर अपना भार ना रखा, मेर ये अन्या एक शमा करो, देखो, मैं तीसरी बार तुम्हारे पास आने को तैयार हूँ, और मैं तुम पर कोई भार ना रखूंगा, क्योंकि मैं तुम्हारी संपत्ती नहीं, वरन तुम ही को चाहता हूँ, क्योंकि लड़के बालों को माता पिता के लिए धन बटोरना ना पर माता पिता को लड़के बालों के लिए, मैं तुम्हारी आत्माओं के लिए बहुत आनंद से खर्च करूंगा, वरन आप भी खर्च हो जाऊंगा, क्या जितना बढ़कर मैं तुम से प्रेम रखता हूँ, उतना ही खट कर तुम मुझ से प्रेम रखोगे, ऐसा हो सकता है कि मैंने तुम पर बोज नहीं डाला, परंतु चतुराई से तुम्हे धोखा देकर फसा लिया, भला जिने मैंने तुम्हारे पास भेजा, क्या उनमें से किसी के दुआरा मैंने च्छल करके तुम से कुछ ले लिया, मैंने तितुस को समझा कर उसके साथ उस भाई को भेजा तो क्या तितुस ने च्छल करके तुम से कुछ लिया, क्या हम एक ही आत्मा के चलाए न चले, क्या एक ही लीक पर न चले, तुम अभी तक समझ रहे होगे कि हम तुम्हारे सामने प्रत्युत्तर दे रहे हैं, हम तो परमेश्वर को उपस्थित जान कर मसीह हमें बोलते हैं, और हे प्रियो, सब बातें तुम्हारी उन्नती ही के लिए कहते हैं, क्योंकि मुझे डर है, कहीं ऐसा ना हो, कि मैं आकर जैसा चाहता हूँ, वैसे तुम्हें ना पाँ, और मुझे भी जैसा तुम नहीं चाहते, वैसा ही बाओ, कि तुम में जगडा, डाहा, क्रोद, विरो इर्शा, चुगली अभिमान और बखेड़े, और मेरा परमेश्वर कहीं मेरे भिर से, तुम्हारे यहां आने पर दबाव डाले, और मुझे बहुतों के लिए फिर शोग करना पड़े, जिन्होंने पहले पाप किया था, और उस कंदे काम, और व्यभिचार और लुच्पन से जो उन्होंने किया, मन नहीं फिराया। वैसे मैं जब दूसरी बार तुम्हारे साथ था, सो वैसे ही अब दूर रहते हुए उन लोगों से, जिन्होंने पहले पाप किया,